स्वागत करता हूं दोस्तों मैं है तेश भुपता आप सबका आपके अपने चैनल मार्केटिंग फंडास पर दोस्तों आप लोगों के लिए वन अप दो मोस्ट अवेटेड वीडियो जिसमें आप कंप्लीट डिजिटल मार्केटिंग और गैनिक लेवल पर सीख सकते हो इसमें कोई पेट पर्मोशन्स नहीं है इसमें हम आपको SEO के बारे में कंप्लीट सिखाएंगे on page, off page, social media, facebook, youtube, linkedin, twitter, instagram, complete organic तरीके से आप कैसे अपने social media को ग्रो कर सकते हो, वहां से पैसा कमा सकते हो, कैसे followers बढ़ा सकते हो, tips है, strategies है, practically करके बताया है उसके अलावा दोस्तो complete email marketing जिसके अंदर आप email के थ्रू कैसे अपने business को grow कर सकते हो, पैसा कमा सकते हो, और आप sales ला सकते हो, तो यह सब कुछ, मतलब दोस्तो digital marketing में एक organic part होता है, एक paid part होता है, तो organically आप कैसे digital marketing के थ्रू अपने business को grow कर सकते हो, खूब पैसा कमा सकते हो ये वीडियो बहुत ही जादा informative और in-depth होने वाला है दोस्तों ये सिर्फ आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूँ ताकि आप लोग अपने career में और अपने business को एक नई उचाएबे पहुचा सको वो भी कोई पैसा लगाए बिना सिर्फ अपनी महनत से तो दोस्तों अगर आप complete digital marketing इसके साथ से सीखना चाते हो paid and other things तो उसके लिए भी हमारे चैनल पे लगबख 625 वीडियो हैं latest practical content के संग और इस साल 1000 वीडियो 30-35 नई सिर्फ हम आप लोगों के लिए ला रहे हैं तो ताकि आप कुछ मिस ना करें सब्सक्राइब करें चैनल चलते हैं और सीखते हैं digital marketing services के लिए या consultancy के लिए आप मुझे call कर सकते हो अमारी website marketingfundas.com पे जा सकते हो या डेली में अगर आपको digital marketing coaching लेने है ट्रेनिंग लेने है मेरे से तो आप संपर कर सकते हैं तो दोस्तों पहली tip और strategy है जो कि हम बिल्कुल scratch से अगर शुरू कर रहे हैं तो आपको एक facebook का page create करना है दोस्तों facebook का page अगर आपका business है तो आप एक business page बनाएं और उस page को जब आप create कर लें तो generally लोग क्या करते हैं कि page में जो information होती है चाहे वो cover page है, photo है, descriptions है, content है, अपने बारे में बताना है ये सब चीज लोग पूरी तरह fill नहीं करते या सही से fill नहीं करते तो दोस्तों page बनाने के बाद उसको आपको पूरा completely उसको fill करना है, उसको proper content डालना है और दोस्तों call to action का उसमें आपको button ज़रूर देना है उसके साथ साथ दोस्तों आपको उसमें जो facebook जो page की settings होती है उनको आपको करना है और इसके लिए आप सीखने के लिए कैसे कैसे करना है हमारे चैनल में already एक video है उसको मैं link दे दूँगा तो उस video को देखके आप easily कर सकते हो तो दोस्तों शुरुआत करने में सबसे पहले अपने page को आपको best बनाना है आपको अपने page जब आप पूरी तरीके से सेट कर लेंगे बना लेंगे तो आपको अपने page की settings को अच्छे से review करना है दोस्तों अगर आपके facebook के account की page की settings अगर सही नहीं है तो आपको आगे चलके बहुत ज़्यादा issues आ सकते हैं उसको recover करने में ठीक है account बंद हो गया किसी भी reason की वरस है because सबसे ज़्यादा calls जो हमें आते हैं जो messages mail आते हैं वो यही आते हैं कि उनका account बंद हो गया disable हो गया, hack हो गया तो इन problems को because शुरुबात में हो सकते हैं वो आपको एतनी problem ना create करें बड़ जब आपका business उसके ओपर depend होगा आपका network होँआ बन चुका होगा तो उसकी क्या value होती है यह मैं समझ सकता हूँ और जिन लोगों के मेरे बास phone आते हैं तो इन बातों को आपको ध्यान लखना है तो दोस्तों यह जो third हमारी tip है यह बहुत जाज़ा important है इसको practically आपको implement करना है तो types of posts जो आप Facebook या Instagram में आप डालते हैं तो उसमें आप अलग-अलग तरीके से जैसे कि text post हो गई वीडियो पोस्ट, फोटो पोस्ट, लाइब वीडियो पोस्ट, पोल आप कर सकते हैं पोस्ट को pin कर सकते हैं जो informative है या creative है या कुछ हटके है every stories, linked post तो दोस्तों यह जो आप अलग-अलग तरीके के जो मैं आपको post बताएं इनका आप use कर सकते हैं और जो आपके post हैं वो creative हो, informative हो, engaging हो जोहारों के उपर आप लोगों को wish कर सकते हो और कुछ special days तो इस तरीके से आप को चीजों को mix करना है ताकि आप जब हर बार कुछ अलग, नया करेंगे तो लोगों को अच्छा लगता है उनको भी लगता है कि हाँ, वाकई इस page में dumb है हम इसको like करना चाहिए ये regular भी है आप काम होद अच्छा कर रहे हो बट आप regular नहीं हो, active नहीं हो वो भी दिखकत है तो इन सब बातों का आपको ज़रू जहन रखना है फोर्थ टिप है दोस्तों आपको अपने target audience के दिमाग में अपने brand की product services की एक strong image बनानी है उसके लिए दोस्तों आप सही audience को target कीजिए जो relevant है आपके product services brand से related जो आपको लगता है आप अपनी audience को value, valuable information content deliver कीजिए जिसमें उनके interest के basis पे आप कर सकते हो उनके likes के basis पे कर सकते हो उनकी problems आप उसमें बता सकते हो उनके solutions बता सकते हो उनके pain points आप देख सकते हो तो इन बात का आप ध्यान रखिए और दोस्तों उसके अलावा आप के लोग जो भी आपकी best post हैं बहुत जादा जो मतलब पसंदारी हैं लोगों को उनको आप चाहू तो थोड़ा बहुत आप उसको boost कर सकते हो अपनी सही audience में, targeted audience में और दोस्तों जो लोग आपके page पे आपकी जो post को like करते हैं उनको आप organically invite भेज सकते हो बहुत सारे लोग होते हैं जोनों की post पसंद की हैं बटनों ने आप पर page like नहीं कर रहा हुआ तो उनको आप एक invite को option होता है उसको आप क्लिक करके आप उनको invite भेज सकते हो page like का ताकि आपके वो page को भी like करें फिफ्ट टिप है दोस्तों कि आप अपने page पर left hand side पर जो आप देखते हैं वहां पर tabs होते है custom tabs उन custom tabs में आप अपने business product services के accordingly वहां पर tabs add कीजिए उसके अंदर आप event का tab कर सकते हो offer का tab कर सकते हो उसके अंदर आप market place, shopping, e-commerce का इस तरीके से दोस्तों बहुत सारे tabs के custom tabs के option होते हैं जो आप अपने page पे integrate कर सकते हो लगा सकते हो ताकि लोग action लें और आपके बारे में ज़्यादा जाने इंटरेक्ट हों आपके page से six tip है दोस्तों आपको पता है कि facebook में groups की कितनी power है और उससे लोग कितना business और कितना grow करते हैं दोस्तों तो आपको अपने facebook page पे अपना group start करना है और उस group में आपको relevant audience जो आपके business product services में interest रखते हैं उससे related हैं उनको invite करना है जोडना है दोस्तों slow and steady धीरे धीरे भी अगर public आपके संग जुड़ेगी और आपका group जितना strong बनेगा उससे आप long term में इतने शांदार results पा सकते हो और हर किसी को पता है कि Facebook में एक group की कितनी ज़्यादा power होती है लोगों ने उससे कितना ज़्यादा business generate करा है 7 tip दोस्तों कि आप अपनी industry अपने business के हिसाब से आप best date and time choose कर सकते हो कब आपको उस पे post करना है लोगों को सक्वाइब इंटरेक्ट करना है तो इसके ओपर थोड़ा सा आप internet पे R&D कीजे और अपने business के हिसाब से best date and time schedule बनाईए और उसके हिसाब से चीजों को post कीजे 8 tip है दोस्तों test और monitor your post frequency इस चीज़ का आपको जरूर ध्यान रखना है बिकॉस दोस्तों एक दिन में आप बहुत ज़ादा post मत कीजे बिकॉस जो audience है वो भी फिर उस पे response नहीं करती है तो आपको ये अपने industry के हिसाब से या आपके पस क्या valuable information उसके हिसाब से देखना है कि आप दिन में एक, दो या तीन maximum post कर सकते हैं ये depend करता है ये चीज़ें आपको खुछ से करके देखनी पड़ेंगी और उसके responses और जो आपका analysis होता है उसमें जाकर आपको उसमें क्या difference आ रहा है क्या इसे public response कर रही है तो उसके basis पे फिर आपको आगे planning करनी पड़ेंगी कि आपको कितनी post एक दिन में करनी चाहिए 9th tip है दोस्तो partner with influencers दोस्तो influencers जो होता है जो आपके product, services, brand या industry से related है तो उनका क्या होता है खुद का एक audience बेस होता है जो उनको ट्रस्ट करता है जो उनको follow करता है तो अगर आप किसी तरीके से उनके संग partner कर सकते हो बातचीत कर सकते हो कुछ बाटर कर सकते हो आप उनको कोई benefit दे सकते हो या वो आपको कोई benefit दे सकते है तो आप उनसे बात कीजिए ठीक है बहुत जगा बात हो सकता है ना बने बिना पैसों पर बहुत जगा बिना पैसों के बात बन सकती है तो आप influencers को touch कीजिए और उनको अपने संग partner कीजिए, associate कीजिए किसी भी तरह ताकि उनका audience भी उनके कहने पे क्योंकि वो उनके trust करता है तो आपके संग भी जुड़ेगा 10 टिप है दोस्तों कि relationship marketing आपने सुना होगा कि holistic marketing का एक part होता है relationship marketing दोस्तों अगर आप relationship marketing के बारे में जानते हैं या आप क्या कहते हैं उसके बारे में आपको idea नहीं है तो उसके लिए भी आप हमारे channel में हमारी marketing के ओपर वीडियो जाने वाली हैं बहुत जल उनके से आप complete marketing के बारे में शीख सकते हो जान सकते हो तो मैं आपको बताता हूँ relationship marketing क्या है relationship marketing है मान लिजी आपके organization है चाहे वहाँ पर आपके 10 employees हैं चाहे आपके 100 employees हैं चाहे जादे employees हैं power use करना आपके employees की आपके customers की आपके vendors की और आपके जो साथ जुड़े हुए जितने भी आपके network के अंदर लोग हैं प्लस आपके जो financial partners हैं non financial partners हैं उन सब के संग आप relationship build कीजिए healthy relationship और उन सब के network को आप use कर सकते हो क्योंकि उनके पास individual network होता है जो खुद बहुत powerful होता है प्योंकि हर किसी का जो individual network है वो उन पे faith करता है रिलाय करता है तो लोग जब आपस में आपके product services आपके page को लोगों को बताएंगे तो उससे भी organic traffic बहुत जादा आता है और इससे आपके page को growth मिलती है organic level पे 11 टिप है दोस्तों कि आप अपने page के ओपर live आएं, contest run करें, quizzes run करें और webinar करें time to time जिसके through आप लोगों के संग engage हो और ये proven है ये हर बड़ी company, startup सब करते हैं जो value समझते हैं लोगों के संग engage होने की, connect होने की और इस सबसे ज़्यादा engagement लेकर आता है organically आपके page पे 12 टिप है दोस्तों कि आपके FB page की जो post आप करते हो उनको आप अपने profile पे भी share कर सकते हो दोस्तों क्यों होता है कि सब का अपना एक network है, मान लिजे आपके personal profile के अंदर 1000, 2000, 5000 लोग जितने भी आपके ज़्यादा तर नून लोग होते हैं और वो बहुत long run के अंदर आपके जो network है बनता है और वो आप पे rely करता है तो आप जब अपने page पे कुछ post जाल रहे हैं तो उसको ज़रूर अपनी profile पे share कीजिए उससे भी आपको organically engagement आती ही आती है और लोग उसके बारे में जानते हैं उस पे action लेते है थर्टीन टिप है दोस्तों, use hashtags in right way दोस्तों, hashtags का सही से इस्तमाल और इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ें, जाने, सीखें कैसे करना है वो ज़रूर कीजिए और अपने खुद के hashtags भी create कीजिए फॉर्टीन पॉइंट है दोस्तों, take help of your facebook app और उसको आप explore कर सकते हैं इसका मतलब है दोस्तों कि आपके जो facebook की app है उसके बहुत सारे features होते हैं जो हम लोग देखते ही नहीं है, उनका कभी use करते ही नहीं है because facebook हो या इस जैसे जो बहुत सारे platforms हैं, हर कोई अपने आपको update करता है और अपनी audience के help के लिए उनको organically grow करने के लिए बहुत सारे features लेकर आता है तो आपको अपनी features को explore करना है अपने facebook page में, facebook के account में उनकी help लेनी हैं जिससे कि आप और ज़्यादा organically लोगों तक पहुंच सकें तो दोस्तों यह हमारी last 15th tip है जो बहुत important है जब आप इतना सारा काम कर रहे हैं इतनी महनत कर रहे हैं तो दोस्तों अपने facebook page का analytics जरूर देखिएगा वो सबसे ज़्यादा important है because आप जो भी activities कर रहे हैं उनको monitor अगर आप नहीं करेंगे तो आपको कैसे पता लगेगा कौन सी post आप जो डालते हैं किस type या post डालते हैं क्या activities करते हैं जिसके ओपर ज़्यादा engagement आती है ज़्यादा reach आती है उसको लोग पसंद कर रहे हैं किस चीज को लोग ना पसंद कर रहे हैं जब उस पर आप monitoring रखोगे और बारीक बारीक action लेते रहोगे चीजों को improve करते रहोगे तो जो आपका पेज organically shoot up करेगा और यह आप एक बरिक करके देखिए कुछ महेनों तक आपको आइडिया लग जागा तो दोस्तों अब हम अपना जो पहला वीडियो है जो सबसे पहला स्टेप होता है जब हम फेस्बुक का पूरा सेरीज और सारे टुटोरियल शुरू कर रहे हैं तो फेस्बुक एकाउंट creation इसी से शुरुबात होगी तो दोस्तों फेस्बुक एकाउंट बहुत सिंपल है म आप मेंसे जाता लोगों को आता होगा मगर फिर भी हमें बताना जरूरी है तो जैसे दोस्तों अगर आपको फेस्बुक एकाउंट क्रियेट करना है तो आप डालिए facebook.com ठीक है यहां पर जैसे आप सर्च करोगे facebook.com अब यहां पर आ गया create an account अब यहां पर आप नाम डाल सबक्राइगी था गुटा नाम डाल देता हूं अब हमें email id डाल दे तोआँ को कि आप सिना आते हैं कि email ID या Mobile address कि स्वेह बना सकती है तो मैं इसे बना रहा हूँ ठीक है तो मैं email id डाल देता हूं नया क्या india add the anonymous MVP.com ठीक है नया क्या india.gmail.com के नाम से मैं डाल रहा हूं और यहां पर में दोबारा से re-enter करने पड़ेगी mail id नया क्या india.gmail.com ठीक है दोस्तों तो आप यहां पर यहां पर मेरे को अपने password generate करना एक password बनाना है तो आप strong password बनाएगा दोस्तों कभी भी easy पासफर्ट मत बनाईएगा क्योंकि यह रीजन हो जाता है कभी एकाउंट हो जाता है या को यह आपके दोस्तों के पासफर्ट पता होते हैं तो इसलिए आप हमेशा टफ पासफर्ट बनाओ विकाज अभी शुरुवात में हो सकता है जरूरी नहीं है कि फेस्बुक का आपके यूजबिलिटी बढ़ती है इस पर डेपेंडनेसी बढ़ती है तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टन चीज हो जाती है तो दोस्तों यहां पर मैं एक पासफर्ट डाल देता हूं स्ट्रॉंग शा यह मैंने पासफर्ट डाला यहां पर क्या करते हैं अब हम एक अपना ऐस स्टाट लोग अब यहां पर आप अपने जेंडर सेलेट कर लीजेगा और उसके पर साइन अप कीजेगा तो जैसे ही आप साइन आप करोगे तो प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा एकांट क्रियेशन का ठीक है तो अब यहां पर हम देख सकते हैं यहां पर एक कोड आपकी इ जैसे लेड्य हाँ एक कोड आगया है दोस्तों तो यह कोड हमें में पहले सब्सक्राइब करना होगा जरह हमें क्लिक करांब करने के लिए और यहां पर यह जो कोड है 80551 यह हम यहाँ पर डाल देते हैं 80551 अब यहाँ पर हम अगर आपको मुबाइल नमबर भी अपडेट करना है तो आप यहाँ से अपडेट कर सकते हो और बढ़ना अभी के लिए हम कॉंटिन्यू करते हैं वाकिया बढ़ना नमबर जरूर अपडेट कर लेना क्योंकि आपका इमेल आइड दोनों अथेंटिकेट है तो ज्यादा सिक्यूरिटी रहती है ठीक है दोस्तों तो बोला है जस्ट फ्यू मोर स्टेप्स बिफोर यू लॉग इन ठीक है तो अब यहाँ पर भी हैव नोटिस अस्पीशे अक्टिविटी अन यूर अकाउंट गेट बैक अन फे इस यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे और वेरिफाइब करेंगे दोस्तों कॉंटिन्यू करेंगे ठीक है एड़ा मोबाइल नंबर वी विल सेंड टेक्स्ट विद अ कोड ठीक है तो यहाँ पर हम अपने एक मोबाइल नंबर डाल देते हैं ठीक है तो कई बर होता क्या है कई बरी पूस्ता है कई बर नहीं पूस्ता है विगोज हम जादातर एकाउंट और आइडी बनाते रहते हैं इसलिए हमसे यह पूस्ता रहता है कई बर होता है कि नहीं भी पूस्ता आप मेल आइडी से भी ऐसे नंबर से भी बना सकते हो ठीक हमारे code करेंगे अब हमारे number पर भी कोड आएगा तो वह कोड भी जैसे आये तो हम नेक्स्ट करेंगे तो जैसे हमने नैक्स्ट करा अब यह फरदर प्रॉसीड- करेगा आगे तो थैंक यू यूर एकाउंट एज बिन अन्लॉग्ड एंड यू है नाओ बैक उन फेस्बुक ठीक है ओके तो जैसे हमने यह प्रोसीजर पूरा करा जो इसने बोला देखिए दोस्तों हम बिल्कुल एक अपने नए एकाउंट में आ गए तो एक जो नए नए एकाउंट होता है फेस्बुक को बिल्कुल इस तरीके से लगता है अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टन जो स्टेप है वह सेकेंड सेप के अब हमें अपने एक स्ट्रॉंग प्रोफाइल क्रेट करनी है जब हम गूगल एड्स की बात करते हैं फेस्बुक एड्स की बात क दोस्तों तो इसके लिए हम क्या गयता है एक स्ट्रॉंग प्रोफाइल भी आपको कैसे क्रेट करना है वह बताएंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टैप बाइस्टैप एक चीज़ बताएंगे ताकि हम कंप्लीट फेस्बुक आपको करना सिखा सकें दोस्तों तो दोस सारी important settings बताएंगे दोस्तों अगर आपकी strong profile नहीं है अच्छी profile नहीं है या आपको परोफाइल का use नहीं करना आता सही से ठीक है सही से settings नहीं पता तो आप अपने business या अपने Facebook के account को all over मतलब जो उसे benefits ले सकते हो नहीं ले पाते हो ठीक है और दोस्तो ये सब basic चीज़े बताना इसलिए ज़रूरी है कि ये long term में आपको एक अलग ही level पे लोगों से हट के आपकी profile आपकी performance वेगरा और आपकी इसलिए लोगों की connectivity में help करेगा तो सबसे पहली शुरुबात करते हैं कि हम यहाँ पर अपनी कोई photo add करते हैं तो add picture पे click करते हैं add picture पे click करने के बार desktop पे जाते हैं हमने एक pick यहाँ पर कर ली थी यहाँ से मैं अपनी pick ले ले लेता हूं और यहाँ पर मैं open करता हूं यहाँ पर अब हमारी वो pick upload हो जाएगी ठीक है जैसे कि देखे आप भी अपनी कोई professional pick ठीक है अपनी upload कर लीजिएगा purpose के ओपर depend है आप कुछ account बना रहे हो casually मतलब अपने लिए या फिर उसका purpose आगे चलके business related है तो एक आप अपने अच्छी से pick यहाँ पर लगा लीजिएगा अब यहाँ पर find people who know you ठीक है अब अब यहाँ पर आप नाम से search कर सकते हो ठीक है यह schoolmates यह colleges जैसे भी मतलब करना चाहूँ जैसे मैं 2-4 नाम यहाँ पर search कर लेता हूं लाइक यहाँ पर मैं डालता हूं प्यूश ठीक है तो जैसे मैंने हाँ पर डी डब्लू आए वी डी आए तो प्यूश देवेदी करके मैं search करता हूं यह मेरा friend है यहाँ पर देखते हैं अगर यह आ रहा है तो मैं उनको add करूँगा यहाँ पर रीवा ठीक है प्यूश देवेदी डीवा करके मैं डालता हूं तो इसमें नहीं आ रहा है ठीक है तो अब मतलब आप जब create करोगे तो आप देखिएगा कि अगर आपके उस लोग आ रहे हैं कि नहीं आ रहे और मैं यहाँ पर यहाँ पर डालके देखता हूं ला डाला हूं जाच डबल मने डाला राहूल ठीक है गुपता ठीक है जैसे मैं यहाँ पर राहूल गुपता डाला और सर्च करा तो यहाँ पर ठीक है तो दोस्तों अब यहाँ पर अब क्या करता है अगर हम आपको अपने फ्रेंड्स वेगरा मिलते हैं तो आप उनको add करते जा सकते हो ठीक है तो अब जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर मेरे को एक परसन जो मिला जिसको मैं शायद पहले से जानता हो अगर मैं इसको add करना चाहूं तो यहाँ पर क्लिक करूंगा add फ्रेंड पर ठीक है तो इस तरीके से आप अपने फ्रेंड्स जो आपको मिलते जाएं दिखते जाएं आपको आगे चलके आपको suggestions में मिलेंगे कि आपके इ जामते नहीं हो ठीक है तो क्या होता है यह सब चीजे matter करती है जितने आपके संग एंगेज लोग आपके संग जुड़ेंगे जानने वाले उतना ही आपका जो प्रोफाइल होगा लोग respond करेंगे और आपका network है healthy network होगा तो इस तरीके से नया प्रोफाइल है तो इतनी सारी अब भी suggestions नहीं आ रहे हैं देरे देरे अपने आप ही आपके friends मिलने शुरू क्योंकि आपने account बनाया है अब आपके phone number आपकी यह जो email id है उसमें से जो data देखेगा करेगा उसके basis पर recommend करेगा आप सर्च कर suggestions आने लगेगा तो सब चीज़े अपने आप होनी शुरू हो करना है दोस्तों ठीक है अब हमें अब यहां पर देखेए अब यहां पर दोस्तों हम आएंगे settings में यहां पर पहले हम अपनी profile पर क्लिक करते हैं देखिए यहां पर आप देखे दोस्तों सबसे पहले हम यहां पर आये कि अब your cover photo ठीक है दोस्तों यह पीछे जो आ रहा है न वो cover photo है तो यह cover photo अभी के लिए मैं एक cover photo यहां पर लगा देता जो हमारा चैनल है हमारा डिजिटल मार्केटिंग एजनसी है इसका हमने परस कवर था तो मैंने यूज कर लिया तो आपको क्या कहते हैं जो कवर है उनके साइजेज वेगारा आपको सही से देखने हैं उन साइजेज को यहाँ पर लगाना है प्रॉपर कवर पेज होना देखने होता जा रहा है तो बिल्कुल प्रोफेशनल लेवल पर सब चीजें ऐसे आपकी हों अब दोस्तों यहां पर खुझी आपको बताता जा रहा है अब यह आपको क्या क्या रहा है कि हिटेश वोट शिटी आर यू फ्रॉम ठीक है तो अब हम यहां पर ओक्य करते हैं अब दोस्तों यहां पर हमें यह जो हमारा प्रोफाइल है पब्लिक रखना है फ्रेंड्स में रखना है अब इसमें आपको चीज़ बताता हूं कभी आप प्राइवेट मत करना थीक है क्यों क्योंकि दोस्तों होता है कहना प्रोफाइल ही एक पहला स्टैप होता है जब लो करना है नहीं करना वो आपको देखना मगर ज्यादा तर आप पब्लिक ही रखिए ताकि आपके संग लोग आपको एक्स्ट्वोर कर पाएं अगर आपकी प्रोफाइल वेकर इंट्रेस्टेंग लगती है तो आपके संग कनेक्ट हो पाएं तो दोस्तों इन चीजों का जरूर ज्यान रखिएगा प्लीज कि कि अगर आप बिजनस से रिलेटेट चीजों को बना रहें और फ्यूचर में आपका विजन बिजनस को लेके है तो इन चीजों का ज्यान रखिएगा चोटी-चोटी चीज़े जरूर है मगर बहुत मैटर करती है तो पब्लिक रखिएगा और सेप कीजिएगा तो इसको हमने करा अब यहां पर दूस्तों हम आते हैं इंट्रो लाइक अब हमें अपने बारे में कुछ बताना है अपने बारे में कुछ यहां पर हमें डिटेल देनी हैं बताना है तो यहां पर हम बायो एड करेंगे ठीक है तो लाइक I am Hitesh Gupta working as a digital marketing professional from past 12 years ठीक है तो दोस्तों यह मैंने अभी डेमो के लिए लिखा है तो यहां पर आप एक अच्छा सा अपना बायो बनाईएगा मेरे बायो है उसको मैं बाद में अपडेट कर दूंगा जिसमें मेरे बारे में हैं कुछ चीजह हैं तो क्युकि अगर आपकी पहले हम कर लेते हैं जो हमारा Workplace Education का है तो यहाँ पर हम अपना Workplace एड करेंगे जो मार्ग जो मैरी Organization जो मैं काम करता हूँ तो ऊसके बसंट बतातीregation मार्केटिंग कि मार्केटिंग कि फंडार्स ठीक है यहां पर मैंने अपनी कंपनी डाल दी है जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर मैंने यहां पर पूदीशन डाल देता हूं फाउंडर ठीक है उसके बाद कि यहां पर मैं टाउन डाल देता हूं यहां पर मैंने डेली डाल दिया है यहां से सेलेक्ट कर लेते हैं इसके और डिस्क्रिप्शन अगर मैं डालना चाहूं तो यहां पर जो भी अगर मैं अपने बार इम्मत लिखना चाहता हूं तो यह हैंजी मैं हुआ है मैं हाल गया जाहरो यहां पर डिंश्र्ट्रिप्श्न डाल लिया मैं आप यहां पर डाल सकते हो लैक मैं है लिए देता हूं आई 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 डिजिटल ट्रेनर डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनर एंड प्रोफेशनल ठीक है तो अभी मैंने यह बेसिक ब्रीफ लिख दिया है टाईम पीरियड मैं कब से हूँ हो यहा पर तो मैं टाईम पीरियड डॉल सकता हूं मान लिजी है यहाँ पर लिख ट्रीफ कर देता हूं स्टैप प्रेणस करूंब लिखर एकक्नी छेंजला करना चाहर बढ़़으 गया आपर शुरू हो जाएगायगा ठीक है टाउगे चलो शेयर करते दिस्मिस करते तो अभी नहीं होगा अभी में टाइम में में चला गए आपशेयर और में आपको तिखाऊंगा कैसे आभी आपक पर पर प्रोफेशन स्किल्ज के उपर तो जहां पर भी हमने पढ़ाई करी है उसका हम यहां पर डाल सकते हैं स्कूल का जैसे मनें डाल देता हूं यहां पर टाइटलर यह आ गया ठीक है सिटी न्यू डेली यहां पर नहीं ले रहा है यहां पर हम स्कूल डेली कर देते हैं डेली इंडिया अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं इसमें कि डिस्क्रिप्षिन मंझें जो भी डिस्क्रिप्षिञ डालना है हम डाल सकते हैं और यहां पर कोई भी हमें हया पर Canadians नालने हैं तो डाल सकते हैं अभी मैं है आगे प्रृश्स करता हूं vulner में यह आप अपने हिसाफ से से करेंगे अब आपका का जो भी बैक्राउंड है जैसे भी आपने कर रहा उसके हिसाब ठीक है कि शेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं मेरे को नहीं करना तो मैं नो कर देता हूं एड़ा हाई स्कूल रामजस स्कूल ठीक है यह मैंने डाल दिया सिटी हमारे डैली ही आ जाएगा ठीक है टाइम पीरियड वगरा जो डालने डिस्क्रिप्शन डालने डाल सकते हैं वह आप अपने हिसाब से डालोगे सेव करोगे चेंजिस ठीक है तो यहां पर आप अपना कॉलेज ये यूनिवस्टी डा समय करता हूं यह सब चीजे में यहां से कर सकता हूं ठीक है अगर आगर यह मैं कहीं पर जा रहा हूं गूमने इदिक है और मेंने वहां पर मालीजी चेंब करा तो यह यह जγ calm अब जो लोग मेरे संग आपर connected हैं उनके संग updated रों उनको पता लगे तो यह सब चीजों के बारे में हम यहां से कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अब हम आते हैं sports में ठीक है तो जो sports team या यह सब जो आपको पसंद है यहाँ पर आप चीज़े डाल सकते हो तो इस तरीके से आपके interest वगशेर बह emo यहां से आप आप करसकते हो Music में आप बिलकुल आप करसकते हो जो Artist आपको पसंद है जिसते हैESете Music आपको पसंद है आप स сок films आप आप अपके best films है फिल्मिप फिल्म्स है यह जब हमारी profile बनती है उस profile के ओपर हमारे पास जो लोग connect होते हैं या हमारे पास जो ads हमें दिखते हैं जो चीज़े होती हैं उसमें हमारी profile के बेस पर ही होता है तो advertisement अगर आप चाहते हो कि आपका profile strong बने तो आप हमेशा अपना profile proper बनाईए अपनी सारे interest और अपनी सारी चीजों को सही से डालिए ताकि आपको आपकी profile के through Facebook समझे और फिर आपको इस जैसी profile होगी उसी के हिसाब से ही future में आपका सारा connections आपके build होते जाएंगे और ये सब चीजे आपको future में एड्स बगार है सब चीजों में बहुत मदद करती है तो इस सब चीज आपको सही से एड्ड करनी है दोस्तों तो इस तरीके से जब आप ये एड्ड करते जाओगे ठीक है तो आप यहाँ पर आपका profile build up होता जाएगा create होता जाएगा तो इस तरीके से आपको सारा का सारा दोस्तों यहाँ पर एड्ड करते जाना है ठीक है यह हमने कर लिया यहाँ पर हमने सारा कर लिया प्लेसे यूव लिव्ड ठीक है आगा हम contact basic अब यहाँ पर दोस्तों आप अपनी contact information और basic info डालोगे लाइक अपना mobile number अपना address ठीक है और add a public key अगर आपको कुछ डालना है तो आप यहाँ पर डाल सकते हो ठीक है और यहाँ पर आप safe changes करोगे और यहाँ पर दोस्तों family and relationships status यहाँ पर आप married हो unmarried हो family members about you तो यहाँ पर हम आपके इने बारे में और कुछ बताना चाहते हैं ठीक है हमारा birth name क्या है ठीक है या हमारी other details हमारे favorite quotes क्या है हमारा blood donations के लिए अगर हम यहाँ पर अपना कुछ देना चाहते हैं details वगरा तो यहाँ पर हम यह सब चीज़े शेयर करना चाहें तो कर सकते है और आपना कोई life events वेगरा कुछ शेयर करना चाहते हो और यहाँ पर एड करके लोगों को बता सकते हो जानकारी दे सकते हो ठीक है अब जैसे कि यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह देख सकते हो मैंने शेयर करा आप future में मान लिजिए मैं कहीं पर मेरी और कहीं काम शुरू करना चाहूं तो यहाँ पर मैं add कर सकता हूं तो इस तरीके से यह सब छोटी-छोटी चीजों से हमारा प्रोफाइल बिल्ड अप होता है और स्ट्रॉंग बनता है तो दोस्तों इससे पहले हमने आपको पहले वाली वीडियो में profile क्रियेट कर ना बताया था कि कुछ important आपकी profile दूधशाद होती है जिनको आप complete करो और अपनी profile को स्ट्रॉंग बनाओ विगास प्रोफाइल बहुत इंपोर्टेंट होती है लोग इंट्रेक्ट करते हैं अगर आपकी प्रोफाइल स्ट्रॉंग है तो उसका भी बहुत जाद आपको बेनिफिट मिलता है तो प्रोफाइल क्रियेशन आप अच्छे से कर लीजेगा उस वीडियो को देखके अपने सारी चीजें पता होंगी और शुर्वात से ही आप सारी की सारी चीजों का ध्यान रखके सारे प्रिकॉशन लेके चलो गए तो आपको इनका लॉंग टाम में बहुत बेनिफिट होता है और आपका एकाउंट भी सिक्यूर रहता है तो अब यहां पर जैसे कि आप देख सकत रखने आपको ज्यादा असानि से समान में आएगा अब क्या होता है कि हम अपने पुराने अकांट में यहां से हम आते हैं से शैटिंग वे आध्यान रखना है और उनको जरूर आपको कर रहें ताकि आपका एकाउंट भी स्योखिव रहे और आपको उसके बेनिफिट भी तो दोस्तों जैसे कि अभी हाँ पर हमारा सेट्टिंग्स का यह थोड़े से लोड हो रहा है हाँ आपर यह पर यह कि अधिकर दोस्तों तो दोस्तों आप जैसे कि यह रिफ्रेश हो गया अब यहां पर हम सेट्टिंग्स में जाते हैं इधर तो मैं पुराना एकाउंट इसलिए आपको दिखा रहा हूं कि इसमें से चीजे थुड़ी ज्यादा असानी से समझ में आजेंगे इस कंपेट्र न्यू एकाउंट तो द कंप्लीट करनी है कोई चीज मिस हो रही है तो इसको आपको ध्यान रखना है रिव्यू करना है इसको सिक्यूरिटी एंड लॉग इन्स में आप जाओगे तो यहां पर क्या होता है दोस्तों चूज फ्रेंट्स तू कॉन्टेक्ट इफ यू आर लॉग डॉट बाय चांस आ अब दोस्तों जैसे कि हाँ पर दखा रहा है कि मैंने कहा कहा लॉग इन कर रखा है ठीक है तो यह दिखाएगा इसके अलावा आप देख सकते हो कि हाँ पर आप प्यासफर चेंज करना चाहते हो ठीक है सबसे इंपोर्टेन धैसे देगे हमने अपने पुराने अकाउंट मे टू वे अथेंटिकेशन ओन कर रखा है इसका मतलब यह कि कभी भी कोई किसी भी ब्राउदर पर अगर लॉगिन करेगा तो मेरे पास OTP आएगा अगर मैं OTP दूँगा तभी वो लॉगिन कर पाएगा बने नहीं कर पाएगा इससे आपका एकाउंट हैक होने से बचेगा और स को कर लीजेगा फिह और फ्रिवियु करना चाहते हो मना चाहते हो तो मैं क्लिक करता जाए और उनको करता जाओंगा तो इस तरीकत से दोस्तों यह बहुत ज़ूरिया है, इसे हमें पूरा आइडिया रहता है, कि हमने कब किदर login करा था, कौनसे ब्राउजर में करा था, सब चीजे यहां पर दिखा रहा है ठीक है और अपने app password में कोई password add करना चाहते हो, यह सब चीज़े आप कर सकते हो यहां पर setting up extra security यहां पर get alerts about unrecognized logins के alerts यह मेरा on है यह चीजें आप देखिए हम जब नए account है इसमें कुछ भी नहीं है security and logins में जाएंगे तो यह सब चीजे अगर आप पहली बर account बना रहे हो यह सब आपको on करना है ठीक है यह देखिए alerts वगरा का आपको on करना है जिससे आ आपको करनी है और इनके आप आप हमेशा अपने account को secure रख पाओगे तो यह सबसे important चीज़ है अब दोस्तों यहां पर your facebook information ठीक है तो यहां पर यहां पर हमारे यहां खुछ जो information है यहां से हम जाके चेक कर सकते हैं access your information transfer copy of your photos and videos अगर आपको आपने copy चाहिए photos and videos की वह आप transfer ले सकते हो दोस्तों बहुत डाटा होता है facebook में अगर आपको save कर गए रखने चाहिए copy तो यहां से ले सकते हो download your information activity log क्या होता है activity log हो गया जैसे मैंने view किया तो हमने क्या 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 देखा 2020 2019 2018 2017 को कितने टाइम तक कर मैं सब कुछ देख सकता हूं यहां पर हमने क कब किस किस चीज के activity करी क्या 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 कमेंट करा हर चीज दोस्तों ठीक है तो इस तरीके से यह activity log हो गया ठीक है और फिर इसके अलावा दोस्तों बैग जाते हैं अब यहां पर जैसे यह हमने देखा फिर और facebook activities और इसके ओपर भी हमने एक वीडियो दे रखे गया facebook से कैस डाटर डाउनलोड कर सकते हैं हमारे चैनल में है वो वीडियो ठीक है उसके लावा managing your information अपनी information को हमें अगर manage करना है तो हम कैसे कर सकते हैं यह सब चीजों को बारे में हम लोग generally ध्यान नहीं देते हैं सब कुछ facebook में अगर हम secure करके चलना चाहें चीजों को save करना चाहें अ क्योंकि दोस्तों यह series जरूर है मगर अगर मैं basic लगता होगा आपके चोटी चीज़े हैं बड़ी चोटी चोटी चीज़े आगे चलके बहुत बड़ा role play करती है ठीक है और दोस्ति हां पर privacy का आगया है तो privacy से related यह आप अपनी कोई activities की public who can see your future post यहां पर आपको आप decide कर स कोई भी हमें tag कर देता है ठीक है और हम नहीं चाहते हों कई बार हमें embarrassment feel होती है कुछ हमें problem होती हम नहीं चाहते कोई मैं ऐसे tag कर ले तो कोई हमें tag करे तो उससे पहले हम उसको review कर सके ठीक है कि हां उससे tag करे जब हम okay करे रिव्यू करे तब ही क्या गयता है हम हमारा show हो ठ चीजे होती हैं दोस्तों उसके बाद how people can find and contact you तो यहां पर बहुत सारी चीजे हैं who can send you friend request कौन भेज सकते है everyone या फिर आप जानकर who can see your friend list ठीक है public हर को देख सकता है friends देख सकते हैं ऐसे यह सब छोटी छोटी चीजे हैं जिससे आप अपनी profile को इतना manage कर सकते हो अच्छे स अब ऐसे time line tagging से related अगर आपको कोई settings करनी है वह आप यहां से कर सकते हो दोस्तों उसके अलावा stories से related आपको कुछ है तो यहां पर आप देख सकते हो कि allow करना है क्या निकरना है तो ऐसी दोस्तों blocking से है location से है एक एक setting पर आप जाईए और यहां पर आप सारा का सारा देख सकते हो कि हमने किसको block कर रखा है किसको ने कर रखा यहां पर language and regions के उबारे में आ रहा है तो इस तरीके से face recognition अगर आपको अपना face recognition का do you want facebook to be able to recognize you in photos and videos अगर हमें yes करना है ठीक है तो हमने यहां पर देखिए जैसे हमारा yes आ रहा है यहां पर हम edit करना चाहें तो हम yes यह no कर सकते हैं तो हमने allow कर रखा है दोस्तों ठीक है तो इस तरीके से notifications के लिए हैं यहां पर ठीक है यह देखिए जो हमारे पास what notifications you receive यहां पर comments का है तो इसके अंदर अगर हमें कुछ settings करना है on off करना है वह हम कर सकते हैं email के अंदर ऐसे हमें on करना off करना है सब चीज हमारे हाथ में टैक्स को लेकर सब कुछ हमारे हाथ में जो आप देख रहे हूं ठीक है कि हमें टैक्स को anyone friends of friends तो इस तरीके से हमें सब चीज देखनी रिमाइंडर्स को लेकर है यह सारी चीज आप देख सकते हो birds, groups वीडियो, events यह सब चीजे एक एक चीज easily आप और हम लोग manage कर सकते हैं दोस्तों तो इस तरीके से आपको सारी चीजे देखनी है फिर mobile पर हम आते हैं तो यह देखिए mobile में your phone numbers और इस सारा जो हमने लगा रखा है ठीक है आप दोस्तों इसके अंदर हम आते हैं पब्लिक पोस्ट के अंदर आते हैं तो यहां पर आगर आपको कोई भी settings चीजों को फिर यहां पर apps and websites हैं जो कि हम क्या कहते हैं यूज कर सकते हैं जिनका हमें benefit हो सकता है ठीक है यहां पर देखिए old version of facebook for mobile ठीक है यहां पर games and app notifications ठीक है तो यह सब आप चीजी देख सकते हो instant games अगर आपको गेम से रिलेटेड है तो यहां पर आप instant games यहां पर यहां पर बिजनस इंटीग्रेशन जा आगया एड्स का आगया जहां से अभी हम आपको एड्स में लेकर जाएंगे सारा कर आपको बताएंगे एड्स का ठीक है पेमेंट्स का आ गया दोस्तों यहां पर पेमेंट्स का यहां पर इंफॉर्मिशन आ सकती है तो अभी यहां पर ऐसा कुछ नहीं है यहां पर अगर हम देखने हैं मैं जाके देख सकते इंगे तो अगर हमने चलाया है और वहां पर हमने अपनी और यह यह बिजनेस रिलेटेड फेजबुक पर कभी सपोर्ट चैट करी है तो हमने जो अभी तक फेस्बुक से चैट करी सपोर्ट लिया हो सारा का सारा को यहां पर शो हो रहा है ठीक है तो इस तरीके से दोस्तों हम अपनी यह जो सेटिंग्स हैं इनके थूरू काफी चीजे मैनेज कर सकते हैं और अपने एकाउंट को स्ट्रॉंग बना सकते हैं प्रोफाइल अब इसके बाद हम जो अगला वीडियो लेकर आएंगे वो लेकर आएंगे हम प्रोफाइल क्रेशन के बाद ग्रूप कैसे बना सकते हैं और उसके बाद लगातार हम फिर धीरे धीरे गूगल एड्स की तरफ फेस्बुक एड्स की तरफ बढ़ेंगे और आपको पेस्बु पेज क्रियरे और बताएंगे ठीक है तो दोस्तों इसके लिए हम क्या करेंगे आप ने हम आते हैं जहांपर क्रियेट की और देख़ेंगे पर पेज क्रियेट का ऑप्शन आ रहा है दोस्तों काफी इंटरफेस काफी चीजे फेस्बुक ने नई कर दिये हैं चीजों के बदल दिये हैं ठीक है तो यह बिल्कुल लेटेस्ट कॉंटेंट है जो हम आपको प्रोवाइट कर आ रहे हैं तो पेज में क्लिक करेंगे पेज सब्सक्राइब करने दोस्तों क्या होता है अपर लाइक बिसनेस के लिए आप कर रहे हैं या पे पबलीक फिघर हैं मान लीजीर कि अगर मैं अबढ़ी एक और बीजेशन मार्कटिंगी कर दो तो मैं इसको चुनूं का अगर मैं हितेश गुपता को प्रोफेशनल के लिए अपने आपको प्रोमोट करना चाहता हूं तो मैं यह वाला चुलूँगा ठीक है तो अभी हम आपको एक तरह हम आपको बिजनेस के हिसाब से बता रहें तो क्लिक करेंगे यहां पर हम अपने पेज का एक नाम दे देते हैं हमने नाम दे दिया मार्केटिंग फंडास ठीक है तो यह हमने यहां पर एक नाम दे दिया दोस्तों अब यहां पर हम क्लिक करते हैं कैटेगरी हमारी जो है वह है दोस्तों एडवर्टीजमेंट एंड यहां पर हम कर देंगे और यहां पर दोस्तों नंबर ऑप्शनल है जो भी आपको अपने नंबर डालना हो आप यहां पर अगर आप नहीं दिखाना चाहते हो अपना एडर्स टाउंसुटी तो यहां पर कर दीजिए डू नोट शो और यहां पर आप वेन यू क्रिएट पेज पर आप यहां पर प्रोफाइल पिचर तो यहां पर हम एक प्रोफाइल पिचर अप्लोड करेंगे तो यहां पर क्लिक कर रहा है हमने अप्लोड पे और यहां पर हम अपनी एक जो प्रोफाइल पिच्चर है यहां पर अप्लोड कर देंगे इधर क्लिक करा और यहां पर हमने इसको अप्लोड करा तो प्रोफाइल पिच्चर अप्लोड करा हमने यहां पर तो अब यहां पर शो होगा हमारा प्रोफाइल पिच्चर अब हम अ आप अच्छे से समझ पाएं सीख पाएं और उनको एपलाई कर पाएं तो दोस्तों यहां पर हमने दोनों स्टेप्स को फॉलो कर दिया अब यहां पर आप आप मेरा पेज रूप लेने लगा है एक स्क्चर में आने लगा है देखिए मेरा पर कवर पेज आ गया है जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा कवर पेज आ गया है तो इस तरीके से आपको भी प्रोफेशनल अपना ब्रैंड का यहां पर लगाना है लोगों यहां पर आपको किस से related है इन चीजों का छोटी चोटी चीजों का आपको ध्यान रखना है दोस्तों तो इस तरीके से हमने एक पेज क्रियेट कर लिया इतना सिंपल था दोस्तों मगर इस पेज में एक बिजनस पेज को प्रोफेशनल बनाने के लिए 15 इंपॉर्टेंट सेटिंग्स और अप्टिमाइजेशन ट्रिक्स में आपको अगली वीडियो में बताऊंगा जो की बहुत इंपॉर्टेंट है एक पेज को प्रोफेशनल लेवल पे और मतलब उसकी एक ब्रैंड वेल्यू अगर आपको बनान को फुली ऑप्तिमाइज करने की 15 मैं आपको किलर टिप्स बता रहा हूं बहुत जबरदस्त हैं इनको फॉलो कीजेगा पेज आपका उप्तिमाइज होगा और उसके शॉर्ट टर्म लॉंग टर्म दोन में ही आपको रिजल्ट और फायदे पता लगेंगे तो दोस्तों सब अपने कंपनी मीडिया भाई यहां पर पेज ओपन कर रखा है तो यह जो आप प्रॉफाइल पिच्चर है जो गोल आप सरकल देखने लोगो लगा रखा है तो यह रिकमेंड मैं करता हूं और एवन इस प्लैटफॉम पे भी रिकमेंडेशन है कि आप बेस्ट तरीका है कि अपने कंपनी का ब्रैंड का लोगो आप अपनी प्रॉफाइल पिच्चर में लगाएं तो दोस्तों यह लगाने के लिए आप यहां से अपडेट कर सकते हैं और अपना लोगो लगा सकते हैं तो यहां पर जो लोगो का साइज है वो 180 पिक्सल इंटू 180 पिक्सल का साइज ह पूंपर जो की है हमारा कवर खोट आप फोटो यहां पर आप वीडियो भी लगा सकते हो जैसे हमने एक जिप वीडियो लगाई है वैसे ही आप भी लगा सकते हो या फिर आप यहां पर एक ग्रैफिक या पोस्ट वगएरह एक रैसिक design करके भी यहां पर लगा सकते हो तो उसके लिए यहां पर आप click कीजिए और आप यहां से upload कर सकते हो उसके लिए जो आपका जो pixel का size है image का अगर आप image लगाते हो तो a20 pixels into 312 pixels का आपको यहां पर size image का use करना होगा और अगर आप यहां पर वीडियो लगाते हो तो 22 90 seconds से उपर की वीडियो मत लगाईएगा इसके between ही रखिएगा ठीक है दोस्तों तो इस तरीके से आप अपना second point cover जो आपका photo है या cover का जो आप जो कवर पेज पर वीडियो लगाओगे और यह बहुत इंट्रेक्टिव होना चाहिए दोस्तों लोग क्या करते हैं कि cover जो होता है ना उसको एक तो जब आप पहली बार लगाओ वो करें वह बताए कि क्या मतलब यह पेज किससे related है आप यहां पर क्या करने जा रहे हो मतलब काफी जादा वह एंगेजिंग होना चाहिए जिससे और वह अच्छे से एक बार आप अपना cover page चेंज कीजिए या जबी कोई इसके साथ साथ अगर कोई बड़े फेस्टिवल सा रहे हैं ठीक है कोई बड़े स्पेशल डेज आ रहे हैं तो उनके भी आप उसके करना है यहां पर हम जाएंगे यह आप देखें थर्ड पॉइंट के लिए अब आउट के अंदर जैसे हम यहां पर क्लिक करेंगे और नीचे आएंगे तो यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों शौर्ट डिस्क्रिप्शन जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में अपनी कंपनी के बारे में और या और्गनिजेशन के बारे में ब्रीफ में आपको यूएसपी और अपना थोड़ा इंट्रोडक्शन देना होता है तो यहां पर आप देख सकते हो और यहां से आप एडिट कर सकते हो अब दोस्तों हम आते हैं अपने fourth point के उपर add a long description तो दोस्तों यहाँ पर ही आप देख सकते हैं इधर यहाँ पर आर स्टोरी आ रहा है इसके अंदर आप जो long description है आप उपनी डालिए और यह आप इसके बारे में आप पूरी की पूरी अपनी company का introduction, USP काफी चीज़े यहाँ पर डाल सकते हो और दोस्तों मतलब वो एक तरीके का overview ही होना चाहिए जिस्ते की उस long description को पढ़के काफे कुछ सामने वाले को समझने में आना चाहिए आपकी company के बारे में और वो क्या करती है और दोस्तों देखिए यह जो आपको मैं सारी चीज़े बताने जा रहा हूँ और बता रहा हूँ यह आपकी अगर आप facebook के page को proper optimize करो तो यह website से कम नहीं है जैसे website पर user audience आता है और हर चीज उस company के बारे में जान पाता है detail के अंदर वैसे अगर इन 15 के 15 step को आप follow करोगे तो customers अगर आपके facebook पर आ रहें तो वहाँ से भी equal उतनी information लेके जाएंगे जितनी वह आपकी website से लेके जा सकते हैं तो यह आपका चौसा point यहाँ पर आपको पूरा घरना है अब दोस्तों हम आते हैं हमारे 5th point के उपर जो की है add a description to your cover photo तो यहाँ पर आप जा सकते हैं जैसे कि आप यह देखने हैं हमारी cover photo है तो cover photo के अंदर आपको क्या करना होता है यह description आपको बनानी है और यहाँ पर add करनी है तो जैसे कि मैंने आपको पहले के point में बताया था जहां हम cover photo add करना है उसके साथ साथ उदर ही एक जो description होता है cover photo का वो भी आपको डालना है तो यह बहुत जादा benefit मतलब आपको provide करेगा जब आप cover photo की description भी साथ के साथ डालोगे ठीक है दोखतों तो यह बहुत छोटी चीज़े होती है जो की हम लोग जो digital marketers हैं प्रोफेशनल लोग हैं कई बारी या तो उनको तरह महत्मनी देते या उनको skip कर जाते हैं मगर हर एक चीज अगर फेस्बुक ने हमें दी है तो उसका कोई परपस है और उसका कोई ना कोई benefit होता है तो दोस्तों इस पांचवे point को ध्यान रखेगा cover photo के साथ साथ cover photo की description भी add कीजिएगा उस समय जब आप cover photo डाल रहे हों ठीक है तो अब दोस्तों अब हम आते हैं हमारे sixth point के उपर जो की है add a link to your website तो मतलब अपनी website का एक link आपको add करना है तो जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो दोस्तों इधर तो यहां पर यह जो आप देखोगे इधर जो business info के अंदर आप देख रहे हो कि अगर आपकी website है तो वह बहुत best है कि आप अपनी website का link यहां पर डालिए क्यों क्योंकि आपकी website में जो customer है अगर उसको आपकी facebook की profile और सब चीजे पसंद आती हैं हो सकता है वहां से click करके आपके संग आपके brand के संग आपके संग कुछ भी अपने business के लिए या किसी भी चीज के लिए इंट्रेक्ट करना चाहे और जानकारी लेना चाहे तो वह सब चीजे वह आपकी website कि तूप कर पाएगा तो दोस्तो ये six point जरूर apply कीजेगा if you are having a professional website तो दोस्तो अब seventh point मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो की है select the right business category तो दोस्तो जैसे ही ये तो हमने अपना page बना लिया है मगर जब आप अपने company का business page बनाने की शुरुवात करेंगे तो शुरुवात में आपको business category चुन्नी होती है तो वो मैं आपको एक इधर दिखा रहा हूँ यहाँ पर मैंने अपने एक नया page बनाने के लिए जैसे ही यहाँ पर click करा create पे और यहाँ पर click करा page creation पे तो मेरे सा हमसे पूछता आप business हो brand हो या कोई community या public figure हो तो माली जब अपने business के लिए कर रहे हैं brand के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पर आप click करेंगे get started यहाँ पर मैं बात कर रहा हूं दोस्तों जब आप अपने page को एक नाम देंगे जैसे कि मेरे page का media भाई एलल पे हमने नाम दे रख marketing या advertising agency तो वह हमें चूज करना है हमें देखना है कि हम किसमें जादा है जो हम चूज करना है तो वह जब आप page कर रहे होंगे उस समय आपको सही category का चुनाब करना है जो की बहुत ज़्यादा important है अगर आप जब शुरुआत करते हो business बनाने की यह हमारा 7th point सा दोस्तों तो custom vanity URL क्या होता है कि जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो जो हमारे Facebook का पेज जो यूर जब हमारा पेज हम बनाते हैं यह जो आप देखते हो हमारा पेज ठीका पेज का URL तो पेज जैसे होता है facebook.com slash media भाई facebook.com slash marketing फंडाज तो यह दोस्तों आपको create करना होता है मगर यह आप क अभी create कर पाते हो जब आपके पेज पर कम से कम 25 फ्लाइट अबव हो जाते हैं तो जब भी आप पेज करोगे और यह बहुत इंपोर्टेंट है यह आपके पेज को एक professional identity देता है आपकी company का या आपके brand का नाम देता है तो यह आपको create करना है तो यह जैसे कि आप यहां प facebook.com slash media भाई ठीक है तो जैसे कि हमने इसको डाला अब यहां पर आप देख सकते हैं कि media भाई LLP आ गया और हमारा पेज आ गया ठीक है तो दोस्तों यह फायदा होता है कि अब मेरी company का जो पेज है वो मेरी company के नाम से है ना कि इसके अंदर extra symbols और unnecessary की यहां पर लाइन आ रही है तो इसलिए professional तरीका है जैसे 25 flights आपके पेज में हो जाएंगे वैसे आप अपना सबसे पहले URL क्रेट कीजिए कई बारे क्या होता है सेम नाम से नहीं मिल रहा होता तो उसके आगे पिछा आपको कुछ लगाना होता है तो दोस्तों यह हमारा 8th point था अब हम बात करेंगे हमारे 9th point के बारे में तो जो हमारा 9th point है दोस्तों वह है कि add a call to action बटन तो दोस्तों यह जो आप देख रहे हो cover page पे बिलकुल नीचे यह हमने यहाँ पर contact का लगा दिया है मगर यह nature of business के ओपर depend है और आपके requirement के ओपर depend है कि जब कोई आपके facebook के page पे है तो यहाँ पर आप अपने product services अपनी requirement के चाहते बटन लगा सकते हैं तो मैं अभी तो मैं edit करके दिखा रहा हूं क्योंकि हमने page बना चुके हमने लगा दिया था तो मैं जिसके edit बटन पर करते हैं like making a booking for you अगर माल लीजिए आपका कोई restaurant है ठीक है या आपका कोई cafe अगर किसी को तुम्हां पर आपने दे दिया कोई booking करनी है तो restaurant के अंदर से table book कर दी ठीक है contact you में आ गया कि अगर कोई contact करना चाहता है तो contact में भी वह आपको message करे जब यहां click करे या वह आपको call कौन सी चीज वह करे तो इस तरीके से आप यहां से चूस करेंगे किस तरीके से आपको contact करें ठीक है अब यहां पर आप like learn more about our business अगर आप यह बताना चाहते हो कि आपकी मालों NGO है कुछ है जहां पर आप बताना चाहते हो कि और बंदा आपके NGO और आपके वर्क के बारे में जाने तो आप यह भी दे सकते हो शॉप विद्यू ज्यादा तर उनके लिए होता है जो प्रोड़क्ट सेलिंग से रिलेटेड होते हैं तो आप यह वाला बटन तब लगा सकते हो तो यहां पर आप यहां पर यूज एप का ऐसे कि हमने डाउनलोड का करा ठीक है और नेक्स करेंगें तो हम अपनी एप करिंदे सकते हैं यहां पर advanced अधी यहां पर यह वह दोеж गयरा का वह देशाप्टे ने तो दोस्तों इसको अभी हम अटाएंगे और अभी उसको हैं क्योंकि हमने आको बताने के लिए कर दो तो इस तरीके से आप 需要 मतलब लोगों को गाइड कर स दोस्तों हमारे 10 पॉइंट के ऊपर जो है एड पेज टैब्स टू पूर्मोट यॉर प्रोडक्स और रिव्यूस अब दोस्तों सर्विस्स, तो दोस्तों यह जो हमारे 10th पॉइंट है जिसमें की हम टैब्स एड करेंगे अपने product और services को promote करने के लिए तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो services का हमारे home के नीची जो tab आ रहा है उसको जैसे हम यहाँ पर हमने click करा तो यहाँ पर क्या होता है दोस्तों अगर आपको कोई services add करनी है तो यहाँ पर आपकी जैसे हमारी digital marketing services है तो हमने यहाँ क्लिक करा add a service तो add a service जब मैं क्लिक करूंगा like मैंने यहाँ पर डाला SEO ठीक है service तो SEO service मैंने डाला ठीक है अगर हमारा कोई price है यह starting from है कितने से वह हमें डालना है या हम यहाँ पर price नहीं देना चाहते हो हमारा है custom है तो हम यहाँ पर custom कर सकते हैं ठीक है तो इस तरीके से हम यहाँ पर चूज करेंगे जो भी हमार product हमें डालना है service के हिसाब तो हमारी services यह सर्विस का टैप यूज कर रहा है और अगर हमारे product होते हैं तो हम यहाँ पर product का आलराउन लाइक ठीक है आर इजन्सी इस जिविंग एक्टी ओ सर्विसेज के बारे में और डिटेल या आपकी सर्विसेज रेटे एक्सपर्टीज या यूज जान पाई दो आप ढसे दो है कि अधर बुक unch? टीक हिर सकते हो यहांसे आक चाह्यं और प्रफिक एक्स कर सकते हो तो यहनस पर आप जाके आपनी वह पेंज मेंसे कहीं से भी आप अपनी एक पर यहां पर आपकी शर्विसेज और आपकी मल्टिपल सर्विसेज हैं आपकी मुल्टिपल सर्विसेज भी ऐड कर सकते हो तो दोस्तों अब हम हम आते हैं हमारे 11 पॉइंट के उपर जो की है पिन your most important post ठीक है दोस्तों अब जैसे हम होम पे चलते हैं अब जैसे हम होम पे गए होम पे जाने के बाद हम यहाँ पर नीचे आए अब देखिए दोस्तों यहाँ पर यह आप जो थ्री पॉइंट्स देख रहे हैं इस पर आपको क्लिक करना है अब दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना होता है अगर इस post को मेरे को पिन करना है टॉप में मानलो इमानली जी कि यह मेरी best post है और इस से लोग बहुत इंगेज होते हैं और मैं चाहता हूं यह पोस्त कभी भी कोई मेरे Facebook के पेज़ पर आये तो इस तरीके से आप अपनी जो most important post है जो आप चाहते हो कि आपके हाइलाइट हो उनको ऐसे करके आप हमेशा टॉप पे रखिए और बात में कभी future में कोई और बैस आती है तो उनको भी पिन कर सकते हो यह बहुत छोटी-छोटी चीज़े हम आपको बता रहे हैं इतनी असरदार professional चीज़े बता रहे हैं द बहतर तरीके से optimized है तो वो खुद जो लोग हैं आपके काम कराना चाहेंगे कि इनके खुदी पेज इसने बहतर तरीके से optimized हैं तो professional लोग होंगे हमारा भी ऐसे मैनेज करेंगे तो दोस्तों अब हमारा 12th point है जो की है start posting videos तो जैसे की दोस्तों आज की date में हम सब को पता है जो video marketing है वो कितनी जादा important है और कितना important role play करती है उससे कितनी engagement मिलती है तो normal जो आपके graphical post होते हैं ठीक है उसके साथ साथ आप अगर video post भी डालेंगे तो public उसके संग जादा engage होगी इंट्रेक्ट करेगी और engagement ratio भी बढ़ता है जैसे हमने कुछ videos डाली हुई है ठीक है दोस्तों तो इस तरीके से जैसे हमने ये video डाली थी तो देखिए कितनी यहां पर 69 व्यूज आये थे और यहां पर 208 व्यूज आये तो जनरली अगर हम कोई graphic image डाल देते तो हो सकता है इतनी engagement नहीं आती तो वीडियो का जरूर यूज कीजिएगा आप अपने जब पोस्टिंग करें graphics के साथ साथ वीडियो का भी यूज की लिएगा तो दोस्तों जैसे हम YouTube में playlist करते हैं अगर आपके वीडियो जादा है आपका वीडियो कॉंटेंट जादा है तो आपको यह हम recommend करते हैं कि आप जैसे YouTube में लोग playlist क्रियेट करते हैं जैसे लोगों को स्विविधा हो जाते एक पर्टिकुलर टॉपिक या उस चीज के ओपर एक ही playlist के यहां पर क्लिक कीजिए manage playlist जैसे आप क्लिक करोगे manage playlist के ओपर तो यहां पर creator studio open हो जाएगा Facebook का तो यह creator studio के अंदर तो दोस्तों यह new playlist का जो option है यहां पर हम क्लिक करेंगे नई playlist क्रेट करने के लिए यहां पर हम अपना page सेलेक्ट करेंगे मीडिया भाई LLP का और यहां पर अगर हम टाइटल जो भी playlist लाइक अगर हम यहां पर वीडियो जैसे कि मैं वीडियो जाल रहा हूं SEO tutorial की या गूगल एड्स तुटोरियल की तो मेरे को अगर गूगल एड्स पर बनानी है तो मैं यहां पर टाइटल डाल दूँगा like google sorry google ads tutorial तो यह मैंने एक टाइटल डाल द डालते हैं playlist की description वैसे यहां पर हम playlist की description डालेंगे दोस्तों ठीक है और वो description डालने के बाद यहां पर हम कोई cover image लगाना चाहिए उस playlist से related तो यहां पर जाकर मैं उसको उस playlist में डाल सकता हूं तो जैसे YouTube बनती है वैसे यहां पर हमने हमें playlist बनानी चाहिए अगर वीडियोस हमारी बहुत जादा है तो लोगों को एक ही जवाद से सब पता लगे तो दोस्तों उसके बाद playlist के बाद हम उसमें वीडियोस अगर एड कर सकते हैं अब यहां पर मैं इसको cancel करता हूं और अगर आप दोसको complete कर लें और बनाएं तो इसको next कर दीजिएगा तो अब यहां पर हम आते हैं वापस अपने page के उपर और हमारे 14th point के उपर जो की है enable reviews तो दोस्तों reviews सबसे important section है जैसे कि आप यहां पर देख रहे हो home के नीचे reviews का ठीक है तो मैं reviews के यहां पर section में जा रहा हूं तो दोस्तों अगर आपके यहां पर left hand side पर reviews को option नहीं दिखाई देरा तो हम आपको वो तरीका बता रहे हैं जिससे कि यहां पर जो tabs आप देख रहे हो उन tabs को किस तरीके से आप यहां से remove कर सकते हो या वो नहीं शोरा तो यहां पर add कर सकते हो तो उसके लिए दोस्तों हम जाएंगे settings में settings में जाने के बाद यहां पर left hand side पर हमारे पास option आगये templates and tabs का उधर click करेंगे और यहां पर जैसे templates and tabs पर हमने click करा दोस्तों यहां पर click करने के बाद यह दिखिए नीचे यहां पर option आगया जितने भी tabs हैं यह समय हमारे बहां पर show हो रहे हैं page पर इस review का तो उस tab आप जैसे यह जो हमारे tabs आप देख रहे हो सारे के सारे हमने on कर रखे हैं by default तो आ रहे हैं by chance क्या होता है जब नया page आप create करने वाले होते तो सारे tabs आप पर show नहीं हो रहे होते और कई बार क्या होता है relevant tabs अगर आपकी nature of business के हिसाब से relevant tabs शो नहीं हो रहा है तो उ और जैसे मैंने बोला कि मैं उसको off कर सकता हूँ ठीक है off करके उसको save कर दोगा तो इसी तरीके से दोस्तों आप अपने tabs को manage करोगे और अगर review का tab आपके home पे नहीं आ रहा है आपके page पे आपको review का tab नहीं दिख रहा तो सबसे पहले review का tab एड़ किजिए क्योंकि अगर लोग आपके page पे आ रहे हैं आपके product services अंगेज हो रहे हैं और आपको उनको अच्छी services मिलती है ठीक है तो वो अपने genuine reviews आपके page पे आपके दे सकते हैं और reviews का कितना महत है आज की date में यह सब हम जानते हैं कि reviews जितने अच्छे होंगे आपके page पे उतना ही public trust बढ़ता है तो दोस्तों इस point को जरूर follow कीजिएगा अब आते हैं दोस्तों हम अपने 15th and last point के ओपर जोगी है measure your performance तो दोस्तों जैसे कि इसके जब आप लोग इतनी महनत अपने page को बनाने के लिए करोगे और उस page के ओपर regular activities करोगे ठीक है तो अब इन सारी चीजों को inside step पे click तीजे अपने page पे आके और यहां पर आप देखे overview तो सारा overview आप यहां से देख सकते हो page पे क्या क्या activity हो रही है कब कब हो रही है इस टोरी रीच वीडियो यूज हर चीज पोस्ट के engagement हर चीज आप देख सकते हो हमारे जैसे other companies के आप pages देख सकते हो ठीक है और compare कर सकते हो अपने आपको तो दोस्तों इसके ऊपर particularly इसके ऊपर Facebook page insights की किस तरीके से आप देख सकते हो पुरी detail में वीडियो बना रखे चैनल तो अंदर वो जरूर देखिएगा उस वीडियो को भी और उस वीडियो का भी link में इसके अंदर दे दूँगा तो दोस्तों ये 15 पॉइंट अगर आपने follow करें शुरवात में स्टार्टिंग से ही तो आपको short term long term इतने benefits मिलेंगे और इस सब organic जो हम बात करते ना organic SMO क्या ह होते सब organic SMO ही है दोस्तों फिले दोस्तों तो इस वीडियो को उमीद करता हूँ आपने समझा होगा अच्छे से इसको अप्लाइ करेंगे थैंक्यू पर वाचिंग दिस वीडियो दोस्तों आज हम इंस्टाग्राम के इस वीडियो में इंस्टाग्राम का A to Z complete टुटोरियल आपके लेकर आए हैं जिससे आप इंस्टाग्राम के बारे में जानेंगे इंस्टाग्राम पर आप अपने बिजनस को या खुद को अगर प्रमोट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं इंस्टाग्राम के संग स्टाट कैसे कर सकते हैं Instagram के उपर सारी आपको settings बताएंगे strategies बताएंगे tips and tricks बताएंगे आपको followers कैसे grow करने हैं वो बताएंगे उसके साथ साथ कैसे आप income generate कर सकते हैं Instagram से वो बताएंगे दोस्तों Instagram अगर आप use कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत knowledgeable होने वाली है और अगर आप Instagram पे आके अपना career या business grow करना चाहते हैं तो भी ये वीडियो आप लोगों के लिए most important वीडियो है तो इसको आप पूरा देखिएगा कुछ miss मत कीजिएगा because हमने अपने experience, R&D, research हर parameter को ध्यान में रखते होए वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर आए है और सबसे जादा हमारे audience की Instagram के लिए demand आ रही थी because आज की date में ये one of the largest platforms है जिससे लोग बहुत पैसा कमा रहे हैं और इससे अपने business को भी वो boost कर सकते हैं तो दोस्तों आज हम इसके बारे में complete सिखेंगे वो भी organic level पे कोई पैसा नहीं लगाना है कोई paid ads की बात मैं नहीं कर रहा हूँ organically सिर्फ आप अपनी महनत से कैसे Instagram इसे platform को use करके पैसा कमा सकते हो वो सिखेंगे और सारी basic से लेकर advanced setting सिखेंगे तो दोस्तों चलते हैं और जानते हैं digital marketing services के लिए या consultancy के लिए आप मुझे call कर सकते हो website marketingfundas.com पे जा सकते हो या डेली में अगर आपको digital marketing coaching लेने हैं, training लेने हैं, मेर से तो आप संपर कर सकते हैं तो दोस्तों आज हम पहले जानेंगे कि Instagram क्या है Instagram दुनिया का सबसे ज़्यादा यूज होने वाला social media platform है जिसको हम Insta, IG के नाम से भी जानते हैं और ये जो start करा गया था या launch हुआ था 6 October 2010 में लगभग 11 साल पहले start हुआ था और अब ये own करा जाता है Facebook के दौरा इसके जो founders हैं, वो है Mike and Kelvin और ये दुनिया का सबसे बड़ा platform है जिसपे के लोग images और वीडियोज शेयर करते हैं दोस्तों, Instagram ओरिजनली launch हुआ था iOS platform पे 2010 में और जो इसका Android version आया था वो April 2012 में launch हुआ था ये जो app है, वो अपने users को allow करता है उनकी images वीडियोज को upload करना और उनको वो edit कर सकते हैं different filters द्वारा और organize कर सकते हैं hashtags के द्वारा geographical tagging के द्वारा दोस्तों, इसमें आप अपनी जो post हैं वो publicly share कर सकते हैं या अगर आपका private account है तो जो आपके followers हैं उनके संग share कर सकते हैं दोस्तों, जब Instagram launch हुआ था तो वो इतना ज़्यादा popular हुआ था कि उसने अपने launching के बाद दो महिने के अंदर ही एक million registered users गेन कर लिये थे और एक साल के अंदर 10 million users और 2018 जून तक उसके पास 1 billion registered users थे तो दोस्तों, इस समय 2021 तक सबसे ज़्यादा followed जो person है Instagram के उपर वो है एक footballer Cristiano Ronaldo दोस्तों, इस समय उनके 265 million followers हैं all over the globe और सबसे ज़्यादा liked post या image एक egg की image है जो की post करी गई थी world record egg account द्वारा जिस पे 54 million likes हैं 2010 में जितनी भी apps download हुई थी और popular हुई उसमें fourth number पे Instagram आती है जो की सबसे ज़्यादा download apps में से एक है दोस्तों, जब 3 अपरिल 2012 में इसका Android version लॉंच हुआ था तब एक दिन के अंदर एक million से ज़्यादा वो app डाउनलोड हुई थी तो दोस्तों, जब 2012 में ये कमाल हुआ इतने ज़्यादा डाउनलोड हुए इतनी ज़्यादा popular Android के ओपर ये app हुई तो 9 अपरिल 2012 को Facebook ने इस app को खरीद लिया 1 billion डॉलर में cash and stocks मिला के तो दोस्तों, उसका plan था Facebook का कि इसको buy करने के बाद भी इसको independently manage किया गया उसकी identity से कोई Instagram आज भी independently grow कर रहा है तो दोस्तों Facebook की अपनी identity है और Instagram की अपनी identity और growth history है आज भी 33% जो stories views होती है वो businesses की होती है दोस्तों रोज 200 million Instagram users visit करते हैं at least एक business profile और 80% जो accounts है वो follow करते हैं businesses on Instagram और दोस्तों इस समय लगभग 25 million businesses Instagram पे हैं दोस्तों आज की date में सबसे ज़्यादा engaged जो brand है Instagram के उपर वो है National Geography जिसके 153 million followers हैं और दोस्तों आज की date में जो Instagram है उसकी वर्थ 100 billion dollars है और सबसे बड़ी बात कि उसको सिर्फ 500-500 50 employees all over globe में handle करते हैं तो दोस्तों अब हम जानेंगे Instagram पे क्यों हमें आना चाहिए अगर अभी तक नहीं आये हैं क्यों हमें Instagram पे अपने business को लेकर आना चाहिए खुद को आना चाहिए क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा benefits हैं personal level पे भी professional level पे भी तो दोस्तों कई benefits जानेंगे अब हम तो पहला benefit है दोस्तों जो audience है वो Facebook के मुकाबले Instagram पे जादा engaged रहती है For an example कि 32% जो audience है वो Facebook के संग engaged रहती है regular basis पे और 68% जो audience है वो engaged रहती है Instagram के उपर तो दोस्तों second benefit है कि Instagram एक बहुत ही creative platform है यहाँ पर आप जितना चाहे उतना creativity आपको मिलेगा या आप खुछ से इस पे लोगों को creativity दिखाना चाहते हैं तो वो भी आप दिखा सकते हैं और जादा से जादा youngsters Instagram के उपर हैं तो इसलिए भी यहाँ पर बहुत जादा creativity हमें देखने को मिलती है और वो 24 hours के बाद वो भाँ से हट जाता है दोस्तो फूर्थ फीचर है कि आप Instagram पे offers, ads चला सकते हैं अपने business को grow कर सकते हैं अपने product services को logo तक पहुचा सकते हैं और उन ads को चलाने के लिए Instagram आप connect कर सकते हैं Facebook से और Facebook के business manager platform से आप multiple ads चला सकते हैं अलग-अलग countries में demographics के through locations और बहुत सारे factors के basis पे interest के basis पे आप logo तक पहुच सकते हो relevant audience तक पहुच सकते हो तो इससे लोगों को business मिलता है लोगों को sales लोगों को leads मिलती है तो यह बहुत अच्छा feature है तो दोस्तो फिफ्ट benefit है कि जैसे कि पहले हम Facebook को business manager को use करके Instagram पे ads सलाने पड़ते थे बट अब recently Instagram ने feature दिया है कि अगर आपका Instagram account है और आपका Facebook page है तो आप उसको connect कर ले मगर आप अब Instagram account से ही direct ads सला सकते हैं जो कि हम आपको upcoming Instagram की हमारी 2021 की series में सिखाएंगे practical level पे और दोस्तों six feature है कि Instagram अपना analytic provide करता है ताकि user अपनी performance को अपने account को analyze करके और अपनी performance को improve करे और उसको बहतर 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 बनाए ताकि वो grow हो या उसका अगर business है Instagram के अपर तो वो grow हो दोस्तो seven feature है benefit है कि Instagram ने recently Reels का feature launch करा है जो कि बहुत ज़्यादा popular हो रहा है इस पे लोग 60 seconds तक की वीडियो अपलोड कर सकते है popular music उसके संग वो use कर सकते है और effects डाल सकते है उसके अंदर filtrations लगा सकते है बहुत ही ज़्यादा attractive engaging videos लोग regular basis पे upload कर सकते है जैसे की और बहुत सारी popular apps पे है और यह Instagram पे अब time to time day to day popular होता जा रहा है तो दोस्तों अब हम जानेंगे किस तरीके से आप Instagram पे अपनी journey स्टार्ट कर सकते हैं तो बिलकुल from beginner two important settings and features हम आपको mobile पर ले जाके proper screen recording के थूँ एक-एक चीज setup करना सिखाएंगे और उसके important settings and features बताएंगे ताकि आप अपने Instagram की journey start कर पाएं और अगर आपको already Instagram account है तब भी आप वो ज़रूर देखेगा ताकि अगर आपने कुछ miss कर रखा है तो वो आप उससे complete कर पाएं दोस्तो वो settings सीखने के बाद हम आपको बताएंगे वो amazing strategies और growth tips जिससे कि आप अपने Instagram को organically grow कर सकते हो followers बढ़ा सकते हो और उसके बाद कैसे आप पैसा कमा सकते हो Instagram से तो दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप Instagram पर एक account create कर सकते हो और उसके कुछ basic settings और features के बारे में तो दोस्तो सबसे पहले आपको play store पर आ जाना है और play store पर जैसे आप लेखेंगे Instagram तो Instagram की app आपके सामने आ जाएगी मैंने अपने फोन में Instagram की आप पहले से ही download करके रखी हुई है आपको यहाँ पर install का option दिखेगा तो आप उसको अपने फोन में install कर लेजेगा मैं यहाँ पर Instagram आपको यहाँ से open करता हूँ और जैसे मैं Instagram आपको open करूँँ बहुत नीचे मुझे एक option दिखेगा sign up का तो मैं आपको sign up करूँगा अब मुझे देखो दो option दिखाई दे रही है continue as facebook जो हमारा facebook पर नाम है या फिर sign up with email और phone number दोस्तो मैं यहाँ पर sign up with email और phone number पर click करूँगा किलिक करने के बाद दोस्तो मैं यहाँ पर phone number से भी एक पना एक Instagram अकाउंट बना सकता हूँ और email से भी अभी के लिए मैं Instagram पर email से अकाउंट बना रहा हूँ यहाँ पर मैं एक अपनी email ID डाल देता हूँ और next पर click कर दूँगा दोस्तो और create new account तो दोस्तो हमारी इस email ID पर एक confirmation code गया है वो confirmation code हम यहाँ पर डाल देते हैं तो दोस्तो हमारी इस email ID पर एक confirmation code आ गया था वो हमने यहाँ पर enter कर दिया है और हम यहाँ पर अब next करते हैं next करने के बाद दोस्तो यह हमें एक option दे रहा है कि आप अपना एक name चूज़ कर लो तो मैं यहाँ पर marketing funda के नाम से एक ID बना लेता हूँ marketing fundas और मैं यहाँ पर कोई भी एक password चूज़ कर लेता हूँ और दोस्तो यहाँ पर हमें कह रहा है कि continue and sync contacts इससे क्या हो दोस्तो आपके phone में जितने भी contacts होंगे और ओवो contacts अगर Instagram पर मौझूद होंगे तो वो आपकी ID में sync हो जाएंगे तो अभी के लिए मैं without sync अपने contact को बिना sync किये अपनी ID में आगे भढ़ जाता हूँ तो दोस्तो यहाँ पर हमें एक date of birth चूज़ करने के लिए बोल रहा है मैं अपनी एक date of birth चूज़ कर लेता हूँ दोस्तो मैंने एक date of birth चूज़ कर लिया उसके बाद मैं यहाँ पर next पर क्लिक कर दूँगा next पर क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पर दोस्तो में यह दिखा रहा है welcome to Instagram marketing fundals तो दोस्तो हम यहाँ पर अब भी next कर सकते हैं और अगर हमको अपना username change करना है तो मैं आसे नीचे change username का जो हमें icon दिख रहा है वहाँ पर क्लिक करके अपने इस username को change भी कर सकते हैं अभी मैं next पर क्लिक कर देता हूँ तो दोस्तो हमारा भी account रजिस्टर हो रहा है इंस्टाग्राम पर तो दोस्तो हमारा जो account है वो इंस्टाग्राम में हो गया रजिस्टर अब यह हमें option दे रहा है कि हमारा जो facebook account है उसको हम अपने इस्टराग्राम अकाउंट से connect कर सकते हैं अभी हम इसके यहाँ पर skip कर देते हैं अभी हमें कह रहा है दोस्तो एक profile photo add करने के लिए तो इसको हम skip भी कर सकते हैं या फिर एक add photo पर click करके अपनी gallery में से एक photo भी choose कर सकते हैं मैं अभी यहाँ पर एक add photo पर click कर दूँगा दोस्तो और यहाँ पर choose from library click करूँगा लबरेरी से दोस्तो मैं यहाँ पर यह एक marketing funda का जो logo है उसको मैं यहाँ पर लगा दूँगा और यहाँ पर मैं next कर दूँगा तो दोस्तो यह जो है option also share this post as a post अगर आपको जो अपनी profile picture आपने जो लगाई है फोटो उसको अगर आप चाहते हो कि वो as a post भी आपके account में post हो तो आप इसको active रहने दीजिए इस option को वरना इसको dis activate कर दीजिए मैं यहाँ पर इसको अभी कुछ persons की कुछ celebrities की profile suggest कर रहा है जिनको हम follow कर सकते हैं तो दोस्तो अगर हम किसी को follow करते हैं तो उनकी जो भी post होंगी जो भी stories होंगी वो हम अपने account पर देख सकते हैं अभी मैंने तीन लोगों को follow कर दिया है और हम आप आगे चलते हैं तो यह देखो दोस्तो हमारा जो account है वो Instagram पर बन चुका है इस तरीके का कुछ हमारा जो interface होता है Instagram पर खीक है दोस्तो अब दोस्तो यहां पर नीचे जो हमारा यह आइकन आ रहा है इस पर हम क्लिक करते हैं और यहां पर दोस्तो देखो यह जो ऊपर है fundas marketing यह दो हमारा यह हमारा से दोस्तो यूजर नेम है और अगर हम अपनी profile को edit करना चाहते हैं तो edit भी कर सकती है और यहां पर हम कुछ अपना बायो भी लगा सकते हैं तो मैं लगाते किता हूँ I am a digital marketer ठीक है दोस्तो और अगर हमारी कोई website है तो उस website का link भी हम यहां पर डाल सकते हैं जिससे अगर कोई भी उस link पर click करेगा तो हमारे website पर जा सकता है वहाई से ही तो यहां पर हम इसको write कर देंगे और देको दोस्तों हमारा जो बायो है वो यहां पर update हो चुका है तो अगर हम एक अपनी profile में कोई भी एक post अगर डालनी है तो यहां पर जो यह option है इस पर हम click करेंगे चोड़े दोस्तों है पर home पर click करेंगे और यह जो है your story इस पर click करने के बाद अलाओ दोस्तों यहां पर जो post का यह option है इस post के option पर हम click करेंगे और हम यहां पर कुछ भी दोस्तों post कर सकते हैं जैसे मैं अपनी यह picture है इसको मैं post कर देता हूं post करने के बाद दोस्तों इसको हम यहां पर instagram में कुछ filters भी देता है जो हम apply कर सकते हैं अगर आपको filter कोई apply करना जिसे यह कोई है तो आप वो apply कर सकते हो और उसको फिन्यास से nest कर सकते हो उसके बाद दोस्तों आप कोई भी अपनी post का कोई भी एक caption लिख सकते हो तो मैं यहा tag digital marketing लेक देता हूं दोस्तों कितने लोगों ने यह use किया है तो मैं भी इसको use कर देता हूं यहां से और दोस्तों अगर मैं चाहता हूं कि यह मेरी जो post है यह facebook पर भी चली जाए तो मैं यहां से इस option को on कर सकता हूं अगर मुझे कोई लोग यहां पर tag करने है इस photo में तो यहां से मैं tag people पर जाकर उन लोगों को tag कर सकता हूं अगर मुझे लोकेशन डालनी है तो यहां पर मैं लोकेशन डाल देता हूं अपनी प्रीत विहार ठीक है दोस्तो तो हमारी लोकेशन भी हमारी पोस्ट में आ जाएगे और इसको मैं जैसे हैं पर राइट किलिक करेंगे कि दोस्तों finishing up और हमारी जो post है वो instagram पर upload हो चुकी है तो दूस्तों ऐसे हमारी जो है वो instagram पर post upload हो चुकी है जहां पर देखो दोस्तों हमारी ऊपर जो मेरी location डाली थी प्रीत विहार वो भी आ रही है और नीचे हमने जो hashtag लगाया था वो भी आ रहा है और जो मैंने अपनी picture में जो हमने अपना status डाला था वो भी हमारा आ रहा है दोस्तों और भी बहुत सारे features होते हैं Instagram में जैसे अगर आपको कोई story लगानी है तो यहां से story में आप click करेंगे और यहां पर नीचे देखो दोस्तों post है story है real है live है तो यह सारे option आपको Instagram देता है तो जैसे मैंने story कुछ लगानी है तो दोस्तों मैं यहां से कुछ अपनी चूज कर सकता हूँ gallery में से या फिर live भी मैं कुछ यहां पर डाल सकता हूँ तो दोस्तों मैंने जैसे यह एक नॉर्मल सी फोटो क्लिक कर ली और मैं यहां पर अगर कुछ लिखना चाहता हूँ तो मैं इस पर that क्लिक करूँगा और hello लिखूँगा तो अगर इसको मैं done करता हूँ send to share करूँगा your story और done करता हूँ तो दोस्तों हमारी चो श्टोरी है वो लग चुकी है अब क्या होता श्टोरी में दोस्तों जो भी हमारे जिन लोगों ने भी हमको follow किया होगा है वो 24 hours तक हमारी श्टोरी को देख सकते हैं कि हमने क्या स्टोरी से भी दोस्तों काफी अच्छी एक engagement आती आपको पता सल जागे कि आपकी जो profile है उसमें कितने engagement है कितने लोग आप से engage है तो इस तरीक से दोस्तों आप अपनी stories लगा सकते हो जोस्तों जिन लोगों को हमने follow किया था उनकी stories हमें यहाँ पर आपनी stories के साथ में किसी post को भी like कर सकती है अगर हमें दोस्तों यह post अच्छे लगी और हम चाहते हैं कि आगे आने वाले समय भी हम इसको देख सकें तो यहाँ पर हम इसको save भी कर सकते हैं तो हमारी save collection हो जाएगी इस पर हम click करेंगे तो हमारी collection में यह आ जाएगी दोस्तों ठीक है दोस्तों तो इस तरीके से आप basically कुछ Instagram पर use कर सकते हो कैसे Instagram को use कर रहा है मैं आपको बताया कैसे आप इसमें account create कर सकते हो कैसे post कर सकते हो कैसे अपनी story लगा सकते हो यह सारी चीज़े दोस्तों मैंने आपको बताई उमेदा आपको पसंद आई होगी thank you दोस्तों तो दोस्तों अब हम बताएंगे आपको वो growth strategies, tips जिससे कि आप organically अपने followers बढ़ा सकते हो Instagram पर growth ला सकते हो तो दोस्तों पहला point है हमारा create engaging content इसका मतलब है कि जो भी content आप अपने viewers के लिए लेकर आ रहे हैं उसमें होना चाहिए dumb उसमें होने चाहिए innovation उसके अंदर होने च engage हो, जादा से जादा लोग engage होंगे तो आपके account को already एक growth मिलेगी, दूसरा point है दोस्तों कि आप हमेशा अपनी post को schedule करें, third point है दोस्तों हमेशा आपके जो competitors हैं जो आपके niche related accounts हैं उस पे नजर बनाए रखें कि वो क्या कर रहे हैं, क्या नया ला रहे हैं, ऐसा वो क्या कर हैं कि लोग उनके से जादा engage हो रहे हैं, ठीक है, तो अगर आप उनके topics पे, उनकी post पे, उनकी creativity पे नजर बनाए रखेंगे तो आप हमेशा उनसे बहतर लेकर आएंगे, कुछ उनसे नया करेंगे, तभी लोग आपको notice करेंगे और आपका channel और आपका account है वो grow होगा, दोस कि आप भी उसी रहा पे चलें और आपको भी उसी तरीके से growth मिले जैसे उन लोगों को मिल रही हैं, दोस्तों, fifth tip है कि आप like करें, comment करें, अपने competitors के जो followers के post हैं उन पर, six point है दोस्तों, कि आप लोग free engagement जो groups होते हैं, उनमें आप उनको join करें और participate करें, बहुत सारे free groups हैं, जैसे के boost up social, wolf global, ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जितना engage करेंगे इस platform के उपर, उतना ही ज़्यादा आप लोगों को benefit होगा, दोस्तों, seventh and most important जो tip है, वो है consistency, दोस्तों, आप दुनिया का कितना भी अच्छा content कर लें, आप कितने भी बड़ आप consistent नहीं हैं, तो आपको किसी भी platform पे growth नहीं मिल सकती, चाहे वो Instagram हो, चाहे कोई भी world का platform हो, content बहुत सारे लोग मिलते हैं, दोस्तों, जो बहुत अच्छा content लिख सकते हैं, उनमें बहुत creativity होती है, बट बहुत ही कम लोग मिलते हैं, जो कि consistent होते हैं, और आप इतिहास आप बड़े से बड़े creators को देख लो, बड़े से बड़े influencers को देख लो, उनमें एक बात common है, वो है consistency, एक बड़ी को creativity कम हो सकती है, बट consistency जिसमें है, वो हमेशा आगे बढ़ेगा, तो दोस्तों, अब सबसे important part है, जो कि हर कोई चाहता है, कि इतनी भेहनत करने के बाद, हम पैसा कैसे कमाएंगे, organically हम कैसे Instagram के थूँ income generate कर सकते हैं, तो दोस्तों, तीन major तरीके हैं, अगर आपके अच्छे followers हैं, अगर आपके कम से कम 5000 followers हो चुके हैं, या उससे जादा followers हैं, तो पहला, आप as a influencer अपनी journey start कर सकते हैं, आप कई सारी companies के product या services को sponsor कर सकते हैं, उनके post अपने account पे डाल सकते हैं, अपने followers पहुंचा सकते हैं, तो उसके लिए भी companies पैसा देती हैं, और Instagram पे तो बहुत ही अच्छा amount पे होता है, अगर आपके engagement अच्छी है, दूसरा दोस्तों तरीका है, कि आप affiliate marketing कर सकते हैं, अगर आपकी जो niche है, उसको उससे related products या services अगर communication के रूप में या partnership के रूप में कह सकते हैं, थर्ड तरीका है दोस्तों, कि आप अगर आपकी company हैं, आपके खुद के कोई product services हैं, आपके कोई courses हैं या आपके कोई और ऐसे courses के साथ-साथ products हैं, जो कि आप लोगों तक पहुंचा सकते हो, लोग उनको अगर खरीदते हैं, त उससे भी आपको income generate होती है, तो इन तरीकों से आप अपने income को बढ़ा सकते हो, organic level पे बढ़ा सकते हो, बिना पैसा, बिना paid add लगाए बढ़ा सकते हो, बट वो income generate करने के लिए तो इस पूरी वीडियो के अंदर जो हमने आपको सिखाया है, वो सब आपको follow करना होगा, वो स उसके बाद जब आपका account grow होगा, तब वो आपको income का earning का benefit मिलेगा, दोस्तों मेहनत करने से ही results आते हैं, दोस्तों अगर आप Twitter पे आना चाहते हैं, grow होना चाहते हैं, Twitter से अगर आप पैसा का माना चाहते हैं, या Twitter को अच्छे से use करना सीखना चाहते हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है, दोस्तों Twitter पे बहुत ज़्यादा public आ रही है, और वो time to time बहुत ज़्यादा grow होता जा रहा है, उससे लोग बहुत ज़्यादा अपने business growth कर प पा रहे हैं, तो इसलिए ये वीडियो उन सब लोगों के लिए है, जो अभी तक Twitter पे नहीं आए हैं, या आना चाहते हैं, या आ चुके हैं, बड़ वो grow नहीं हो पा रहे हैं, या उससे वो पैसा नहीं कमा पा रहे हैं, तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों, हम Twitter के बारे मे आपको कुछ बताएंगे, उसके बारे में facts बताएंगे, उसके benefits बताएंगे, उससे आप पैसे कैसे कमा सकते हैं, वो बताएंगे, Twitter का आप कैसे use कर सकते हैं, प्रैक्टिकल लेवल पे वो बताएंगे, तो ये वीडियो ट्विटर पे अगर आपको पैसा कमाना है, डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज के लिए या कंसल्टेंसी के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हो, हमारी website marketingfundas.com पे जा सकते हो, या डेली में अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग कोचिंग लेने है, ट्रेनिंग लेने है, मेर से तो आप संपर कर सकते हैं, तो दोस्तों लोग और जो communities हैं, एक दूसरे के संग interact होती है, ट्विटर पे अगर आप एक register user हो, तो उस पे आप messages कर सकते हो, पोस्ट जाल सकते हो, जिसको tweets कहा जाता है, दोस्तों जाच हम Facebook या Instagram पे होते हैं, तो उसको हम post बोलते हैं, वैसे ट्विटर पे अगर आप कुछ भी message या post कर जाता है, आप अगर कोई भी एक tweet करते हो, तो इस tweet का जो आप character limit होता है, वो 280 characters का होता है, इसके अंदर दोस्तों जो registered users होते हैं, वो other users को follow कर सकते हैं, तो उससे उनकी community growth भी होती है, और उनका भी अपना network increase होता है, तो दोस्तों आप जानेंगे कुछ Twitter के facts, तो दोस्तों Twitter है, वो चार लोगों के द्वारा create करा गया था, और वो March 2006 के अंदर existence में आया था, और उसका जो launch करा गया था, जुलाई 2006 में Twitter की officially launch हुआ था, तो दोस्तों Twitter जो है, वो already 321 प्लस million users के द्वारा actively use करा जाता है, और 80% of the users Twitter को mobile पर use करते हैं, 83% world के जो top leaders हैं, वो Twitter पे हैं, Twitter पे एक दिन के अंदर 500 प्लस million tweets होते हैं, तो दोस्तों इसका मतलब 6000 tweets per second, और ये बढ़ता जा रहा है, Twitter पे दोस्तों, आज की date के अंदर जो सबसे जादा जो emoji use होती है, वो face with tears of joy, दोस्तों 65.8% US companies जिनके 100 प्लस employees हैं, वो Twitter को as a marketing platform use करते हैं for their business growth, और दोस्तों, 70 million dollar से जादा Twitter पे ads के उपर spent हुआ था, सन 2017 के जो facts हैं, उसके according, 92% companies Twitter पे एक दिन में एक बाद tweet तो करती हैं, उसके अलावा 42% जो companies हैं, वो एक बार से लेके 5 बार के बीच में एक दिन में tweet करती हैं, और दोस्तों, 19% ऐसी companies हैं, जो 6 बार से लेके 10 बार एक दिन के अंदर tweets करती हैं, और दोस्तों, अगर आप tweet करते हैं, और with image अगर आप tweet करते हैं, तो उसको 150 times जादा भैतर response या retweets मिलते हैं, और दोस्तों, Twitter के अंदर अगर आप कोई tweet कर देते हैं, तो उसको आप edit नहीं कर सकते, अगर आपने एक बार post कर दिया है, हाँ, मगर आप उसको delete कर सकते हैं, तो दोस्तों, अब हम जानेंगे कि आपको Twitter पे क्यों होना चाहिए, या Twitter के benefits क्या हैं, क्यों हमें Twitter पे आना हैं और उसके क्या क्या फायदे आप लोगों को मिलेंगे, तो दोस्तों, सबसे पहला कि Twitter के थूँ आप easily अपनी कोई भी research या information को promote कर सकते हो, अगर Twitter पे आपके पास community हैं, लोग आपके संग जुड़े हुए हैं, तो उसमें आप कोई भी चीज अगर tweet करते हो, उसमें आप अपना blog का, website का, general का, stories का, videos का link दे सकते हो, ताकि लोग उस information को अगर explore करना चाहें, तो उस link पे click करके, वो उस महाँ पर जा सकें, और उस information को देख सकें, तो ये एक easily promotion करने का तरीका है, दूसरा दोस्तों benefit है, कि आप Twitter पे अपनी बात को, या अपने काम को, जादा तेजी से, easily आप लोगों तक पहुँचा सकते हो, tweets और retweets की मदद से, तीसरा benefit दोस्तों, कि Twitter पे आप अपने industry के जो experts हैं, आपकी field के जो experts हैं, या जो आपके business से related जो लोग हैं, या जिन आप चीजों में, या fields में interest रखते हो, उनके experts को आप follow कर सकते हो, ताकि आप उनके संग connect रहें, फोर्थ benefit है दोस्तों, कि आप अपने industry के experts, या उनको जो लोग follow करते हैं, या others followers के संग, एक healthy relationship build कर सकते हो, उनके संग एक strong community create कर सकते हो, ये Twitter के बहुत बड़े benefits में से एक है, फिफ्ट पॉइंट है दोस्तों, जिसके लिए Twitter जाना जाता है, कि आप day to day update रह सकते हो, बिलको latest news से, हर अलग-अलग sector की, क्योंकि हर company हो, organization हो, government sectors हो, politics हो, news हो, media हो, हर कोई Twitter के ओपर बहुत active रहता है, उस पे आपको latest updates, trends आपको मिलते हैं, जिसको आप instantly share कर सकते हो, अपने followers के संग, अपनी community के अंदर, ताकि आपकी भी growth हो, और आप up to date रह ट्विटर के through, 6th point है दोस्तों, कि आप बहुत तेजी से, अगर आप active हो Twitter के ऊपर, तो अपनी new audience तक आप reach बना सकते हो, बहुत easily, 7th point है दोस्तों, आप अपने काम का लोगों से feedback ले सकते हो, या लोगों के काम के ऊपर अपना valuable feedback दे सकते हो, 8th point है दोस्तों, कि अगर आप follow करते हो किसी चीज़ को, और आप proper comments का जवाब देते हो, tweets करते हो, retweets करते हो, तो आप इस platform का फायदा उठा सकते हो, कि बहुत सारी ऐसी conferences होती हैं, ऐसी seminars होते हैं, ऐसे valuable events होते हैं, जहाँ पर आप directly नहीं जा सकते, बट वहाँ पर आप उनमें participate कर सकते हो, अपने suggestions दे सकते हो, discussions कर सकते हो, ताकि community को भी उससे फायदा हो, और आपको भी community से फायदा हो, ये एक बहुत benefit है Twitter के platform का, तो दोस्तों, अब हम Twitter पे कैसे practically आप account create कर सकते हो, उसके important settings, features, ये सब चीज़े हम आपको mobile पे practically आप करना सिखाएंगे, और दोस्तों, वो सीखने के बाद और उसको आप अच्छे से देखिएगा, उसके बाद हम आपको इसी वीडियो के अंदर बताएंगे, कि कैसे आप जब एक बार use करना सीख जाओ, तो organically आप कैसे grow कर सकते हो, उसके tips and strategies बताएंगे, और Twitter से कैसे आप पैसे कमा सकते हो, earn कर सकते हो, वो भी हम आपको बताएंगे, तो पहले तो हम जल्दी से mobile screen पे चलते हैं और सीखते हैं Twitter को use करना, तो दोस्तों, app store से आप Twitter की app को download कर सकते हो, मैंने Twitter आपको पहले से ही अपने phone में download कर रखा है, तो मैं आशे directly इसको open करूँगा, open करने के बाद मुझे दो option शो हो रही हैं, एक login का और एक create account का, अगर आपका पहले से Twitter पर account है तो आप login कर सकते हो, मैं यहाँ पर create account पर click कर रहा हूँ, यहाँ पर आप नाम अपना लिख दीजिए, नाम लिखने के बाद यहाँ पर आप अपनी email या फिर phone number का use करकर account create कर सकते हो, मैं यहाँ पर email का use कर रहा हूँ, email यूज़ करने के बाद आप यहाँ पर rate of birth डाल सकते हो, date of birth डालने के बाद यहाँ पर आप next पर click करेंगे, जैसे ही, हम यहाँ पर sign up पर click करेंगे, हमने जो email आइडी यहाँ पर डाली थी, उस पर एक code आएगा, verification code, वो verification code आपने यहाँ पर डाल देना है, और उसके बाद next कर देना है, जैसे ही आपका, यह next होएगा, आप यहाँ पर अपना password चूज़ कर सकते हैं, कोई भी, वो password 8 character से ज़्यादा का होना चीए, मैं भी अपना एक password चूज़ कर लेता हूँ, पासवर्ड के बाद आप next पर किलिक करेंगे, चूज़ करने के बाद password, next पर जैसे आप किलिक कर गोएगे, आप अपने यहाँ पर account सेट अप कर सकते हो, यहाँ पर यह कह रहा है, pick a profile picture, आप अपने कोई भी एक profile picture चूज़ कर सकते हो, जैसे आप यहाँ पर किलिक कर गोएगे, तो आप that photo भी किलिक कर सकते हो, और अपनी gallery में से भी photo चूज़ कर सकते हो, मैं यहाँ पर gallery में से photo चूज़ कर रहा हूँ, gallery में से जैसे मैंने यह photo चूज़ करी, और यहाँ पर apply पर किलिक है, तो हमारी profile photo सेट हो गई, फिर हम नेक्ट पर क्लिक करेंगे नेक्ट पर क्लिक करने के बाद हमारे जो कॉंटेक्ट से उसको सिंक करने के लिए बोल रहा है मैं यहाँ पर नोट नाव पर क्लिक कर रहा हूं अभी अभी हमसे पूछ रहा है कि आप कौन सी लेंगविज बोलते हो तो मैं English और Hindi चूज कर रहा हूँ, आप अपने according लिए चूज कर सकते हैं उसके बाद ये पूछ रहा है, आप से what are you interested in हमारे जो interest है वो हम बता सकते हैं, इंडियन में Hindi Music, Punjabi Music, Entertainment, Lifestyle मैं अपने इसाब से जो choose कर रहा हूँ, आप भी अपने according लिए जो आपकी पसंद है, उसके according आप चूज कर सकते हैं, अपने interest को और next पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद ये को आपको आपकी suggestion जो आपने choose के हैं, उसके according लिए suggestion मिलने शुरू हो जाएंगे, जैसे हर्दिक पांडिया है, या विराड कोली इनको आप यहां से follow भी कर सकते हो, इसके बाद दोस्तों आपका Twitter account बन चुका है, इसमें आपको कुछ बेसिक settings के बारे बता देता हूं कि बेसिक settings क्या हो जो है Twitter account की, जैसे हम यहां पर three lines पर क्लिक करेंगे, यहां पर हम अपनी profile पर क्लिक करेंगे, तो फोटो कर ली और apply किया, तो यह फोटो हमारी apply हो गई, अब गर हम अपनी location बताना चाहते हैं, तो यहां से हम अपनी location भी बता सकते हैं, जैसे मैं New Delhi में रहता हूं, तो मैं अपनी location New Delhi डाल दूँगा, अगर आपकी कोई website है, तो आप अपनी website भी डाल सकते हूं, और आपर save कर सकते हूं, तो हमारी जो भी होगी, settings वो save हो जाएंगे, ठीके दोस्तों, अब और settings जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, वो हैं, जैसे settings and privacy आप जाओगे जाओ, तो account में जब आप किलिक करोगे, तो आप अपना username पर, अगर आपको change करना है, जैसे आपका ये username या आपको username पसंद नहीं है, तो आप कुछ और username भी डाल सकते हो, अगर वो available होगा, तो आपको मिल जाएगा, ठीके दोस्तों, मुझे अभी change नहीं कर अगर आपको phone number कोई add करना है, recovery के लिए, तो आपको पहले उसके लिए password डालना पड़ेगा, और उसके बाद आप अपना mobile number add कर सकते हो, ऐसे ही दोस्तों, गर आपको email address जो change करना है, या फिर नया डालना है कोई, तो उसके लिए आपको पहले password डालना पड़ेगा, दोस्तो अगर आपको अपनी app में से अपनी जो id login है, उसको logout करना है, तो सबसे नीचे जो radical error में लिखा हुआ logout, वहाँ पर जैसे आप किलिक करोगे, तो आपकी id भी यहां से logout हो जाएगी, और अगर तो आपको अपना twitter का account प्रमानेटली deactivate करना है, तो यहाँ पर जो आपको option दिख रहा है इस पर आप किलिक करोगे, और नीचे जाओको तो deactivate का जो लिखा हुआ, रेड कलर से यहां पर आपकी लिख करोगे, तो आपको account जो है, ट्विटर का वो deactivate हो जाएगा, आपको आपको कुछ बता देता हूँ, twitter के features क्या होती है, जैसे ही हमने नरेंदर मोधी को फॉलो किया होगा है, तो नरेंदर मोधी ने फॉलो हमने जासे किया होगा है, तो यह जितने भी tweet करेंगे, वो सारे tweet हमें हमारी homepage पर ही मिल जाएगे, यहां पर दोस्तो सर्च का बटन है, यहां पर सर्च के बटन में हमें जो भी लोग चाहिए, जैसे मैं अक्षय कुमा को लिखता हूँ याभी, अक्षय कुमार, जैसे दोस्तों मैं यहां पर इसको, अगर अक्षय कुमार को मैं follow करता हूँ, और यहां पर मैं इसके all tweets को कर देता हूँ, तो अक्षय कुमार आप जितने भी tweets डालेंगे, तो वो सारे मुझे अपनी feed पर show होने लग जाएंगे, अगर आप इसको, अगर आप इस पर कुछ कमेंट करना चाहते हैं, कुछ अपना views अगर आप देना चाहते हो, तो वो भी आप दे सकते हो, ठीके दोस्तों, अगर आपको एक नया tweet लिखना है, तो आप कैसे लिखोगे, दोस्तों, जैसे यहाँ पर आप यह plus का sign देख रही हो, यहाँ से जैसे मैं tweet कर देता हूँ, hello, जैसे मैं hello लिखके लिखूँगा, तो मैं यहाँ पर दोस्तों, चूज कर सकता हूँ, अगर मज यह किसी को tag करना है, जैसे नरेंदर मोदी जी के page पर मैं गया, और यहाँ पर देखो जैसे इन्होंने tweet कियो है, नरेंदर मोदी जी के page पर गया, और यहाँ पर यह बटन आ रहा है, plus वाला, इस पर जैसे मैं click करूँगा, देखो तो नरेंदर मोदी जी जो है, वो मुझे automatically ट्विट के अंदर पहले से ही टैग हो जाएंगे तो हमें उसमें टैग करने की यूरूत नहीं पड़ती है जैसे मैं इसको नरेंदर मोजी को हेलो लिखूंग और ट्विट करूँगा तो नरेंदर मोजी जी के तक ये बात हमारी पहुच जाएगी ठीक है दोस्तों तो ये कौन सा हैश्टेक ट्रेंड हो रहा है मतलब क्या चल रहा है ट्विटर पर ट्विटर के दुने में क्या चल रहा है तो देखो दोस्तों ये है जैसे एक्समक्स विद कोगा कोला ये जो ट्रेंड है इंडिया के अंदर ये ट्रेंड हो रहा है ठीक है दोस्तों डॉंट वेट वेक्सिनेट तो यह से जो trend होते हैं जो भी hashtag जो trend होते हैं वो आप easily देख सकते हो ठीक दोस्तों आपने सुना भी होगा कि कुछ news वाले बोलते हैं उस ने ये tweet किया उस minister ने ये tweet किया तो वो सब आप यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हो क्योंकि new channel वाले भी यहाँ भी जहीं से ही उस tweets को देखते हैं ठीक दोस्तों तो ये कुछ जो basic settings थी जो मैंने आपको पता है Twitter के बारे में उमीद आपको पसंद आई होगी Thank you दोस्तों तो दोस्तों उमीद करता हूँ आपको easily easily समझ में आ गया होगा कैसे आप Twitter को use कर सकते हैं और start कर सकते हैं तो अब हम आपको बहुत important input या strategies बताने जा रहे हैं जो अगर आप apply करो regular basis पे और आप active रहो तो आप बहुत ही तेजी से Twitter के उपर grow कर सकते हो तो दोस्तों पहला है कि आप अगर Twitter पे हो तो आपको ये habit बनानी पड़ेगी कि आपको लोगों को reply करना retweet करना regular basis पे daily basis पे करना होगा दूसरा point है दोस्तों कि अगर आप एक community से Twitter पे आप हो और active हो तो आपको consistently आपको valuable content या अच्छी information लोगों को regular basis पे provide करनी होगी ताकि लोग उसके संग interact करें और directly indirectly आपकी followership भी बड़े third point है दोस्तों कि अगर आप Twitter पे regular active हो तो आपको ये हमेशा धान रखना है कि trending topics कौन से चल रहे हैं कौन से hashtags आज की date में बहुत ज़्यादा common है लोग use कर रहे हैं ट्रेंड कर रहे हैं तो आपको अपने tweets में retweets में आपको उन hashtags का use करना है ठीक है आपको trending topics के ऊपर लोगों को valuable information देनी है या content देना है तो इस बात का आपको ज़रूर धान रखना है fourth point है दोस्तों के आप Twitter पे जो influencers हैं उनके संग आप अपनी engagement बढ़ाएं ये आपको बहुत ज़्यादा benefit देगा long term में fifth point है दोस्तों के आप लोगों को Twitter की जो chats हैं उनमें participation करना चाहिए sixth point आप regular basis पे सही लोगों को follow करो, organizations को follow करो, experts को follow करो ताकि उनकी साथ-साथ आपकी भी growth हो seventh point है दोस्तों के Twitter पे आपका जो bio है वो बहुत ज़्यादा effective होना चाहिए, सही होना चाहिए कोई गलत information उसके अंदर नहीं होनी चाहिए, ताकि कोई भी जब आपकी bio देखे उससे वो impressed हो और उससे उसको आपकी USPs के बारे में उसको पता लगना चाहिए तो दोस्तों eighth point है कि आप खुद Twitter चैट को host करें उसमें आप trending topics, current affairs, कुछ भी जो लोगों को पसंद है, उसमें लोगों का interest है आप Twitter चैट को host करें ताकि लोग उसमें participate करें और आपके संग उनका interaction engagement बढ़े ninth point है दोस्तों कि आप लोगों के संग conversation start करें, लोगों के संग आप interact हों जितना ज़्यादा ज़्यादा आप कर सकते हो क्योंकि यही है जो आपकी community को बहुत ज़्यादा strong बनाएगा, आपके followers increase होंगे आप के भी जो tweets हैं लोग आगे retweet करेंगे, लोगों तक आपकी और ज़्यादा पहुंच बनेगी तो यह जो मैंने आपको benefits बताएं हैं, points बताएं हैं, लोगों को tag करो ज़्यादा लोगों को tag करो यह इस वरह से मैं आपको बता रहा हूँ ताकि Twitter पे आना, उसको use करना मगर भाँ पर एक growth पाना और भाँ से अपना benefit आपको मिले personal level पे, आपकी organization को उससे benefit मिले पूरी community को उससे benefit मिले, तभी सही मायनों में आप उस platform का सही use कर रहे हो तो दोस्तों, अब है सबसे important parts में से कि आप अप एतनी महनत करेंगे, अपना जब Twitter का account grow करेंगे तो अब आप कमाएंगे कैसे, तो किस तरीके से आप Twitter से income generate कर सकते हो, उसके बारे में मैं आपको 4 points बताऊंगा पहला है दोस्तों, अगर आपके 10,000, 15,000, 20,000 followers हो जाते हैं Twitter के उपर तो आपको Twitter पे sponsor tweets मिलने शुरू हो जाते हैं, जिसके लिए आपको जो भी organization या company या individual आपसे sponsor tweet कराना चाहता है, वो आपको उसके लिए pay गरता है Second है दोस्तों, आपको affiliate products मिलने शुरू हो जाते हैं, आपको affiliate marketing के offers मिलने शुरू हो जाते हैं, जिसमें आपको commission basis पे भी मिलते हैं क्या product services हैं, या आप लोगों को fees भी मिलती है अगर आपको product को promote करते हो Third है दोस्तों, आपके अगर followers हैं, तो आप अपने खुद के जो products हैं, उनको आप लोगों तक पहुँचा सकते हो, promote कर सकते हो, अपने services उनको बता सकते हो ताकि आपके product services लोग buy करें, purchase करें और वो उनको दूसरे लोगों तक भी पहुँचाएं और fourth है दोस्तों, कि आप अपने followers की power से, Twitter के जो आपने growth करी है, उसकी power से आप अपने website पर traffic लेकर जा सकते हो, अपनी app पर traffic लेकर जा सकते हो, awareness उसकी बढ़ा सकते हो, वहां से business generate कर सकते हो, lead generate कर सकते हो So friends, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप LinkedIn पर अपना account create कर सकते हैं, LinkedIn वर्ल्ल का सबसे बड़ा YouTube online platform है, जहां पर आप अपना business grow कर सकते हैं, अपने ले business market देख सकते हैं, job देख सकते हैं, तो ये बहुत ही useful है, तो आईए शीपते हैं, अपने account कैसे बनाएं, तो सबसे पहले आप type pj LinkedIn account, जैसे आप ये type करेंगे, तो Google पर देखें, यहां पर आजाएगा, यहां पर हमारे पर option आजाए, अब हमने इस option पर click करा, URL पर, हमारे सामने page आ गया, कि यहां पर यहां तो हमारे account है, तो sign in कीजिए, अगर बनाना है, त अज़र join नाओ पर हम click करेंगे, अब join नाओ पर click करने के अब हमें sign up करना है, तो sign up करने के लिए, हम यहां पर details mention करेंगे, use, email id हम डालेंगे, use.qms, password जो आपको रखना हो, आप अपने हिसाब से password रख सकते हैं, और यहां पर agree पे हम click करेंगे, यहां पर click करने के बाद, जैसे कि आप देख सकते हैं, आप यहां पर कुछ details हैं जो हमें fill करनी है, हमारे अपनी country हम पर select करनी है, हमारा जो भी state है, वो हमें select करना है, और हम next करें, next करने के बाद, यहां पर job title हमें डालना होगा, ठीक है, अब हम continue करेंगे अपनी job title और company डालने के बाद, अब यहां पर एक confirmation email आएगा, LinkedIn से code आएगा, now you can see code आ चुका है, अब इस code को हम copy करेंगे, और हम paste करेंगे, इसके बाद हम agree करेंगे, comment conditions, अब यहां पर कुछ options हैं, अगर हम उनको accept करना, चाहें, अब यहां बन गया, अब यहां पर हमें, जो mail ID है उसको, अगर उसके जो context हैं, उनको हमें use करना है LinkedIn में, तो उसके लिए हम continue कर सकते हैं, या अभी हम या बाद में भी कर सकते हो, अपने context को add कर सकते हो, connect कर सकते हो, अभी हम skip करते हैं, skip किया, skip करने के बाद, इस तरीके से होता है, कि हम जो लोगों को connect कर सकते हैं, add कर सकते हैं, तो हम एक दो लोगों को हम ऐसे हम भेज देते हैं, ठीक है, और skip करते हैं, skip करने के बाद, हमें यहाँ पर, जो image है, वो upload करनी होगी, जो photo है, ठीक है, तो आप अपनी जो real photo है, professional photo ही upload कीजिएगा, अभी हमारे पास वो pick नहीं है, तो मैं अभी एक, जो मेरे पास pick अभी है, बस वोई pick मैं लगा देता हूँ, तो यहाँ पर हम जो image है, उसको drag and drop कर सकते हैं, adjust कर सकते हैं, सही से, और तो करने के बाद हम save कर देंगे, तो professional पे कोई इसी friends, जिससे की LinkedIn profile में एक आपका professional look आए, तो अब हम continue करेंगे, continue करने के बाद, skip करेंगे अभी step को, और यहाँ पर हम अपना mobile number डालेंगे, 9 3 401 594 53 और यहाँ पर हम click करेंगे, तो जैसे कि आप देख सकते हैं friends, यहाँ पर आप कुछ details हैं, जो हमें fill करनी होती हैं, जैसे हम कप्षे काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमने डाल दिया, सेव करा, ठीक है, पर स्नेश फीड में हमने जाके details डाल दी, ठीक है, अब यहाँ पर हम, profile में गये, profile में जाने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर कुछ details हैं, जो आप फिल करनी होगी, ठीक है, तो यहाँ पर जब आप जाएंगे, तो आपकी कुछ और डिटेल्स हैं जो आप फिल कर सकते हैं यहां से रीचेक कर सकते हैं अपने सारी सारी चीजों को कि आपने सभी डाली हैं कि नहीं डाली है तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो एकाउंट है वो क्रियेट होता है और यह एक कवर जो आपने हमने साइज है ठीक है वो साइज का आपको ध्यान रखना होगा और उस साइज का आपको एक कवर फोटो बना के अप्लोड करना होगा तो अभी तो मैंने इस वीडियो में आपको सिर्फ बताया है एकाउंट कैसे क्रियेट करें ठीक है तो यह बहुत सिंपल स्टेप से एजी था अब प्रोफाइल कैसे लिंग लिंदिन पे हम बना सकते हैं सारी चीजों को कैसे फिल करना है प्रोफेशनल होग हमसे कनेक्ट हो हमारा नेटवर्क बढ़े उसके लिए उसको हम आपकमिंग वीडियो आने वाला है तो उसको भी हमको डिटेल में बताएंगे यह था सिर्फ एकाउंट क्रिएशन और भी लिंक्डिन के ओपर हम आपको टुटोरियल और पेड एड्स और सारे और वीडियो लेकर आरें तुटोरियल विदिन फ्यू देज इसमे आगर आपकी प्रफेस्नेल करते हैं और अपको बाझत है तो आपको बहुत बुच्छी जौब सकते हैं अपने ऑपसके छोट यह सारे थाइदे तभी हमीम सकते हैं जब हमारी लिंक्डिन पर बहुत ही फ्रॉपाइल बनी हो तो अभी हम जो लोग स्सव स्टार्ट करें लिंगडिन पहले बार यह लिंगडिन पर में फिर प्रॉपाइल नहीं हो बनाना चाहते हैं तो तस ऐसी मैं आपको टॉपिक जिसको आप शुरुबात में हमेशा ध्यान रखिएगा देखिए एडवांस तो आप बहुत कुछ कर सकते हो वाट बेसिक दस टिप्स जो आपकी प्रोफाइल को स्ट्रॉंग बनाएंगे और जादर जादर लोग आप से कनेक्ट करेंगे आपके पास जॉब ऑपॉर्टूनि सबसे पहरी बात मैं आपको बताऊंगा पर किस तरीके से आपको पता लगेगा कि हमारा जो लींडिन का प्रोफाइल है वह स्ट्रॉंग है या नहीं है तो जैसे आप प्रोफाइल पर आया थोड़ा सा नीचे स्क्रोल करेंगे तो आपको इहाँ देखेगा यॉर्ट डैसबूर्ड के सामने ही यहा पर देखी हमें तो अगर आपके यहां पर all stars है तो इसका मतलब आपका जो profile है वो strong है और लोग आप से connect होंगे आपके पास job opportunities, business opportunities बहुत आएगी तो इस तरीके से अगर आपको all stars है तो आपका एक LinkedIn profile page सही बना हुआ है अगर नहीं है तो क्या steps हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूं तो सबसे पहले चेक करें यह देखें कि आपके dashboard के आपको all stars मिला हुआ है नहीं मिला हुआ आप दोस्तों सबसे पहला step सबसे पहला step है जब हम निंदिन profile बनाते हैं तो हमें अपना जो experience है वो हमें add करना होता है तो यहां पर हम देखें दोस्तों आते हैं यहां पर देखिए यह रहा experience थो experience अगर आपका पास experience आपका तो अबने ठीन होगा और पहली बार आप अपना क्रेट कर रहे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अपना सब्सक्राइब करना है और इसको अप्लोड कर दोगे अगर आपका कुछ से सब्सक्राइब करना चाहते हो तो उसको अप्लोड कर सकते हैं यह पूरी आपने कर रखी होने की पूरी डिटेल डाल के और उसको फिर हम ऐसे सेव कर देंगे तो इस तरीके से आपकी जितनी भी कंपनी में आपने काम करा है या आपने आपने जॉब करी है ठीक है तो उन सारे एक्स्पिरेंस इसको यहां पर आप एक एक करके एड करो होगे ठीक है आप आपने हमने सबसे पहला यह है कि अपने जॉब करना है तो वो आपके experience को अच्छे से देख पाए, समझ पाए और उसको impressive लगे तो दोस्तों ये हो गया, अब इसके बाद जो हमारा second point है, वो second point है हमारा education तो education जो हमें add करनी है, आपकी जो भी education है, आपकी schooling कहां से है, आपने post graduation कहां से करी है आपके बाद के master degree है, या bachelor degree है, वादर जो भी आपका education का है, वो सारा का सारा आपको fill करना है पुरी detail के संग, fill करने के बाद supported document को degree या certification लगानी तो आप upload करोगे और उसको save करोगे तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना education का पूरा detail जिससे की, और एक बात हमेशा आपको ध्याम रखनी है, जो भी experience या education आप अपने linkedin profile के अंदर mention कर रहे हो, वही आपके resume के अंदर भी होना चाहिए आपको पता है, jobs के लिए linkedin one of the biggest platform है पूरे world में, तो आपका resume है, वह match होना चाहिए, आपके linkedin के profile से, तो इस चीज़ों हमेशा ध्यान रखिएगा, तो दोस्तों आपको यहां से experience add करना है, फिर second point था आपको education के, अपकी जितनी गी education qualification आपको यहां से add करनी है, तो तीसरा जो हमारा point है, वो है add professional profile and pics, तो यह मैं आपको दिखाता हूँ कैसे, दोस्तों देखिए, जैसे कि हम यहां पर आए, ठीक है, तो अब हम यहां पर click करेंगे, यहां पर दोस्तों देखिए, यह जो आपकी जो picture है, यह जो आपकी profile pic है, ठीक है, इस profile pic को आपको बिल्कुल professional रखना है, यह आपकी कोई selfie नहीं होनी चाहिए, कोई animals के संग आपकी pic नहीं होनी चाहिए, कोई wedding picture नहीं होनी चाहिए, कोई party pool picture नहीं होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों, आपकी professional camera facing pic होनी चाहिए, जो impressive लगे, और इसका बहुत impact करता है, जब लोग आपके संग connect होते हैं, ठीक है दोस्तों, तो आपको जब भी profile pic edit करनी है, तो आप ऐसे click करेंगे, और अपनी जो भी profile pic है, उसको आप change करना चाहिए, तो change कर सकते हैं, यहीं परी crop या कुछ करना चाहिए, तो यहां से आप कर सकते हैं, और इसको हम अभी close करेंगे, क्योंकि हमने already put कर response बढ़ा देती है, अगर आपकी अच्छी profile pic नहीं है, आपने profile pic ही नहीं लगा रखी, तो अगर आपकी professional profile pic है, और आपकी pick नहीं है, तो 80% response कम होगा, एक अच्छी profile pic, professional profile pic, अच्छी आपकी जो लोगों के सामने image बनाएगा, और 80% तक response बढ़ा देगा, connections बढ़ाएगा आ हम आते हैं, हमारा fourth point जो है headline, ठीक है दोस्तों, तो headline में हम आते हैं, तो दोस्तों, जो हमारा fourth point है, वो है headline, ठीक है, तो headline कहां से हम edit करेंगे, जो आप देख पा रहे हैं, मेरे नाम के नीचे, profile pic के नीचे, ये headline है दोस्तों, तो ये as a business card काम करती है, ठीक है, आपके बारे में बताती है, short में, तो ये किस तरीके से आप edit कर सकते हैं, और कैसे जाना है, यहाँ पर आप click करेंगे, edit पर, ठीक है, तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपकी profile pic के नीचे, आपको अपना नाम और last name यहाँ पर आपको add करना है, इसके बाद ये headline है, इसकी limit up to 100 characters होती है, तो यहाँ पर दो चीज़े सबसे must हैं, एक आपको अप industry put करनी है, आप digital marketing से हो, आप software development से हो, या फिर आप एक engineer हो, जो भी आपकी industry हो, आपको यहाँ mention करनी है, तो आपका job title industry आपको mention करनी ही करनी है, उसके बाद आप करने के बाद हम इसको save कर देंगे, तो अब हम वापस आते हैं, तो अब दोस्तों, इसके बाद हमारा fifth point है, वो है summary, देखे दोस्तों, summary जो है, वो आपके बारे में बहुत कुछ बताती है, डिटेल, बताती है, और जिसमें आप अपने बारे में लोगों को define कर सकते हो, और अगर आप इस summary अच्छे से बनाई है, तो लोग उससे अगर impressed होते हैं, और वो अगर effective है, तो आप सोच नहीं सकते हैं, आपका response, और आपके सम्ग कनेक्शन, और आपके पास job opportunities या business opportunities बहुत आएंग ये आप देख सकते हैं about, तो यहाँ पर हम edit करेंगे, दोस्तों यहाँ ख्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो summary, तो यहाँ पर आपको up to 2000 characters के अंदर अपने आपको अपने बारे में चीज़े define करनी है, अब आप generally क्या क्या कर सकते हो, सबसे पहले तो आप कौन हो, who you are, फिर आपको बताना है कि आप किस तरीके से serve कर सकते हो, आपकी skills है वो आपको थोड़ी से define करनी है, थोड़ा थोड़ा थोड़ा, ठीक है, आपको expertise लगर आपको define करनी है, ठीक है, लोगों को आप से किस तरीके से आप collaborate हो सकते हो, लोगों को help कर सकते हो, या आप उनके क साम आ सकते हो ठीक है आपकी कोई achievement है तो वह बता सकते हो तो 2000 करेक्टर में शौट में आपको बहुत सारी चीजें यहां पर explain करनी है तो इन चीजों का ध्यान लखें संब्री आपको बहुत अच्छे से बनानी है तो इसमें आप अपनी थोड़ी सी professional history हो गई जैसे मैंने आपको बताया qualification थोड़ी सी personality के बारे में आप अपना पता हो कि आप as a person कैसे हो क्या हो ठीक है और इसके बाद आप खुद देख सकते हो आपको एक बहुत ही जादा बहतर exposure मिलेगा और आपके connections और आपको खुद को growth म मिलेगे लोग connect होंगे आपके साथ उसके बाद दोस्तों यहां पर जिस भी company में आप कान कर रहे हो या जिस company के ओनर हो उसका आप लोगों भी यहां से upload कर सकते हो करके कुछ उसके supported documents लगा सकते हो और authentic लगे आपकी चीज़ें तो आपकी फोटो हो आपकी इमेजिस हो वीडियो हो सब चीज़ें आप यहां पर कर सकते हो तो दोस्तों यह आपने देखा और इसको यह सब करने के बाद को लिंक देना चाहते हो तो आप लिंक भी दे सकते हो आपकी कोई website का link है या और कोई link है ब्लॉग का link है जो भी है आप यहां से देख सकते हो और उसको आप सेव कर दोगे तो हमने तो क्योंकि सब अल्मोस्ट बना रखा है तो हमें सेव करने की जरूद नहीं हम वापस चलते हैं तो दोस्तों यह मैंने आपको फिफ्ट पॉइ चाहरे के नीचे यहां पर हम क्लिक करेंगे आप रख यहां पर क्लिक करने के बाद आप और पर क्रोफाइल का जो आपका heura High यहां पर पूट करनी है और सही से सारी चीजों में कोई गलती नहीं होनी चाहिए इससे ऑफेंटी सीटी बढ़ती है लोग आप कितने जैन्वन हो आपकी इंफोर्मिशन हैं आप कितने ट्रांस्पेरेंट हो और आपसे आपसे कॉंटेक्ट कर सकता है आप इसली रीचेबल हो तो यह पूरी होनी चाहिए एक एक चीज ठीक है दोस्तों तो यह हमारा 6th पॉइंट था अब दोस्तों हम आते हैं 7th पॉइंट पर जोकी कस्तिमाइज यह लिंकडिन यूरल एंड बैगराउंड फोटो तो दोस्तों यूरल क्या होता है और फोटो क्या होती है तो दोस्तों देखो यह है हमारा यूरल लिंडिन.com slash हितेश गुपता qms तो यूरल क्या होता है वो आपके जो शूशल मीडिया का पेज होता है उसको एक पर्सनल टच देता है ठीक है जैसे मेरा हिया पर यूरल में हितेश गुपता है तो लोगों को अब मैं यूरल भेजू हूँ है तो उनको पता लगे का अच्छ इसके अंदर आपके सब्सक्राइब होते हैं और इसी होता है इस यूरल को शेयर करना ठीक है तो आप कैसे आप एक कस्टमाइज यूरल बनाओ इसके ओपर भी हमने एपने यूटुब चैनल में वीडियो स्पेशली बना के दे रख्या आप वहां से भी सिख सकते हो वाकि यहां पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे कि यहां पर आपका पहले कोई कस्टमाइज यूरल नहीं बना हुआ तो यहां से आप नया बना सकते हो और अगर बना हुआ उसको चेंज करना है तो यहां पर आप जो क्लिक करोगे इस तरीके से तो आप अपना जो यूरल है उ शेकर चाहते हैं इसको बन करते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करने का here या जो चीज़ आप हाइलाइट करना चाहते हैं वो यहां पर आपको मेंशन करनी है जिससे कि आपका जो बैक्ग्राउंड है या प्रोफाइल पी यह आपका सेक्शन है यह आपके बारे में खुद ही इतना लोगों तक पता आपके बारे में तो बैक्राउंड इमिज के प्लेशा जो भी प्लैटफॉर्म होता है भाँ पर यह हमें आइडिया देते हैं कि कि साइज की रिकमेंड करते हैं हमें बनवानी चाहिए क्या हाइट और इसकी विर्थ होनी चाहिए तो इस चीज़ को आप अपने डिजाइनर से या फोटोशॉप अगर आता है खुद भी अल्रेटी कर रखा है तो हम इसको भी क्लोश करते हैं तो दोस्तों सेवन पॉइंट भी हमारा क्लियर हो गया कर्स्टमाइज और लिक्डिन यूरल और बैग्राउंड फोटो तो दोस्तों अब हम आते हैं अपने एट पॉइंट के ओपर जो की है आस्क फॉर रिकमेंडेश लोगों प्रोफेशनली आपके अन्डर आपके साथ आपके लिए सखार प्राने क्राने उनके आपको रिकमेंडेशन से पिसल्टमाट है तो हिंने तीन आहटेंग कádर यह लेने चाहिए अगर उनका experience आपके संग अच्छा और आपका experience उनके संग अच्छा है इससे creditability बढ़ती है अगर लोग आपके लिए recommend कर रहे हैं तो आपका quality score है वो भी increase होता है recommendation से क्रेडिबिलिटी बढ़ती है तो दोस्ते इसका procedure क्या होता है तो जैसे कि यहां पर एक recommendation मेरे पास आ रखा है यहां पर हमें recommendation मांगना पड़ता है पूछना पड़ता है अपने to league को कि हम आपसे recommendation चाहते हैं तो उसके लिए आपको ask for recommendation पे click करना है यहां पर click करने के बाद हम सुर्जर इसको हम close करेंगे और ask for recommendation पे हम जाएंगे तो जोस्तों गलती हो गए थी मेरे से यह हमें edit के लिए है हमें यहां पर click करना है ask for recommendation पे तो हमने जैसे क्लिक करा ask for recommendation पे तो यहां पर what do you want to ask तो यहां पर हमें उस person का नाम डालना होगा ठीक है अब जैसे मैं यहां पर यहां पर नाम put करता हूं तो दोस्तों जैसे कि यह हमार मेरे संग काम कर चुके हैं और मैं इनके लिए भी काम कर चुका हूं तो अगर मेरे को इसे recommendation चाहिए और मेरे इनके संग अच्छे relationship रह चुके हैं तो मेरे को हम पूछना चाहिए कि यह करेंगे तो मैं यहां पर गौरव गैंग वार को click कर लूँगा select करूँगा select करने के बाद मेरे किसंग क्या relationship रहा है तो यहां पर बहुत सारे options आते हैं कि यहां पर गौरव जी manage you directly ठीक है reported आपको report कर रहा था ठीक है इस तरीके से बहुत सारे you work with gaurav ji in same group you work with you but in different group तो इस तरीके से आपको अब गौरव was a client for yours तो मैंने यहां पर click कर दिया ठीक है तो यह हमारे यहां पर में नेक्स्ट कर दूँगा नेक्स्ट करने के बाद यहां पर आया है लीगeft सकते हैं तो इसको आप सेंड कर दोगे मैं ने यहां सेंड किया अब संड करने के बाद आज यह जा चुगा ठीक है तो वहां पर क्या जाएं हमाने पास अगर भी करेंशञय को बहुरण के यहां पर आघेंज है तो अगर वहिभी को फैज व्यगों पास अगर हमें किसी को recommendation देनी हैं तो हम दे भी सकते हैं तो दोस्तों यह था हमारा point number eight ask for recommendation जो सबसे important point है अगर आप अपनी profile की अपनी creditability बढ़ाना चाहते हैं quality score बढ़ाना चाहते हैं और business में आपको और reference मिले या job में आपको और opportunities मिले तो यह चार चांद लगाने वाली बात है अगर आपके पास जादर से जादर recommendations होंगे ठीक है दोस्तों तो यह हो गया हमारा eighth point अब हम आते हैं दोस्तों हमारे ninth point पर हमारा ninth point है दोस्तों वो है add and manage your LinkedIn skills and endorsement तो दोस्तों यह क्या है यह मैं आपको बताता हूं यह आप एक section देख सकते हैं skills and endorsement का मतलब आपकी skills क्या है ठीक है आपने का आपके तो टैलेंट है वो क्या है आपकी capabilities क्या क्या है ठीक है तो इन सब चीजों को हमें यहां पर show करना बहुत ज़रूरी क्योंकि कि किसी से ही लोग हमारे बारे में जानते हैं और हमारे details देखते हैं अगर उनको हमारे skills और कुछ आता है तो इस तरीके से आप यहां से एड कर सकते हो अगर जो चीज आप यहां पर put करना चाहते हो और यहां पर नहीं available है तो इसको आप एड भी कर सकते हो जैसे हम डालते हैं अब दोस्तों मैंने डाला digital marketing consultant तो यहां पर नहीं है तो मैं चाहूं तो इसको यहां पर जाके add कर सकता हूं तो मैं जैसे add करूंगा यह मेरे skills में add हो जाएगा तो इसको मैं यहां पर अभी close करता हूं तो दोस्तो skills तो सबसे important है हर कोई आप से ज्यादा आपके skills से जुड़ता है आपकी knowledge से जुड़ता है इसी से impress होता है इसी से job मिलेगी इसी से business मिलेगा तो यह सबसे अच्छे से maintain करना है और वही चीज़े डालनी है जिसमें आप पूरे confidence हो जिसमें आपकी expertise हो आप अगर और आप वह quality performance नहीं दे पाए तो यह सही नहीं है आपके लिए तो दोस्तों आपनी best skills ही डालिएगा जिसमें आप master हो ठीक है या जिसमें आप अच्छा कर सकते हो तो दोस्तों यह हमारा ninth point था तो जैसे कि और दोस्तों आपके कोई article है कोई activities है जो कि आप post करते रहते हो व हम मेरे जो followers हैं वो लगवक साड़े तीन हजार से प्लस followers हैं इस समय कुछी महीनों पहले मैंने proper active हुआ हूँ अपनी LinkedIn profile पर मैंने काम परना शुरू कर रहा है तो देखिए लोग मेरे से कितना connect होना शुरू हो गया है तो एक सही all stars की मतलब complete जो business profile है उसे कितना फायदा होत होते हैं देखिए यह इस आप देखिए यह मेरे जो स्टेटास है इसके अंदर इस वीक मेरे को 274 लोगों ने क्या गयता है मेरे profile को पास 90 डेज में 274 लोगों ने मेरे profile को देखा तो 90 दिनों के अंदर आप देख सकते हो और सिंस लास्ट वीक से 24 परसेंट की growth है यह आप ग्राफ भी देख सकते हो ठीक है तो दोस्तों इस तरीके की जो चीजे हैं अगर आप रेगुलर एक्टिव हो आपका सारगसार प्रोफाइल स्ट्रॉंग बना हुआ है तो रेगुलर लोग आपको टच में आएंगे कनेक्ट होंगे आपको बिजनस भी मिलता है ठीक है आप अपको एंप्रोइज भी मिलते हैं ठीक है और विदाउट एनी चार्ज फ्री ओफ कोस्ट बस आपको मेहनत करना है एक्टिव रहने है रेगूलर रहने है लोगों से कनेक्ट होते रहने है लोगों को कनेक्ट करते रहना है यह यह ने की बहुत अच्छी प्रोफाइल बना आपको एक्टिव रहना पड़ेगा एक्टिव हैं तो आप फ्री में ही बहुत बिजनस जन्रेट कर सकते हैं फ्री में ही आप एंपने एंप्लोईज भी हायर कर सकते हैं यहां से 10 एक बोनस पॉइंट और टिप में आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपका लिंडिन का प प्रॉब्लम हो सकती है या फिर आपको बोपॉट्टिटी आप मिस कर सकते हो जो क्या फ्री ऑफ कोस्ट गें कर सकते हो लोगों से अपना नेटवर्क बढ़ाने के लिए आपको ग्रूप्स में भी कनेक्ट करना पड़ेगा तो आपको हमेशा जो ग्रूप का क्या कहते हैं है वह चूज करना है चुनना है दिखाता हूँ कैसे अब जैसे हम यहागाए अब हमें रिलेटिड ग्रूप जोनना है डोस्तों डिलेटिड ग्रूप्स कैसे 관련 डिजिटल मार्केटिंग इइनल्टिन से हूँ तो में यहाँ पर डालता हूँ हुँ है है अब मैंने यहां पर सर्छ करना डिजिटल मार्केटिंग ग्रॉप तो यह देखे कितने सारे इसारे यहां पर आ गए ठीक है अब भावब यह वह भी शो कर रहे हैं कि आपके connection strong है तो चाहते हैं कि अच्छे profile के connection के लोग उनके संग जॉइन हो तो आपका अगर profile strong है तो आप जाते से ज्यादा जॉइन कर सकते हो तो इस तरीके से आपको जो भी ग्रूप relevant लगे आपको लगे कि महां पर जुदने में फायदा है आप कुछ input दे सकते हो उनसे कुछ input ले सकते हो तो आप इस तरीके से आप click करेंगे उस particular ग्रूप पे और ग्रूप पे click करने के बाद ठीक है दोस्तों आप ग्रूप को join कर सकते हो यह देखिए वो ग्रूप आगया है यहापर ठीक है ग्रूप की details आगई ठीक है यहापर यह देखिए ग्रूप एड्मिन सावए ओनर सावए यहाँ देख सकते हैं मेनेजर सावए अगर आपको उस ग्रूप की worth लगरी है ठीक है तो आप उस ग्रूप के संग join करें और उस ग्रूप के एक हिस्सा बने और उससे benefit आप पा सकते हैं तो दोस्तों इस तरीके से मैंने आपको आज 10 points बताए तो यह 10 points अगर आप follow करेंगे तो आपकी growth LinkedIn के platform पे कोई नहीं रोक सकता आपकी profile से लोग connect होना चाहेंगे आप से लोग job के लिए पूछेंगे आप से लोग business के लिए पूछेंगे और आपका network दिन पे दिन बढ़ता जाएगा तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी profile बनाईए और अपनी presence business world में बढ़ाईए सबसे पहले आप अपने LinkedIn अकाउंट में login करेंगे login करने के बाद यहाँ पर आप जो देख रहे हो work का button इस पे आप click करेंगे यहाँ पर click करने के बाद आप जैसे नीचे जाएंगे यहाँ पर आता है option create a company page इधर आप click करेंगे जैसे हमने आप पर click करा तो यहाँ आपको choose करना होगा दोस्तों के small business है आप पर इसके लिए page बनाना है या थोड़ा large medium और large business है या showcase page है या education institute है तो अभी हम small business के हिसाब आप से बना रहे हैं तो अब जैसे हमने यहाँ पर select करा अब यहाँ पर हमें सारी details डालनी है तो यहाँ पर हमें नाम डालना होगा marketing fundas demo यह मैंने demo के लिए बना रहा हूँ इसले मैंने यहाँ पर demo डाल दिया ठीक है और यहाँ पर URL दिखा रहा है कि इस तरीके से हमारा URL शो होगा ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर हम अपनी website डालेंगे marketingfundas.com की यहाँ पर हम अपनी company की details डालेंगे के industry कौन सी है आपकी हमारा education से related है company size हम डालेंगे company type हम डालेंगे sole proprietor ठीक है तो जो भी आपकी company type हो private, limited, limited, proprietor वो आप डाल सकते हो ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर आपको यह logo का size दे रखा है फाइस बता रखें तो यहाँ पर choose file पर हम click करेंगे logo upload करने के लिए यहाँ पर हम जाएंगे डेक्स्टॉप में एड्स में लिंक्डिन में लिंक्डिन में हम अपना folder देखेंगे जहां पर भी हमने अपना सारा रखा है लोगो अप्लोड करा अभी लोगो अप्लोड जैसे हमने करा है यहाँ पर देखी लोगो आ गया यहाँ पर हम अपनी टैग्लाइन डाल देंगे लाइक हमने डाला अब यहाँ पर हम वेरिफाइग के चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे एगए अब जैसे हमने क्लिक करा है यह दोस्तों हमारा पेज पर क्रियेट हो गया मार्गिनिंग फंडास जैमों के नाम से जैसे कि आपको देख पा रहे हैं अब यहां पर क्या होता है कि अभी यह मैं मैं एड्मिन पैनल के अंदर हूँ जहां से मेरे को सारी सेटिंग्स करनी है और मैं व्यूव अगर पर क्लिक करूँगा तो यह वैसा देखेगा जैसे आपको अगर इस पेज पर आप हाई होते ही तो आपको मेरी कंप्री का पेज दिखता हो इस तरीके से वापस मैं व्यूव ऐसका होगा ठीक है यह सेफ कर दिया लोगो आगया कवर पेज आ यहां पर आपकी टैगलाइन आ जाएगी यहां पर आप क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के वादे सारी इंफॉर्मिशन आपको फिल करनी है ठीक है में जाएंगे यहां पर आपको कंप्री के बारे में डिस्क्रिप्शन डालना होगा जैसे एक मैं तो बस्ते डेमो के लिए लिख रहा हूं बेस्ट ऑनलाइन फ्री डिजिटल लर्ड फ्लैट फॉर्म इसे लिख दी यहां पर आपको डिस्क्रिप्शन डालनी है अप्टु 2,000 वर्ड्स तक आप डाल सकते हो अपना यूरल डाली है नंबर डाली है इंडस्ट्री हमने इस अब चीज़े पहले फिल कर दी थी किस साल आपने कंपनी उपन करी है वह यहां से आप डाल सकते हो ठीक ह डाल को डाल आपको कुछ और एड करना है तो अब हम आगे बढ़ते हैं इसको करने के बाद सेट करेंगे चेंज सेट कर ízलियूरा अब करनी है थे लोकेशन लोकेशन अध्व आप सकते हूं एड्ट गर तो इस तरीके से हैं से आप यहां से सारी चीज़े मैनेज करनी ह disagい और इस तरीके से जब आप अपने पेज पर सारी चीजें प्रॉपर अपना content, images, description सब डाल दोगे तो आपके पेज में एक professionalism आएगा कि लोग उस पर आएं और उसको वहाँ पर आप से related information मिलने चाहिए ठीक है तो इसके अलावा आप यहां से अपनी posts वेगारा डाल सकते हो अपलोड कर सकते हो लोगों से इंट्रेक्ट कर सकते हो अपनी पेज को इंट्रेक्टिव बना सकते हो तो इस तरीके से दोस्तों आप एक LinkedIn पे company page बना सकते हो और अपना professional network बढ़ा सकते हो लोगों तक आए और professional network के थ्रू अपने business को लोगों की नजरों में लेकर आए तो कुछ basic और बहुत important tips में बताने जा रहा हूं जिसको आपको page बनाने के वक्त ध्यान में रखना है जिससे कि आपको short term और long term दोनों में benefit मिलेगा तो जैसे कि हमारा company का page है ठीक है तो company page बनाने के वक्त पहली बात आपको हमेशा ध्यान रखती है यह जो आपका profile image या profile pic होती है यह यहां पर आप हमेशा अपनी company या brand का logo ही present ही ताकि इससे लोगों को आपके लोगों के बारे में आपकी जो एक लोगों की पहचान है उनमें बने और वो बड़े तो दोस्तों इसके बाद जो आ मेशा आप अपने product या services को define करते हैं या उसे related या relevant बनाएं अच्छा से design कराएं और यहां पर जरूर इसको apply करें because यह दोनों चीज़ें बहुत important है अगर कोई आपके page पर आ रहा है और यह दोनों चीज़ें वहां नहीं देख रहा है तो इससे आपकी profile पे उतनी जादा time कोई लगाएगा नहीं और वह unprofessional दिखेगा तो वह हो सकता है आपके संग connect भी ना हो इन दो चीज़ों का जरूर रखने सबसे पहले और दोस्तों अब हम कुछ और आपको settings के बारे में बताते हैं जो की यहां पर जैसे हम जाते हैं जो आपके follow button और यह जो website का जो आप देख रहे हो इधर जो आइकन है edit का यहां पर click करने के बाद दोस्तों यह बहुत सारी कुछ settings हैं एक एक करके बताता जैसे header के नीशे page info पर आते हैं तो यहां से आप अपनी profile पर किया अपना logo update करेंगे और उसके बाद यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं इधर जो हमारी profile पर किया उसके आगे आपका company का नाम आना चाहिए हमेशा logo के आगे तो हमने जैसे marketing fundas नाम लिखा हुआ है तो वैस यहां पर लिखनी है यहां पर type करनी है और दोस्तों हम आते हैं अगले buttons के ऊपर आप यहां पर जैसे कि मैंने आपने आप देखें यहां पर बटन नहीं आएगा पर आप इसको on रखें और यहां पर आप website visit contact us register sign up जो भी आपका business है उसके हिसाब से आप टैप चूज कीजि अगर contact us का आप दोगे तो वहां पर आप इधर website URL डालेंगे और अगर आप यहां पर चीजा website visit देना चाहते तो वह भी दे सकते और website URL ला सकते तो इस तरीके से आपको यहां पर अपना mention करना है website URL अगर website है तो बहुत अच्छा है वहां पर जाके person और detail में आपके वार में जान सकता अब दोस्तों यहां पर एक preview दिखाया है जब हम proper header के अंदर यह सारी चीज़े डाल देंगे profile पर tagline headline तो इस तरीके से देखिए हमारा logo आ गया नाम आ गया यहां पर हमारी tagline आ गई और इधर website लिए पर क्लिक करेगा तुम्हारी website पर जाएगा अब हमारे company पेज जैसे हम overview में गए दोस्तों यह सबसे important जगा है description यह 2000 वर्ट तक का आप अपनी company के बारे में बता सकते हो उससे related services या products बता सकते हो यूसवी बता सकते हो तो यह बहुत matter करता है दोस्तों एक company का जो page है LinkedIn पे वह equivalent to website है अगर आप सारे information सही तरीके से LinkedIn पे डालेंगे तो वहां से भी आपके जो audience है जो connection में लोग हैं जब आपके page देखते हैं उनको बहुत information मिलती है आपके बारे में आपकी services के बारे में तो और दोस्तों यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं manage description in another language यहां पर आप अपकी website का URL डालिए ठीक है अगर यहां पर आपकी website नहीं है आपके पास यहां पर click कर दीजिएगा और दोस्तों यह बहुत ज़रूरी चीजें हैं डालनी के आप किस industry से belong करते हैं वह यहां से चूज कर सकते हो ठीक है जैसे हमने चूज करा ठीक है इस आपकी company का size कितना है तो आप यहां से अपनी company का तो size है वह चूज कर सकते हो ठीक है उसके अलावा company आपकी सब्सक्राइब करना चाहते है और कब आपकी company open हुए उसका year आप यहां से डाल सकते हो इस तरीके से तो अब यहां पर आपको क्या करना है यह details फिल करने के बाद अब यह आपको save करना है तो जैसे आपकी सारी चीजे सेव करोगे changes सेव हो जाएंगे और यहां पर अब आप अगले step पर आओगे जो के overview में अब हम locations पर आएंगे तो यहां पर आप अपना proper address डालिए add location कीजिए ताकि कोई आपकी अगर आप देना चाहते हैं कि अपना address की लोगों पता लगए आप कहां पर आपका office है तो यहां से आप जान सकते हैं उसके अलावा दोस्तों अगले step पर आप आसकते हैं आपको जो हैस्टैक्स देने हैं अपने product services के हिसाब से वह यहां पर हैस्टैक्स दे सकते हो फीचर्ड गृप सकर आपको कोई add करने हैं तो आप यहां से add कर सकते हो तो यह चीजें दोस्तों करनी बहुत जादा जरूरी है प्लस manage languages जो है यहां पर आप इस तरीके से सारी के सारी आपको देखनी है करनी है ताकि कोई भी पर्सन प्रोफेशनल एक आपकी website पर आता है और आपकी कमपनी की website साइट पेज पे आपकी कंपनी के पेज के उपर बिजनस के ओपर को सारी इन्फिर्मेशन मिलती है आपके बारे में आपके कंपनी के बारे में और के बारे में प्रॉपर उसके अच्छा impression जाता है और वह आपसे बिजनस एक सर्विस के लिए कंटीक्ट भी कर सकता है तो दोस्तों इन बातों को ज़रूर ध्यान रखेगा और अपने लिंग्डिन के पेज को अप्टिमाईज की जिए ताकि भैतर रिजल्ट में आपको थेंक्यो पर वाचिंग दिस वीडियो तो जैसे कि देखिए मेरा एक अकाउंट है हितेश गुपता का अब इस अकाउंट में आप देख सकते हैं मैंने एक पेज बना रखा है मार्केटिंग पंडास ग्लोबल के नाम से तो यह पेज का मैं एक्सेस नए अकाउंट में देना चाहता हूं अब देखिए जो मेरा नया एकाउंट है वो है मैंने बनाया है मार्केटिंग पंडास के नाम से एकाउंट बना रखा है अब मैं हितेश गुपता से इस अकाउंट पर उस पेज का एक्सेस या रूल देना चाहता हूं तो सबसे पहली इंपोर्डेंट बात यह होती है कि जो दो एकाउंट है हितेश गुपता का और मार्केटिंग पंडास का जो अलग एकाउंट है लिंक्डेन एकाउंट की मैं बात कर रहा हूं तो यह दोनों एक दूसरे के सांग कनेक्ट होने चाहिए बिना कनेक्ट अगर किसी को रिक्वेश भेजना इन्वाइट करना बहुत असान होता है तो वह आपको भी आता होकर नहीं आता तो आप हमसे कभी पूछ सकते हैं आपको हेल्प कर देंगे तो अगर आपके दोनों वह एकाउंट कनेक्टेड हैं जिनको आपको रूल देने हैं तो अब मैं क्या क करूंगा हितेश गुपता पर वह पेज ओपन कर लूँगा हितेश गुपता के अगर्ट में जो पेज मैंने बना रखा है अब यहां देखिए ऑप्शन आरा है एड्मेंट टूल्स का है तो यहां मैं गया पेज अड्मिन्स पर मैंने क्लिक कर दिया पेज एड्मिन अभी पेज का यहाँ पर डालूँगा अकाउंट का नाम डालूँगा LinkedIn अकाउंट Marketing फंडास ठीक हैं? अब आप देखिए Marketing फंडास का क्योंकि मेरे से Connected है अकाउंट फिजेश गुपता से तो मैं Marketing फंडास के अकाउंट को Select करूँगा अब मैंने इसको जैसे Select करा आप देखिए Remove यहाँ पर Admin यह हो गया मैंने Add कर दिया अब मैं Save करूँगा इस Changes को मैं Remove करना चाहूं किसी को तो यहां से Remove कर सकता हूं अब मैं Changes Save करूँगा Save करने के बाद हम अपने नए अकाउंट में जाएंगे मार्केटिंग पंडास के अकाउंट में जाएंगे और यहां पर मैं Refresh करता हूं अब जैसे मैंने Refresh करा इसको Refresh करने के बाद देखिए यहां पर हम देखते हैं क्या हमारे पर कोई Notification आया है ठीक है तो अभी यहां पर हमें Notification नहीं Show कर रहा तो हम एक बर यहां Refresh करेंगे और यहां जाएंगे और यह देखिए आप यहां देख सकते हैं Refresh के बाद जैसे मैंने अपनी Profile यह R.I.S. section मैंने यहां पर क्लिक करा यह जो Dropbox निकल के आया नीचे आप देख सकते हैं यह Company Page मेरे में Add हो गया है अब यहां Show कर रहा है मैं क्लिक करूंगा इस पर अब क्लिक करने के बाद अभी हम इसको Cross करते हैं देखिए अब यहां पर मेरे इस Account में यह Page Add हो गया है मैं Admin हूँ अब इसका मैं यहां पर इस Page पर Activities कर सकता हूँ अब यहां पर मैं जाओंगा ठीक है और Page Admins में गया देखिए यहां पर भी Show हो रहा है कि कौन कौन Admin है और इस तरीके से आप Page Admin Role Access दे सकते हो एक दूसरे Account के अंदर ठीक है to manage और to run paid ads तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप अपने LinkedIn के professional network को grow कर सकते हो अपने connections को grow कर सकते हो दोस्तों connections LinkedIn पे बनाना या अपना network जिसको जो कि आप यहां पर देख सकते हो मैं अपनी profile में गया और profile में हैं पर आप देख सकते हो लगबग 14,000 के आसपास लोग में connected है इस तरीके से लोग हमारे पास request भेजते हैं connect होने के लिए तो हम अगर हमें लगता है तो हम उसको accept कर लेते हैं तो दोस्तों देखिए connections बनाना सिर्फ की हमारा network बड़ा देखे हमारे संग जादो लोग connected हो वो मत बनाओ आप तो जादा अच्छा है बट meaningful connections अगर आप बनाओगे सही लोगों को आप चुनोंगे तो आपको जो connections हैं उनसे भी benefit मिलेगा चाहे वो business के terms में हो चाहे वो आपके job के terms में हो या freelancing के terms में हो इसी भी terms में अगर आप LinkedIn पे सही network बनाते हो सही लोगों के संग तो आप यहां पर connect हो सकते हो और काफी आपको growth मिल सकते हैं तो दोस्तों यह मैं आपको 5 tips देने जा रहा हूं तिक है जिससे की free of cost आप अपने network को expand कर सकते हो अपने connections बढ़ा सकते हो और उनसे आप benefit ले सकते और उनको भी आपसे benefit मिल सकता है तो दोस्तों पहला पहला पॉइंट जो ज्यादा तर हर LinkedIn के प्रोफाइल में आप सुनोगे जो की है first point complete and fully optimized profile तो यह पहला पॉइंट हमेशा ध्यान में रखना है आपको कि आपकी LinkedIn की profile complete होनी चाहिए पूरी और proper optimized होनी चाहिए तो वोसमें में नहीं जाओंगा उसके लिए मैं आपको एक प्रॉपर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा प्लस हमारी इस LinkedIn की series के अंदर भी वो वीडियो है ताकि आप एक perfect LinkedIn profile बना पाओ और अपनी जर्नी को LinkedIn की आगे continue कर पाओ तो यह चीज बहुत जादा जरूरी है complete and fully optimized profile यह दूर बनाईएगा तो दोस्तों अब हम आते सेकंड पॉइंट के ओपर सेकंड पॉइंट है हमारा connect with राइट पीपल यह find right people तो दोस्तों सबसे पहले सही लोगों से कैसे हम उनको ढूंडे सही लोगों से कैसे connect हो वो मैं आपको बताना चाहता हूं किसी से भी connect होने से पहले मैं अपना एक्जामपल लेता हूं मैं एक digital marketer हूँ professional हूँ मैं training भी देता हूँ ठीक है तो दोस्तों अब कहाए कि मेरे LinkedIn profile के अंदर अगर मैं किसी को भी देखता हूँ तो मैं जनरली दो चीजों का ध्यान रखता हूँ जैसे कि मान लीजे अगर मैं जनरली मैं दो तरीके के लोगों के संग connect होता हूँ या तो वो लोग मेरी इंडर्स्री डिजिटल मार्केटिंग या website या graphic या branding से related या तो वो उस profile में है जौब करते हैं company चलाते हैं तो उस तरीके के लोगों को तो मैं जो उनका profile मुझे अच्छा लगता है मेरे को लगता हूँ उनसे मुझे connect होना चाहिए तो मैं उनका profile देखता हूँ और फिर मैं उन लोगों को connection की request भेजता हूँ तो उससे benefit क्या होगा जो मेरे को लगता है कि अगर मेरी industry के लोग होंगे तो या अगर कभी मेरे को उनसे business से related connect करना हो तो मैं easy connect करूंगा और वो मेरे काम भी आ सकते हैं मैं उनके काम आ सकता हूँ क्योंकि हम same business से connected हैं दूसरा दोस्तों हम hiring के लिए उनसे बात कर सकते हैं उनके references में बात कर सकते हैं क्योंकि वो हमारी industry से हैं वो हमसे बात कर सकते हैं उसके अलावा दोस्तों अगर वो हमारी industry से हैं तो जो content हम put करते हैं क्योंकि मैं regular content put करता हूँ अपने LinkedIn के इस अपने profile म तो जो मेरी इंड़स्ट्री का होगा अगर मैं अपनी इंड़स्ट्री और सर्विसिस से रिलेटड कॉलिटी कॉन्टेंट डालूंगा जिसमें तो वो पर्षन भी कनेक्ट होंगे इससे जैनुवन इंगेजमेंट बढ़ेगी लोग एक्ट्वन में इंगेज होंगी कर भी लोगा तो वो तरह यूसफुल नहीं होंगे जो एक सेम इंडस्ट्री के लोग यूसफुल होते हैं या कनेक्ट होते हैं जो कि हमारी इंडस्ट्री दूसरा दोस्तों मैं उन तरीक उन उन भी इसाउन और उनको हमारी प्रोफाइल या काम में मञधा आ रहा है या उनको दम लगता है तो जो हमसे बिजनेस के लिए कनेक्ट हो सकते हैं या हम उन लोग को अप्रोच कर सकते हैं की वह हमारे शरंग्नचंटों तो दोस्तों connections बहुत मेनिंनिंग्फूल बात करते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में थार्ड पॉइंट के जब हम किसी से connect होते हैं, तो हमें ऐसे ही निनी randomly बस किसी को देखा, connect के ओबर हमने यहाँ पर गए, मैंने अच्छा इसको देखा, यूट्यूबर है, तो लो मैंने इसको connect पर Click कर दिया, ऐसे connect नहीं होना दोस्तों, हमेशा आपको किसी से भी connect होना है, तो यह जो तीसरा पॉइंट है वो है कस्टमाइज नोड फॉर कनेक्शन रिक्वेस्ट तो यह कैसे होगा दोस्तों इसका मतलब क्या बताता हूं मान लीजिए यह परसन है मैं इसे कनेक्ट अगर मेरे को लग रहा होना चाहिए तो मैं यहां पर क्लिक करूंगा कि और मैं इनके यहां पर प्रृफाल में गया ठीक है आफ कनेक्ट höने से पहले में देखवान को इनकी हेडलान में करता देख'tा प्लस इनका कुछ क्लिकों करते हैं तो इस तरीके से आता मुक्त窮ाइज नोट मतलब यू के कस्टमाइज दिस इन्मिटेशन यहां पर करें हम एड़ नोट जब हम यहाँ पर करते हैं एड़ नोट इधर हम जब यहाँ पर क्लिक करेंगे अड़ नोट वे तो हम यहाँ मैसेज डाल सकते हैं हाई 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 हितेश ठीक है गौन थूर यॉर प्रोफाइल मेरे को पसंद आया में इंट्रस्टिंग लगा हम सेम बिजनस में हैं मतलब बहुत मतलब आपको 300 करेक्टर हैं आप लगवक 500 करेक्टर के अंदर अंदर लिखके दीजिए कि आप उनके बारे में कुछ बता तो एसा बढ़िया सा नोट बनाके आप उनको डालिये यहां पर लिखिये नोट को और यहां पर उसको इंविटेशन के अंदर इहां पर क्लिक कर दिए तो जब उनके पास आपका नोटिफिकेशन जाएगा तो वो इस मैसेज के संग जाएगा तो वो ज़्यादा पर्सनल लेवल पे पर्सनल आपको कनेक्ट करेगा और आप किसी के बारे में बात करते हो सामने को लोगता है कि हाँ उन्हें मेरे बारे पड़ा उन्हें देखा ऐस तभी बनेंगे जब आप उनको कुछ मीनिंगफुल बात बोलोगे आप उनको दिखाओगे कि आप उनके प्रोफाइल से बहुत इंप्रेश्ड हो और वो भी आपके प्रोफाइल के पे जाएं देखें तो ज्यादा स्ट्रॉंग कनेक्शन बनता है तो इस बात का आपको ध ம, ask for an introduction, ask for an introduction, this love मैं आपको मतलब समझाता हूँ मान लिजिए कि आप स्ट्रॉंग मे ऐसा परसंय कोई पर्शन है जिसके कनेक्शन में में कोई एप किसी कंपनी में जहां पर आप कनेक्ट होना चाहते हो हूँ या आप around करना चाहते हैं या बिसनस के थूर आप चाहते हैं वह आपके connection में नहीं है वह उनके connection में है तो आप अपने connection से आपके connected है उनसे request कर सकते हो उनके message drop कर सकते हो ठीक है आप एक message drop कर सकते हो कि मतलब हाइ मेरे नाम हितेश है और मैं आपकी profile आपके connection हूं LinkedIn के अंदर आपके profile में so and so person है वो उनसे मैं connect होना चाहता हूं reason behind है जो भी आपको reason why एक story बनानी है आपको कम से कम सब्दों में story बनानी है ताकि अगर सामने वाला connection उसको लगता है कि आप genuine हो और आप genuine genuine reason देना होता है सामने वाले को genuine एक message बना के देना होता है उसको उसमें interest आना चाहिए genuine लगना चाहिए तो वो जरूर आपके लिए effort करेंगे ऐसे हमने बहुत सारे connections connect करें जो हमारे connections डिरेक्ट नहीं थे बट हमारे connections के connections के अंदर वो आते थे और वो हमारे से connection connect हो गया उनसे हमें benefit हुआ business के terms में benefit हुआ और हमारा जो connection network है वो और strong हो गया तो दोस्तों यह point आप ध्यान रखिएगा यह छोटी छोटी बात है छोटी छोटी चोटी टिप्स regular long term में अगर आप ध्यान रखोगे ना दोस्तों अलगी level पे आप अपने connect network को लेकर जा सकते लिंग्निन पर अब दोस्तों हम बात करते हैं पांच्वे point के बारे में 5th point जो की है engage in the news feed मैं बताता हूं कैसे हम यहां पर आई यह मेरा news feed है ठीक दोस्तों अब जो लोग मेरे connections में हैं उनको यहां पर मेरे कोई post दिखता है ठीक है कोई वीडियो दिखता है को इमेज तो जिन उन लोगों के अगर मेरे को पसंद आते हैं genuinely तो मैं उनको अगर like करता हूं को reaction देता हूं कि कमेंट करता हूं ठीक है तो उन लोगों को मेरे presence का उनके connection में होने का पता रहता है कि हां यह person connected है मेरे संग मेरे post पर react करता है ठीक है तो मैं कोई मतलब cold यह ठंडा connection नह एंगेज होता हूं मैं respond करता हूं मैं react करता हूं इससे क्या होता है कि जो लोग आपके connections है अगर आप उनके connected हो आप engage हो उनके post उनके content के संग तो वो भी आप लोगों को उतनी ही priority देते हैं वो भी आपके अच्छे quality content के संग react करते हैं engage होते हैं और दोस्तों यही connection है अब दोस्त हैं जो कहने को दोस्त हैं मगर जो कभी बात ही नहीं करते तो दोस्तों कहेंगे क्या दोस्त हैं अब दोस्त ऐसे हैं जो एक दूसरी help करते हैं engage करते हैं एक दूसरे को grow होने में help करते हैं तो वो सही दोस्त हैं मतलब वो सही engagement है connection है तो इस बात का आपको ध्यान रख को connections को free of cost grow करना और एक अलग लेवल पे अपने बिजनस करियर को लेकर जाना ये लिंक्डिन के आज हम ये पहली वीडियो से शुरुवात कर रहे हैं यूट्यूब से रिस की तो यूट्यूब से रिस का जो सबसे पहला स्टेप है अगर आप एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं आप एक अपना यूट्यूब से शुरू करना चाहते हैं तो ये सबसे पहला स्टेप है दो दूसरा मुबाइल नंबर मच्ट है ताकि आप कर पाएं प्रॉपर आप अपने चैनल को सिक्योर कर पाएं कोई भी विदाउट आप तूबे अथन टिरिशन पासफट लगाई है ताकि फ्यूचर के लिए आपका चैनल और मेल आटे सिक्योर रहे है तीसरा आप एक या दो व करें रिसर्च करें अपने कॉप्टीटर को देखें और एक दो वीडियो इन्फॉर्मेटिव वीडियो ठीक है वह वीडियो बना के आप पहले से रखें और दोस्तों एक बैंक अकाउंट आपके पास होना चाहिए ताकि फ्यूचर में जब आपका चैनल मॉनेटाइज हो तो आप उसको लिंक करें ताकि उसमें आपको पैसे आपाएं और दोस्तों एक आपको पर्सनल टिप देना चाहता हूँ अगर आप देखिए एक जीमेल आइडी जो इंपोर्टेंट होती है चैनल क्रेट करने के लिए और अल्रेडी सबके पास जीमेल आइडी वैसे होती ह तो आप उस जीमेल आइडी को भी यूज चाहूँ मारकेनिंग का चैनल बनाएा तब मैंने मार्केटिंग फंडाज के लिए एक Gmail बनाई जो की marketing फंडाज के नाम से ही मिलती जुलती थी जीमेल आईडी अगर आपकी उसी नाम से रिलेटेट हो तो जादा भैतर रहता है ठीक है और क्यों मैं बोल रहा हूँ separate ID बनाने को उसका मेल रीजन है कि अगर आपका चैनल अच्छा ग्रो करता है तो उस पर देखे यूट्यूब सब्सक्राइबर से रेगुलर जुड़ते हैं रोज जुड़ते हैं तो पूरी मेल फुल हो जाती है सब्सक्राइबर से लोग कमेंट अगर आपके जो परस्नल मेल आडी पर बना लेता तो देखे कितना ज़ादा यह रोज का डाटा उस पर आता और मेरे को डिलीट करना पड़ता हो मिक्स हो जाता जो की फिजिबल नहीं था तो इसलिए आप जब भी जी में अपना यूट्यूब का चैनल शुरू करो एक जिएट करते हैं तो पहले मश्त एap긴at नई घोर बना लेते हैं को ऊआपने दमी वेफेपन देता हूँ का यहां पर करने के लिए पर मैंडता हुआsome mindegeण तो यह आपको ममारे गरने बदेता हूँ है यह करने के करने के बाद यहां पर मैं अपने एक नाम डाल देता हूं वीकिषट करके बना देता हूं और पासवट जो यहां पर नेक्स्ट करने के बाद हम फर्दर आगे यहां पर बढ़ेंगे यह अभी आप अपना मुबाइल नंबर डालेजिएगा दोस्तों बिकॉज मुबाइल नंबर मस्ते हैं कभी आपके अकॉट में कुछ दिक्कत हो जाए तो मुबाइल नंबर और रिकवरी मेल आईडी डेट ऑफ यह चीज़े यूज कीजिएगा क्योंकि यह रिकवरी करने में मदद करती है यह बहुत इंपोर्टन चीज़ है शुरुवात में अकॉट नया है शायद आपको तरह फरकना पड़े बड़ जब यह आपके लिए प्रॉलिटी बन जाता है इस तो मैं रिकवरी वाला उप्शन आपको जरूर डालने में तो डेमो के लिए बना रहा हूं इसलिए मैं भी ने डाल रहा हूं ठीक है और इमेल आईडी और नंबर दोनों ही डालना रिकवरी के अंतर ठीक है कभी बाइचने एक चीज़ का पासफ़ट बूल गया एक चीज अगर चीज साब रिकवर कर सोब गया यह आपको ज्यान रखना है दोस्तों अब हम पर हम प्रोशीट करते हैं आगे बढ़ते हैं इसके बाद आपको टर्म जीमेल आईडी करेंगे टर्मेंट कर्डिशन एसेप्ट कीजिए एसेप्ट करने के बाद आपका एक जीमेल करने जा रहे हैं तो जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हो जीमेल को कर डेते हैं और हम पर देख सकते हैं यहां पर यूट्यूब का चैनल करना है तो इधर आप जो बॉक्स देख रहे हैं यहां पर क्लिक करने के बाद आप यूट्यूब चैनल के जाए अब जैसे हम यहां पर आ गए दोस्तों तो अब इधर सब्सक्राइब करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं यह देखिए यह मेरा इस वाली मेल आईडी से अब यहां पर लॉगिन करने के बाद देखिए अगर आपने चैनल बना रखा होगा तो यहां पर माय चैनल आएगा यह और चैनल आएगा ठीक है यहां पर क्लिक करा आप यहां पर क्लिक करनाः तो आप इसको सेलेक कर सकते हों अगर आप अक type क्सिस रखनाsuper already तो मैं यहां एक custom name दे देता हूँ select पर click करता हूँ because youtube channel का obviously आपने कोई नाम सोच रखा हुगा जो नाम आप देना चाहते है तो इधर मैं अभी demo पे लिए MF YouTube MF YT करके दे देता हूँ और मैं यहां पर term and conditions को करता हूँ और यहां पर मैं create पर click करता हूँ ठीक है दोस्तों जैसे मैंने यहां पर term and conditions को accept करा और create पर click करा तो अब आगे further हम पहुच गए अब जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो दोस्तों अब हमारा चैनल create हो चुका है अब यहां पर हम अपनी upload a profile pic ठीक है तो यहां पर हम अपनी profile pic upload कर देते हैं इधर यहां पर गए हम यहां पर जाने के बाद दोस्तों profile pic में अगर आपी company है तो logo लगा लिजेगा अगर आपका personal channel है तो आप अपनी pic भी लगा सकते हो तो अभी तो मैं अपना company का logo लगा देता हूं और यहां पर मैं इसको upload करता हूं तो देखे इस तरीके से अपनी logo लगा दिया ठीक है कभी replace करने है तो replace भी कर सकते हो आप tell viewers about your channel तो दोस्तों description description बहुत जरूरी है up to 1000 characters तक आप लिख सकते हो क्योंकि उस description स by अपने लोगों को पता लगता है आपके channel के बारे में और अप क्या उसमें provide करोगे क्या logo हो को अफर linear देखने को मिलेगा तो उससे लोगों का interest बनता है और आपके वाए मोर आपने जान पाह conquist also कि अग्यमैंत उइंग को यार्टज वाइटी जैस Twoati digital marketing training youtube channel for free skill development यह मैंने dummy के लिए दोस्तों लिए आपको प्रॉपर लिखना है अपने बारे में अपनी कंपनी और अगर आपकी कोई website है जैसे की अब हमारी website है marketing funda ठीक है कि अगर हमारी वेबसाइट है तो विगोज हमारी बहुत सालों से डिजिटल marketing agency है मीडिया भाई के नाम से और हमारा पूरा डिजिटल मार्किटिंग marketing branding advertisement का वाक है बहुत सारे सब बहुत सालों से तो हम अपनी website को यहां से copy करेंगे दोस्तों यहां से हमने साइट को copy करा copy करने के बाद चैनल में गए और अगर आपकी site है तो आप उसको जरूर साइट को भी डालेगा नहीं है तो फ्यूचर में आप डाल दीजिएगा और दोस्तों जो आपके social media के links है वह यहां पर जरूर अपडेट कीजिएगा जिससे की लोग जो ट्रैफिक आपके यूट्यूब चैनल पर आएगा वो भी आपके अधर प्लैट्फॉर्म से भी जाए वहां पर भी आपकी फॉलोडशिप बढ़े वहां पर भी लोग आपको जाने वहां पर भी लोग आपसे connect हो तो प्लीज यह जो डाटा है जरूर फिल कीजिएगा save and continue करते हैं दोस्तों तो save and continue करते हैं अब यह हमने आपको प्रॉपर एक यूट्यूब चैनल एकाउंट क्रियेट करना सिखाया ठीक है ताकि आप लोगों को कोई चीज मिसना हूँ आप दोस्तों बाकी की जो चैनल की important settings है default settings है और बहुत सारे important tips और बहुत सारी वीडियो कम से कम सो के आजपास वीडियो इस स्रीज में आपको मिलेंगी ठीक है और basic से basic advanced level की चीज़े हमने उसमें आपको सिखाई है ताकि आप complete basic से अपने चैनल को कैसे और बताना चाहूंगा इसमें दोस्तों कि अगर आप इसी mail id के अंदर आप एक इसी mail id के अंदर दोस्तों अगर एक और चैनल क्रेट करना चाहते हो तो आप यहां settings में जाने के बाद यहां पर आप आईए add और manage your channel पर क्लिक करने के बाद देखिए एक चैनल हमने यह बनाय है ठीक है और यहां दिखा रहे है हिटेश बुखता ही mail id का owner है यहां पर आप एक चैनल और क्रेट कर सकते हैं आप यहां पर एक से अगर क्लिक करोगे तो यहां पर आप एक और account नेम देखे चैनल क्रेट कर सकते हो तो अभी तो हम नहीं बना रहे हैं हमने आपको प्रॉप ताकि आप एक भी चीज मिशना करो बेसिक से बेसिक A to Z जादा तर चीज आप पूसिच करेंगा आपको कवर करें दें ताकि complete YouTube strategies marketing और आप अपने चैनल को ग्रो कर पाओ organically तो दोस्तों थैंक यू तो दोस्तों जैसे कि हमने इससे पहले वाले वीडियो में आपको YouTube चैनल क्रिएट करना सिखाया था अब यह जो वीडियो आएंगी जैसे यह एक वीडियो है इसके बात जो हम वीडियो लेकर आएंगे से रिसक अंदर उसमें हम आपको बहुत बेसिक से लेकर एडवांस ल बताएंगे तो यह वाली वीडियो में हम आपको YouTube चैनल आर्ट क्रिएट करना बता रहे हैं तो दोस्तों जब कभी भी आप किसी का चैनल देखते हैं YouTube चैनल उसके जाते हैं तो आपको इस तरीके से यह चैनल आर्ट दिखता है इसको कवर पेज भी कहते हैं और यह प्रफा चैनल पर आने के बाद दोस्तों जब हम यहांपर आते हैं जो कर सकते हो नहीं गयाँ प्रोफाइल कर सकते हो धिक हैं यह जो प्रोफाइल पे कि हमारी जो हमारी email आईडी से ले रहा है जो कि हमारी email आईडी आप देख देख सकते हो यह स्कानल मार्केटनिमार्णि है तो दोस्तो आप जैसे कि आप सकते हो हमारे प्रोफाइल पिलक में लगा चुके हैं, यहां से जाकर आप एडिट कर सकते हो, और ऐसे ही यह जो कवर पेज है, इसको लगाना होता हुआ और डोस्तो वर पेज में एक सबसे इंपोर्टन चीज में आपको बता रहा हुँ, कि इसमें आप का जो चैनल है वो किस से रिलेटिड है वहां लोगों को क्या सीखने को मिलेगा ठीक है वो सब चीजों का उस पर होना चाहिए बहुत क्रियेटिव में होना चाहिए शॉट शब्दों में होना चाहिए कि लोग एक पर उसको देखके समझ पाई कि चैनल किस कि दिए जब आप यहां क्लिक करोगे तो यहां पर आप देख सकते हो जो रिकमेंडेड चैनल आट साइज है वो 2560 इन्टू 1440 का है और फाइल का साइज 6 MB से उपर नहीं होना चाहिए तो यहां पर इन्होंने बता रखा है अब इसको अगर आपको अपडेट करना है तो य अप लोड करेगा और यहां पर देखें डेटस्टाब के साब्से डिवी के साब्से मोबाईल के साब आगया क्योंकि सही अगर आप लोगे तब ही वह सही सक्रीज साजी सारी स्करी से आएगा यहां बहां कुछ अक registration दौनर करने के नहीं तो फिरीकु रहे हैं और व ईस्ट तो इस तरीके से आप जितने भी वीडियो आएंगे वो सब स्टेप बाइस्टेप हम बता रहे हैं एक चीज ताकि आप अपने चैनल की परफेक्ट सेटिंग कर सको तो कि अगर आपकी चैनल की सेटिंग्स बेस्ट हैं आप सारे प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर रहे हो एक चीज की वारे में आपको समझ है तो आप अपने चैनल को बहुत तेजी से ग्रो कर पाऊगे और लोग भी आपके चैनल को पसंद करेंगे तो दोस्तों उम्मीद करता हूं चैनल आट अब आप क्रिएट कर लोगे आराम से बना लोगे और अपने चैनल को एक आडेंटिटी एक ल पहले वाली वीडियो के अंदर आपको पहले बताया कि यूट्यूब चैनल कैसे क्रिएट करें उसके बाद बताया कि चैनल आट कैसे बनाए जो कि आप यह देखने हो पर किस तरीके से आप प्रॉपर चैनल आट बना सकते हो तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक description कैसे आप लिख सकते हो क्या क्या चीजे उस perfect description में होनी चाहिए क्योंकि दोस्तों जो description होती है आपके channel की वो आपके बारे में आपके viewers को बताती है नए लोग जो आपके website पर आते हैं वो उससे आपके बारे में और जादा जान पाते हैं और वो जादा connect होते हैं तो दोस्तों अब जैसे की description आपको लिखनी है तो उसके लिए आपको यहां पर जो आप अपने चैनल में customized channel में जब आप आओगे अपने channel को customize करोगे तो जहां पर हमने आपको आप आट एड करना बताया थे जो उपपोर देख रहे हो वहीं पर नीचे आपको about का option आएगा तो आप यहां पर आओ about के section पर क्लिक करो about के section पर क्लिक करने के बाद यहां पर आप देख सकते हो description का यहां पर option आ रहा है तो यह जो आप description देख रहे हो जब मैंने पहला वाला वीडियो आपको बनाना सिखाया था YouTube चैनल कैसे create करें वह समय भी वह profile pic के साथ description पूशता है तो आगर उस समय आपने description नहीं बना रखा था और आप जनरली person कोई भी होता है वह पहले channel create करता है पर बात में सब चीज़ अपडेट करता है इसलिए हम आपको step by step अलग-अलग इस series के अंदर YouTube की अलग-अलग videos दे रहे हैं ताकि perfect तरीके से आप एक एक चीज़ के बारे में समझे उसका क्या importance है और उस हेसाब से उसको बनाएं ताकि आप एक strong channel बनाएं और public आप से बहुत तेजी से connect हो channel तेजी से grow तो दोस्तों हर एक चीज़ important है तो description आपको बनानी है बहुत जादा solid करीगे ज़े आप तू 5,000 इसमें characters तक आप इसमें डाल सकते हो अपनी description में मगर ऐसा नहीं कि आप इसको यह जब paragraph डाल दो कभी भी मठ डालिएगा दोस्तों तो इसके अंदर आपको क्या करना है यहां पर आप जब edit पे click करोगे तो यहां पर आप description लिख सकते हो आप description में कौन-कौन सी चीज़े आपको include करनी है वह मैं आपको बता रहा हूँ यहां पर मैंने इसके लिए एक file बनाई है यहां पर आप देखे description में पहली चीज़ यह है कि tell the viewers in crisp मतलब कि अपने जो description आप बनाऊगे उसको बहुत short और मतलब crisp रखना है ताकि आप easily अपने बात कम से कम शब्दों में बता पाओ तो बहुत चीजों को खीचना नहीं है short में crisp तरीके से आपको अपने जो content है जो description है उसको बनाना है चाहे आप अच्छे से उसको लिखें चाहे किसी professional content writer से उसको लिखवाएं जोस्तों क्योंकि वह YouTube channel की आपकी एक वह identity है आपके बार short में बिल्कुल सही बात उसके अंदर आप बोलिए दूसरा दोस्तों जो content must be catchy तो उसमें जो content लिखवा रहे हो वह catchy होना चाहिए कि उसमें इससे कुछ चीज होना चाहिए जो सामने वाले को प्रभावित करें तो से इंप्रेस हो informative होना चाहिए कि हाँ उसको लगे कि हाँ म में हमें काफी कुछ मिलने वाला है तो उनका interest आये आपके चैनल के प्रती दोस्तों तीसरी चीज है इसके अदर add links of your website and social media platform क्योंकि दोस्तों YouTube अपने आप में social media platform में बहुत बड़ा platform है मगर अगर आप अपनी 360 degree branding करना चाहते हो और आप चाहते हो कि पब्लिक आप लोगो अगर आपके चैनल पर पब्लिक आने शुरू हो गई आपको जानना शुरू हो गई तो वहां से कैसे आपकी website पर आपके बारे में और जानने के लिए services और आपसे क्या-क्या उनके संद फाइदे मिल सकते हैं आपसे उनको क्या benefit मिल सकते हैं और आपको explore करने के लिए website पर जा सकते हैं उसके अलावा वो उसके अंदर दोस्तों इसके अलावा हो शोशल मीडिया के आपके जितने ही platforms नहीं प्लेटफORMS यह होंने चाहिए आपके पास तो इसलिए दोस्तों आपको क्या अगर नहीं आपको सारे links प्रॉपर और कोशिश करिएगा जो आपका YouTube का channel है वो जिस नाम से हो उसी नाम पे ही आपके social media platforms के custom URLs हो ठीक है उनके नाम भी वैसे हो तो easy होता है public ले आपके लिए connect करना उपर दोस्तों चौथा point call to action मतलब आप अपने viewers को guide कीजिए कि वो आपके channel पेज ताकि like करें share करें और notification टरन आउन करें ताकि उनको updates मिल पाए notification मिल पाएं और वो आपके other videos भी देखें और आपके content और आपके channel के संब connect हो तो दोस्तों इसके साथ साथ आप अगर देना चाहें पांचमा point इसमें नहीं लिखा वर बता रहा हो अगर आप चाहते हो कि लोग आपसे direct contact करें like आपको mail कर सके या आपको call कर सके तो आप अप contact details भी दे सकते हो ताकि public जो आपसे contact करना चाहते हो directly आपसे touch में आप आए तो दोस्तों इन सब बातों को ध्यान में रखें आप अपना ये बनाएंगे description channel का जो long term तक आपको benefit देगा और उस description के अंदर कुछ आप ऐसे keywords भी use कर लीजेगा जो related हों आपके content से जिस बारे में चैनल है तो दोस्तों best description पर्फेक description बनाईएगा ताकि कोई पी description को देखके आपके संग connect होना चाहिए उम्मेद करता हूं दोस्तों सब्सक्राइब होगा थैंक यू तो दोस्तों इस वीडियो में आपको एक बहुत ही important हम procedure बता रहे हैं जो की है कैसे आप अपने YouTube account को चैनल को verify करो दोस्तों बहुत सारे features available ही नहीं होंगे अगर आप अपने YouTube channel को verify नहीं करोगे अपने account को verify नहीं करोगे बिगॉज यह आपके authentication बताता है YouTube को और आपका अगर चैनल आप verify कराते हो तो बहुत सारी चीज़ों के लिए आप eligible हो जाते हो तो बहुत simple है easy है तो इसलिए आप यह वीडियो जरूर देखेगा विकॉज इसके बिना बहुत सब्सक्राइब कर जाओगे तो दोस्तों verify करा यहां पर आपको क्या करना है यहां पर चैनल में आइकन देख रहे हो इधर आप क्लिक किजिए क्लिक करने के बाद आप settings पर आईए settings पर आने के बाद देखिए यहां पर आता है channel status and features तो जैसे हम यहां पर देख सकते हो अभी हमें verify करना भी हुआ नहीं है अगर हो जाएग होंगी जब क्या कहते हैं हमारे यहांपर वेरिफाइड हो जायागा हमारा चैनल अभी सिर्फ अप्लोडिंग और यहांपर हमारी अनलेश फ्राइविड वीडियो यही सिर्फ हमारा अभी वीडियो बाकि कुछ भी नहीं है तो वेरिफाइड करने का समझते हैं मैं क्लिक करूंगा verify की ओपर यहां पर हमारी country आप चूस कर लिए जो भी भी अपर इंडिया आप यहां पर आपको call कर आना है automated voice message यह आपको text कराना है वेरिफिरिकेशन पोड तो टेक्स पे जाऊंगा यहां पर दूस्तों हम हम अपना मोबाइल नंबर डालेंगे दोस्तों नहीं से यहां पर हम अपना नंबर में डालना है अ करने पуск्राइब और हम यहां पर सब्मिट करेंगे दोस्तो तो जैसे भी में यह अपर करता हूं यह वेरिफिकेशन कोड आया मेरे नंबर पे मैंने सब्मेट करा तो सब्मेट करने के बाद यह दिखे और यूटूब अकाउंट इस लिए मैंने आपको इस रिस की शुरुवात में बोला था जब यूटूब का एकाउंट करना मैंने आपको बताया था कि दोस्तों आप नंबर मेल आइडी बहुत ज़्यादा ज़रूर है मेल आडी से अकाउंट बनता है वड़ मोबाइल नंबर आपकी बहुत सरी वेरिफिकेशन और एकाउंट रिकावरी और सिक्योरिटी के अंदर काम आता तो जैसे कि हमने दोस्तों कर लिया अब यहां पर वापस हम रिफ् तरीके से इसलिए सारी की सारी चीज़े बता रहे हैं बिल्कुल नए अकाउंट में ताकि आप एक बिगनर लेवल की तरह बिल्कुल बेसिक से एक एक चीज़े सीखो हम आपको बहुत सारे टुटोरियल दे रहे हैं दोस्तों ताकि आप एक चीज़ को डीपली सीखो उसके तरीके से आप अपने चैनल को वेरिफाइट कीजिए और दोस्तों और बहुत सारी इंपोर्टेंट वीडियो के लिए पुरी सिरिस के लिए प्लीज सब्सक्राइब पर लिजे चैनल अगर नहीं कर रहा है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिस ना गरे कोई वीडियो मिस ना गर यह वो वीडियो है जो जब कोई नया वजिटर आपकी वेरिव सब्सक्राइट पर आता है तो वो आपके चैनल के इंट्रेक्ट करता है तो इस तरीके से वह आपके चैनल के एंपशुर्ण उ तो दोस्तों हमेशा जादा तर आप कोशिश कीजिएगा जो आपका ये वाला वीडियो है न्यू विजिटर्स के लिए इस वीडियो में या तो आप अपने चैनल के बारे में बताईए और इलगरोट कीजिए लोगों को पता लगे इस चैनल पर क्या मिल रहा है क्या फायदा आपको लगते हैं वीडियो जिसको आप सब्सद्रा लोगों की नजरों में ले कराना चाहतो थो वीडियो शहां पर उसक्ते हो तो कैसे आप ट्रेलर वीडियो लगा सकते हो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे जो की बहुत इंपॉर्टन है एक यूट्यूब चैनल के के लिए तो दोस्तों उसके लिए आप यहां पर कस्टमाइज चैनल पर अपने क्लिक करने के बाद आप देखें यहां पर इस तरीके से यहां पर हम आ गए अब यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों इधर रिटर्निंग सब्सक्राइबर्स और यहां पर है फॉर न्यू यहां पर आप कोई मेरे चैनल के ओम पर आएगा देखेगा तो यह वाला वीडियो दिखता है इससे वाले वीडियो से व्यूज भी बढ़ते हैं और प्लस उसके अलावा लोगों को मेरे चैनल के बारे में पता लगता है ज्यादा पता लगता है और उससे अगर वो उनको इं कुछ नहीं करना होता इसके अंदर जैसे यहां पर गए डिप चेंज ट्रेसड लगर रिमूव पर चेंजट्रेलर वीडियो यहां से आप लॉड कर सकते हो थे कहमें नए구요 Watch तो यहां से आप अपना वीडियो अप्लोड कर सकते हो जो भी आप चाहते हो अपको अप्लोड करना है और उसको आप ऐसे सेफ कर देंगे ठीक है अभी मैं कैंसल करता हूं मेरे को change नहीं करना मैं यही वीडियो रखना चाहता हूं तो कितना easy है ट्रेलर वीडियो करना आपके channel की वीडियो में से कौन साथ लगाना चाहते हूं और ऐसे दोस्तों एक और है वह रिटरणीं विजितर्स बैसे बीछिर में सब्सक्राइबर जो लोग आपके subscribers हैं वो वापस आते हैं आपके channel पे तो आपकी माल लीज़े जो subscribers हैं आपकी कोई नई वीडियो आई या आपकी कोई नई playlist आई कोई series आई कुछ भी आया तो आप यह change करते रहिएगा यह change करने सब्सक्राइबर्स का भी इपॉर्टेट है इससे क्या होता है जो सब्सक्राइबर्स आपके चैनल के हैं वो जब आपके चैनल पे आते हैं और उग्फ कोई नई प्लेलिस्त आई है निया कोई वीडियो आया है लोगों को information दे सकते हो, कुछ interesting बता सकते हो ताकि वह नया visitors जुड़े आपके संग और returning visitors को subscribers को आप बता सकते हो नया क्या content आए, क्या interesting popular चीज आई है, तो उमीद करता हूँ अब आप ये चीज अपडेट करा करेंगे अपने channel पर पहुद ये छोटी-छोटी चीजें matter करती ह आपके YouTube चैनल की growth में, thank you दोस्तों, तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि default uploads क्या होता है और इसके क्या फाइदे हैं, तो दोस्तों इससे क्या default upload settings में जाकर करना होता है और इससे हमारा बहुत जादा time save होता है और ये settings करनी वैसे भी यूटीबर के और यूटीब चैनल ले बहुत ज़्यादा जरूर ही होती है, तो पहले जानते है कि default uploads क्या है, तो दोस्तों जब आप अपने YouTube चैनल में होते हो, जैसे कि आप ये चैनल देख रहे हो, अब यहाँ पर आप जब आईकन आ रहा है हमारा यहाँ पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ सारी video uploads का data बगरा देखते हैं, यहाँ पर settings का option है, देखें नीचे left hand side के settings पर click कीजिए, तो settings पर click करने के बाद, जैसे कि आप देख सकते हो इहाँ पर, कई सारे options आ रहे हैं default के, तो यहाँ पर upload defaults का option हा रहा है, इसके हम करेंगे click, अब upload defaults क्या है और उसके क्या फायदे हैं यह मैं आपको बतानुगा, तो इसके लिए मैं आपको अपने main channel पे लेकर जाता हूँ, marketing fundas के हमारे channel पे, तो दोस्तों देखिए, जैसे कि यह मेरा channel है, marketing fundas का, जहाँ पर आप videos देखते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, upload defaults के अंदर, तीन तरीकिक information होती है, basic info, advanced setting और monetization, तो दोस्तों यह जो तीन settings है, इसमें पहली जो आपकी basic info की setting है, जब आप video create करते हो, आप video upload करते हो, तो वीडियो upload करने के बाद, आपको उसके title, description, वो उस समय वीडियो upload करने के बाद, आपको public करनी है, private रखनी है, unlist रखनी है, क्या करना है, वो, और tags, जो की ब अगर आपको अपनी video searches में लेकर आनी है, तो तो क्या होता है, आप अपने YouTube channel में बहुत सारी information अलग-अलग videos डालते हो, तो उसमें title जो होता है, title क्या हो गया, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, अपने YouTube channel पे गए, और यहाँ पर YouTube channel पे जाने के बाद मैंने डाला, like marketing fundas मैं मैंने यहाँ पर डाला, यहाँ पर मैंने अपने channel सर्च करा, और यहाँ पर देखिए, आप जैसे मेरी कोई video आ रही है, अब यह जो आप देख रहे हो, this is title, ठीक है, और यह जो नीचे आ रहा है, वो description, तो हर video का जो title है, दोस्तों, वो होता है, अलग- तो title, generally by default नहीं रख जाता है, विए हर video का title अलग होता है, कई बारी लोग कुछ portion title का, like को एकर series चल रही है, तो उसमें आप fix रख दोगे की Google ad series और आगे का title आप बदल बदल सकते हो, नहीं तो कई लोग पूरा-पूरा title ही बदलते हैं, मगर जो description होता है, description में जैसे ही कि आपको important links, अपनी website क links, playlist ठीक है, और बहुत सारी information जो कि आप description में हर video में देना चाहते हो, वो आप यहां पर by default upload defaults के अंदर डाल देजे, ताकि आप चाहें 10 वीडियो डालो, 5 वीडियो डालो, 1 वीडियो डालो, 1000 वीडियो डालो, वो आपको बार-बार नहीं डालना पड़ेगा, और आपको बहुत सारा समय बसता है उसके अंदर, और थोड़ी बहुत जो description होती है, जो हर video के हिसाब से आपको डालनी होती है, वो आप video upload करने के दौरान upload कर सकते हो, ठीक है, तो description डाल दो, जब आप video upload करके रख लेते हो, तो जरूरी नहीं होता कि आपको उस video को उसी time public करना होता है तो आप private या unlist करके रख सकते हो, ताकि उस video को जिस जब भी आपको upload करना है, उस time आप उसको public कर पाऊ, ठीक है, तो ये चीज़ आप by default setting कर लो, या तो video private में रहने दो, या unlisted में रहने दो, ताकि वो एकदम public में ना आए जब तक आप न चाहो, और उसके अबार कुछ tag, जनरली हर video के tags तो आपको खुद ही बनाने पड़ते हैं, पुरी R&D research करके, और हो कैसे बनाया जाता है, कैसे सारी settings करी जाती है, उसके ओपर भी आगे videos आने वाले, ताकि हम आपको perfect तरीका बताये हैं, videos upload करने का और उनको rank में लाने का, तो अभी के लिए तो हम ये बता र अपने fix रख सकता हूं, जो बार बार मेरे को हर video में upload करने की लगाने की जरूरत नहीं है, तो ये पुछ upload default settings हैं, जो जरूर करके रखेगा channel में, इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, और time save होगा हर video में, अब advanced settings में जब हम आते हैं, तो दोस्तों इसमें like license है, आप license standard license या creative common license, तो creative common license होता है कि जब वो video को दूसरा भी use कर सकता है, आप उसको दे रहे हो, बर standard youtube license की आप ही use कर पाओगे, तो ये आपको देखना है कौन सा करना है, आपको कोई category specific करनी है, क्या आपकी education से related है, या किस चीछ से related है, वो आप specify कर सकते हो, ठीक है, इहाँ पर language का अगर आपको कुछ करना है, community contributions का आपको on off, जो भी करना है, तो इस तरीके की कुछ ऐसी channel की settings भी है, advanced जो आप यहाँ से करके रख सकते हो, fix, उसके बाद दोस्तों monetization की जो upload default settings है, ये तभी आप manage कर पाओगे, जब आपका channel monetized हो जाएगा, तो जब अगर आपका channel monetized हो गया तो उसमें आप बता सकते हो कि आपको overlay ads, जब YouTube आपके channel की video देख रहा है, आपकी video देख रहा है कोई, तो उस दौरान आप क्या चाहते हो, आपकी video के ओपर sponsor cards है, skipable videos है, non-skipable है, कौन सा format है, types of ads, ठीक है, display जो ad हो तो आए गई आए गया, by default होता है, बाखियों को आप च चलने चाहिए, उसको आप control कर पाओ, तो दोस्तों, ये कुछ settings है channel की, जो जरूर कीजिएगा, और इससे क्या होता है, कि आपका time भी बहुत safe होता है, और इससे आपको, कि अगर basic settings सही है, तो आपको आगे चल की future में दिक्कत भी नहीं आती, तो उम्हीत करता हूँ, आपक तो ये जो default settings है, आपको समझ में आ गही होगी, क्या होती है, अब आप करेंगे इसको, thank you, दोस्तों, ये वीडियो आप सब के लिए बहुत important होने वाला है, because इस वीडियो में हम discuss करेंगे, एक overview लेंगे, YouTube के account की, और YouTube के channel की settings के बारे में, दोस्तों, दो तरीके से आप settings कर स सकते हो, channel के channel के उपर, और एग आपके proper YouTube account पर, तो दोस्तों, ये दोनों ही settings आप लोगों के ले जाना इसलिए जरूरी है, because अगर आप YouTube channel चला रहे हैं, manage कर रहे हैं, तो इन settings का पता होना जरूरी है, क्योंकि कभी न कभी इनकी बहुत ज़्यादा जरूरती है, तो दोस्त तो मैं आपको एक-एक करके बताऊंगा, सबसे पहले हम account setting के उपर आते हैं, जब हम यहाँ पर icon पे अपनी YouTube channel में login करेंगे, icon के उपर click करेंगे, तो यहाँ आप देखिए settings को option आ रहे है, ज़र हम click करेंगे, तो जैसे हम यहाँ पर click करेंगे, दोस्तों, तो यहाँ पर दे सकते हो, यहाँ पर हमारा edit on Google, जो हमारा यहाँ पर आ रहा है, this is your public presence on YouTube, you need a channel to upload your own videos and comment videos और playlists, सिके, अगर हमें edit करना है, तो इसको यहाँ से edit कर सकते है, channel status and features, जैसे कि हमने आपको बताया था, click करते हैं, जब चैनल status and features, कि बहुत सारी चीजें हमारी monetize होती है, enable होती है, वो यहाँ से हम देख सकते हैं, कि हमारे आप देखे हमारे चैनल में जादार almost सारी चीजें enabled हैं, तो दोस्तों, अब हम यहाँ पर आगे और आपको settings दिखाते हैं, अब यहाँ पर आप देख सकते हो, create a new channel, तो अगर आपको, अगर मैं marketing fundas में एक और channel create करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं यहाँ से एक और channel create कर सकता हूँ, तो इसी ID के अंदर में एक और channel create हो जाएगा, दोस्तों, एक एक settings के ऊपर भी जो important है, उसके ऊपर भी series के अंदर videos आएंगे, और कही आ चुके हैं, बट overview लेना बहुत ज़्यादा ज़रूर है, कहाँ पर किस setting का क्या role ह और यहाँ पर आप देख सकते हो, view advanced settings, जब हम advanced settings के बारे बात करते हैं, यहाँ पर आप देखिए हमारी user ID मिल जाती है, हमारी channel ID आती है, यह बहुत काम आती है, जब हमें account link करने होते है, Google Ads से account link करना है, analytics से account link करना है, कहीं पर भी account link करना होता है YouTube का, तो इसकी हमें आती है, custom URL दोस्तों बहुत जरूरी है, जैसे मेरा custom URL मार्केटिंग पंडाज है, जो मेरी channel का नाम है वही, तो custom URL बनना बहुत जरूरी है, और custom URL आप अभी बना सकते हो, जब आपके 100 subscribers है, ठीक है, आप आगे बढ़ते है, move channel, तो move channel to a brand account, यहाँ से आप कर सकते हो, delete channel, दो जीजे नहीं करना है, अब यहाँ पर यह हम advanced settings पर आ गए थे, account settings पर जैसे कि मैंने आपको अभी दिखाया था, यह सारी सारी चीजे मैंने आपको बताई थी, आप यहाँ पर आप देख सकते हो, google account, तो अब यहाँ पर आपको अगर change your google account settings आपको कुछ चेंज करने हैं तो यहाँ पर click करके आप change कर सकते हो, ठीक है, और यहाँ पर membership get YouTube premium, अगर हमें करना है तो यहाँ पर जाकर आप उसके apply कर सकते हो, तो अब यहाँ पर हम आते हैं अगली notifications के ओपर, तो जो notifications आते हैं हमारे पास, तो उसमें से कॉंसे notifications on, रखने, off करने हैं, यह कई बारी हम होते हैं, तो जो आपको notifications रखने हैं, हटाने, बंद करने हैं, वो आप यहाँ से कर सकते हो, playback and performance, दोस्तों, control your video being experience, info cards का आप यहाँ से कर सकते हो, show video, show in video, info cards, यहाँ पर आप subtitles and closed captions बंद करना चाहते हो, तो इसको बंद कर सकते हो, include auto generated captions तो आप include कर सकते हो, तो यहाँ पर इ यहाँ पर आप देख सकते हो, दोस्तों, playlist and subscriptions के ऊपर, keep all my subscription private, keep all my save playlist private, तो अगर आपको यह on करना है, playlist को private रखना है, तो आप private कर सकते हो, बट मैंने नहीं कर रखा, यह आपकी मर्जी है, अब यहाँ पर connected accounts जो हैं, जिन से हम connect कर सकते हैं, like PUBG से YouTube के दूर किसके से कर सकते है वो हम यहाँ से कर सकते हैं, अगर हमें करना है तो, watch on TV, अगर आप अपना YouTube पर टीवी पर connect करना चाते हो, तो उसके लिए आपको code डालना पड़ेगा, और यहाँ सब connect कर सकते हो, billing and payments के ओपर जाना है, तो यहाँ से आप settings में जा सकते हो, ठीक है, enable quick purchase, तो यहाँ पर आप settings का use कर सकते हो, advanced settings जैसे कि मैं आपको दिखाई चुगा था, यह advanced settings के अंदर, यह सारी settings हमारे पास है, तो दोस्तों, यह account level पर बहुत सारी settings है, जिनका कभी नभा भी आपको use आएगा, अब हम बात करते है, channel settings के उपर, तो जैसे हम यह icon के click करेंगे, अब हम your channel के उपर जा जैसे हम YouTube studio के उपर गए दोस्तों, यह हम उटॉप से भी YouTube studio में जा सकते है, अब channel settings के अंदर, जब हम आए तो यहाँ पर देखी एक होती, general settings, तो general settings के अंदर आप गेख सकते हो, आप currency अपने हिसाब से, चूज कर सकते हो, आपको कौनसी currency आपर display करनी है, तो यह आपकी default channel क setting हो जाएगी, channel पर click करोगे, तो यहाँ पर basic info, जैसे कि आप जेख सकते हो, कि channel के कुछ keywords है, कुछ tags है, जो कि आप यहाँ पर mention करना चाहते हो, जिससे related आपका channel है, आप चाहते हो, कि उत पर आपकी searches, मतलब आपका searching में आए, और उन tags को आप importance देते हो, जरूरी tags है, उनको उसके अलाबा, advanced settings में आप आओगे, तो यहाँ पर दोस्तों, जो कोपा का rule आया है, यह यह video यह channel आपका fits के लिए है, नहीं है, उससे setting आप यहाँ से कर सकते हो, लिक है, आपका account Google Ads से link करना है, किसी और से link करना हो, आप यहाँ से कर सकते हो, लिक है, delete और hide channel ही, सारी किसार advanced settings है, जो कि आप यहाँ से कर सकते हो, display the number of people subscribe to my channel, वो दिखाने यह नहीं दिखाने, यह भी आप यहाँ से manage कर सकते हो, आप branding के ओपर आते है, branding होता है, जो आप कभी subscribe का button या आपने कोई watermark देखते हो, logo देखते हो, लोगों देखते हो, यहाँ से आप अपनी branding का यह option यू phone verification enabled है, तो इन में अगर आपको कुछ करना है, यहाँ से सारी सारी चीज़ आप manage कर सकते हो, तो दोस्तों यह important settings आपको पता होनी थी है, ताकि आप इनको use कर पाओ, upload defaults जैसे इसके ओपर में एलक्स एक वीडियो पहले से बना रखा है, तो upload defaults में जैसे मैंने बतायता है कि बार-बार आपको हर वीडियो पेंदर कुछ चीज़े जो डालनी होती है, वो ना डालनी पड़े, तो कुछ टाइटल, टाइटल तो ऐसे चेंज होते है हर वीडियो में, अगर कुछ fix होता है, तो आप डाल सकते हो, description जादा तर हर वीडियो में सेम ही होती है, चैनल के, तो आप अपने important पहले से by default रख सकते हो, क्योंकि यह जो upload default settings है, यह हर वीडियो में आपके show होगी, ठीक है, यहाँ पर advanced settings भी होती है, जैसे कि चैनल का जो वीडियो है, आप ही use कर पाओ, या दूसरे भी इसको use कर पाए, category कौन सी है, आपकी वो category आप है पर choose कर सकते हो, ऐसे बहुत सारी और चीज़े हैं, जो advanced settings में आके यहाँ पर कर सकते हो, permissions के उपर है, कि हमने किस-किस को permission दे रखी है, जैसे marketing fundancy, mail ID हो owner है, और हितेश गुपता की manager है, इस तरीके से आप किसी और को भी role देना चाहो, invite करना चाहो, कि मालनीजे आपके बस time नहीं है, और आप किस community के ओपर जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, दोस्तों, तो यहाँ पर आप देखिए, community का जो section है, तो इसको अगर आप use करना चाहो, यहाँ पर settings moderators, approved users, कुछ users होते हैं, जो मालनीजी बैट कमेंट्स या कुछ गलत चीज़ें कर रहे होते हैं, तो उनको अगर आप hide कर सकते हो, इस तरीके साथ चीज़ें कर सकते हो, अगर कोई words जिनको आपको block करना है उनको आप यहाँ से block कर सकते हो, तो इस तरीके से दोस्तों, आप अपने चैनल की बहुत चारी settings है, जिनको manage कर सकते हो, अपने level पर ताकि आपको अपने channel को control करने में और manage करने में हसानी हो और आपको फ्यूचर में को दिक्ता तना है वुमिद करता हूं ये सब वीडियो ये वाली वीडियो आपको कहीं ना कहीं help करेगी ठीक है तो दोस्तों पूरा देखिए गार एक एक सेटिंग को करके और पढ़के देखिएगा ताकि आपको उसके बारे में समझ में है थैंक य स्कूपिघाव से कैसे कनेक्ट हो सकते हैं अपने मेंबर्स और अपणी कम्युनिटी से दोस्तों बहुत ही इंपॉस्तम इंपिडियो है बीस देख और इसके बेनिट्स को समझ हो और इसका फ्यूचर में यूस किजेगा तो तो दोस्तों क्म्यूंटी टाइब है क्या जब आपका जो YouTube एकाउंट है उस पे लोग एंगेज होना शुरू हो जाते हैं आपके सब्सक्राइबर बढ़ने शुरू हो जाते हैं तो आपको कम्मुनिटी का जो यह फीचर है यह एवलेबल हो जाता है अब कम्मुनिटी टैप क्या है वो समझते हैं कम्मुनिटी टैप प करते हैं और जानते हैं क्या क्या है तो दोस्तों कम्मुनिटी टैप में जैसे कि आप देख सकते हो कि यहां पर कम्मुनिटी है क्या कम्मुनिटी वो सब्सक्राइबर्स हैं वो मेंबर्स हैं जो हमारे चैनल पे सब्सक्राइबर्स हैं और जो हमारे चैनल से जुड़े पर्सनल लेवल पर कनेक्ट हो सकते हैं हम उनके संग वीडियो पूल्स इमेज और बहुत सारी चीज़ कर सकते हैं अब कम्यूटी टैप में मैं आपको दिखाता हूं वह इंपॉर्टेंट बाते बताता हूं जो हम कर सकते हैं तो इसके लिए मैंने कुछ प्रिपेर करें साथ क वह भी आपको दिखाऊंगा आप देख दोस्तों देखे जैसे कि प्रोवाइट इन्फोर्मेशन पहला पॉइंट है कम्यूटे आपका कि हम इन्फोर्मेशन और अपडेट प्रोवाइट कर सकते हैं अपनी कम्यूटी मेंबर्स को वह देखे कैसे अब जैसे कि आप यहां गूगल एड्स मार्केटिंग सीख सकते हैं बिगनर टो एडवांस लेवल और उस पे आप देख सकते हैं कुछ लोग ने लाइक करा आप इसमें कमेंट करा यह अभी अभी डाला हो तो इससे क्या है कि लोगों के पास अपडेट और इंफोर्मेशन पहुंच रही है कि हम क् हैं और history और वो लोग इनगिज हो सकते हैं ठीक हैं दूसरा दोस्तो जो और देखते दोस्तो यह आप देखे इसको क्लिक करते हैं पोल में क्भी में में कुछ पूसता हूं अपने stair कीय रिगा ओने औरıyा जो उलस्ता हुआ में सी इड़ांसरिज लाहूं मैं एफलेयट मार्केटिंग के ऐपर लाऊं यह में e-commerce के आपर लाऊ, shobi पष्ड़ाई एकृटिश कई तो हम लोगों का चेए आदार प्सक्रास स्यूंस को भी एंगेज हूं तो इस तरीके से हम पोलिंग कर सकते हैं जो भी एंगेजमेंट के लिए अपनी कम्मिनिटी अपने मेंबर अपने सब्स्राइबर से एंगेजमेंट के लिए one of the best चीज है जो आपको करने चाहिए आप दोस्तों तीसरा जो हमारा point है notify your members about upcoming launch and promotion तो उसका जैसे कि हम यहां पर देख सकते हैं मैंने कुछ देर पहले ही हां पर डाला hello friends मैं 22 जून के बाद LinkedIn की marketing series launch करने जा रहा हूं जिसमें आप complete LinkedIn marketing सीख सकते हो from basic to advanced तो आप जो लोग मेरे channel पर आएंगे तो उनको इस बारे में अगर हो community मेरे page section पर जाते हैं वो उनके उनको उसके बारे में पता लगता है उनको notify होता है कि हां मैं कोई चीज launch करने वाला हूं कुछ upcoming series लेकर आने वाला हूं या मैंने कोई offer लेकर आया हूं तो it depends आपका business क्या उसके हिसाब से आपको किस चीज का channel है तो आप लोगों को pre-launch promotion से upcoming होने वाली चीजों के वारे बता सकते हैं ताकि लोगों में curiosity रहें और वो जैसे आप चीज को लेकर आओ वो उसके ओप रियक्शन दें उसको देखें और वो लोगों को engage करें तो इस चीज का आप ध्यान रखेंगा और दोस्तों यहां पर जैसे कि आपने 4th point community tab is only to communicate with your members और community तो बहुत clear है अभी तक की जो मैंने आपको बाते पताई हैं कि community tab में हम अपने subscribers या community members को ही हम उनके इंटरेट कर सकत हैं और उनके संग एंगेज हो सकते हैं अब दोस्तों 5th point है हमारा you need to be active अब जैसे कि आप लोगों को बताया जाता है कि हमें अपने YouTube चैनल पर consistent रहना चाहिए active रहना चाहिए तो वैसे ही जो हमारा यह community tab है आपका आपके चैनल पर उस पर आपको regular अपने audience के सब कभी कुछ share करना चाहिए कुछ interesting पूछना चाहिए कुछ information देनी चाहिए polling करानी चाहिए regular basis पर होना चाहिए daily basis पर होना चाहिए ताकि आपके लोग आपके संग engage हो आपके audience आपके संग engage हो और आपका channel grow करता है इस चीज से आपके channel को growth मिलती है और लोगों का trust build होता है आपके ओपर और दोस्तों यह जो मैं आपको चीज बता रहा हूँ यह हर जगा आपको काम आएगए आपके channel में भी कि अगर आप consistent हो आप अच्छी information दे रहे हो और आप active हो regular basis पे तो लोग आपके संग जादा ज चाहे हो community tag हो चाहे हो आपको YouTube channel हो अब दोस्तों last but not the least जो हमारे members है जो हमारी audience है जो हमारे संग जोड़ चुकी है ठीक है वो असली लोग है जो हमें suggestions दे सकते हैं जो हमें feedback दे सकते हैं जो हमारे true सच में वो हमारे critics हैं गलत अगर हमारे कुछ चीज आ रही है या लोगों क समझ में नहीं आ रहा है या कुछ problem हमारे चैनल में आ रही है तो वो सही आपको जवाब देंगे guidance देंगे वो हो सबते हैं में लगे critics हैं कम या निकाल रहे हैं नहीं मगर दोस्तों ऐसे लोग भी important होते हैं चैनल के जो आपको point time to time correct करें और उसके basis पे आप improved भैतर चीजे समय लेकर आओ आप ही का चैनल ग्रोफ होगा और वहीं लोग हैं जो हमारे supporters हैं जो हमारे संग जुड़े हैं हमारे चैनल को ग्रोकर रहे हैं हमारे को ग्रोकर रहे हैं तो दोस्तों अपनी community अपने members को कभी मत भूलिए उनके संग एंगेज रही है वही ताकत हैं जो हमारे चैनल को ग्रो करते हैं तो दोस्तों कम्मिटी टैप का ये यूज है पाइदे हैं और इस पे रेगुलर आपको रहना है और इसका पूरा आपको फायदा उठाना है और अपने ओडियेंस को भी आपको बेनिफिट देना है थैंक्यू दोस्तों उम्मीद करता हम सन में आया दोस्तों अगर आपका यूट्यूब चैनल है आप एक यूट्यूबर हो और आप अगर वीडियो सही से अप्लोड नहीं करते हैं या उसमें कोई कम्मियां छोड़ते हो या जो सही तरीके हैं जो प्रोटो कॉल्चौन को फॉलो नहीं करते हैं तो आपकी वीडियो पे चैनल को और आपनी वीडियो को बहुत जादा फायदा होगा तो यह वीडियो सबसे इंपोर्टेंट वीडियो में से एक है इस पूरी सिरीज की तो पूरा अंत तक देखिएगा दोस्तों तो दोस्तों जैसे कि आप अभी अपने यूट्यूब चैनल पर आजाएए ठीक है औ क्लासिक स्टूडियो जो है अब बंद होने जा रहा है ठीक है तो अब यूट्यूब स्टूडियो जो नया वर्जन है इसके ऊपर ही काम हुगा तो जैसे हम अब यहां यूट्यूब स्टूडियो के ओपर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहां पर क्लिक करने के बाद हम आ जा करने की चुडियो को बट हम यूट्यूब सुडियो को यूज करके बताएंगे बिल्कुल लेटेस्ट तरीके से आपको तो यहां पर आपको वीडियो अप्लोड करना है इधर दोस्तों तो यहां पर क्लिक करते हैं सेलेक्ट फाइल पे और हमारे टेक्स्टॉप में जाके इस चीज को करना बता पाएं और प्रैक्टिकल लेवल पर दोस्तों कोई वीडियो चूस करते हैं अभी कि तो यह एक फुड़ा जो डाव प्लोड करने के लिए एक वीडियो अप्लोड करने के लिए यहां पर लगा दिया है तो यहां पर देखिए uploading वीडियो प्रोसेस में आ गया है अब यहां पर यह major steps है जो मैं एक-एक करके आपको बताऊंगा और जो आपके लिए बहुत ज्यादा important है तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा दोस्तों आप यहां पर देखिए हमारे वीड वीडियो में तो टाइटल क्या होता है और डिस्क्रिप्शन क्या होता है यह मैं आपको दिखाता हूं पहले तो मैं जैसे कोई भी मानली जी आपकी वीडियो से सर्च करता है या आप वीडियो देखते हो तो मानली जी एक मेरी वीडियो है दोस्तों SEO के ओपर search engine tutorial है इसको लोगों ने काफी पसंद कर आया है जबकि तीन घंटे का complete tutorial है लगभग एक लाख दस हजार लोग इसको देख चुके हैं और इसमें आप देखो SEO Tutorial for beginners in Hindi step by step यह जो है यह टाइटल है यह एक टाइटल है search engine optimization complete course because यह जो टाइटल होते हैं relevant होने से आपके वीडियो के content से और यह as a keyword भी role play करते हैं कि लोग इस तरीके से चीज़े search करते हैं तो देखिए facebook monetization का है तो उससे related मैंने title बनाया हुआ है start up Gmail setup ads करने है तो Gmail ad setup के ओपर title मैंने बनाया हुआ है और उसके नीचे जो आप देखे हो यह सब है description और बहुत सारी चीज़ें सब बताऊंगा आपको क अब हम वीडियो अपलोड करते हैं दोस्तों यह देखिए आ गया processing as the version as the complete वीडियो complete हो चुकिए 6 मिनट की कुछ वीडियो थी तो अब यहां पर इत्मने dummy के लिए आपको वीडियो डालना बता दिया है तो दोस्तों अब यहां पर क्या है how to make perfect अब तो इधर जो हमारा title हम हमें बनाना है वह हमें सोचना है तो लाइक हम यहां पर कर देते हैं हाव कू मेक चैनल डिस्क्रिप्शन यूट्यूब चैनल डिस्क्रिप्शन टुटोरियल 2020 तो दोस्तों यह मैंने अपिडमी के लिए आप लिख दिया है टाइटल बट टाइटल आपको बहुत सोच समझ के आर एंटी रिसार्च करके सोचना है कि कौन सा टाइटल आपको यूज़ करना है इन सब चीजों में आपको सब्सक्राइब करेंगे आप गूगल की मदद ले सकते हो वहां पर सर्च करके चीज़ देख सकते हो यूट्यूब पर खुद आप कर सकते हो कि जब आप क्या सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो कई तरीके होते हैं आपका टाइटल सर्च करने के ताकि आपको अगर आईडिया नहीं है तो आप रेंडी रिसर्च करके चीजे सर्च करके देख सकते हैं लोग क्या कर रहे हैं आप उनसे बहतर अच्छे कीवर्ड और टाइटल कर सकते हो ताकि आपका भी सर्च में आए और आपका भी वीडियो पर व्यूज वगरा आएं ठीके दोस्तों कि टाइटल उतना ही इंपोर्टें डिस्क्रिप्शन गया जैसी कि मैं आपको इस यूट्यू शरीज की स्टार्टिंग में बताया थे एक वीडियो ते उसके बना रखा है जहां पर हम ने डिफॉल्ट अप्लोड के बारे में बताया था वहां पर हमने आपको बताया था कि कुश चीजे आपको फिक्स करके र जा सकें आपके बारे में और explore कर सकें मगर description हर बार आप हर वीडियो में तिस अरी नगाता, डालोगे, तो बहुत TIMEले है, टाइम भी Oh comment description है सारी वीडियोस के लिए वा है पहले सेविणे و रख दो जो कि हमने आपको सिखाया था बाकी एक चीज और बता दूं डिस्क्रिप्शन में जो आपने डिफॉल्ट डाल रखी है वह चीज अलग है मगर शुरुबात के डेट्सों से 200 करेक्टर आप जैसे टाइटल के अंदर क्या है 100 करेक्टर तक आप कर सकते हो मगर सबसे इंपोर्टेंट होते हैं पहले 62-70 करेक्टर क्यों दोस्तों क्योंकि वह मोबाइल पे डेक्स्टॉप टेबलेट सब जगा पहले 62-70 करेक्टर की हाइलाइट होते हैं और उनको आपको कैची बनाना है बहुत ही इंफॉर्मेटिव रखना है और ऐसे कीवर्स वह अपको कितना लिमीट होता है यहां पर वह पांच हजार करेक्टर तक आप कर सकते हो वह आपके ओपर आपको बता रहा हूं कि जो शुर्वाद के डेढ्ट सोचे दोसो करेक्टर्स होता है डिस्क्रिप्शन के अंदर वो आपके टाइटल और जो आपनी वीडियो में द तो बनाईएगा तो आगे बढ़ते हैं और इसके अंदर आपको डिटेल में बहुत सारी चीजे पहले वाले स्टैप के अंदर ही अब यहां पर जैसे क्या आप देख सकते हो दोस्तों प्लेलिस्ट अब प्लेलिस्ट क्या होती है दोस्तों एक चैनल के ऊपर मान लेजिए मेर चारसो वीडियो पांसो वीडियो इससा में मेरे चैनल पर हैं अब कोई नया परसन आएगा तो एकनम कन्फ्यूज हो जाएगा तो इसने प्लेलिस्ट बना दी जाती है कि गूगल की जो 2020 की वीडियो मान लीजे 50 वीडियो तो मैं प्लेलिस्ट बना दी गूगल एड्स टू जाएगी और वहां पर कोई भी परसन जो पूरा कम्प्लीट गूगल एड्स सीखना चाहता है वो मेरी प्लेलिस्ट ओपन करके स्टैप बाइस्टेप सारी वीडियो सीख सकता है तो प्लेलिस्ट भी सर्च में आती है प्लेलिस्ट को कैसे मैंनेज करना है उसका वीडियो अ कुछ महीनों पहले यूट्यूब के बहुत बड़ा जो लौ आया था यूएस से कोपा ठीक है प्रोटेक्शन तो यह बच्चों के ओपर आया था तो यहां पर आप यह मेंडिट्री हो गया हमें हर वीडियो में बताना कि इस मेड़ फॉर किड्स या वो बच्चों के लिए नहीं बनी तो अगर वो बच्चों के लिए बनी है तो उस वीडियो पर कुछ रिस्ट्रिक्शन होंगी उस पर एज नहीं चल सकते और बहुत सारी चीज़े इसके ओपर भी कोपा के ओपर कंप्लीट वीडियो मेरी सेरीस के अंदर है वो देखेगा तो आप इस व्लॉग को रिलेटेट है किस रिलेटेट नहीं अब एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि अगर पूरा चैनल यह बच्चों से रिलेटेट है तो पूरी सेटिंग में चैनल की में में जाकर आप कर सकते हो इस चैनल इस फोर किड्स ठीक है अब यहां पर एज रिस चाहिए तो आप यहां पर कर सकते हैं यहां तो चौदा पंदरा सोला साल के लोग भी देख सकते हैं फिकाज यह पढ़ाई से रिलेटेड है तो इसलिए मेरे को यहां पर कुछ नहीं करना है अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों अब यहां पर और और ओप्शेंस में जाते हैं अब यहां पर आगया दोस्तों देखिए पेड प्रोमोशन तो माई वीडियो कंटेंस पेड प्रोमोशन लाइक प्रोड़क्ट प्लेस्मेंट और अगर ऐसा कुछ है तो मैं यहां पर टिक करूंगा नहीं है तो कोई शुनी तो और यहां पर टैग्स अब टैग्स दोस्तो जैसे टाइटल डिस्क्रिप्शन इंपोर्टेंट है टैग इस वन आप दे मोस्त इंपोर्टेंट तिंग तो कुछ टैक्स तो आप अप्लोड डिफॉल्ट में जो मैंने आपको बताया था फिक्स करके रख सकते हो जो आपको चाहिए कि मेरी तो हर वीडियो में हो आप जै होते हैं टैग्स और कीवर्ड वो चीज़ें लोग सर्च करते हैं ठीक है अब लोगों को या यूट्यूब को कैसे पता लगेगा मैंने किस टॉपिक क्यों पर वीडियो डाली है वो किस से रिलेट करती है तो टैग जैसे गूगल में सर्च कीवर्ड होते है ना जाब पर ट्रैफिक है तो आपकी वीडियो भी सर्च में आएगी व्यूज में आएगी और उस पर व्यूज बढ़ेंगे तो माली जैवी इसे मैंने डिस्क्रिप्शन के ओपर बनाई थी ठीक है तो मैं लाइक में टैग डाल देता हूं वाट इस यूट्यूब चैनल डिस्क्रिप्शन ठीक है यूट्यूब इंपोर्टेंट सेटिंग्स ठीक है इस तरीके से अब यह टैग्स है पांक सो करेक्टर सक में यूज कर सकता हूं तो इस तरीके से आप अपने रेलिवेंट टैग और बहुत आर और रिंदी रिसर्च करके आप हो टैग्स बन आएंगे और यहां पर फिर आप उन टैक्स को डालेंगे विकॉस टैग्स बहुत इंपॉर्टर रोल प्ले करते हैं आपके चैनल के और आपके यूट्यूब के ग्रोथ में आगे बढ़ते हैं अब दोस्तों यहां पर लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना है तो यहांसा आ करता हैं आगे बरते हैं recording date and location अगर आपको कहां पर kब recording होई थी कब location होई थी किस location पर वह आप कर सकते ओड़ यह है यह दोस्तों आगर मैं स्टेंडर्ड यूट्प लाइसेंस रखता हूं तो यह मेरे पर हिए अगर मैं क्रेटिव पॉर्मन एट्रिबूशन कर देता हूं सेलेक कर लेता हूं तो इस वाली वीडियो को कोई और भी यूज कर सकता है मेरे संग तो मैं उनको वह दे देता हूं Liberty तो आपको देख रहा है हम तो स्टेंडर रखते हैं अभी हम किसी कोλλά करने कि हमारा प्रिवेट को चंक वो अपने चैनल पर डालें तो यह आपको भी देख रहा है कि आप अलाओ कर रहे हो यह नहीं कर रहे हो फिर डिस्ट्रिबुशन एवरिवेर हमने कर रखा है अब अलाओ एंबेडिंग क्या होता है मान लीजिए आप जैसे मैं आपको दिखा देता हूं मार्केटिंग क्या है मार मार्केटिंग ब्रेंडिंग सर्विसेज भी देते हैं बहुत सारे ब्रेंड्स को बहुत सालोसम काम कर रहे हैं अब देखिए दोस्तों जैसे कि यहां पर यह वीडियो जा रही है ठीक है यह हमने वीडियो से लिंक दे रखें गूगल एड्स का अब मैं यहां क्लिक मैं अपनी वेबसाइट के पैनल में जाके डाल दूगा और यहां पर वीडियो होगी अब मैं इसको यहीं पर ही कोई भी मेरा विजिटर आके प्ले कर सकता है होगी यूट्यूब पे प्ले वहां पर व्यूवी काउंट होगा मगर वो मेरी वेबसाइट पे ही चलेगी तो तो यह आपको अगर चाहते हो एंबिडिट लिंक अलाओ करने अलाओ कर सकते हो पब्लिश टू सब्सक्रिप्शन फीड एंड नूटिफाइज सब्सक्राइबर्स और इसको में रखोंगा ठीक है तो यह मैंने अन कर दी है आगे बढ़ते हैं अब दोस्तों यहां पर को सारे कमेंट को कर देना चाहते हो पहले आप कमेंटर्स देखो फिर जिसको आप ऐपर रखने पार रहां पस्याय को हो तो यह सब सबartक्रियेट जो कमेंट होते ह iki तो यह हमने कितने सारे आपको यहां पर पहली वीडियो अप्लोड करने में पहला पॉइंट है जिसमें त्मी सारी चीज़े करने पड़ती है यह बहुत मेहनत का काम है एक गंटे से ऊपर लग जाएगा अगर आप ठंग से एक चीज को सोब समझ के रेंटी रिसर्च करके एक वीडियो को अपलोड करोगे प्रॉपर अब आओ आप मॉनिटाइजेशन में अब दोस्तों मॉनिटाइजेशन में हम तब आ सकते हैं जब य तो इसलिए हमारे अन है तो आब क्या है जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूं तो हमें बताना होता है कि मैं उसमें मॉनिटाइजेशन रखना चाहता हूं ठीक है अन करके अगर डन करूंगा मैं है आपर तो ऑन हो गया वह जो भी लोग व्यू करेंगे तो उसको य यह भी देख सकता हूं कि किस वीडियो क्यों कि डिस्पले एड में तो आए गई आएगा ठीक है मागर ओवरले एड्ज स्पॉंसर्ड एड्ज किपेबल एड्ज कौन सा फॉर्मैट में चाहता हूं कि मेरी एड के ओपर चले ठीक है कुछ वीडियो होते हैं उसमें आप नह आप चाहते हो कि यह कुछ शोचल को उपर आपने वीडियो डाली है आप नहीं चाहते हैं उसके ओपर मॉनेटाजेशन या एड्ज है तो आप उसको ऑफ भी कर सकते हो ठीक है तो फिर आप और कर दोगे तो उसके ओपर एड नहीं आएंगे देख रहे हैं तो इस तरीके से आप कर सकते हो तो फिर इस वीडियो को तुम्हेर को डिलीटी करना है तो मैं डेमो को आपको सिखा रहा हूं और यहां पर एक बारी हम पहले इसको ऑन करते हैं वाकी की चीजें भी आपको बताते हैं तो जब आप अपने फॉर्मेट्स वगरा कर लोगे उसके बाद ठीक है आप लोकेशन ओफ वीडियो ऐस ओंली वीडियोज लॉंगर दन 10 मिनुट्ट सार एक उर तो एड्स डूरिग वीडियो तो अब क्या होता है ओनली वीडियो जो वीडियो जो दस मेनब int से लंबी होंगे are eligible for ads during वीडियो तो उन्हीं वीडियो के बीच में ads आएंगी ठीक है यह भी आप देख सकते हो before video, during video, after video तो यह बहुत सारी चीज़े हैं जो आप पढ़िएगा समझिएगा दोस्तों अब हम आते हैं third ad suitability के उपर तो यहां पर आप देख सकते हो एकुटर दस यूर वीडियो कॉंटेंट टाइटल डिस्क्रिप्शन और कीवर कंटेंज एनी अफ द फॉलएंग वाइट इस इंपोर्टेंट तो रेट यूर वीडियो एकुरेटली तो इन एप्रोप्रेट लेंग्वेज ठीक है तो यहां प कि आप यूज बता सकते हो तो यूट्यूब को कि अब इसे कुछ और हमारे से कुछक नहीं है इसलिए हम इसार पुछन हें कर रहे हैं बड़त सकते हैं यह तो इस तैसे होता है दोस्तों मीद्शन से गलते है इन सब चीज रहेossen इन सब हमें बचाती है हमारा मुद्द है ads दिखाना है नहीं दिखाना है किसको दिखाना है नहीं दिखाना है तो जनरली लोग इस चीज़ के ओपर ध्यान लिए देते हैं जिस वज़ा से उनको अपकी वीडियो में दिक्कत आ जाती है तो ad suitability में जरूर आप ध्यान लगाईएगा और यहां पर देखिये keep it up the good work it looks like you have filled out this questionnaire accurately for previous videos as a result we are using your input when determined if your videos follow add friendly content guidelines तो यह हमें appreciate कर रहे है your input is helping our videos your videos monetize faster so you may earn money and save time requesting reviews तो यह देखिये हमारे channel को कितना अच्छा है आप review मिला हुआ है क्योंकि हमारा खुद का content है हम खुद जनरेट करते है quality content है और बहुत informative education से related है जिनके other content होते हैं जिसमें controversy हो सकती है तो उनको इस बातों को ध्यान रखना है मैं बहुत ध्यान रखना है मैं आपको फिर बता रहा हूं ठीक है या फिर आप किसी का कोई music यूजिक कर रहे हो या कि कोई तो आप चीजों को यहां पर करो कोई adult content कर रहे हो तो यहां बताओ तेक है बना आगे चलके बंद हो सकता है channel बंद हो सकते वीडियो रिस्ट्रिक्शन साक्तियों और बहुत साइच चीजों कर दिया तो यह हमने कर दिया अब हम यहां पर क्लिक करते हैं वीडियो एलिमेंट्स के ओपर अब एड़ और एंड & screen एड्ड and quién stamतिए जो आप के वीडियो में जब आप पूरा वीडियो देख लीटे हो इन इस अब इफ़कर हुआ हमने ऐधर है अथा क्लिक करने के पाद दोस्तों अम यह अपने लगा रखें तो जो एंड स्क्रीन होती है और यह बहुत ज़ादा है लोगों को यह हमें लगाने होते हैं लोगों को रिलेटिव बत्तर रेलिवेंट उस मान लीजे आपका कोई वीडियो है जो दूसरे वीडियो से connected है तो आपने लगा दिया या आइकार्ट में आप लोगों को बता रहे हो कि मेरा यह वाला वीडियो देखने से पहले या बाद में यह वाला वीडियो देखो तो लोग उस पर भी जाएंगे इनसे क्या होता है एक वीडियो उनको बताते हो तो कैसे end screen और आइकार्ट का यूज करना है यह सब मैं आपको बताऊंगा आने वाली वीडियो के अंदर ठीक है और यह बहुत important है visibility पे आते हैं ठीक है अब visibility पे save और publish private करना है अनलिस्ट करना है पब्लिक करना है ठीक है तो जब भी आप अपनी वीडियो उसको upload करके रखो अगर उस time आपको public नहीं करना hand to hand upload नहीं करना या तो उसको आप अनलिस्ट कर दो या उसको private में रखो ताकि कोई उस वीडियो को जब तक आप upload ना करो तब तक कोई उसको देखना पाए और आप इसको schedule भी कर सकते है schedule का मतलब है कि आप माली ज उस time आप जगे नहीं हो या एबलेबल नहीं हो या किसी भी time तो आप schedule करके date and time date or time डाल दो उस time की वीडियो अपने आप upload हो जाएगे तो यह सब चीजों का आपको ध्यान रखना है और जबी सारे points आप कर लोगे तो आप इसको करोगे save ठीक है तो जब आप इसको save कर इस तरीके से हम थम्नेल बनाते है specific हर वीडियो की अलग तो यहां पर देखे वीडियो में अप्लोड होगे और यह सारा को सारह दिखा रहा है तो इस तरीके से दोस्तों आप कर सकते हैं एक perfect तरीका मैंने आपको बताया है वीडियो अप्लोड करने का उमीद करता हूं आप आपको एक चीज समझ में आई होगी थैंक्यू दोस्तों तो दोस्तों आज यह जो वीडियो है यूट्यूब पर आप कैसे अपनी वीडियो को रैंक कर सकते हो और उन पे आप बहुत जादा बहतर तरीके से करके ट्रैफिक ला सकते हो वीवर्स को लेकर आ सकते हो दोस्तों यह वीडियो बहुत जादा इंपॉर्टेंट होने वाला है कि यूट्यूब एस्टियो कैसे करो और इसमें के बहुत सारी फेक्टर्स होते हैं ऐसा नहीं कि कोई एक पर्टिकुलर चीज आप कर दोगे तो बहुत बहुत भैतर आपका स्टियो हो जाएगा तो इसमें मैं वीडियो में आपको दस ऐसे फेक्टर्स बताने जा रहा हूं अगर उनका आप ख्याल रखोगे जान रखोगे तो जरूर आप अपनी वीडियो को रैंक कर पाऊगे तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं तो जो ह चीट को मैं पहले आपके सामने कर लेता हूं एक बात और बताना चाहूंगा कि जैसे गूगल दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन है जहां पर लोग चाहते हैं कि उनकी वेब्स रहें के अंदर आए वैसे यूट्यूब भी एक सर्च इंजन है गूगल के बाद यूट करो कोई भी चीज सीखनी है वीडियो हो कॉंटेंट हो तो लोग यूट्यूब का बहुत ज्यादा यूज़ करते हैं हर इसलिए यह वीडियो आप सब के लिए बहुत ज़रूरी है इसको अंच तक देखेना एक एक पॉइंट को समझना और अपने प्रेक्टिकल इसको पहला पॉइंट है जो है टॉपिक एंड कॉंटेंट रिसर्ट दोस्तों हजारों लाखों करोडों यूट्यूबर से बड़ उसमें से बहुत ही कम यूट्यूबर से जिनके चैनल जिनकी रैंकिंग इस यू निगल गया आता है और वह बहुत तेजी से ग्रोव करते हैं दो लगता है कि मैं कॉंटेंट बना रहा हूं या जो मैं चीज प्रोवाइट कर रहा हूं या जो मेरा टॉपिक है वह बेस्ट है और वह वीडियो बना देते हैं बगल दोस्तों अगर आप सही से आर एंडी रिसर्ट नहीं करेंगे विगोज क्या है कि हमारे यहां पर आर कॉंटेंट पर पूरा से रिसर्ट करो अच्छे से रिसर्ट करो विगोज तभी आप एक ऐसा टॉपिक और कॉंटेंट लेकर आओगे जिसको दुनिया देखेगी जिसको दुनिया पसंद करेगी तो दोस्तों इस टॉपिक और कॉंटेंट रिसर्ट को कभी भी हलके में मत यह सबसे पहला और बेसिक क्योंकि वाकि की सारी चीज़े बात में आएगी पहले आएगा रिसर्च रिसर्च ट्रॉंग है टॉपिक का और कंटेंट का आपकी वीडियो उसके बाद अगर आपने बहतर तरीके से बनाई तो उसको कोई नहीं रोख सकता रैंक होने से या ट्रै कुछ भी जो कॉम्टीटर मार्किट और इंडुस्ट्री में है और अगर आपने उसे प्रॉपर रिसर्च करिए तो रिसर्च के बाद जब आप अपना content बनाओगे content बनाना भी तो रिसर्च अगर अच्छी है topic की content की market की industry की computers की तो जब आप उस script बनाओगे जो आपको वीडियो तयार करनी है उसमें बहुत जादा professionalism होगा आपके पास बहुत अच्छे creative thoughts होगे और आपकी रहा बहुत असान हो चुकि कि कि आपको क्या बनाना है और कैसे launch करना है ठीक है क्योंकि ये दोनों points जो पहले दोनों points है इसके ओपर बहुत ही कम YouTubers हैं जो work करते हैं ठीक है क्योंकि हम सबको लगता है हम सबको लगता है कई बार कि हम best है हमारा content best है और हमसे करना पड़ेगा इन पहले दो points के ओपर काम जिसके ओपर सिर्फ जो बड़िया YouTubers होते हैं जिनका नाम है जिन्होंने मेहनत करी है और इनका content अलग से हटके आता है उसके दुनिया देखती है वो लोग इन दो चीजों के ओपर सबसे ज़्यादा काम करते हैं तो आपको इस ब description tags क्या है और keyword research कैसे कर सकते हो वो चीज मैं आपको इधर image के दिखाता हूं जैसे हम यहाँ पर गए इधर आप दोस्तों जैसे मैं एक वीडियो पर इधर आ जाता हूं यहाँ पर तो यहाँ पर मैं open कर लेता हूं इधर यहाँ पर तो दोस्तों टाइटल क्या है यह जो ठीक है तो यह जैसे कि आपने देखा तो अब जो टाइटल है और आपका जो description है इसके ऊपर किस तरीके से आपको work करना है और research करना है वो मैं आपको बताता हूं दोस्तों पहला क्योंकि एक बात तो ध्यान रखेएगा लोग नहीं जानते कि आपका चैनल क्या है ठीक है और वहाँ पर क्या उनको वीडियो मिलेगा जो आपने डाला है लोग क्या करते हैं उसे related keywords के ऊपर research करते हैं ठीक है तो मैं देखते हैं ढूनते हैं तो आपको पता करना है कि कौन से ऐसे keywords है जिसके ऊपर आपको topics से related जिसके ऊपर public search कर रही है देखना बसंद कर रही है तो उसके लिए तो है दोस्तों YouTube माल लीचे मैं SEO के ऊपर वीडियो डाल रहा हूं ठीक है SEO tutorial के ऊपर डाल रहा हूं तो मैं एक YouTube का platform use कर सकता हूं लाइक में डालता हूं SEO course तो यहां पर सजेशन में आ गए SEO course in Delhi SEO course for beginners SEO course for beginners in Hindi SEO course is online free तो इस तरीके से मेरे को बहुत सारे suggestions तो YouTube के platform से ही मिल जाएंगे जो कि auto-suggest में आ रहे है तो यहां से मैं अपने titles और description में जो use करूंगा keywords phrases तो इसका हमको ध्यान देना है एक तो यह तरीका है जैसे कि आप अपनी keyword का research कर सकते हो ठीक है जो कि आप title description और tags में डालोगे ठीक है और दोस्तों एक तरीका है Google आप Google पर ही में है search कर लेता हूं SEO tutorial अब SEO tutorial डाला जोस्तों मैंने तो यहां पर आ गए in Hindi for beginners in Hindi 2020 ठीक है और बहुत सारे यह तो यूट्यूब अब मालों मैं यहां यहां पर Google पर search करता हूं मैं Google पर search करता हूं तो यहां पर रिजर्ट्स भी दिफाता है कितना popular keyword है उसके अलावा यह होते है Google auto यहां पर search आगे इसको Google suggest कहते है यह auto search कहते है प्लस इसके आप दोस्तों देखो SEO tutorial in Delhi डाला तो देखे मेरा वीडियो भी यहां पर selection में इधर आ रहा है ठीक है तो यहां पर एक तो हो गया यह आपका auto suggest Google के थूगल आप auto suggest का यूज़ कर सकते हो प्लस दोस्तों यह होते है LSI keywords इसके ओपर भी मेरे वीडियो चैनल में है तो LSI keywords भी बताते हैं कि और किस तहीं की keywords के through लोग search करते हैं तो जैसे कि आपने देखा एक होता है दोस्तों Google Keyword Planner तो वो Google Ads Google Ads की मेरी series है उसमें आप देख सकते हो Google Keyword Planner का मैंने use बता रखता है वो tool के through भी आप exact traffic पता कर सकते हो हर month किस keyword में कितना search आ रहा है तो यह चार उनसे keywords आपके लिए best रहेंगे जो कि आप title, description, tags में use कर सकते हो ताकि public उन keywords को सब search करें तो आप भी वीडियो पी अगर rank में आएगी तो उसके भी traffic आएगा organically ठीक है आप दोस्तों हम आते हैं आपर paper sheet में अब हम आए अपने fourth point के ओपर जो किये दोस्तों keep regular tracking on video and keyword ranking like which type of videos and content more light and watched by audience इसका मतलब मैं आपको समझाता हूं तो इसके लिए वापस चलते हैं यहां पर और यहां पर मैंने यह open कर रखा है इधर एक video दोस्तों जैसे मैं अभी अपने channel में हूँ ठीक है और अपने channel के अदर एक video मैंने कुछ जिन पहले डालाता है जो यह facebook pixel यह उपर तो उस video को आपका जो YouTube studio है यहां पर आपके पास यह YouTube analytics का option है यहां पर आप जरूर हमेशा track रखें आपके वीडियो की जो current स्थिती है उसके व्यूज कैसे आ रहे है उसके बोस्टाइं कैसे आ रहा है ठीक है उसके दूर सब्सक्राइबर्स कितने आ रहे हैं वहां पर audience retention कैसे ह हो रहा है तो audience retention भी बहुत important होता है कि कितना percent लोग आपको पता है इस वीडियो पर इतने व्यूज आये तो इतने लोग अगर लोगों ने व्यूज करा तो हर एक average इतना देखा गया और इतने percent लोग तो वीडियो देखी रहे हैं तो आप देख सकते हो यहां पर आप अपन वीडियो में नहीं आता है तो इस तरीके से आप आप यहां पर likes versus dislikes देख सकते हो और रियल टाइम देख सकते हो उस वीडियो पर last 48 hours में कितने लोग उस वीडियो को देख रहे हैं प्लस आप उस वीडियो को graph देख सकते हो और उसके अलावा यह तो ओवर वियू हो गया अ तो यह श्रिश्टेट वीडियो कैसे आ रहा है तो यह सारा सारा ब्ले में देख सकते होग और देख सकते हो और अगर आप अपनी वीडियो पर रखोगे तो आपको पता लगेगा कि कौन सी वीडियो का जो content है मेरी चैनल में ज़्यादा पसंद करा जा रहा है इसमें मैं ऐसे क्या करा था जिसमें लोग ज़्यादा रुके ज़्यादा देखा तो उसी तरीके से आप अपने future वीडियो की planning कर सकते हो और research के बाद और भैतर content thumbnail title और content बना सकते हो ताकि लोग और ज़्यादा रिटेन हो लोग और ज़्यादा आपके वीडियो को देखें रुकें आपके चैनल के ओपर तो यह बहुत important चीज़े जो मैंने आपको भी बताईए इस पे लोग track नहीं करते लोग monitoring नहीं करते लोग time नहीं देते अपने channel के ओपर उसकी growth के ओपर तो कैसे future की planning करेंगे तो इस बात को आपको ध्यान रखना है आप दोस्तों हम अपने fifth point के ओपर आते हैं जो कि है हमारा consistency is most important and तो दोस्तों क्या है consistency कोई technical factor नहीं है कि यह analytics है या पर title क्या होगा description क्या होगा consistency है कि आपने channel शुरू करा चैनल शुरू करने के बाद आपने consistency चाहे आप हफते में दो वीडियो डालो चाहे आप हफते में तीन वीडियो डालो बात है कि जब आपने अपने चैनल की planning कर ली तो आप उसमें अपनी आपकी शुरुबातना कम रखो यह नहीं है कि आपको दूसरा पांच डाल रहा है हो स इन सब के ओपर अगर आप काम करोगे तो आपकी दो वीडियो किसी की पांच वीडियो पर भारी हो जाएगी बाद consistency का मतलब है यूट्यूब है या कोई भी दुनिया का social media platform है जाए search engine है वह 80 चीज़ देखता है यह जो creator है या यह जो website है या यह जो channel है या page है यह कितना ज करें तो consistency बहुत जादा जरूरी है कितने भी अच्छे हो कितने भी आप master हो किसी भी चीज़ के अदर अगर आप regular consistent नहीं हो और तो यह search engine को अच्छा नहीं लगेगा तो इसलिए आपको consistency रखनी पड़ेगी और ध्यान रखेगा मैं आपके मूल मंत्र दे रहा हूं जो की है industry का मूल मंत्र content is the king then consistency is the key content भले यतना अच्छा है बड़ consistency नहीं है तो जो success की जो की है वो है consistency तो यह पांसमा point आज ही बांद लोगा consistent नहीं हो तो हो जाओ ताकि आप आगे सफलता हो लोग तो बोलेंगे लोग आपको demotivate भी करेंगे criticize भी करेंगे bad comment भी आएंगे को लगे रहने हैं दोस्तों तो आप results देखना क्या शांदार results आप लोगों को मिलेंगे आप दोस्तों हम आते हैं अपने छड़े point के ओपर जो है use a mix of long and short keywords अब यह क्या होता है यह मैं आपको दिखाता हूं तो दोस्तों कई बार क्या होता है हम अपनी keywords का चुनाफ सही नह आती आप क्या था मैंने जब अपने जो मेरा वीडियो देख रहे हो SEO वाला इसमें आप देख सकते हो मेरा जो टाइटल है वो है SEO tutorial for beginners in Hindi ठीक है step by step search engine optimization complete course तो मेरे टाइटल मिक्स है ना short है ना बहुर जादा लॉंग है relevant है एक तो वो मेरे topic से relevant है और वो क्योंकि अगर मैं इस वीडियो को जो मैंने शुरुबात में डाला था मेरा channel भी नया था इतना traffic भी नहीं था तो अगर मैं सिर्व SEO course डाल देता हो सकता है मेरा वीडियो उसके rank ना करता मगर क्योंकि मेरे वीडियो ने अच्छा परफॉर्म करा हो जब कि यह तीन घंटे का वीडियो है दोस् है ठीक है like SEO course लिखने भी मेरा सर्च में आ रहा है ठीक है तो इस बात का हमें ध्यान रखना है दोस्तों कि आपको mix यूज़ करना है ना बहुत शॉटेल और ना बहुत इतने लंबे keywords कि कोई उनको सर्ची नगरता हो तो आपको moderate तरीका यूज़ करना है like तरीका आपको बत tutorial search engine optimization in Hindi आप इसको यूज़ कर सकते हो तो इस तरीके से आपको keywords का use करना है moderate keywords ना बहुत जादा long tail बहुत सो समझ की keywords का keyword research कैसे करना है उसका तरीका भी मैंने आपको बता दिया इसी वीडियो में उसको ध्यान रखतीगा अब हम आते हैं दोस्तों अगले point के उपर 7th point के अब यह क्या है यह एक tip पे जो मैं आपको दे रहा हूं यह tip क्या है दोस्तों like आप जब कोई भी video है आप अपनी channel में upload करते हो तो शुरवात के कुछ दिन ठीक है शुरवात की जो audience उस पर आती है जो उसको देखती है उसके response से YouTube निर्धारित करता है उसके आगे को उसके आगे की performance उसके आगे की growth उसको कितना searches मिलाना है कितना आगे उसको दिखाना है क्यों क्योंकि अगर आपने यह जो सारे factors मैंने इससे पहले आपको बताए है research competitive analysis title description thumbnail plus video quality content ठीक है यह सब जो चीजे मैंने आपको बताई है इन सब चीजों का अगर आपने जहान रखा है और कुछ ऐसे elements यूज करें मतलब कुछ ऐसे effects कुछ ऐसी बाते कुछ ऐसे interesting facts चीजे जो कि R&D research से याती है भेनत से आती है अगर आपने यूज करी है और आपने customers को बांदे रखा है उनको interest आ रहे है वीडियो में और मानलो अगर वो 10 minute की video है और कोई 10 minute की पूरी देख रहा है आपने अच्छे elements यूज कर रखें बीच-बीच में कोई बोर नहीं हो रहा है और आपने सारी बातों को ध्यान रखा है तो वो वीडियो जरूर आपकी ग्रोव करेंगी क्योंकि लोग आये चाहिए कम लोग आये चाहिए नया channel है मगर लोग आये उन्होंने देखा बहुत तो यूट्यूब को समझ में आता है कि यह quality content है तभी को इस पर आ रहा है अपने time spent कर रहा और wait कर रहा है इस बात का आपको ध्यान रखना है आप दोस्तों आट में पॉइंट के ओपर आते हैं जो कि title thumbnail video content is very important जैसे कि वापस इदर आते हैं ठीक है वापस मैं यहां पर आया तो मैंने आपको क्या बताया कि जो title होता है जैसे मेरा title है जो मैंने दिया thumbnail जो आप देख पार लिखा हूँ है SEO complete tutorial on page off page SEO full course तो जो आपका title है वो बहुत ज्यादा informative होना चीए relevant होना चीए जो वीडियो के अदर content है उसके thumbnail बहुत ज्यादा creative HD quality का अच्छी quality का design होना चीए बहुत ज्यादा cluttered नहीं होना चीए सामने वाला असानी से mobile हो desktop हो tablet हो कहीं पर भी पढ़ पाए उसको easily ठीक है और उसको content effective ल अभी यह impression है मगर इसके कोई click कर देगा तो आपका click through rate बढ़ेगा अगर उसको आपका thumbnail अच्छा लग रहा है और जैसो सबसे बड़ी बात है जब title thumbnail देखके कोई audience attract total हो click करके वीडियो पे जाता है तो वो उस वीडियो पे अगर उसको वही content मिला जो उसने search कर आता तो उस time ही सबसे important factor है कि लोग कितना आकर रुक रहें कितना देख रहें उसको तो दोस्तों अब यहां पर सबसे बड़ी बात क्या है जो यहां पर हमारे हां पर निकल के आती है कि आप जब भी कोई वीडियो आप मालो कि आप एक market में गए एक दुकान पे गए दुकान के बाहर आप तो बने बहुत अच्छे offer शब्द बगारे लिखके देखे और आपको दिखा अच्छे तो कपड़ों की दुकान है और यहां पर तो बहुत अच्छे offers मिल रहें और यहां प पता लागा वहां पर तो कपड़े नी भीकरे वहां पर तो मालो जूते भी रहें तो मतब जब थमने लग्षा है ताइटल अच्छा है और तो क्लिक करके बंदर कॉंटेंट में जा रहे है तो कॉंटेंट बहुत खराब है तो यह आपको ध्यान रखना है इन तीनों चीज जो कि है end screen, eye card, description इसका जरूर यूज़ करना है यह मैं आपको दिखाता हूँ कैसे मैं आपको किसी भी एक वीडियो में आता हूँ मैंने ओपन कर रखा है अब आप देखिए मेरी इस वीडियो के अंदर जब मेरी वीडियो complete होती है या मेरी वीडियो जब लोग देख रहे देखने हैं तो वो मेरी वीडियो को देख सकते हैं कि अच्छा है आपर टुक के टुटोरियल्स भी आगर हों का इंटरस्ट है तो क्लिक करके जाएंगे ठीक है यह मैंने प्लेलिस्ट पी डाल रखी है फंडमेंटन टेक्स टेक्स की लोगों को अगर कोच टेप स्ट्रिक् आपर इंटरस्ट की बात है तो आई कार्ड के थूख्या होता है अगर किसी का टिक टॉक में इंटरस्ट होता तो वह इस वीडियो को देखने के बाद इस पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करता हो वहाँ पर मेरी वीडियो देखता तो वह बहुत स्टाइम व्यूज़ वेकरा सब कि और इंटरस्टिंग टॉपिक्स और इंटरस्टिंग प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट तो वह एंड स्क्रीन पर भी जाता है या मैं को रिलेटेड टॉपिक दे दू जैसे टॉपिक है फेस्बूक अगाउंट डिसेबल्ट का यह लगभख मांदो दो तीर महिनों में 10,000 लोग तो डिस्क्रिप्शन में आप प्लेलिस्ट के लिंक दो इंपोर्टेंट वीडियो के लिंक दो लोगों को बताओ कि वीडियो किस बारे में हैं आपको क्या मिलेगा तो दोस्तों इन तीन चीजों का यूज जरूर करना है एफेक्टिवली ताकि लोग और ज्यादा वीडिय लोग relevant चीजों के ओपर जाएं यह बहुत बड़ा factor और role play करता है आपके चैनल की growth में आपके YouTube SEO में आप दोस्तों यहाँ पर क्लिक करते हैं और आते हैं do not share your video सबसे important बात सबसे बड़ी गलती जो सबसे ज़्यादा लोग करते हैं जो यह करते हैं कि वो अपनी वीडियो को जैसे वीडियो डाली friends को भेजा, 50 friends को, 100 friends को, 300 friends को, relatives को मैं तो अपने relatives दोस्तों में हर एक को बोलूँगा, वो अपने relatives को बोलेगा, तो 1000 लोगों पर मेरी video पहुंच जाएगी, तो मेरी तो 1000 views दो दिन में हो जाएंगे, तिन दिन में हो जाएंगे, यह planning करना छोड़ दो यह सब वैकार है, कुछ नहीं होगा, because आपके कहने पे आपका कोई दोस्त, relative या दोस्त का दोस्त, वीडियो को देख, click कर लेगा, view कर लेगा, हो सकता अजस्मेंट की वीडियो हो, एक सेकिंड देखा, वापस आ गया, दो मिनट देखा, वापस आ गया, तो watch time ही नहीं मिले देखा, और उन 100 लोगों ने on average आपका वीडियो देखा, दो घंटे, ठीक है, और आपने हैं 1000 लोगों को भेजा, और 1000 लोगों में वीडियो देखा गया, मात्र आदा हंटा, तो दोस्तों क्या होगा उस वीडियो का, तो जो बंदा खुद सर्च करके आ रहा है, उसका कि लोगों कितना आ रहे हैं, कितना रुक रहे हैं, और आपके एवरेज 1000 लोगों मातरादा गंटा होगी, तो आपका चैनल बहुत डाउंग्रेड होगा, तो WhatsApp पे शेयर करना, दोस्तों को बताना कुछ नहीं करना, वीडियो भई देखा है कि उसको उसमें इंटरस्ट है, इन 10 बातों का ध्यान रखो, और कंसिस्टेंट रहो, उसके बाद दोस्तों, अगर आपकी वीडियो रेंकिंग में आएं, एस्टियो में आएं, तब आप बताईएगा मेरे को कमेंट में कि इस वीडियो से आपको कितना फायदा हुआ है, कितना नुक्सान हुआ है, दोस्त तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं, कि अगर आपका यूट्यूब चैनल है, या आपका ब्लॉग है, और आपका उसमें एड्सेंस लगा हुआ है, आपको पेमेंट आ रही है, और अगर एड्सेंस में जो एड्रेस वेरिफिकेशन होता है, वो आप का रुका हुआ है, एड्रेस वेरिफाय नहीं हो रहा है, तो लोग कली पर ही घबरा जाते हैं, और उनको लगता है, उनकी पेमेंट स्टक हो गई है, पेमेंट कैसा हैगी, वेरिफिकेशन नहीं हो रही है, और उनको गूगल से हेल्पने मिल रही होती, तो उस कंडिशन में क्या करना होता है, तो दोस्तो, same condition मेरे संग भी हुई थी, क्योंकि हमारा भी नया चैनल है, और अभी कुछ महीनों पहले ही monetize हुआ था, तो monetize होने के बाद हमने क्या किया, की हमने, जो apply करना होता, हमने यहाँ पर billing address क्लैं अटब्रस जाला, और हमने proceed करा और अपना bank account detail वेगरा add करके कि इस पे code भेजा जाए जो pin google भेजता है यूएस से आपके address पे ताकि उस pin को आप यहाँ पर verification में डाल के verify करें इस तरीक से verified हो जाता है जब वेरिफाइड होता है बट क्या होगा दोस्तों हमने डाला एक बार और एक महिने के आसपास होगा है वह बोलता है कि क्योंकि COVID-19 था तो इसलिए तीन से चार वीक वह ले रहा था पिन भेजने में वैसे एक हफ्चे-10 दिन में भी पिन आ जाता है तो जब वो टाइम पिरिट पूरा होता था था 3-4 वीक्स तो हम अब जब आपको टाइम पिरिट पूरा होगे तो आपको कैसे पता लगेगा कि क्या problem आ रही है तो वो भी मैं आपको भी रस्ता बताऊंग लहें पिमित यूट्यूप जैनल पर जाकर सकते हो कस्टमर सपोर्ट से यहां में करने यहां क्लिक करने सेचिए और क्लिक करने के ने एड़ सेंस के ओपर यहां पर आप प्लिक करने के बाद इमेल रिक्वेस्ट चैट भी कर सकते हो क्लिक कीजिए चैट के ओपर यहां पर आप अपने चैनल का हो रहा है एडरेस अडरेस के जब तक आप पर यहां पर कुछ एक दो लोगों की क्यो आदरेश कहले कितना बिजी उनका एक कस्टमर सपरोट चैट कर सकते हो और चैट करने के बाद वह आपको उसका solution बताते हैं कि क्या problem आ रही है क्या issues आ रहे हैं और उसके वो आपको solution बताएंगे उनको आपको follow गरना होता है तो अब दोस्तों क्या है कि जब मैंने बात करी थी इनसे first time की मेरा pin नहीं आ रहा है तो generally क्या होता है कि ये online कोई verification नहीं करते हैं address पे pin भेजते हैं और अगर आपका कम से कम आपने तीन से चार बार अगर ट्राइं नहीं करा है तो आप ये आपको direct support नहीं देते तो तीन से चार बार आपको try करना होगा मालो एक बार नहीं आया फिर दुबारा आप महां पर reapply महां पर reapply को option होता है री सेंड का तो जैसे आप री सेंड करोगे उस डेट से फिर आपको आगे बता देगा इतने से इतने Google support पर मेरी direct बात हो देख रहे हैं तो यह बिल्कुल लाइव आपको चीज़े दिखा रहा हूं प्रेक्टेकल ताकि आपको help हो तो जनरली घबराने वाली बात नहीं है पेमेंट आपका कहीं कि आई वां टू एंड शेशन के इसलिए कर दिखाने के लिए कर रहा था मेरे को चैट नहीं करने से बंद करने के लिए कर दिया तो अब जब आप तीन से चार बार एड़ सेंस में अपने पिन के लिए रिक्वेस्ट कर दो और फिर भी एक मैने दो मैने तीन मैने के बाद वो नहीं आता है तो आप इनसे बात कर सकते हो और आप इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना है आप उसके बाद यह आपको help करेंगे link देंगे एक proper link देंगे यह लोग आपको और इधर देखें मैं आपको proof दिखा रहा हूं यहाँ पर देखें मैंने कुछ दिन पहले सिर् दोस्तों दस दिन पहले मेरे को adsense support से google.com से mail आया इन्होंने मेरे को भेजा इन्होंने मेरे को कुछ steps बताया जो मेरे को follow करने थे steps follow करने के बाद मेरे को एक link आया उस पर मैंने click करा और hand to hand मेरा जो verification हो गया यहां पर आप जैसे कि देख सकते हो ठीक है तो जैसे हमारा verification हुआ complete तो मेरे account में वह payment आई तो अब इसके अंदर यहां पर आप देख सकते हैं thanks for completing the form यह google से आया था ठीक है अब यहां पर देखेंगे I have good news upon checking here your address is now verified तो तुरंत उन्होंने एक दिन पहले ही मतलब नौ दिन पहले मेरा account यह सब चीज मेरा online verify करा उन्होंने बहुत support करा Google और YouTube की टीम ने डिरेक्ट आप देख सकते हो मेरे यूटूब पार्टनर से हाँ पर आया मेरे चैनल verified होगा मेरे payment भी next day इन लोगों ने मेरे account में transfer कर दी तो दोस्तों किसी भी चीज में घबरानी की जरुवत नहीं है और कोई payment आपकी मारे में जाती बिल्कुल लीगल वे है और बहुत transparency है बट कुस procedure है अगर आप 3-4 बार म यह नहीं आता है तभी आप इन लोगों को चैट के थ्रू सपोर्ट ले सकते हो लिंक देंगे आपको प्रोसीजर फॉलो बढ़ना है हैंड टू हैंड आपका online ही वेरिफाय होका payment आजाएगा तो मैंने आपको अपना सारा प्रोसीजर दिखाया देखो मेरा verify हो चुका है इसे चैट करना है वो भी मैंने आपके दिखाया तो दोस्तों उमीद करता हूं आप अगर इस प्रॉब्लम आपको प्रॉब्लम आ रही है तो अब आप घबराएं ना वस इन चीजों को फॉलो करें पेशेंस रखें आपकी payment जरूर आपको मिलेगा और verify भी होगा तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि यूट्यूब एनलिटिक्स क्या है यूट्यूब एनलिटिक्स का मैं पूरो ओवर व्यू दूआ और उसकी बहुत सारी डिटेल्स में इस वीडियो में आपको बताने जाओंगा बहुत सारे आपको चीज़े क्लियर होंगे इस समझ आएगी तो दोस्तों यूट्यूब एनलिटिक्स सबसे इंपोर्टेंट है समझना और उसके बेसिस पर फ्यूचर में आपको अपनी से बनाना अगर आप एनलिटिक्स को सही से समझ गए और उसके बेसिस पर आपने एक्शन्स लिए तो आपकी ग्रोथ को कोई नहीं आपने खुद के चैनल का इनलिटिक्स में आपको दिखाऊंगा विगाज इसमें कुछ छुपाने वाली बात नी होती है बहुत सारे लोग अपना एनलिटिक्स नहीं दिखाना चाहते हैं कि लोगों को पतलग जागा यह है वह है मगर अशा कुछ नहीं है नॉलेज बाटन जो होता है वह होता है और जब आप को YouTube studio में आना है जहाँ पर अनलिटिक्स है तो यह YouTube नहीं में देसunden आपके Flightấm हो मेरा कोई बहुत पुराना चैनल नहीं है दोस्तों अभी नौदस महीं हुआ है सिर्फ इस चैनल को एक नया चैनल है और यह किस तरीके से वब करता है इससे आपको बहुत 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 चीजों का पता लगेगा तो दोस्तों एनलेटिक्स 28 दिन ठीक है आप कितने महीनी क्या ग्रोथ रही थी तो दोस्तों अब एनलेटिक्स के अंदर क्या होता है कि यह अभी हम यूट्यूब एनलेटिक्स के हमारे चैनल के ओवर्यू में है तो ओवर्यू में जैसे कि आप देख सकते हो मैं अभी 28 देसका लेके चलूंगा तो यहां पर आप देखिए कि व्यूज और आप यॉर चैनल गोट इतने व्यूज इन लास 28 देज तो यहां पर हमें घृथ दिखा रहा है कि हमारे चैनल के व्यूज कितने बढ़ रहें तो हमारे इससे पता लगते है कि चैनल ग्रोइंग यहां पर देख सकते अब ट्रिलियो एक धो आंग्हों हनों करतें स्क्रचाइं कि अमुख में झालब करलान यहां जीए को किसक चता कि रहे हैं वह क्या क्याएं यहां पर देख सकते हैं कितने लोग आ ripe Remail स्सक्राइब से हा रहे हैं मतलब दो दिनों के अंदर लगवक तेरा हजार कुछ लोग है मतलब साड़े छे हजार कुछ लोग पर डे व्यू कर रहे हैं चैनल को यह और गैनिक लिए दोस्तों सारी चीज जो मैं दिखा रहा हूं तोटल और गैनिक लिए मगर यूट्यूब अनिक्स है इसमें आप दोनों चीज़ देख सकते हो अगर अगर आप अक्टिविटी कर दो उसका भी आप देख सकते हो पेड का भी देख सकते हो मालो आपने कोई कैम्पेइज चलाए तब ही पेड का आप सही से अनलाइज कर पाओगे और उसका टूटोरियल भी चैनल में है तो यहां पर हमारी टॉप वीडियो दिखा रहा है दोस्तों इधर जैसे कि हमारी एस्यों वाली है इसमें पढ़्ड मतब दो दिन में लगभग बाइस सो लोग ने देखा ठीक है है कांड की है आँ फेसबुक यहां पर डूसरा एक वीडियो है ठीक है लेटेस वीडियो को दिखा हरे टॉप वीडियो इन डीक्राइट इस प्रफॉर्म कर तक वे यहांपर दिखा रहा है और कि परसंट किती दिर रूख रहा है आप दोस्तों मैं आपको इक शीज यहां प कितने लोगोंने मेरे से सवाल पूछा इसके ओपर लोग वीडियो भी देखते हैं कि on an average कितने व्यूज आ जाते हैं कितने व्यूज के ओपर कितने डॉलर आते हैं YouTube कितने डॉलर देता है कितने व्यूज के ओपर तो दोस्तों यह कोई चीज फिक्स नहीं है कोई कुछ भी average दोस्तों सब कुछ डिपेंड है आप की महनत के ओपर आप दो तीन महीनों में बहुत अच्छा चीव कर सकते हो आप दो तीन साल में भी अगर सही सिनी कर रहे हो तो आप चीव नहीं कर पाऊंगे और YouTube की ग्रोथ मेजर ली जो यूज जो आपको डॉलर्स मिलते हैं वो दो चीजों के ओपर सबसे आदर डिपेंड है पहला कि आपकी जो वीडियो है वो कितनी जादा इंगेजिंग है कितने जादा देर तक उस पे कस्टमर रुखता है माल लोगो कोई टुटोरियल है ठीक है अब मालो कोई टुटोरियल में सीखने आ रहा है ठीक है अच्छे एजूकेशन लेने आ रहा है तो ओविल से उसको सबजेक्ट ही है वो वाला टॉपिन अगर पूर जा रहा होगा उसको समझ नहीं आ रहा होगा तो एंगेजिंग इंफॉर्मेटेव इंट्रेस्टिंग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वीडियो को चाहिए किसी भी सब्सक्राइब हो दूसरा दोस्तों आप चाहिए कोमेडी है या एंटेटेनमेंट है उसके अंदर भी आप लेलो ठीक है बहुत सारे चैनल होते हैं ठीक है और उनके अंदर तो व्यूम्हें बहुत तेजी सा आता है बगर उसमें भी ऐसे सी वीडियो जो लोग पूरा देखते हैं क्योंकि वह जोड़े रखते हैं वह इंट्रेस्टिंग इंगेजिंग होते है तो पहले के अंदर लगबग 148 डॉलर आया तो अब कल्कुलेट कर ले ना 1100 यूज के आसपास मेरा अभी एवरेज आता है मेरे को एक डॉलर आता है ठीक है तो उपर नीचे होता है कभी 1000 यूज पर एक डॉलर आ जाता है कभी 1100-1300 पर आ जाता है तो अभी एवरेज चल रही है और अ आप लोग भी अगर अपने वीडियो को एंगेजिंग रखोगे आप लोग अपनी वीडियो को इंट्रेस्टिंग रखोगे क्वालिटी कॉंटेंट होगे अच्छे रिचर्ट करोगे आप इससे भी जाद अच्छा कर सकते हो लोग ऐसे भी हजार क्या बहुत कम यूज के अगर आप लोग अच्छा काम करोगे बहतर काम करोगे लोग आपके में इंट्रेस्टिंगे तो मेरे से भी कई गोना बहतर आप कर सकते हो कि भर कोई और इसके अंदर आप देख सकते हो कि पहले जब शुरुवात करी थी तो बताने कितने महीनों मतब आप मानलो कितने महीने आप इसे दो तिन महीने पहले ही मैंने अपने चार हजार आर्स का बहुत नहीं पूरा कर रहा है और आप हमें एक इक महीने अठाइस आर्स हमारा बहुत ताइम हो रहा है जबकि बिलको अभी हमारा बनेटाइजेशन दो तिन में नहीं पहले चालू हुआ है तो चीजें एक्स्टरॉडनरी तरीकी से ग्रोव करती है बढ़ो पेशेंस वो महनत वो चीजें आपको करनी बढ़ेंगी एक सेक्टर काम नहीं करत Talk me यह अभी फटीक है तो ॉब यहां पर मैंने आपको यह दिखाया यहां पर आप बहुच तैम रीजवेसे सब्सक्राइबर देख सकते हो यहां पर टॉप वीडियो जह सकते हो we जकर आप ते रीच के ऊपर अब कर अपने चैनल की लीज देख सकते हो क्या होती है एे का मतलब आप समझ रहे हैं कि मतलब 22 लाख लोगों को हमारा कोई ना कोई वीडियो उनके जब सर्च कर रहे तो इसका मतलब है कि मतलब ऑर गैनिक लिए ऑगनिक ली ऑगनिक ली है बाइस लाख लोग अभी हमें 23% की ग्रोफ मिली है पिछले 28 दिन के मुकाबल है तो 22 लाख जगाओं पर हमारा वीडियो दिखा लोगों को क्लिक नहीं करा वीडियो की बात नहीं कर रहे हैं हम दिखने की बात कर रहे हैं जब हम कुछ सर्च करते हैं हमी किसी का वीडियो दिखता है तो that is an impression हम क्लिक करते हैं और उसको देखते हैं that is a view तो उसमें इतना click-through rate आया वो भी 2% increase हुआ हमारे पर पहुने दो लाख से ओपर हमारे व्यूज आये 24% increase हुआ हमारे यूनीक व्यूज इतने थे मतलब returning customers भी बहुत है इस मतलब हमारे पास ठीक है जो वापस आ की दुबारा देख जो सर्च करने के बाद उनको दिखता है ठीक है और यहां पर ब्राउजंग फीचर जी सारी चीज़ा आ गई अब यहां पर आप फनल देख सकते हो दोस्तों impressions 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 के बाद view from impressions और उसके बाद wash time from impressions यह एक पुरा फनल है ठीक है अब यहां पर external source आप देख सकते हो कि WhatsApp पे WhatsApp पे कितने लोग शेयर करते हैं Google search में मेरा आने लगा है Gmail के उपर आने लगा है WhatsApp business Facebook आईसे बहुत सारी sources है और दोस्तों मैं कोई भी paid activity नहीं करता हूं ठीक है सब कुछ organic है और यहां पर आप जैसे कि इदर देख सकते हो Google ads यह मेरा promotion of your total traffic ठीक है Google ads tutorial फेस्टोरियल से सारे सारे आप तुटोरियल से परसंटेज वाइस दिखा रहा है और क्लिक करके मैं पूरे detail में जा सकता हूं अभी वह भी मैं आपको बताऊँगा traffic source suggested वीडियोज traffic source suggested वीडियोज है वह कहां चाहिए वह देखो इन वाले वीडियो मेरे सजेस्ट में आती है यूट्यूब सर्च दोस्तों suggested वीडियो और यूट्यूब सर्च बहुत इंपॉर्टन फेक्टर है जब हम बात करते हैं अपने चैनल ग्रोथ की वीडियो ग्रोथ की ठीक है और इसके अंदर पह में वीडियो कि अगर शाड़े चैनल का जो दियूरेशन है ये 3.35 मिनट्स का मतलब 3.35 मिनट से उपर मतलब मान लोग साड़े 6000 लोग रोज कर रहे हैं तो कोई इंसान वर्याइज कोई 15 मिनट कर रहा होगा, कोई 5 सेकंड कर रहा होगा मगर अगर साड़े से हजार लोग एक दिन में व्यू कर रहे हैं तो मतलब उस साड़े तीन मिनट से उपर रुक रहे हैं उस चैनल के रही रुपता है जा पर कुछ सीखता है या कुछ पड़ता है उसको कुछ सबसे इंपोर्टेंट है आपकी ग्रोथ के लिए इस बात को ध्यान रखना ठीक है और यहीं इंडिकेट करता है कि आपका चैनल डाउन जा रहा है या जा रहा है ध्यान लग आ रहे हैं और लोग रोक रहे हैं तो इसका मतलब आप ग्रो कर रहे हैं फिर यहां पर टॉप से कौन से डेखी जारी तो गोगल एख टृट्रोल इस डेकशन को पर पैसिपफ धिक है लिए की रिखे है तो ऐसको फोल्ट कौन से ए पॉट यहां पर आप देख सकते हो हरक दोस्तों हम पर ऊडिय्स है कहते हैं उडियंस का जो यहां पर आप सेक्शन देखे हो देखे राइवरेज व्यूर्थ कितने आये एवरेज व्यूपर मतलब आप देख सकते हो इसका मतलब आप यहां पर पढ़ भी सकते हो के कंपेरट व्यूर्थ टुटिए डेगे लिए अडेज नंबर ओव YouTube कि हमारे विएर्स के टाइम सबसे जादा YouTube पे होते हैं वो देखते हैं तो इससे आपको पता लगेगा कि बेस्ट टाइम कौनसा है वीडियो अप्लोड करने का और आप उस टाइम अगर वीडियो अप्लोड करोगे तो लोग जादा बैठे होंगे देख रहे होंगे तो आपको एकदम से जादा यूज में लेंगे बहुत बहुत इंबॉटन चीजे दोस्तों इस वात का ध्यान रख तो पब्लिश टाइम पर्फॉर्मेंस वीडियो बट जो पब्लिश टाइम होता है वो लॉंग टम यह आपको लगता है आप पांच वरी वीडियो डाल देजे तो हो सकता है उस समय आपको अगर मानलो 20 वीज आने होते तो तीस चालिज वीज आ जाएंगे मागर अगर अग लॉंग टम सक्सस्स नहीं होगी अगर उस में क्वालिटी है तो वह लॉंग टम सक्सस मिलेगा यहां पर बता रखा है यहां पर यूट्यूब में पेर सब्सक्राइबर बैल नोटिफिकेशन यहां पर आप देख सकते हो ठीक है कितने पर संद कर रखा है हूं टॉंट अन यहां पर पर फिर आप पूरा डिटेल देख सकते हो इधार आके ठीक है तो इस तरीके से आप जो सारी सारी चीजे में आपको तो दिखा रहा हूँ उनको आपको अगर डीप में भी देख रहे हैं तो आपको सीधा क्लिक करना है जा सकते हैं पर सीधा करने हैं अपर पर सीम ओर पर जा सकते हैं आप इह सकते हो अप Meansあma trials के संअ बिर को तो यह हैंKK आपसे पता ही किए किसको गच को दीखा है ठीक हैüne और आप यहां पर लैक से लाइस लगाना चाहूं तो आप साथी लाइस और देखना चाहाते हो तो यहां पर आप इंधर दोस्तों आ को आटे हैं तो इस तरीके से आप बहुत सारी चीज tomorrow Saw यह सकते हो तो अब यहां पर जैसे हम इदर दोस्तों आते हैं तो आप जैसे कि आपने देखा कि यह बहुत सारी चीजे हैं जो आप देख पारे हो कर पारे हो इन से आपको कितना ज्यादा एक ओवर्वी तो इसमें से कमी आप कि आप चीजों को कैसे करो कैसे देखो कैसे बढ़ो ठीक है अब यहां पर हम आ गए दोस्तों अब यहां पर आप देखो वीडियो आप एक एक वीडियो के हिसाब से देख सकते हो कि वाली वीडियो ने पिसले 28 दिनों के अंदर कितने व्यूज लेकर आये कितने मिनिट ऑन ए शवान के वीडियों की ग्रोथ देख सकते हैं मैं से भीं पता रगए मैं कौन यह पर आप ग्रेख तो आप शेख सकते हैं तेख सकते हैं यहां पर आप डिंन कर्सक्राइब है सबस्क्राइब टराशक्स देंदर कहसे ओवे गौस हो कहा carrot फिल्डे से कॉने दोलाग व्यू जिसमें ने यूटुब सिर्च से लगबख एक लाग-टेज़ी स्विचर आये हैं ब्राउस सीचर से तेरा हजार आये हैं अधर यूटू फीचे सजेटेड् वीडियो से लगबख शाडग नौह थाजार के आसफास आई प्लेलिस चाहें त तो इन अलग-अलग sources से पिर यहां पर किस जगा से आपका wash time ज़्यादा बहतर आ रहे है suggested video से पांच मिनट के आसपास आ रहे है average wash time ठीक है तो हमारा हर एक जगा से देखा जाए तो तीरी मिनट से तो ऊपर ही है ज्यादा तर अगर देखा जाए इंडिया के अंदर पहने दो लाक में इसे लगवग एक लाक 38,000 लोगों ने देखा पाकिस्तान में लगवग 12,000 लोगों ने देखा बंगलादेश में देखा नेपाल में देखा UAE के अंदर देखा जाते हैं एवन मेरे को फोन भी बहुत आते हैं UAE से युनाइटेड स्टेट्स साओधियरा फिलिपिन्स नाइडियरिया यह सब वह जगाए हैं जट्थो कि हमारा जो चैनल है वह हिंदी कॉंटेंट से रिलेटेड है तो यहां पर बहुत सारे इंडियन टिल्वेश जो है अलोबर वर्ड रहते हैं तो वह लोग भी जो हिंदी जानते हैं हमारे विडियो देखते हैं तो कितनी सारी कंट्रीज यहां पर वीडियो देखा जा रहा है ठीक है फिर वच्डीयर को एज यहां पर एज का पहले दिखा दिया था कि एज का पूरा अनेसिस कर सकते हो यह चीज जोग्रेफी टिक है यह दोनों चीज़े आपको पेड चलाने में बहुत जादा मदद करती है मतलब आपका एज ग्रूप जेंडर और जोग्रेफी यह तीन चीज़े ठीक है फिर रेविन कितने सब्सक्राइब से कितने देख़े अधिया होत आप कं बहुत नहीं सब्सक्राइब आप रहे हो यूटूब में इतने सब्सक्राइबर आए इतने गेन वह is a देख सकते हो तो आपको पता लगेगा कि canon कि आपे आप सप्सक्राइबर्स कर रहे हो यहाँ starting रहा कों पर पर चेवाइस जय है कि कौन सी ज़ुधा है कि सबसक्राइबард कि 911 देखा में तो इसलिए एवरेज आप देख सकते हो प्लस बॉस्ट ताइम देख सकते हो इसी तरीके से दोस्तों आप बहुत सारी चीज़े हैं यहां पर अपने एड से लाएं हो ठीक है उसके अलावा आप यहां पर देख सकते हो सब्सक्राइब देख सकते हो एक सब्सक्राइब जातर अब आप चीज़ों को एनलाइज कर सकते हो और इन सब चीज़ों के नोट्स बनाया करो ताकि उसके बेसिस पे आप अपनी प्लैनिंग स्ट्रेटरजी वर्किंग बनाओ और आप जबरस तरीक से आगे निकल के आओ और अपने चैनल के थूँआ लोगों को सिखाओ लोगों को एंटरेन करो खुद भी ग्रोह हो लोगों को भी हेल्प करो दोस्तों ग्यान बाटन से बढ़ता है वीडियो के शुरुवात में भी बोला था वीडियो के अंत में भी बोल रहा हूं नौलिज दिखाने से या अपनी चीजे किसी को दिखाने से ना कोई छोटा होता है और ना दूसरा को इससे बड़ा बन जाता है यह सोच ही गलत है क्योंकि हमारे लोगोंने जो पूरवज आते जा रहे हैं उन्होंने ग्यानती है तब हमारी आगी की पीडिया सीखी हमने भी किसी से सीखा है हम भी किसी को बता रहे है वो भी किसी को बताएंगे तो यह चलता आ रहा है इसको कोई नहीं रोक सकता और यह चलता रहेगा तो दोस्तों जो है सब आपके तो दोस्तों देखिए यहां पर आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो ने कैसे सब कुछ चेंज करा और यह नया चैनल है यहां पर आप देखिए कि अभी इस वीडियो को पप्रिश हुए 8-9 महिने मुश्किल से हुआ है और यह एक पर्टिकुलर वीडियो ऐसा है और यह जब मेरा बिलकुल नया चैनल था आप यहां पर देखिए तब मैंने तीन घंटे का वीडियो डाला था और यहां पर इसके व्यूज इसने एक सिंगल वीडियो ने लगबख 26,000 घंटे से ज़्यादा का बॉस टाइम दिया है 8,000 सब्सक्राइबर्स दिये हैं और र पर फिगर देख सकते हूँ और यहां पर यह तो में मकसद क्या है कि अगर इस हम इस तरीके जो हम करने को मिरेकल नहीं है इसके ऊपर हम अपनी वीडियो समय करा है और किस तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं हैं कैसे थम्निल बनाएं कैसे टाइटल और बहुत सारी ऐसी चीजे हैं जो कि आपको बेनिफिट देंगी तो यह सब चीजों के ऊपर भी मैं आपको टुटोरिल बताऊंगा एक बनाऊंगा टुटोरिल लेकर आऊंगा तो चैनल सब्सक्राइब कर लो ठीक है ताकि आप हैं और आपको कैसे आगे बढ़ना है ताकि आप भी अपने कुछ वीडियो से इतने ज्यादा विए सब्सक्राइबर्स और बढ़ा सको और ग्रो कर पाऊ और इंकम जन्रेट कर पाऊ एक एक वीडियो से लोग लाग सो रुपे भी कमाते हैं दोस्तों और यह तो भी नई व सब्सक्राइब निये तो कर लें ताकि आप वो वीडियो का नोटिस्विकेशन मिस ना करें बैल ऐकन दबा दीजिएगा तो दोस्तों एक वीडियो ने मेरे किसमत बदली है अब आप भी इस तरीके से कैसे वीडियो बना सकते हो और पैसे कमा सकते हो यह मैं आपको नेक्स् पांच ऐसे इंपोर्टन टिप्स और ट्रिक्स बताएंगे अगर आप उनको फॉलो करोगे तो आप अगर यूट्यूबर बनना चाहते हो या यूट्यूबिंग में अपना करियर बनाना चाहते हो अपने चैनल को ग्रोथ देना चाहते हो तो कैसे आप नए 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 ट्रेंडिंग टॉपिक्स और लोगों को पसंद है पब्लिक को पसंद है आप धूण सकते हो और उसके ऊपर आप अपने चैनल पर पर क्रियेट कर सकते हो तो दोस्तों बहुत इंपोर्टन है अगर इसके अंदर आपको कोई भी ऐसी चीज लगती है जो कि आपको benefit दे सकती है और वाके अगर वो आपको benefit देगी क्योंकि हमने अपने experience से और हमने जो growth करी है और जो हमारे संग जो connected हैं YouTubers उन सब के experience से और बहुत सारी knowledge को gather करके मैंने वीडियो बनाया है तो पूरा देखेगा ताकि आपको इससे कुछ नगुछ benefit जरूर होगा दोस्तों पहला तरीका YouTube के topic देखने का इसके अंदर आपको क्या करना है कि e-magazines या normal जो magazines अगर आपके पास आती हैं office में घर पे magazines आती है blogs, articles इनका आपको use करना है आपको daily read करना है मगर जो आपका niche है जो channel आपसे जिससे related है और आप जिसके उपर content बनाते हो सिर्फ उसी से related regular आप अपने magazines को, blogs, articles को regular पढ़ो ताकि आप लोगों को वहाँ से market में क्या चल रहा है लोग किसके उपर जादा आजकल trending में जो चीजे चल रही हैं उसके अलावा वहाँ से आपको जब पढ़ते हो तो खुदी कुछ idea जाने लग जाते हैं कि इस चीज के उपर आप ये create कर सकते हो ये अभी तक market के अंदर नया है या मैं इसको इस तरीके से लेकर आँगा तो बहुत जादा लोगों को पसंद आएगा मगर ये ideas का बात है जब चीजों को आप explore करते हो पढ़ते हो और regularly आप नही नही चीजे जानते हो तो वो सब चीजे reading से आएंगी और reading के sources मैं आपको बता है आप कैसे कर सकते हो तो ये पहला रस्ता है दोस्तों दूसरा तरीका दोस्तों कि आपको सबसे पहले ये जानना बहुत जादा जरूरी है कि आपके जो audience हैं उनकी क्या need है वो क्या देख रहे हैं क्या पूछ रहे हैं और वो कैसे जाने मों मैं आपको बताता हूँ दोस्तों जो आपका channel है वो जिस niche से related है उसी से related आपके बहुत सारे computers होते हैं बहुत ही famous channels होते हैं जहां बहुत जादा public connected होती है बहुत जादा ऐसे platforms हैं जैसे की kora.com है वहाँ पर लोग जो आपके niche से related है जो उस particular topic से connected है वहाँ पर लोग बहुत जादा question करते हैं ठीक है और ऐसे बहुत सारे platforms हैं जहां पर आप अगर अपने niche से related देखोगे तो लोग question पूछ रहे होते हैं उनकी problems हो बता रहे होते हैं जिसके उनको solutions चाहिए होते हैं तो दोस्तों ये homework आपको करना पड़ेगा आपको अपने competitors के channels पे R&D करना पड़ेगा उनके वहाँ पर लोगों से ऐसे क्या सवाल पूछ रहे हैं क्या उनके problem से बहां से identify करना पड़ेगा आपका अगर channel नया है तो हो सकते है comments कम हो बट अगर आपका channel बहुत ज़्यादा popular है लोग उस पर question पूछते हैं वही आप लोगों को बताते हैं कि हमें इस चीज़ का solutions चाहिए तो generally क्या होता है दोस्तों बहुत सारे ऐसी problems होती हैं जो सभी के लिए problem होते हैं और सबको solutions चाहिए होते हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया है जो platform है Quora और उसके जैसे बहुत सारे प्लैटफॉम्स हैं वहां पर हजारों लाखों लोग उस particular category नीश से जुड़े होते हैं और regular basis पर कुछ न कुछ चीज़ा discuss करते हैं तो आपको उसमें participate करना चाहिए और वहां से भी आपको input लेना चाहिए तो यह सारी जगाओं से जब आप actual में जो juice होता है उसको जब निकालोगे कि यहां जनरली लोग इस तरीके के topics के उपर बात कर रहे हैं यह इनकी problem है और उसके ओपर जब आप videos लेकर आओगे content लेकर आओगे तो public अपने आप response करेगी आपको खुद उसका value पता लगेगा जो आप महनत कर रहे हो तीसरा तरीका दोस्तों जो की बहुत ज़्यादा effective है और practical है जो की है कि आपका जो channel है उससे related जितने भी channels हैं जो वाकिए quality content डिलिवर करते हैं तो मानलो अगर आपने अपने पांधास ऐसे competitor channels को आप जरूर subscribe परें और bell icon का जरूर दबा दें दोस्तों अगर आप अपने competitor के channel को subscribe कर रहे हैं तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है अगर वाकिए अच्छा content देते हैं बहनत करते हैं तो उनसे inspire होना कोई गलत बात नहीं होती तो दोस्तों अगर आप अपने niche से related और अपने competitors जो की quality content देंगे अगर subscribe करोगे और bell icon दबाओगे तो आप regular update रहोगे कि क्या नया आ रहा है किस तरीके की वो quality दे रहे हैं कैसे delivery कर रहे हैं क्या content बता रहे हैं तो आप भी उन topics को और भैतर तरीके से महनत से और ज्यादा practical approach के उपर और ज्यादा quality content से लेके अगर आप उस topic को लेकर आओगे वीडियो बनाओगे content बनाओगे तो हो सकता है वो content या वो video आपको बहुत जादा अच्छा response दे और क्योंकि जो public है वो उन YouTubers को या आपको follow करती है तो अगर कोई quality content आपको कहीं से gain हो रहा है और आपको एक हैनत करके बहतर quality के संग माल लोग एक particular topic है जिस पे आपके तीन competitors ने या YouTubers ने वीडियो बनाया अब किसी ने अपने हिसाब से बनाया दूसरे ने अपने हिसाब से बनाया तीसरे ने अपने हिसाब से बनाया तो आपको क्या देखना है उन सब चीजों को अच्छे से R&D करना है सुनना है पढ़ना है जो जाधा relevant चीजे है जरूर नहीं होता है सबके हर point बहुत जाधा relevant हो कुछ को चीजे बहुत जाधा fruitful होती है relevant होती है उन में से आपको best to best चीजे लेनी है और खुद भी महनत करके extra जो लोगों नहीं बताया जो काम की चीजे उसको बरता के एक complete ल वीडियो में पता लग रही है तो उसमें लोग जाधा इंटरस्ट लेते हैं कि इसकी वीडियो हम देखते हैं उसमें complete knowledge होती है तो इस बार को जरूर ध्यान रखें यह बहुत छोटी-छोटी बाते जरूर आपको लग रही होंगी मगर इन छोटी बातों के ऊपर practical चीजों पर आपका YouTube चैनल काम करता है उससे related newsletters को जरूर सब्सक्राइब करो उसके अलावा दोस्तों जो भी आपका ये websites होता है आपका apps होते हैं जो आपके नीश से related हैं ज्यादा से ज्यादा apps को websites को find out करो और उनको देखो उस पर R&D करो और उन पे अगर कोई मालने जे सब्सक् करते हैं या उनके संग आप मेल के थू कनेक्ट हो सकते हो तो कैसे भी आप उन website की लिस्ट बनाओ apps की लिस्ट बनाओ और अलग-अलग renowned जो आपके नाम है जो आपके नीश के अंदर उनको newsletters को सब्सक्राइब करो ताकि महां से regular basis पर आपको latest content ट्रेंडिंग जो अभी चल यह जो अभी तक आपने चारों points में चीजे समझी सीखी कि किस किस तरीके से आप YouTube के उपर topics find कर सकते हो नए से नए trending topic लेकर आ सकते हो मगर यह जो trick मैं आपको 5th point में बता रहा हूं यह उन सब चीजों का use करके कैसे आप तेजी से growth पा सकते हो यह उसका एक practical experience है because यह चीजे हमने भी try करी हैं और हम से connected बहुत सरी YouTubers हैं जो अपने experience शो करते हैं उन्हों भी करी हैं तो दोस्तों जब आपके पास इतना सारा content इतने सारे ideas आ जाएंगे अपके niche related अब यहाँ पर जो 5th point है वो यह trick है कि आप लोगों को उसी content को एक unique way में कैसे present करना है किस त creativity कहते हैं जिसको क्योंकि content बताना लाना वो सब कर रहे हैं मगर अगर उसमें को creativity ला रहा है उसमें अपनी audience को regular engage करके रख रहा है कई बार क्या होता है audience देख रही है बोर हो गई और वो चले गई मगर आपको engaging factor रखना है आपको उसके अंदर interesting और अपनी तरफ से facts चोड़ जुड़ेगा तो क्यों जुड़ेगा कि आप ज़्यादे engaging हो informative हो entertaining हो और आप कुछ हमेशन नया लाते हो तो यह पांच पी चीज जो इतने आप मेहनत करोगे इतने topics लाओगे अगर आपने यह तड़का जिसको कहते हैं अगर आपने entertainment का information का engagement का creativity का तड़का लगा दिया त इससे सिर्फ audience आपके समग नहीं जुड़ती है आपको sponsors मिलते हैं पैसा मिलता है views मिलते हैं हर चीज आपको मिलती है और लोग आपकी कदर और value करते हैं तो दोस्तो आज यह जो वीडियो है YouTube पर आप कैसे अपनी वीडियो को rank कर सकते हो और उन पे आप बहुत जादा बहतर तरीके से SEO करके traffic ला सकते हो viewers को लेकर आ सकते हो दोस्तो यह वीडियो बहुत जादा important होने बाला है कि YouTube SEO कैसे करो और इसमें के बहुत सारी factors होते हैं ऐसा नहीं है कि कोई एक particular चीज आप कर दोगे तो वह बहुत भैतर आपका SEO हो जाएगा या rank हो जाएगा तो इसमें मैं वीडियो में आपको 10 ऐसे factors बताने जा रहा हूँ अगर उनका आप ख्याल रखोगे जान रखोगे तो जरूर आप अपनी वीडियो को rank कर पाऊगे अच्छे जैस्टियो कर पाऊगे तो दोस्तों start करते हैं तो जो हमार इसके लिए मैंने दोस्तो एक sheet निका करना चाहूँगा कि जैसे Google दुनिया का सबसे बड़ा search engine है जहां पर लोग चाहते हैं कि उनकी websites rank के अंदर आए वैसे YouTube भी एक search engine है Google के बाद YouTube का ही नंबर आता है अगर आप quality content की बात करो कोई भी चीज़ सीखनी है वीडियो हो content हो तो लोग YouTube का बहुत ज्यादा यूज कर करते हैं हर इंदर तो इसलिए यह वीडियो आप सब के लिए बहुत जरूरी है इसको अंत तक देखेना एक एक पॉइंट को समझना और अपने practical इसको implement करना आपकी ranking और SEO बहुत भैतर होगा तो दोस्तों शीट ओपन कर लेते हैं तो दोस्तों यह 10 पॉइंट में जो सबसे पहला पॉइंट है जो है topic and content research दोस्तों हजारों लाखों करोडों यूट्यूबर्स हैं बट उसमें से बहुत ही कम यूट्यूबर्स हैं जिनके channel जिनकी ranking जिनका SEO निगल गया आता है और वो बहुत तेजी से grow करते हैं दोस्तों क्यों क्योंकि वो जो topic चूज करते हैं और वो content की research करते हैं उसके basis पे अगर आप जादा तर लोग क्या करते हैं उनको लगता है कि जो मैं content बना रहा हूं या जो मैं चीज प्रोवाइट कर रहा हूं या जो मेरा topic है वो best है और वो video बना देते हैं बगल दोस्तों अगर आप सही से R&D research नहीं करेंगे क्या है कि हमारे यहां पर R&D research का culture सोड़ा कम है किसी भी industry में बात करने बड़ अगर आप एक यूट्यूबर है आपको SEO करना है आपकी वीडियो और चैनल को rank करना है तो आप topic और content पर पूरा से research करो अच्छे से research करो because तभी आप एक ऐसा topic और content लेकर आओगे जिसको दुनिया देखेगी जिसको दुनिया पसंद करेगी तो दोस्तों इस topic और content research को कभी भी हलके में मत लीजेगा यह सबसे पहला और basic क्योंकि वाकी की सारी चीज़े बात में आएगी पहले आएगा research research strong है topic और content का आपकी होने से या traffic आने से अब आतें दोस्तों दूसरे point लोपर तो जब हमने बात करी research की content research topic research की तो होगा कैसे होगा ऐसे दोस्तों जो भी आपका नीश है जो भी आपका industry है market है competitors हैं आपको उन पे track करना उन पे नजर बनाए रखना और वो क्या कर रहे हैं क्या market में चल रहा है क कौन से topics public response दे रही है public क्या डूम रही है क्या वो ढूमना चाहती है क्या देखना पसंद कर रही है plus आपके industry में क्या नया आया market में क्या नया आया या कोई चीज में बदलाव आया कुछ भी जो computer market और industry में है और अगर आपने उसे proper research करी है तो research के बाद जब आप अपना content content बनाओगे content बनाना भी तो होता है तो research अगर अच्छी है topic की content की market की industry की computers की तो जब आप उस script बनाओगे जो आपको वीडियो तयार करनी है उसमें बहुत ज्यादा professionalism होगा आपके पास बहुत अच्छे creative thoughts होगे और आपकी रहा बहुत असान हो चुकि क्या बनाना है और क points है इसके ऊपर बहुत ही कम YouTubers हैं जो work करते हैं ठीक है क्योंकि हम सबको लगता है कई बार कि हम बैचते हैं हमारा content बैचते हैं और हमसे बढ़िया तो कोई नहीं है मगर ऐसा नहीं है मगर आपको करना पड़ेगा यह पहले जो points के उपर काम जिसके ऊपर सिर्फ जो बढ़ि करते हैं तो आपको इस बात का ध्यान देना है ठीक है दोस्तों आप हम दोस्तों बात करते हैं तीसरे point के बारे में जो की है keyword research for title description and text तो दोस्तों title description क्या है और keyword research कैसे कर सकते हो वो चीज मैंने आपको इधर image के थ्रूँ दिखाता हूं जैसे हम यहाँ पर गए इधर आप दोस्तों जैसे मैं एक वीडियो पर इधर आ जाता हूं यहाँ पर तो यहाँ पर मैं open कर लेता हूं इधर यहाँ पर तो दोस्तों title क्या है यह जो आ ठीक है तो यह जैसे कि आपने देखा तो अब जो title है और आपका जो description है इसके ऊपर किस तरीके से आपको work करना है और research करना है वो मैं आपको बताता हूं दोस्तों पहला क्योंकि एक बात तो ध्यान रखेएगा लोग नहीं जानते कि आपका channel क्या है ठीक है और वहाँ पर क्या उनको वीडियो मिलेगा जो आपने डाला है लोग क्या करते हैं उससे related keywords के ऊपर research करते हैं ठीक है तो मैं तो देखते हैं ढूनते हैं तो आपको पता करना है कि कौन से ऐसे keywords है जिसके ऊपर आपको topics से related जिसके ऊपर public search कर रही है देखना बसंद कर रही है तो उसके लिए तो है दोस्तों YouTube माल लीजे मैं SEO के ऊपर वीडियो डाल रहा हूं ठीक है SEO Tutorial के ऊपर डाल रहा हूं तो मैं एक YouTube का platform यूज कर सकता हूं लाइक में डाल तो इस तरीके से मेरे को बहुत सारे suggestions तो YouTube के platform से ही मिल जाएंगे जो कि auto suggest में आ रहे है ठीक है तो यहां से मैं अपने titles और description में जो use करूंगा keywords phrases तो इसका हमको ध्यान देना है एक तो यह तरीका है जैसे कि आप अपने keyword का research कर सकते हो ठीक है जो कि आप title description और tags में डालोग और दोस्तों एक तरीका है Google अब Google पर ही मैं search कर लेता हूं SEO tutorial अब SEO tutorial डाला जोस्तों मैंने तो यहां पर आ गए in Hindi for beginners in Hindi 2020 ठीक है और बहुत सारे आगे SEO tutorial YouTube अब मानलो मैं यहां पर Google पर search करता हूं मैं Google पर search करता हूं तो यहां पर रिजर्ट्स भी दिफाता है कितना popular keyword है उसके अलावा यह होते है Google auto यहां पर search आगे इसको Google suggest कहते है यह auto search कहते है प्लस इसके आप दोस्तों देखो SEO tutorial in Delhi डाला तो देखे मेरा वीडियो भी यहां पर selection में इधर आ रहा है ठीक है तो यहां पर एक तो हो गया यह आपका auto search Google के थूगल आप auto search का यूज कर सकते हो प्लस दोस्तों यह होते है LSI keywords इसके ओपर भी मेरे वीडियो चैनल में है तो LSI keywords भी बताते हैं कि और किस तहीके keywords के through लोग search करते हैं तो जैसे कि आपने देखा एक होता है दोस्तों Google Keyword Planner तो वो Google Ads, Google Ads की मेरी series है उसमें आप देख सकते हो Google Keyword Planner का मैंने use बता रखता है वो tool के through भी आप exact traffic पता कर सकते हो हर मंद किस keyword पे कितना search आ रहा है तो यह चार आपसे keywords आपके लिए best रहेंगे जो कि आप title description tags में use कर सकते हो ताकि public उन keywords को सब search करें तो आप भी वीडियो पी अगर rank में आएगी तो उसके भी traffic आएगा organically ठीक है आप दोस्तों हम आते हैं आप वापर sheet में अब हम आए अपने fourth point के ओपर जो किये दोस्तों keep regular tracking on video and keyword ranking like which type of videos and content more light and watched by audience इसका मतलब मैं आपको समझाता हूं तो इसके लिए वापस चलते हैं यहां पर और यहां पर मैंने यह open कर रखा इधर एक video दोस्तों जैसे मैं अभी अपने channel में हूँ ठीक है और अपने channel के अदर एक video मैंने कुछ जिन पहले डालाता है जो कि Facebook पिक्सल के ओप तो उस वीडियो को आपका जो YouTube स्टूडियो है यहां पर आपके पास यह यूट्यूब एनलेटिक्स का option है यहां पर आप जरूर हमेशा track रखें आपके वीडियो की जो current city है उसके व्यूस कैसे आ रहा है उसके दूर सब्सक्राइबर्स कितने आ रहा है वहां पर audience retention कैसे हो लोग आपको पता है इस वीडियो पे इतने वीडियो आए तो इतने लोग अगर लोगों ने वीडियो करा तो हर एक average इतना देखा गया और इतने परसंट लोग तो वीडियो देखी रहे है तो वह आप देख सकते हो यहां पर आप अपने sources देख सकते हो कि आपी YouTube के आता है तो इस तरीके से आप यहां पर lights versus dislikes देख सकते हो real time देख सकते हो उस वीडियो पे last 48 hours में कितने लोग उस वीडियो को देख रहे हैं प्लस आप उस वीडियो का graph देख सकते हो और उसके अलावा यह तो overview हो गया अगर आपको specifically reach देखना है तो यहां पर आप impression देख स सकते हो यहां पर आप other sources देख सकते हो इंगेजमेंट आप देख सकते हो लोगों का engagement कैसे हो रहा है इस वीडियो के ओपर audience देख सकते हो कौन सा audience आपका वीडियो परसंद कर रहा है ठीक है age gender यह सारी चीजा आप यहां से देख सकते हो दोस्तों ठीक है और countries वगारे देख स दोस्तों कि अगर आप अपनी वीडियो पर ट्रैक रखोगे तो आपको पता लगेगा कि कौन सी वीडियो का जो content है मेरी चैनल में ज्यादा पसंद करा जा रहा है इसमें मैं ऐसे क्या करा था जिसमें लोग ज्यादा रुके ज्यादा देखा तो उसी तरीके से आप अपने वीडियो को देखें रुकें आपके चैनल के ओपर तो यह बहुत important चीज़े जो मैं आपको अभी बताईए इस पे लोग track नहीं करते लोग monitoring नहीं करते लोग time नहीं देते अपने चैनल के ओपर उसी growth के ओपर तो कैसे ओ future की planning करेंगे तो इस बात को आपको ध्यान रखना ह आप दोस्तों मैं फिफ्ट पॉइंट के ओपर आते हैं जो कि हमारा consistency is most important end तो दोस्तों क्या है consistency कोई technical factor नहीं है कि यह analytics है या आपने title क्या होगा description क्या होगा consistency है कि आपने channel शुरू करा channel शुरू करने के बाद आपने consistency है चाहे आप हफते में दो वीडियो डालो चाहे energy planning कर ली तो आप उसमें अपनी आपकी शुरूबात्मा कम रखो यह नहीं है कि आपको दूसरा पांच डाल रहा है हो सकते है आपकी जो उस capacity है वो उस समय नहीं है तो आप चाहे दो डालो मगर उन सारे factors जो आपको पर बता रहा हूं content quality research इन सब जो पर अगर आप काम करोग लोग आपको देख रहे हैं तो consistency बहुत ज़्यादा जरूरी है कितने भी अच्छे हो कितने भी आप master हो किसी भी जीस के अदर अगर आप regular consistent नहीं हो और तो यह search engines को अच्छा नहीं लगेगा तो इसलिए आपको consistency रखनी पड़ेगी और ध्यान रखेगा मैं आपको मूल मंत्र दे रहा हूं जो की है industry का मूल मंत्र content is the king then consistency is the key content भले यतना अच्छा है पर consistency नहीं का consistent नहीं हो तो हो जाओ ताकि आप आगे सफलता हो लोग तो बोलेंगे लोग आपको demotivate भी करेंगे criticize भी करेंगे bad comment भी आएंगे अच्छे comment भी आएंगे बट आप consistent रहो आपको नहीं हटना है आपको improve करना है तो आपको लगे रहे रहा है दोस्तों तो आप results देखना क् आप दोस्तों हम आते हैं अपने छड़े point के ऊपर जो है use a mix of long and short tail keywords अब यह क्या होता है यह मैं आपको दिखाता हूं तो दोस्तों कई बार क्या होता है हम अपनी keywords का चुनाफ सही नहीं करते हैं अब मान लिजे के SEO course एक keyword है यह बहुत short keyword है और इस पर ranking इतनी हिसानी से नह SEO tutorial for beginners in Hindi ठीक है step by step search engine optimization complete course तो मेरे title mix है ना short है ना बहुत दो long है relevant है एक तो वो मेरे topic से relevant है और वो क्योंकि अगर मैं इस video को जो मैंने शुरुबात में डाला था मेरे channel भी नहीं आ था इतना traffic भी नहीं था तो अगर मैं से SEO course डाल देता हो सकता है मेरे video उस पर rank ना करता मगर क्योंकि मेरे video ने अच्छा perform करा हूँ जब कि तीन घंटे का video है दोस्तों आप देख सकते हो तीन घंटे का video और लगबक छे महिने में एक लाग पंदरह हजार के आसपस लोग देख चुके हैं उसको तो मेरा video अगर popular होगा लोग इसको देखेंगे इसके रुकेंगे तो अ आप बहुत इतने लंबे keywords की कोई उनको सर्ची न घरता हो तो आपको एक moderate तरीका यूज करना है लाइक तरीका आपको बताता हूँ SEO course for beginners यह एक सही keyword है ठीक है इस keyword को आप यूज कर सकते हो देखो इसके भी मेरा video rank पे आ रहा है ठीक है अब इसके अलावा आप कर सकते हो SEO tutorial search engine optimization in Hindi आप इसको यूज कर सकते हो जो इसमें मेरा बिल्कुर topic number one पे आ रहा है ठीक है तो इस तरीके से आपको keywords का use करना है moderate keywords ना बिल्कुर short tail ना बहुत जादा long tail बहुत सो समझ की keywords को keyword research कैसे करना है उसका तरीका भी मैंने आपको बता दिया इसी video में उसको ध्यान रखती अब हम आते हैं दोस्तों अपने अगले point के उपर seven point के उपर तो दोस्तों वह स्टार्ट few days अब यह क्या है यह एक tip है जो मैं आपको दे रहा हूं यह tip क्या है दोस्तों like आप जब कोई भी video है आप अपने channel में upload करते हो तो शुरवात के कुछ दिन ठीक है शुरवात की जो audience उसके आती है जो उसको देखती है उसके response से YouTube निर्धारित करता है उसके आगे को उसके आगे की performance उसके आगे की growth उसको कितना searches मिलाना है कितना आगे उसको दिखाना है क्यों क्योंकि अगर आपने यह जो सारे factors मैंने इससे पहले आपको बताएं research competitive analysis title description thumbnail plus video quality content ठीक है यह सब जो चीजें मैंने आपको बताई है इन सब चीजों का अगर आपने ज्यान रखा है और सबसे बड़ी बात आपके वीडियो के अंदर आपने कुछ ऐसे elements यूज करें मतलब कुछ ऐसे effects कुछ ऐसी बातें कुछ ऐसे interesting facts चीजें जो कि R&D research से याती है भेहनत से आती है अगर आपने यूज करी है और आपने अपने customers को बाने रखा है उनको interest आ रहे है वीडियो में और मानलों अगर वो 10 मिनट की वीडियो है और कोई 10 मिनट की पूरी देख रहा है वो 8 मिनट की पूरी देख रहा है मतलब कोई भी आ रहा है एक तम से bounce back नहीं हो रहा है वो उसको दे लोग आये मगर लोग आये उन्होंने देखा बहुत ज्यादा मेंटर करता है देर तर देखा तो यूट्यूब को समझ में आता है कि यह quality content है तभी को इस पर आ रहा है अपने time spent कर रहा और wait कर रहा है इस वात का आपको ध्यान रखना है आप दोस्तों 8 पॉंट के ओपर आत जैसे कि वापस इदर आते हैं तो मैंने आपको क्या बताया कि जो टाइटल होता है जैसे मेरा टाइटल है जो मैंने दिया थामने जो आप देख पार लिखा हूँ है SEO complete tutorial on page of page SEO full course तो जो आपका टाइटल है वो बहुत ज्यादा informative होना चीए relevant होना चीए जो वीडियो के अजर content है उससे थामनेल बहुत ज्यादा creative HD quality का अच्छी quality का design होना चीए बहुत ज्यादा cluttered नहीं होना चीए सामने वाला असानी से mobile हो desktop हो tablet हो कहीं पर भी पढ़ पाए उसको easily ठीक है और उसको content effective लगना चीए ताकि थामनेल पर क्लिक करें आपका CTR बढ़ेगा click through rate अभी ये impression है मगर इस तो वो उस वीडियो पर अगर उसको वही content मिला जो उसने search कराता तो उस पर रुपता है और quality content है तो उसको देर तक देखता है तो वास्टाइम भी बढ़ता है तो वास्टाइम को की है अगर आपको एक SEO की ranking लानी है YouTube के अंदर तो वास्टाइम ही सबसे important factor है कि लोग कितना आकर रुक रहें कितना देख रहें उसको तो तो अब यहां पर सबसे बड़ी बात क्या है जो यहां पर हमारे हाँ पर निकल के आती है कि आप जब भी कोई वीडियो आप मालों कि आप एक market में गए एक दुकान पे गए दुकान के बाहर आपको बने बहुत अच्छे offer शब है और जब आप क्लिक करके दुकान में चड़े अंदर गए तो पता लागा वहां पर तो कपड़े नी विक्रे वहां पर तो मालों जूते भी रहें तो मतलब थमनेल अच्छा है टाइटल अच्छा है और जब क्लिक करके बंदर content में जा रहे हैं तो content बहुत खराब है तो तो मतलब तुरंट वापस आएगा तो यह आपको ध्यान रखना है इन तीनों चीजों के बारे में ठीक है अब वापस आते हैं इदर अब यह दे कि 9th हमारा जो टॉपिक है बो है must and effectively use of all these things जो की है end screen aisle का description इसका जरूर यूज करना है यह मैं आपको दिखाता हूं कैसे मैं आपके किसी भी एक वीडियो में आता हूं मैंने अपन कर रखा है अब आप देखिए मेरी इस वीडियो के अंदर जब मेरी वीडियो कम्प्लीट होती है या मेरी वीडियो जब लोग देख रहे होते हैं उस दौरान देखने के दौरान यहां पर आप देखिए यह playlist आ गई जो मैंने वीडियो के दवरान मैंने बीच-वीच में लगाए थी, आई-कार्ड में. तो आई-कार्ड में क्या है कि लोगों को आगर TikTok टुटोरिल्स देखने हैं तो वो मेरी वीडियो को देख सकते हैं कि अच्छा है, आपर TikTok के टुटोरिल्स भी अगर उंका इंटरस्ट है तो क्लिक करके जाएंगे, ठीक है, यह मेरे प्लेलिस्ट भी डाल रखी है, इंटरस्ट होता तो वो इस वीडियो को देखने के अबाद इससे प्लेलिस्ट पे क्लिक करते हैं वहाँ पर मेरी वीडियो देखता तो वाश ताइम व्यूस बढ़ता है तो और अरो मेरे चैनल और ग्रो करता सेडैशंस में आता और इसको बाश ताइम बढ़ता. यहाँ और आप देख रहे हो इदर end screen जब किसी ने मेरी पूरी वीडियो देखी और उसे impress हुआ तो उसको इंट्रेस्टिंग लगती है तो उसने यहां पर देखा कि और इंट्रेस्टिंग टॉपिक्स है और इंट्रेस्टिंग प्लेलिस्ट है तो वह end screen पर भी जाता है तो इस पे भी click कर सकता है, इससे भी बहुत टाइब यूज बढ़ेंगे, तो यह चीजों का use करना है, और उसके साथ साथ दोस्तों यह आती है description, यह देखो, यह description, तो description में आप playlist के link दो, important videos के link दो, लोगों को बताओ, कि यह video किस बारे में हैं, आपको क्या मिलेगा, तो दो बहुत बड़ा factor और role play करता है, आपके channel की growth में, आपके YouTube SEO में, आप दोस्तों यहाँ पर click करते हैं, और आते हैं, do not share your video, सबसे important बात, सबसे बड़ी गलती जो सबसे ज़्यादा लोग करते हैं, जो यह करते हैं, कि वो अपनी video को, जैसे video डाली, friends को भेजा, 50 friends को, 100 friends को, 300 friends रिलेटिव को, मैं तो अपने रिलेटिव दोस्तों में, हर एक को बोलूँगा, वो अपने रिलेटिव को बोलेगा, तो 1000 लोगों पर मेरी video पहुंच जाएगी, तो मेरे तो 1000 views दो दिन में हो जाएगे, यह planning करना छोड़ दो, यह सब वैकार है, कुछ नहीं होगा, because आपक देखा वापस आ गया, तो वास टाइम ही नहीं मिलेगा, उल्टा वो वीडियो यूट्यूब की नजर में नीचे हो जाएगा, कि यहां पर 1000 लोग आए तो, मगर देखा गया, मानलो, अगर आपकी 100 लोगों ने वीडियो देखा, और उन 100 लोगों ने आपका वीडियो देखा, दो घंटे, ठीक है, और आपने हैं 1000 लोगों को भीजा, और 1000 लोगों में वीडियो देखा गया, मात्र आदा हंटा, तो दोस्तों क्या होगा उस वीडियो का, तो जो बंदा खुद सर्च करके आ रहा है, उसका इंटरेस्ट और टॉपिक में और आपका content में quality है, त तो यहां पर जब average निकल के आएगी, जो कि लोग कितना आ रहे हैं, कितना रुक रहे हैं, और आपके average 1000 लोगों में तो आपका चैनल बहुत डाउंग्रेड होगा, तो WhatsApp पे share करना, दोस्तों को बताना कुछ नहीं करना, वीडियो वही देखाएगा, उसको उसको इंटरेस् बातों का ध्यान रखो, और consistent रहो, उसके बात दोस्तों, अगर आपकी वीडियो रैंकिंग में न आए, SEO में न आए, तब आप बताईएगा मेरे को कमेंट में कि इस वीडियो से आपको कितना फायदा हुआ है, कितना नुक्सान हुआ है, दोस्तों, पूरे experience से, मेरे को 12 सा आपको बता रहा हूँ, ठीक है, और इनका ध्यान रखिएगा, उमीद करता हूँ, यह वीडियो पसंद आएगा, और आपके काम आएगा, ठेंक्यू दोस्तों तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे, जैसे कि हमारी यूट्यूब की सिरिस चल रही है, तो इस सिरिस के अंदर सबसे important पार्ट है, जो की है, वाइटी स्टूडियो, जैसे कि आप देख सकते हो, यह वाला जो आइकन है, यह वाइटी स्टूडियो का आइकन है तो वाइटी स्टूडियो आपके मुबाइल में एक ऐसा एप है, इसको यूट्यूब स्टूडियो भी कहते हैं, जिससे आप अपने मुबाइल से ही बहुत सारी चीज़े अक्सेस कर सकते हो, अनिलाइस कर सकते हो, अपडेट रह सकते हो, हर वक्त आपको लैप्टॉप, ब अप है, आपको क्या करना है, अगर अभी तक आपने वाइटी स्टूडियो डाउनलोड नहीं करा है, तो आप यहाँ पर प्ले स्टूर में जाओ, और यहाँ पर जाके आप डालो वाइटी स्टूडियो, तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हो, वाइटी स्टूडियो क यहां पर you can see downloads YT Studio के और मेरे में open इसलिए आ रहा है because already मेरे में यह app install है ठीक है तो इसलिए आपके में यहां पर install का option आगा click करके install कर लेना because YT Studio हर YouTuber के लिए most important thing है तो जब आप इसको install कर लो YT Studio को तो install करने के बाद और जब आप उसको login करोगे तो यहां पर मैं क्लिक करता हूं YT Studio को एप open कर लेता हूं तो देखे यहां पर जो मेरा mail ID है वो marketing funda से जिससे मेरा यह email ID बना है और जिससे मैंने अपने channel create करा है यहां पर आप settings में भी आ सकते हो settings वेगारा देख सकते हो ठीक है अपको किसी और mail ID से आपका है तो उससे आप यहां पर कर सकते हो तो इस तरीके से दोस्तों यहां पर हम एक बैक करते हैं और इधर आप जैसे कि देख सकते हो इधर आप करने के बाद उस mail ID से login करना जैसे कि आपने देखा मैंने marketing funda's की mail ID से login करा है तो आप उसी mail ID से login करना जिससे आपका YouTube यूट्यूब चैनल है login करने के बाद आपका सारा का सारा डाटा इस तरीके से आ जाता है यहां पर जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर आपकी सब्सक्राइबर्स दिखाएगा एकदम टॉप में यहां पर analysis दिखाएगा 28 दिन का आप analysis analytics के ओपर क्लिक करोगे तो यहां पर आपकी सारे की सारे details दिखाएगा average watch duration क्या है average revenue क्या है subscribers average क्या है आप यहां पर likes versus dislikes क्या है top videos क्या है इसमें आपको और retail में जानना है तो आप जैसे views पर क्लिक करोगे तो यहां पर आप real time 48 hours के भी जान सकते हो आप 60 minutes में कितने आपके viewers आए वो भी आप देख सकते हो ठीक 8 minutes में क्या चल रहा है 24 गंटे में क्या चल रहा है 48 hours में क्या चल रहा है lifetime क्या चला है हर एक चीज़ है वो views की हो चाहे वो आपके आपने जो अभी वीडियो अप्लोड करी है उनका अभी latest उनके updates क्या है उनकी growth कैसे चल रही है ठीक है watch time की views की watch duration channel का average आपकर duration क्या जैसे मे एवरेज जो view duration है साड़े तीन मेंट चोपर दिखा रहा है पहले से इंप्रूव हुआ है ऐसे revenue दिखाएगा यह भी आप साथ दिन का एक दिन का मतला आप पर डे 60 मिनट हर तरीके से आप देख सकते हो पूरा पूरा analysis कर सकते हो फिर overview के पाद revenue का अलग से आप सारा का सारा यहां पर देख सकते हो टॉप earning video कौन सा है estimated revenue क्या है डिसकावर कर सकते हो impressions कितने आ रहा है जैसे मेरे 2.2 million impressions आये impression rate आया है traffic source आप देख सकते हो top revenue sources top external sources देख सकते हो कि whatsapp से बहुत ज्यादा मेरे पर traffic आ रहा है top playlist है जो की सब जादा जिस पर बहुत time आ रहा है मेरा वो यहां पर आप देख सकते हो उस तरीके से audiences का देख सकते हो gender का age का countries का और जब आप click करोगे तो और detail में आ सकते हो किस country से कितना percent traffic आ रहा है ठीक है यह 28 दिन का भी देख सकते हो साथ दिन का भी देख सकते हो महीने क आप देख सकते हो ठीक है और interactive counts के बारे में यहां पर आप सारा का सारा देख सकते हो प्लेइलिस्ट के बारे में आप सारा का सारा देख सकते हो तो दोस्तों यह जो यहां पर आप अभी जो मैंने वीडियो अप्लोड करी है उसकी current performance का रही है वो by views कैसे rank कर रही है ठीक है उसके specific analytics में जा सकते हो जो अभी latest आपने update करी है उसमें कुछ edit करना है तो आप यहां से जाके edit के इस बटन पर click कर सकते हो और आप चीजों को edit के इस pencil का जो निशाना रहे है वहाँ पर जाके आप edit कर सकते हो tags देख सकते हो सारी चीज़ें यहां से देख सकते हो बायचास क जाने है वह पर सकते हो थिक्ए और उसको save कर सकते है एडिक करने के बाद share करनेश कर सकते हो तो यह सारी चीज़ें आप कर सकते है तो नह quello,'ve one and properties की फीडियो को इच्वाइव का पution नाहीं है यहां पर यहां पर जाके उस वीडियो की performance देख सकते हो थिक है ओर किसी की comments के कमेंट सेक्शन में आ सकते हो लोग क्या कमेंट कर रहे हैं ठीक है उनके कमेंट से आपको जवाब देना है क्या करना है ठीक है कोई गलत कमेंट कर रहे हैं उसको हटाना है कुछ भी करना है वह आप कर सकते हो तो सारा का सारा आप यहां पर कर सकते हो अब दोस्तों यहां पर इ हर चीज आप यहां से कर सकते हो यहां साब फिल्टर कर सकते हो मोस्ट वीड कौन सी है तो दोस्तो इस तरीके से मैं आपर क्लिक करूंगो डैश्वोड में आ जाओंगा तो आपको इस चीज का ज्यान रखने हैं दोस्तो वाइटी स्टूडियो का एप डाउनलोड करो और आप आप फिंगर टिप्स पे ही सारी चीजे मैनेज कर सकते हो ग्रोथ देख सकते हो लेटेस्ट परफॉर्मेस देख सकते हो सब्सक्राइबर्स व्यूज ठीक है लोगों के कमेंट्स कोई भी चीज एडिट करनी है वीडियो में बंद करना है वीडियो को कुछ गलती हो गई है आप कहीं पर अलग हो आपके बस टेक्स टॉप नहीं है तो आप तोरण मोबाइल पर हर चीज मैनेज कर सकते हो दोस्तों वाइट स्टूडियो हर यूट्यूबर के लिए जरूरी है यह मैंने ओवर्व्यू दिया था ताकि आप अपना कम्प्लीट जो यूट्यूब चैनल है मैनेज कर सको मुबाइल से ही हर चीज को ट्रैक कर सको बिकॉज अपडेट है ना ट्रैक करना और चीजों को टाइम तो टाइम सही करना लोगों के संग अपनी ओडियंस के संग करना क्योंकि आप डेक्स्टॉप पे हर वक्त नहीं रह सकते लैप्टॉप पे नहीं रह सकत तो YT Studio डाउनलोड करो और तुरंद अपनी ग्रोथ को अहेड लेकर जाओ अपने चैनल की ट्रैक करो, मॉनिटर को और ओडियन्स के सब कनेक्ट रहो और वो सब YT Studio के थुरू बहुत असान है बहुत इजी है तो दोस्तो उमीद करता हूँ इस एप को आप यूज करोगे, तुरंद डाउनलोड करोगे और इससे अपने चैनल की और स्टेटरजी की और ग्रोथ की तरफ आप ध्यान लगाओगे दोस्तो थैंक यू दोस्तो पर वाचिंग इस वीडियो तो मेजर लीग चार में आपको इसके अंदर वो बाते बताऊँगा जिनको आपको फॉलो गरना है तो दोस्तो आप हमारे चैनल पे डिजिटल मार्केटिंग पूरा सीख सकते हो उसके लावा आप हमारा कूर्स भी अवेल कर सकते हो तो इसके लिए आप हमारी वेबसाइट marketingfundas.com पे जा सकते हैं तो दोस्तो पहला जो हमारा पार्ट है जो सबसे important point है वो है हमारे को नीश मतलब वो field वो industry हमें decide करनी होगी कि आप अगर YouTube channel बना रहे हो तो आपको किस niche के लिए या किस particular category के लिए आप अपना channel बनाओगे तो दोस्तो क्योंकि हर industry का paying capacity होता है तो अगर आप जो बहुत सारे जो sectors होते हैं light insurance sector हो गया software का sector हो गया online education का sector हो गया और बहुत सारे sectors हैं जैसे कि आप देख सकते हो तो इन सारे sectors के उपर ये high paid आपको CPM प्रोवाइट करते हैं और इसके अंदर जो earning होती है वो भी काफी जादा होती है as compared to normal अगर आपको field category ये niche चुनते हो तो दोस्तों जो दूसरा point है हमारा वो है कि channel का size या उसका audience कितना बड़ा है उसका subscriber base कितना बड़ा है जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो advertisers होते हैं जो पैसा लगा रहे हैं जिनको advertisement चलाना है तो जिस भी niche के या जिन channels को target करते हैं तो वहाँ पर उनका subscriber base भी देखते हैं उनका size कितना बड़ा है वो देखते हैं because उसके हिसाब से ही उनका सारा का सारा planning होता है तो दोस्तो ये चीज भी बहुत जादा important role play करती है कि advertiser आपका channel को चुन रहा है या नहीं चुन रहा है तो channel का size भी बहुत important factor है तो दोस्तो third point है topics of the video तो दोस्तो क्या होता है जैसे कि मैंने आपको इस video में पहले point में बताया था कि niche बहुत जादा important होती है वैसे ही जो topic आप चूज करते हो वीडियो का वो बहुत ही जादा important होता है तो इसलिए कभी भी आप जब कोई topic चूज करो अपने वीडियो के लिए तो उसके लिए बहुत अच्छे से research करो R&D करो और उसकी आपके जो जब research करते हो तो उसमें आपको एक idea लगता है कि उसके ओपर कितना ad आ रहा है उसके ओपर कितना ज़्यदे traffic आ रहा है तो ये सब चीजें भी आप research कर सकते हो कितना trending है तो दोस्तों क्योंकि अगर आप ये देखो जब हम google ads के through कोई advertiser जब ad बना रहा होता है तो उसके अंदर अगर मान लीजे वो display ads सलाता है video ads सलाता है ठीक है या फिर वो normal दूसरे type के ads सलाता है तो उसके अंदर क्या होता है एक option होता है आपने कभी देखा होगा जहां पर आप content targeting कर सकते हो उस content targeting में या तो आप topic के हिसाब से target करते हो या फिर आप जो target करते हो वीडियो स्पैसिफिक वीडियो तार्गेट करते हो मान लीजे मैं एक advertiser हूँ और मेरे को motivational type की जो videos है उन पर मैं चाहता हूँ मेरा ad लगे या अगर मेरे को food से related मेरे को कोई अपना product है या मेरा कुछ service है तो मैं चाहता हूँ कि food से related उसके उपर जो videos है जो trending videos है उसके उपर मेरा ad दिखे तो उसमें क्या होता है एड बनाने के दो दौरान अगर वो agency ad बना रही है या advertiser customer खुद ad बना रहा है तो वो specific videos उनका URL डालके भी उन specific videos को target कर सकता है कि इस video के उपर मेरा ad दिखे या फिर वो channel में से जाके भी select कर सकता है किस video पर क्योंकि जब आपको topic डालते हो तो उसकी भी specific videos आ जाती है जो videos बहुत ज़्यादा trending होती है जिसके उपर बहुत ज़्यादा views होते है तो इसलिए दोस्तों अगर आप topic अच्छा चुनोगे तो public आएगी अगर public आएगी तो आपकी videos पर views आएंगे तो वहाँ पर chances बढ़ जाते हैं कि लोग आपकी videos पर क्योंकि traffic आता है views आते हैं तो specifically उस topic particular वाली video को वो choose करे और उसके ओपर वो add चला है तो topic चूज करना video का ये भी बहुत ज़्यादा important है तो इससे भी आपको high paid ads मिल सकते हैं या ज़्यादा स्यादा ads मिल सकते हैं क्योंकि अगर आपकी video सबसे ज़्यादा trend कर रही है और उसमें सब ज़्यादा views हैं तो advertisers की उसमें bidding cost बढ़ जाते हैं अगर कई सारे advertisers आपकी वीडियो पर add करना चाहते हैं तो obviously उसकी costing बढ़ेगी न तो इस तरीके से भी आपको high price मिल सकता है तो दोस्तो topic वीडियो का बहुत सोच समझ के R&D research करके पूरा का पूरा चुनियेगा तो दोस्तो फूर्थ हमारा point है और बहुत important point है जो की है geography geography मतलब area, country, city या audience जिस भी particular country के आप audience चूज कर रहे हो तो दोस्तो जब आप YouTube channel बनाते हो तो obviously आप ये भी देखें कि आप किस country के लिए किस audience के लिए आप वो particular channel बना रहे हैं या वो videos आप बना रहे हैं because अलग-अलग countries के अंदर अलग-अलग bidding होता है paying capacity होती है जैसे कि इंडिया के अंदर CPM मिलता है या जो हमें पैसा मिलता है वो as compared to US हमें कम मिलता है as compared to Singapore अगर हम ले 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 हैं दूसरी countries Canada ले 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 तो हमें कम मिलता है तो इसलिए जब आप कोई भी channel शुरू करो उससे पहले आप ये decide करो कि आपको कौन सी country कौन सी audience target करनी है ताकि आप उसी हिसाब से अपनी channel की planning करो चाहे वो इंडिया आप choose करो चाहे यूएस choose करो तो उसी के हिसाब से आपको content बनाना होगा अपनी channel को उसी हिसाब से दिशा देनी होगी तो उसके लिए आपको proper R&D research करना पड़ेगा अगर आप ये सारा homework पहले करो channel बनाने से पहले या आपका नया channel है और उस पे अगर आप improvement करना चाहते हो तो इन points के उपर अगर आप ध्यान को पैसा आता है उससे कई गुना जादा आप high paying ads लेकर आ सकते हो और उसके साथ साथ आपकी जो income जो other sources से भी जो income आती है वो भी बढ़ेगी क्यों क्योंकि अगर जहां पर आपकी जो industry है उसमें अगर high paying customers हैं तो वो सिर्फ YouTube भी आपको जादा पैसा नहीं देता अगर आप एक celebrity बन जाते हो लोग आपको जानने लग जाते हैं तो वहां की audience भी आपको पैसा देती है sponsorship देती है और वो पैसा भी बहुत handsome amount होता है दोस्तों क्योंकि YouTube में content तो बहुत जादे important होता है कि आप क्या content देरो उसी से ही public आती है मगर जो YouTube का जो channel होता है उसका जो नाम होता है वो भी बहुत जादा अगर catchy हो तो वो आपकी branding करने में और लोगों को याद रखने में बहुत असान रहता है तो इसलिए किन बातों आपको ध्यान रखना है YouTube channel बनाने के वक्त और उसका नाम इतना कैसी रखना है तो यह पूरा वीडियो देखना है और उसको implement करना है तो आप भी एक strong powerful नाम decide कर पाऊगे तो दोस्तों साथ amazing point में से यह पहला जो point है बहुत भी important topic होने वाला है तो इसको आप ध्यान रखेगा because यह आपके overall channel growth में भी मदद करेगा नाम के साथ साथ तो दोस्तों जब भी नाम decide करो आपको यह देखना है आपको यह अच्छे सा R&D करना है research करना है कि आपका channel किस बारे में होगा what is your channel about तो इसका मतलब है कि आप अपने decide करो कि क्या niche रहेगा किस field category industry के लिए बना रहे है for an example कि आप vlogging का channel बना रहे है reviews के लिए बना रहे है news का बना रहे है motivation का बना रहे है education का बना रहे है किस चीज़ से related है यह सबसे आधा important चीज़ है क्यों क्योंकि दोस्तों अगर सही category सही field सही audience अगर आपने चुली और शुरुवात में आपके दिशा सही है तो आपको high paid income भी मिलेगी अच्छे sponsors भी मिलेंगे और आपका channel भी बहुत तेजी से grow करेगा तो channel आपको किस बारे में बनाना है क्या topics, categories रहेंगी वो सबसे पहले आपको decide करना है और चीजों को अच्छे से लिखो उसके उपर research करो तब आप लोगों को उससे बहुत ज़ादा ideas मिलेंगे तो दोस्तों ये था हमारा पहला point तो दोस्तों दूसरा जो हमारा point है वो है कि जब भी आप अपना channel बनाएं और उसकी शुरुआत करें तो आपको ये जरूर ध्यान रखना है कि आप जो channel बनाने जा रहे हैं वो आप अपनी personal branding के उपर बनाने जा रहे हैं या आप अपनी company का brand बनाने जा रहे हैं या दोनो because दोस्तों अगर आप अपना self branding मतलब जिसमें कि एक particular नाम आ रहा है एक single person के उपर वो channel चल रहा है तो उसके अंदर कई बार क्या होता है कि future में अगर आप channel को sale करना चाहते हो तो वहाँ दिक्कत आ सकती है मगर आप कोई company लेकर जा रहे हैं कोई particular brand को channel के तुरू promote कर रहे है तो फिर आप लोगों को आगे उसको चाहो तो sale भी कर सकते हो तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि जब भी channel का नाम decide करो तो इस बात को देखो कि आप personal branding उसमें लेकर नाम उसके हिसाब से बनाओगे या company branding के हिसाब से बनाओगे तो यह हमारा दूसरा point था तो दोस्तो तीसरा हमारा point है कि जब भी आप अपने नाम decide कर रहे हो तो उसमें आपको यह देखना है कि जब आपने जो मैंने आपको पहला point बताया था अपनी niche या आप अपनी जब industry चुल लो तब आपको यह इस तीसरे point में इस बाद का ध्यान रखना है कि आपका जो भी channel होगा उसके जो competitors होते हो उस industry से related जो famous channel है चाए वो आपके country के channel हो चाए आप other country के channel हो तो उसके आप ज़रूर एक वरी list बना लें उन channels के एक वरी links ले लें और उसके बहुत अच्छे से research करें उनका content देखें उनके thumbnails देखें उनकी delivery कैसे करते हैं वो क्या information दे रहे हैं तो अगर आप यह research करोगे अच्छे से और उस category नीज से related बहुत सारे links के ओपर आपने अगर ध्यान दिया तो आपको वहां से भी सारे ideas आ सकते हैं और वो क्या बोलते हैं क्या वो समझाते हैं उससे भी आपको बहुत ज़्यादा ideas मिलेंगे तो दोस्तो इस बात का जरूर ध्यान रखना कि उस channel को बनाने से पहले उस industry के channels और जो उसके अंदर जो बहुत famous name हैं बहुत famous channels हैं उनकी research ज़रूर करना इससे आप वो बहुत ज़्यादा benefit मिलेगा तो यह हमारी तीसरे tip थी तो दोस्तो फॉर्थ point जो है हमारा वो है कि जब आप नाम decide करो तब आपको क्या करना है कि जो भी आपकी niche है या topics हैं तो उनसे related आप एक words की list बनाओ for an example हम marketing fundage का नाम ले लेते हैं तो like marketing fundage ने जब बनाया तो जो मेरा जो niche है जो मेरे topics हैं वो marketing से related हैं चाहिए वो offline marketing है online marketing है, digital marketing है तो मेरा जो पहला जो उसके अंदर शब्द होता है वो आप हमेशा वो रखो जो आपके niche को बताता हो लोग उसके नाम से समझें कि ये channel किसी से related information देगा तो उसके लाब google की help लो तो क्या होता है जो आपकी category होती है ठीक है आपकी industry होती है उस related अलग-अलग तरीके words होते हैं जो उसको बताते हैं तो उनको एक जगा आप पूरा word के अंदर है एकसल के अंदर पहले उनको लिख लो तो ये fourth point है जिसको आपको करना है तो दोस्तो fifth point ये है कि जब आपने अपना जो मैंने fourth point में बताया था कि आपने जब लिख लिया पहला word और उसके अलग-अलग आपने options लिख लिए तो अब इस point में आपको क्या करना है कि जो second word आपको choose करना है वो होना चीए approach approach मतलब मैं आपको समझाता हूँ जैसे मेरा पहला word है marketing तो दूसरा word मैंने सोचा कि मतलब ये channel क्या provide करेगा like fundals कि मैं marketing के अलग-अलग जो fundals होते हैं topics होते हैं तो मैं उसको लेकर आऊँगा तो ऐसे ही आप मैं learning भी कर सकता था कि मतलब ये channel की approach क्या है learning है या fundals है या study है ठीक है एक example दे रहा हूँ तो आप पहला जो आपका शब्द है वो हमेशा define को बताना चाहिए कि इस एक channel के चीज़ से related है और जो दूसरा word है वो बताना चाहिए कि क्या approach है आपके channel की क्या फायदा लोगों को मिलेगा ठीक है तो इन words को भी आप Google की help से इनके भी अलग-अलग शब्दों को लिख लो तो जब आप दोनों जो fourth point और जो fifth point है इनके जब आप अलग-अलग options लिख लोगे तो उसमें से आप match कर सकते हो कौन सा किस किसन जा रहा है जाद अच्छा combination बना रहा है तो एक तो नाम मिलना असान होता है ठीक है और फिर लोगों को आपके नाम से बहुत जादा clarity होती है और easy to remember होता है तो यह हमारा fifth point है तो दोस्तो sixth point और बहुत ही जादा important point है because दोस्तो सबसे जादा लोग जब YouTube channel का नाम decide करते हैं तो यही गलती वो करते हैं जो मैं आपको इस particular point में बता रहा हूँ दोस्तो जब आप कभी को YouTube channel का आप नाम decide कर रहे हो तो आप उसको जरूर आप बहुत सारी website से हैं like namechecker.com है namechecker.com है इसके ओपर आप जा सकते हो तो वहाँ पर क्या है मैंने इसके ओपर वीडियो भी बना रखा है मेरे channel के अंदर तो उसमें क्या होता है कि आप जब कोई नाम decide करते हैं उसको बहाँ पर जाएए search कीजिए तो ये बताते हैं कि क्या ये जो नाम है ये domain में available है ठीक है अब light आप मान लीजिए मेरे channel पे public आती है तो अगर मेरे पास domain भी है marketingfundas.com जिसके लिए मैंने website बनाई क्यों? क्योंकि बहाँ पर traffic आता है उसको पता लगता है तो मेरी website पे आके और ज़्यादा information लेता है ठीक है? तो कल को अगर मैंने वह चीज़ नहीं देखता तो मैं website नहीं बना पाता या कोई और domain कोई और extension.com ना मिलता मुझे तो क्या होता है? कई बारी लोग यही कलती करते हैं चैनल बनाने के वग domain name पर धानी नहीं रखते तो या तो domain name बहुत भेंगा मिल रहा होता है किसने book कर रखा होता है या मिली नहीं रहा होता तो इस वराद से उनको दूसरे options पर जाना पड़ता है दूसरा social media बहुत ज़्यादा important role play करता है because अगर youtube channel पर traffic आ रहा है तो social media पर भी जाना चाहिए तो कोशिश कीजिए कि जो नाम youtube channel पर मिल रहा है वो आपके social media के जो urls हैं वो भी उसी नाम से हो तो लोग आपकी जो branding है वो एक जैसी होगी और लोग उस पे बहुत ज़्यादा easy रहेगा लोगों के लिए तो दोस्तों वो भी आप name checker या name check.com से देख सकते हो तो दोस्तों इसके साथ साथ अपने CA को भी approach कर लेना ताकि कल को आपकी company channel मान लीजिए बहुत जादा मशूर होता है famous हो जाता है तो आप शुरबात में क्या उसको आपका trademark मिल रहा है register हो रहा है या नहीं हो रहा कल को आपने बहुत महनत कर ली और आगे चल के जब आप उसको global level पे लेकर जाना चाहते हो तो trademark में दिक्कत आ रही है registration में दिक्कत आ रही है तो CA के भी आप अपने help ले लेना दोस्तों ये जो point है इसको बहुत ध्यान रखना because ये आपकी आगे चल के growth को या तो restrict कर देगा या बहुत तेजी साब को grow करेगा तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ 7th point जो कि आपने इन पहले के 6 point से समझा होगा और अब ये उसका निचोड है कि नाम बहुत ही easy रखना easy to remember बोलने में असान हो ये चीज का जरूर ध्यान रखना because जो चीज जितनी ज़्यादा लोगों ध्यान रह जाती है attract करती है easy to बोलने में बहुत ज़्यादा असान होती है तो वो mouth of word भी बहुत easy से होता है और इस पे public भी क्या कहते है बहुत अच्छे से respond करती है searchiness भी बहुत अच्छे से respond करते है तो दोस्तों ये वो 7 points हैं कि YouTube channel का नाम decide करने के वक्त आपको ध्यान रखना है उमीद करता हूँ आप इनको follow करोगे और इनसे आपको फायदा मिलेगा जब आप SEO शुरू करते हूँ किसी वेबसाइट का जो सबसे पहली चीज है और सबसे important है जो आपके long term run में आपको help करेगी और इसी के उपर सारा SEO base है वो है जो आज हम topic बात कर रहे हैं वो topic है keyword research दोस्तों सबसे important है keyword research अगर इसमें दो तरीके से आप keyword research कर सकते हो एक है offline keyword research और एक है online keyword research अब keyword क्या है keyword दोस्तों देखिए एक word है या एक phrase है जिससे आपकी जो website में content होता है वो relate करता है और keyword ही लोग या कोई phrase ही search करते है किसी भी search engine के ऊपर ठीक है तो आपको SEO शुरू करने से पहले सबसे पहले अपने जो keywords आप अपनी website में use करोगे उन keywords का आपको अच्छे से research करना है और offline keyword research कैसे करोगे online keyword research कैसे करोगे वो मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ अब keyword research हमें क्यों करने है इसे हमें पता रगता है कि search volume क्या है इस keyword के ओपर इस पर competition कितना है low है high है medium है long tail keywords अगर आपको चूज करने है short tail keyword चूज करने है तो वो आप देख सकते हो then आप तभी जब आपके पास होता है कि मेरी ये website है और इस website के लिए में 10 keyword 20 keyword, 50 keyword या 100 keyword और ज्यादा keywords में target करना चाहता हूँ तो जब वो keywords की filtered list आपके पास होगी तभी आप अपनी website पे pages decide कर पाऊगे कितने page मिरे को बनाने पड़ेंगे अगर मिरे को इस level पे ऐस्यो करना है इतनी keywords पे ऐस्यो करना है या आप अपने website का structuring जो होती है URLs जो होते हैं वो according to जिस page पे आप कौन-कौन से keyword रखने वाले हो उसके हिसाब से देखोगे plus content भी आपके उस page का उस हिसाब से होना चाहिए जिसाब से आपके keywords हो वो relevant होना चाहिए ऐसे metas भी आपके titles भी सब चीजे base है चाहिए offline है चाहिए online है सब तभी relate करेंगी तभी results देंगी जब आप एक अच्छा keyword analysis करोगे और उससे आपको बहुत फायता होगा आपके SEO के अंदर तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि offline keyword research कैसे करनी है अब दोस्तो offline keyword research क्या होती है कि इसमें आपको बैठना है आप एक digital marketing specialist हो तो आपको सोचना है brainstorming करनी है कि कौन कौन से search terms आपके business के लिए use हो रही है या हो सकती है क्योंकि आप भी इतना उसके उपर research कर रहे हैं तो आपको भी एक idea होगा ठीक है लोग क्या search करते हैं या लोग क्या search कर सकते हैं ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए तो आप जैसे for example आप लेगे हमारी digital marketing agency है हम services भी provide करते हैं तो हमारी website है media.com तो मैं उसी के हिसाब से keywords बगरा देखू हूँ मा तो मेरे दमाग में भी एक idea होगा कि इस तरीके से तो लोग search करते ही है या मैं अगर ले menu तो मैं इसे search करूँगा ठीक है तो अब हमें क्या करना है दोस्तों ये मैंने key points इसलिए बनाए हैं और बहुत सारे references भी लिए हैं कि चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आए और इन चीज़ों का फ्यूचर में इस्तमाल कर सको तो अब होता है कि आप offline के अंदर अपने colleagues के संग भी discuss कर सकते हो जिनको इस चीज़ की knowledge हो आप अपने दोस्तों से discuss कर सकते हो एक general topic के बारे में कि वो general अगर इस चीज़ के बारे में सर्च करें तो क्या सर्च करेंगे आपको टांस पता लगेंगे कि इंसान क्या सोच सकता है ठीक है अपने टीम से स्टाफ से आप बात कर सकते हो वो बहुत अच्छा आपको input देंगे आप सबसे बेस्ट होते हैं अब एक example ले लिजे कि हम इंडस्ट्री से हैं अब हमें तो लगता है कि managed IT services यह जो अपकी keyword देख रहे हो कि यह keyword बहुत जादा सर्च होता होगा लोग इसको ढूंडते होंगे बड़ क्योंकि हम इंडस्ट्री से हैं हमारे लिए बहुत common keyword हो सकता है बड़ जो हमारे इंडस्ट्री से नहीं है वो relate नहीं करते हो एक layman है और वो किसी भी इंडस्ट्री से हो सकते हैं वो ज़्यादा पड़े लिखे भी हो सकते हैं कम पड़े लिखे भी हो सकते हैं उनको इस particular चीज़ की ज़्यादा knowledge ना हो या हो भी सकती है तो हो सकता है वो managed IT services ना ढूण रहे हो सर्स्टम्स में उनकी सर्स्टम्स जनरली हो IT solution outsource provider तो हम हो सकता है कुछ और सोच रहे हो और जनरली जो सर्च हो रहा है वो अलग तरीके से हो रहा हो तो offline keyword research भी करना जरूरी है और उससे आप अपनी एक list बना सकते हो keywords की effective keywords की आप एक list बना सकते हो अब दोस्तों second होता है online keyword research लेकि online keyword research के बारे में जब हम बात करते हैं तो हमारे पास बहुत सारे free और paid online keyword research tools होते है तो अब इसमें से कुछ tools और इनके बारे में मैं आपको बताउँगा अब फाइदा क्या है online keyword research का हमें पता लगता है कि volume क्या है और क्यूरीज का गिम्रीज का Scholars और upcoming trends हमें पता लगते है related search मतलब हमारे जो हम सोच रहे हैं उससे related और क्या सर्चिस है उसे डरेटेड से कीवर्ड में पता लगते हैं कि इस पॉटिकुलर कीवर्ड पर इस शेहर में जाधा सर्च होती है या इस शेहर में कर अँछियाता लगता सी ना। इस न Nós चार्च उपता लगता है। जैसे कि Google Keyword Planner अब हम यहाँ पर जाते हैं अब मैं आपको दिखाता हूँ यह है हमारा Google Keyword Planner यह मैंने कुछ tabs open कर लिए जिससे कि मैं आपको show कर सकूँ जब आप अपने Google Ads account में जाओगे अगर आपने Google Ads account बना रखा है नहीं बनाया तो हमारे tutorial में इसका हमारे channel में tutorial दे रखा है आप Google Ads account बना सकते हो और आपको 2000 रुपे का credit भी मिलेगा आप 2000 रुपे यूज़ कर सकते हो अपने paid ads में वो tutorial से आप सीख सकते हो तो Google Ads account अगर आपका है या आप बनाओगे तो उसमें फिर आपको tools and settings में जब आप जाओगे तो यहाँ पर keyword planner पर आपको जाओगे तब इस तरीके से आपके सामने Google keyword planner open हो जाएगा आप दोस्तों यहाँ से आप search कर सकते हो आप Google keyword planner का use कैसे करना है इसका tutorial भी हमारे channel में हम हाँ से आप पूरा सीख सकते हो किस तरीक से Google keyword planner का इस्तमाल करोगे आप अपनी keywords को ढूंडने में search करने में तो इस तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पर आपको keyword डालोगे हमने डाला like digital marketing agency हमने keyword डाला अब इसको हमने search करा अब search करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर इस जिन हमें month wise भी बता दिया searches और उसके related data यहाँ पर उसने हमें यह medium priority keyword है high competition keyword है या low competition keyword है हाँ पर यह दिखा दिये इसके monthly average searches दिखा दिये PPC के लिए paid दिखा दिये तो इस तरीके से आप Google keyword planner का बहुत अच्छा use कर सकते हो और long term आपको बहुत फैदा होगा ऐसे ही दोस्तो Google keyword planner के साथ साथ Google trends दोस्तो Google keyword planner आपको अधी के बारे में बता रहा है बट जो Google trends है trends.google.com पर आप जाओगे login आप करोगे हाँ पर अपनी mail id से gmail में id से login कर सकते हो यहाँ पर आप कोई keyword डालते हो तो उसका trend दिखाता है कि इंडिया के अंदर या किसी भी country के अंदर इस particular keyword को लेके कितने searches हैं क्या trend चल रहा है ठीक है और यह देखे area city wise country wise भी दिखा रहा है आपको तो इस तरीके से trend जानना किसी भी चीज का भहुत जोरी भी होता है कि पहले इसको लोग कितनाX करते थे आप कितना कर रहा है है इसका trend बढ़ रहा है घटण रहा है ठीक है आप महीनों के हिसाफ से सालों के हिसाफ से देख सकते हो डेख सकते हो web searchे यह में wow ाइद तो ओगल trend भी उतना ही important tool है जितना important गूगल keyword research है Google keyword planner है तो यह हो गए आपके दो टूल जो totally free of cost है फिर आता है Google auto complete अब जब आप अपना content बनाते हो या कोई keyword search करते हो तो उससे related keywords आप Google auto complete का मतलब हो गया कि जैसे हम यहां गए आप यहां पर Google पर कुछ भी type करते हो कोई भी customer आता है यहीं सर्च करता है ना तो कई वार यह customer को idea होता है कि यहां पर मैंने को यह keyword search करना है वर उस customer को उससे related भी keyword जहां पर दिखते हैं इसको Google auto complete auto search भी कहते हैं तो यहां से आपको related keywords का बहुत आपको मतलब idea मिलेगा और इस idea से आपको पता लगेगा इस तरीके की keyword से भी आपका searches आते हैं लोग ढूंते हैं तो इनको भी आप अपनी keyword list में include कर सकते हो उसके साथ साथ दोस्तों देखें टूल्स और platforms हैं जैसे कि आपका same rush तो ठीक है तो यहां पर आएं अब same rush के अंदर हम आते हैं यहां पर आप आएं यह सेम rush की website है यह worldwide बहुत ही मतलब अच्छा टूल है इसके थूँ आप अगर SEO कर रहे हो आप marketing कर रहे हो तो यहां का free trial भी आप यहां पर देख सकते हो इसके थूँ आप पता लगा सकते हो कि क्या trend चल रहा है इन keywords के ओपर कितने इसके ओपर searches आते हैं तो यहां पर भी आप देख सकते हो कि किस तरीके से आप बहुत सारे जो आपके competitors हैं उन वह कौन से keywords यूज़ कर रहे हैं और उन keywords के volumes, density, competition मतलब यह आपको इतने सारे stats आप यहां पर देख सकते हो अगर आप किसी keyword को और किसी website को भी आप आप देखना चाहो तो हर चीज़ आप इन पेट टूल्स के थूँ देख सकते हो और यह बहुत ही important vital role play करते हैं अगर आपको long term अच्छा SEO करना है आपको online अपनी presence बनानी है तो यह आपको पूरी तरह guide करता है help करता है stats देता है ठीक है इसी तरीके से एक और है वो है आपका HRF ठीक है यह भी आपको free trial भी देता है तो कोई भी चाहिए आपको और सेमरैस कर रहे हैं चाहिए ये, आपको यूज़ कर रहे हैं चरय या इसके अलावा आप और भी पेट टूल साते हैं वो यूज़ कर रहे हैं तो आपको free trial भी देते हैं उस free trial के दोरान आपको पता लग जाएगा कि कौन सा टूल या प्लैटफॉर्म आपके लिए ज़्यादा यूसफुल है आपको ज़्यादा पसंद आ रहा है आपके लिए ज़्यादा यूजर फ्रेंडली है तो उसके थुरू आप अपना SEO, अपना पेड प्रोमोशन हर चीज आप वहां से पता लगा सकते हो दोस्तों अगर सही से keyword research करोगे proper keyword research करके एक list बनाओगे filter list बनाओगे आप सोच नहीं सकते amazing results आएंगे amazing results आएंगे क्यों क्योंकि अगर आपने इतनी भेहनत करी और आपने फिर एक keyword की list बनाई और उसको use करके आपने on page करा अच्छे से और off page करा अच्छे से तो आपके result जल्दी भी आएंगे और आपका जो result के साथ साथ जो progress है वो भी बहुत तेजी से होगी तो ये था हमारा keyword research कैसे करें तो अगर हमें SEO करना है तो meta tags के बिन SEO हो ही नहीं सकता क्योंकि ये बहुत जादा important role play करते हैं SEO के अंदर तो meta tags क्या है meta tags के अंदर अब majorly दो चीज़े आती हैं जो है आपका title tag and description tag keyword tags होते थे बड़ उसका आपको use नहीं है तो अब Google के जो नए updates है उनके लिए उनके accordingly meta tags में आपका description tag और title tag है ये ही सबसे important role play करते हैं तो ये मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से दिखते हैं और ये कहां use होते हैं हर page को आपको अगर define करना है बताना है दिखाना है तो जैसे कि मैंने यहां क्लिक करा ठीक है तो जब भी हम Google पर कोई कुछ search करता है जैसे कि किसी ने search करा ये कोई term search करी तो यहां पर एक result आया तो यह जो ऊपर आप देख रहे हो सब्सक्राइब करते हैं आपको सही से इंडेक्स कर पाएगा और रिजल्ट्स को मैच करके आपका भी search में ranking लेकर आएगा ठीक है आपकी website भी लाएगा तो यह कहां पर किस तरीक से लगाया जाता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूं इसको हम बंद करते हैं आप जैसे कि हमारी ये website है media.com ठीक है तो किसी भी website का title या description आपको देखना है तो यह जो मेरा home page है उस पर मैंने जब right click कर और यहां पर view page source पर क्लिक करा तो मैं यहां पर आया ठीक है तो यह मैंने title डाला है इस page का तो अब जैसे हम यहां पर गए इस page में मैं करसर लेका जा रहा हूं देखिए हां पर आगे digital marketing company in Delhi internet marketing service in Delhi तो जो हमने यहां पर डाला था title में वो मेरे उस में शो हो रहा है अब यहां पर देखिए अब matter description अब description में आ रहा है और वो relevant होने चाहिए और description में आपको अपनी company की usp's या offers या फिर आपको कुछ keywords का use करना है तो जो टाइटल होता है वो जनरली पचास से सतर करेक्टर तक का हो सकता है और जो description है वो आपकी डिर्ट सो दोसो करेक्टर्स तक की हो सकती तो इस चीज़ों का आपको जरूर ध्यान रखना ठीक है तो यह description है अब आप यहां पर देख सकते हो जब कोई media भाई को सर्च करा जैसे गुगल पर तो यहां पर देखे यहां पर जो यह आ रहा है यह यह हमारी description है ठीक है तो हर पेज के अपने description होते है black social media का भी मेरा e page है website अब website के अंदर हम आये यह मेरा web site मेरा website में social media का page है सर्विसेज के अंदर शोसल मीडिया का पेज है तो इसके जब मैं यह आप टाइटल देखे इस पेज का टाइटल अलग डाला हुआ हमने शोसल मीडिया मार्केटिंग सर्विस इंदेली इसका भी जब हमने सोस्स देखा सरा टैटल डिस्क्रिप्शन देखा बैकेंड में तो आप जैसे जो हमने description में डाला होगा वो आप यहाँ पर देख सकते हैं social media के description में आएगा तो हर page को सही से title देना है सही से description देना है क्योंकि वो search engine को users को बस सही information देता है relevant information देता है कहा हमारा काम क्या है हम क्या कर रहे हैं क्या offer कर रहे हैं तो इस तरीके से matter tag important है search engine के लिए भी users के लिए और आपकी website के लिए भी सबसे पहले मैं आपको एक दो example देखें बता रहा हूं कि जैसे यह एक blog है ठीक है अब website हो blog हो बड़ उसके अंदर किन बातों का भ्यान रखोगे सबसे पहले आपका जो content होता है website में उसमें जो आपकी heading होनी चाहिए ठीक है जैसे आप यह heading देख रहे हो यह बहुत effective होनी चाहिए ठीक है आपका जो content जो लिखा जा रहा है वो पढ़ने में बहुत clear होना चाहिए ठीक है कि easily पढ़ा जा सके readable होना चाहिए उसके अलाबा आपका जो content है वो keyword targeted content होना चाहिए क्योंकि आप जो भी content लिख रहे हैं और जो भी आप titles बना रहे हैं तो उससे related content है तो जो keyword आप SEO में use करेंगे वो keyword जरूर आपके उस particular page पे या content में होना चाहिए ठीक है और दोस्तों जब हम बात करते हैं keyword की तो आज की date में because content को बहुत ज्यादा value दी जा रही है तो एक page पे कम से कम आपका 800,000,000 words से लेके और जितना भी आपके पास अच्छा content available है उतना एक page भी होना चाहिए ठीक है जितना maximum कर सकते हो बड़ मिनिमम है कि 800,000, 1200 keyword मतलब जो words है इतने का तो आपका content page पे होना ही चाहिए इसके ऊपर हो तो बहुत अच्छा अब दोस्तों सबसे ज़्यादा confusion यह रहती है कि keyword density क्या है कि मतलब अगर हम for example 1000 words का content लिख रहे हैं ठीक है एक page पे तो उसमें हम कितने keywords डाल सकते हैं तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगों को confusion है तो इसका एक बहुत easy formula है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो ठीक है हमने आपके लिए लग से निकाला है अब यहाँ पर क्या आ रहा है 15 का मतलब है 15 keywords divided by 500 words into 100 तो निकलके आया है 0.03 into 100 ठीक है यह निकलके आया है डिवाइट करके 0.03 into 100 तो आप दोस्तों यह 3% निकल 2 है दोस्तों वरना 1-2% से लेके maximum 3% की keyword density होने चीए इसका मतलब है कि 100 word का अगर आपका content है तो उसमें 1-2 या 3 maximum keywords होने चीए और वो भी यह नहीं कि आप similar keyword use कर दीजिए जैसे मैं आपको example दिखाता हूं हम Google में search करते है like हमने search करा digital marketing course in Delhi ठीक है अब यह keyword हमने use करा अब हमारा काम यह है बट ऐसा नहीं कि अगर हमारा 1200 word का content है तो उसमें यह keyword हम 2-3 बार use करेंगे करना similar type में जिसमें हमने LSI keywords क्या हो जें उसका tutorial भी दे रखा है अपने SEO के अंदर वो भी आप देख सको तुमारे separate tutorial है तो जैसे कि हम यहाँ पर आए और यहाँ पर देखिए अब digital marketing course in south Delhi, digital marketing course in janakpuri, digital marketing course in noida, या digital marketing course institute in Delhi तो यह similar keywords होते हैं जो की हमें Google suggest करता है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ और बहुत सारे आ रहे हैं तो इस तरीके से आप अब यहाँ पर हम for example वो हटा देते हैं area ठीक है digital marketing course हमने डाला ठीक है अब इससे related और और आ जाएंगे best digital marketing course आ जाएगा ठीक है digital marketing institute भी आ जाएगा तो इस तरीके से आपको उससे मिलते जुलते और relevant keywords को use करना है content के अंदर ठीक है तो इसमें keyword density का ध्यान रखो आप keywords भी similar आप keywords का टूल का इस्तमाल कर सकते हो और auto suggest tool का इस्तमाल कर सकते हो या गूगल suggest होता है मैंने हैं डाले digital marketing course अब यहां पर या रहे है ना अपने आप ही तो इसको auto adjust या गूगल suggest कहते हैं तो यहां से भी आप keywords का आईडिया ले सकते हो या फिर आप Google keyword planner free keyword planner उसका भी आईडिया ले सकते हो तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है उसके अलावा दोस्तों जो आपका content होता है अब जैसे आपको content है ठीक है तो आप उस content को अगर social media sharing आप चाहो लोगों को कि मतलब आप content लोग शेयर कर सकें आपके page से अगर उनको अच्छा लगता है तो वह आप आज कल social media sharing रख सकते हो ठीक है अब आप देखिए दोस्तों जो आपका content होता है जैसे for example हमें एक website के example ले लेते हैं जैसे यह एक website है ठीक है तो यहां पर हमारी वेबसाइट है इसके अंदर देखिए इसकी जो आप clarity देख रहे हैं चैन के words हैं जो हमने title दे रखे हैं इसका content देखें डिजाइन देखिए तो इस तरीके से website बहुत clean हो को नीचे देखिए हमने बिल्कुत separate separate headings दे रखी हैं ठीक है अब यही website मैं mobile के size में करता हूं जिसको हम responsive कहते हैं दोस्तों ठीक है mobile का जो साइज होता है अब mobile के हिसाब से देखिए सारा इस्ट हो गया ठीक है तो इस तरीके से इसको responsive website कहते हैं तो आपका content जब mobile पे ठीक है कोई देख रहा हो तो वह भी बिल्कुल clear दिखना चाहिए उसको राइट यह लेफ्ट यह एनलाज ना करना पड़े तो mobile में भी content की उतन जो 100 keywords होते हैं ठीक है जो 100 words होते हैं sorry ठीक है 100 words में ही आपके keyword होने चाहिए एक या दो ठीक है यह आपके suggestion है जनरली लोग इस तरीके से apply करते हैं और यह आपको benefit भी देगा ठीक है अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यह हमारा content है अब content में यहाँ पर कुछ आप keywords द मैं किसी और page में जाओंगा जहां पर मेरे को इससे related relevant content मिलेगा तो उसको internal linking कहते हैं जो website के अंदर ही link दिया जाता है कि और content में जाएं और उसको उससे related और चीज़ें और material मिले ठीक है और अगर मैं यहाँ पर click करता हूं और मैं किसी और website पर redirect हो जाता हूं तो उसको outbound य ठीक है यह content वैसा मिला तो यह भी बहुत ज़रूरी होता है हर page पर आपका होना चाहिए और उससे customer बिल्कुल सही उस जवाब जानना चाहता हूं तो उससे related मैं उस और page पर और भैतर information हो बहाँ पर अगर मेरे को भीजा जा रहा है और मैं को content अच्छा लगता है तो मैं और आपके pages में relevant related images जरूर होनी चाहिए क्योंकि images से लोग attract होते हैं रुकते हैं और अगर images आपके content को support करती हैं relate करती हैं तो लोग और ज्यादा उसको देखते हैं attract होते हैं प्लस images को भी keyword दीजें मतलब all tag दीजें को images को Google track नहीं करता है उसको आप अगर नाम देते हो all tag देत optimization और यह भी on page का एक part होता है ठीक है image optimization तो Google उस नाम को पढ़ता है वो image भी फिर Google search में आना शुरू हो जाती है ठीक है रखिए और उनके accordingly time to time changes है उनको apply कीजिए तो content हमेशा से कहीं था है और रहेगा content पर जो जो मैं आपको बाते बताईए अगर इनका ध्यान शुरुवात से रखोगे तो आपको बहुत help मिलेगी on page optimization में और आपकी SEO की ranking भी भैतर होगी तो style and structure क्या है और वो जरूरी क्यों है तो दोस्तों देखे style and structure of a website is one of the most important things in on page SEO तो style and structure क्या है जैसे कि मैं आपको एक example देता हूं कि जैसे कि यह हमारी website है तो हमारी website के अंदर जो navigation होता है जैसे ही जो हमारे top में जो हम navigation के अंदर हमारे यह जो tabs आ रहे हैं इनको हम parent tabs कहते हैं तो यह सबसे important होता है जो parent tabs होते हैं वो पताते हैं कि इस website के अंदर कौन-कौन से sections है तो उन parent tabs के अंदर अगर जैसे आप यह देख रहे हैं यह इनके child tabs होते हैं तो यह parent और child का एक सिलसिला है कि मतलब एक main page services का जो parent tab है उसके अंदर फिर कौन-कौन से services हैं उसके हमार पर सब टैब्स चाइल टैब्स हैं और इसके अंदर भी अगर कोई सब services हैं सब categories हैं तो वो इसके अंदर आएंगे तो वो किस तरीके से होता है जनरली एक structure जैसे कि मैंने कुछ screen shots लिए तो कोई भी designer या कोई भी person जो यह कर रहा है तो वो side के analysis या on page यह दो उसके अंदर supporting pages यह sub categories हैं कि नहीं तो parent page tabs और child pages हैं कि नहीं है ठीक है आपको एक और इसी तरीके से दिखाता हूं इस तरीके से आप structure देख सकते हो कि who we are के अंदर आ रहे हैं उनके sub tabs restaurant के अंदर आ रहे हैं तो हर एक page का एक sub page होता है जो कि उसको support करता है और उसमें content क्यों कि जितने pages और sub pages होंगे उतने ही आप अच्छे से content उससे related content उससे related keywords और उससे related URL आप maintain कर पाऊगे ठीक है तो इस तरीके से यह structures आपको देखने होते हैं style and structure आपको शुरुआत में देखना होता है तो जैसे हमारी website में main tabs हो गए यह उसके sub tabs हो गए ऐसे आप इसमें अगर आप further देखना चाहें तो हम जैसे flip card में आए अब flip card के हम home page पे चलते हैं अब flip card के home page पे हम आए यहाँ पर देखिए यह इसका आ गया parent tab, parent tab के अंदर आ गया इसका यह child tab, computer accessories और इसे बहुत सारे हैं ठीक है तो यह जितने भी आप bold tabs देख रहे हो, mobile, mobile accessories, laptops, desktop यह सारे इसके जो main parent tab है electronics उसके child tabs है तो computer accessories में भी इसके sub tabs हैं ठीक है तो मतलब children के भी children तो वो हो गए external hard disk, pen drives, laptops यह इसके sub tabs हो गए तो generally किसी भी website के अंदर तीन या चार level से उपर आप pages के structure मत रखेगा मतलब एक तो home page हो गया, उसमें फिर main page हो गया, उसके अंदर फिर आपका तीसरा level हो गया और चौप्था level हो गया यह तो इससे आपका जो search engine होता है, चाहिए Google है या हो और भी search engines है, उनको भी easy रहता है आपके pages को ढूमना, समझना, navigate करना, ठीक है और ऐसे ही users को भी, users भी ज़्यादा confused नहीं होते हैं अगर उनको clearly main tab दिखता है उसमें फिर उसको जिस भी sub tab में जाना होता है वहाँ जाता है फिर उसको अगर और भी उसके अंदर requirement है तो उसके multiple tabs में चला जाता है, ठीक है तो यह user friendly भी रहता है और यह search engine friendly भी रहता है तो style और structure अगर सही है तो आप सही से सारे content, keywords और URL भी कर पाऊगे तो जो idle है वो यही है दो से तीन या चार tabs से उपर आपको नहीं रखने ठीक है और site map अब जब आपके इतने सारे tabs होते हैं तो site map भी बहुत ज़रूरी होता है आप देख सकते हैं ऐसे main categories आ गए box, books के अंदर सारे आ गए home decor main category आ गए main tab उसके सब tabs आ गए तो इस तरीके से और फिर यहां पर उनके links भी है जब click करेंगे तो महाँ पर चले जाएंगे तो इस तरीके से आपको अपनी website का जो style और structure maintain करना है तो शुरुबात से ध्यान रखिए जब आप SEO करें on page करने से पहले उसका style structure proper check कर लें क्योंकि अगर उसमें कोई कमी है तो उसको सही करवाए एस पर जो market standards होते हैं इससे आपको long term में बहुत जादा benefit होगा और on page SEO में यह आपको बहुत जादा help करेगा यह बहुत ही important role play करता है breadcrumb navigation SEO में क्या होता है तो इसका मैं आपको example दिखा के समझाता हूँ आपको easily समझ में आ जाएगा जैसे आपने किसी भी website में जैसे हम flip card के example लेते हैं flip card में मैं electronics के अंदर computer accessories में गया pen drives में गया तो आप समझो में website में गया electronics फिर computer storage pen drives तो इतने सारे pages या के थ्रू हम होकर गए तो जब हम finally page पर आये तो वहां पर आप देख सकते हो कि मैं home page से computer storage और pen drives में गया तो अगर आपने हर page को एक सही से breadgram navigation आपका proper है तो search engine के लिए इतना easy होता है इसको read करना और इससे आपके जो SEO को बहुत benefit मिलता है क्योंकि search engine से easily किसी चीज को read कर पाएगा उसको सही से पता लगेगा कि कौन से page में कौन सी चीज कहां पर रखी हुई है तो उसको easily fetch कर पाएगा तो यह users के लिए भी बहुत friendly रहता है कि अब जैसे pen drives के में इदर page पे हूँ अब मैं जैसे computers पे यहां पर click करता हूँ तो मैं वहां पर चला जाओंगा ठीक है अब मैं यहां पर आ गया ठीक है तो मेरे को बार-बार दुबारा से menu में जाने के जरुवत नहीं है उन चीजों में जाने की जरुवत नहीं है तो आपने जैसे की देखा अब मैं electronics, computer, accessories और pen drive से में इनक्लिक करा तो यह फायदा होता है सही से breadcrumb हर पेज पर अगर आपका navigation सही से हो रखा है तो इसका यह बहुत जादा benefit होता है easily readable होता है अब यह search engine में कोई जब search कर रहा है तो इसको क्या benefit होगा आप देख रहा हूं अब गूगल में मैंने generally क्या search करा pen drive 16GB तो डाला ना मैंने flip card डाला ना मैंने कुछ डाला जब मैंने यह search करा तो यहां पर क्योंकि इसका SEO अच्छे से हो रखा है और इसका जो breadcrumb है वो भी सही है तो अपने आप ही देखो SEO में भी top पे आ रहा है SEO में flip card.com computer storage pen drive यह है breadcrumb तो यहां पर और देखो website में भी यह breadcrumb है तो home computer storage pen drive अगर आप सही से pages को नाम दोगे navigation दोगे सही जवा content रखोगे तो search में कितना फायदा होता है अब Google में generally मैंने search करा pen drive 16GB और SEO में top में वही same page आ रहा है जो page मैंने यहां पर website में जाके खोला था तो breadcrumb क्या है कैसे use करना है कैसे दिखता है यह मैंने आपको दिखाया website में भी और search engine में भी तो इसका सही से अपनी website में इस्तमाल कीजिएगा और on page SEO में यह one of the most important चीज है तो anchor text का भी बहुत vital role है अब anchor text है क्या अब जैसे कि मैं अपनी website में जाता हूँ एक example देखे आपको एक दिखे बतावा मैं अपनी website के अंदर आया अब यहां पर आप देख सकते हो कुछ content लिखा हुआ है मेरी website में आप उस content में है contact us लिखा है और यहां पर want to promote your business तो यहां पर इसको हमने एक hyper link दे रखा है अब यहां पर आप देखे मैं करसर लेके जा रहा हूँ और नीचे यहां पर link आ रहा है media.com slash contact us अब जैसे मैं इस link को यहां click करूंगा ठीक है within website तो यह मेरे को contact us के page पर लेकर गया ठीक है तो कि जो हमने हाँ पर anchor text लगाया था और यह जो हमने हाँ पर content डाला था या इसको आप keyword भी कह सकते हो तो जो search engine है वो इसको as a keyword भी मानता है ठीक है और यह बहुत important होता है आप कोई किसी की website में कुछ पढ़ रहा है और उससे related or information आप बताना चाहते हो और उसको सही page पर लेकर जाना चाहते हो उससे related information पर तो वहाँ पर आप उसको वह particular चीज लिखके दीजिए कि आप कहां लेकर जा रहे हो for more information और फिर वहाँ पर उसको पता है मैं कहां land करूंगा तो सही page पर land करेगा तो इससे एक तो आपकी website के अंदर ही multiple pages पर जाएगा आपकी website पर जाधा दिर र एक और example लेते हैं अब जैसे हम किसी ब्लॉग में गए अब जैसे यह ब्लॉग है हम इस ब्लॉग में गए तो यह हम ब्लॉग पढ़ रहे हैं मैंने एक्स के बारे में पढ़ा है ठीक है आप मैं देख रहा हूँ एडिशनली एक्स योक्स कंटेंड यह दो जो element है यह एक य जाहूं इसके बारे में मैं मैं क्योरै सिटि ह Jonah मैं जानों तो सःएं तो मैं क्लिक करार्मा एब में हम इंप क्लिक करूंस इसी विश्यार कहा है व्यक्राया प्रिया गया और उसके उपर भी एक पुरा ब्लोग है आप देख सकते हो अब उसके बारे में भी मैं पढ़ूँगा उसके benefits पढ़ूँगा क्या benefits है ठीक है तो इस तरीके से हुआ क्या कि अगर आप सही anchor text सही जगा use करोगे तो आपको as a keyword भी benefit मिल रहा है आपकी website के other pages पे जाके आपका user और information ले पा रहा है जाधा time spend कर रहा है तो देखिए एक anchor text अगर सही से आप अपनी website के content में use करोगे तो उसके आपको multiple benefits मिलेंगे तो anchor text का जरूर स्तमाल किजिए content में ठीक है आपको बहुत help होगी on page SEO में और आपका SEO में ranking भी बहुत तेजी से बढ़ेगा तो on page heading का है किसी भी page के अंदर content होता है ठीक है heading होती है sub heading होती है तो उन heading sub heading को हमें search engines को कैसे पता लगेगा क्योंकि वो हमारी भाषा नहीं समझते जो हम लिख रहे हैं तो उसके लिए उस protocols है तो यह जैसे हमने on page heading क्या है और कैसे हम उसको define कर सकते है अब जैसे यह एक blog की website है तो यहाँ पर मैं एक particular blog के page पे हूँ तो जो blog का जो main जो title है the 12 best foods to eat in the morning इसको हमें h1 tag देना है because सबसे important है यह इसको हम highlight करना चाहते है और यह read भी हो और as a keyword भी इसका use हो because जो h1 tag होते है जो tags होते है वो as a keyword role play करते है एक website में और एक search engine में ठीक है तो जो सबसे important information है वो आप अपने h1 tag में रखिए जो ही आप लोगों को बताना चाहते है जो सबसे important है उसके बाद आप जैसे नीचे आओगे यहाँ पर आप इसको h2 tag दे सकते हो ठीक है तो अलग-अलग आप tags subheadings को अलग-अलग tags दे सकते हो h2, h3 इस तरीके से एक और example लेते हैं एक और website में हम आए तो यहाँ पर देखे इसको हमने h1 tag दिया इसके नीचे फिर एक subheading है इसको हमने h2 tag दिया इस तरीके से आपको tags देने होंगे और फिर in tags का कैसे इस्तमाल होता है search engine उसको ऐसे keyword मानता है अभी मैंने एक sample भी निकाला है जैसे कि यह जो एक page है इस page में देखे इसको जो h1 tag दिया हुआ है यह जो a list apart इस particular जिसको सबसादा highlight करना चाहते है हम बताना चाहते है इसको हमने h1 tag देना है फिर about इसको हमने h2 tag दिया हुआ है और फिर हमने क्या बताना है for people who make websites इसको हमने h3 tag दिया हुआ है तो इसी तरीके से आपकी website में हो या blog में हो कहीं पर भी आपको उस particular page में जो main आप जो page उस बारे में है और उससे related जो main keywords है उनको आपको h1 tag में रखना है फिर उससे और जो related topics है subheadings है या और important keywords है उनको h2, h3 अलग-अलग tags में रखना है इससे क्या होता है ये तो page easy to understand होता है google search engines के लिए भी और users के लिए ठीक है और ये बहुत important है अगर आप सही से h1 tag का h2 tag से इस्तेमाल करोगे आपका content आपका data बहुत जल्दी crawl होगा index होगा easily search में आएगा तो इस तरीके से आप अपने हर page में आप on page heading का इस्तेमाल करें h1 tag का h2 tag सही से इस्तेमाल करें दोस्तों SEO में robots.txt काफी important role play करता है अब इसके फायदे क्या है और इसको किस तरीके से आप यूज कर सकते हो दोस्तों आपको पता है जब हम SEO करते हैं तो हम अपनी files को या अपने web pages को crawl कराते हैं google के through जिससे कि हमारे pages google पढ़े, देखे, index हो जाए और फिर वो अपने database में save हो जाए उनके और हमारी ranking और हमारे keywords और हमारे pages content हर चीज़ ग्रॉल हो जाए बट कई बार क्या होता है कुछ हैसे pages जिनको हम नहीं चाहते कि google crawl करे तो उसको कैसे disallow करना करवाना होता है तो यह हमारे हाथ में अब होगा कैसे देखिए for example हमारी website media.com ठीक है और एक website और है science software ठीक है अब हम आपको दिखाते हैं कि हमें check करना हो robots.tht तो कैसे science software पर गया और मैंने यहाँ पर slash लिखा robots.txt तो यहाँ पर पता लग जाएगा है यह pages है जिसमें से हमने यह वाला page admin वाला disallow कर रखा है हमने allow कर रखा है यह वाला page disallow कर रखा है यह और सारे media भाई में कई सारे allow कर रखे हैं वरना जो disallow होते वो आ जालाते हैं ठीक बग्चे ठावर लंगे लगा के जो बगाई डे ज्यंड वेजय को पेज का पात करनी मीँ जलो को सब्सक्राइए तो मैं नहीं चाहता हूँ कि गूगल करें गूगल तो मैंने क्या करना है यहां जाओंगा और डिसलाओ लिखोंगा डिसलाओ लिखने के बाद डैश के बाद यहां पर मैं अबाउट आस यह मैंने कर दिया यह कर दिया झाल ओर जितने भी पेज़ों को आपको ईलाओ यह डिसलाओ करने इसी तरीके से आपको पूरा फॉरमेट बनाना है और इस पाईल को सेव करके थीक आप अपने वद्धसाइट के सी पैनल में जाएंगे जो निफिस पैनल udah होता है cPanel तो ठीक नहीं तो अपने developer designer को बोली वो कर देंगे वह जाके file का जो मतलब जो files इला होता है file page होते है हमारे हमारी server में upload कर देंगे इस file को और जैसे upload करेंगे तो उसके बाद जो pages allowed है वह इस तो आप गूगल को भी देख सकते हो गूगल ने भी अपने लिए अपनी साइट में सब कर रखा है अगर को सर्च कर रहा है इस तरीके से आप भी देखो अलाओ हर एक पेज को आप देख सकते हो यहाँ पर ठीक है ऐसे ही Facebook ने भी कर रखा है आप देखिए ठीक है और से अलग-अलग सारग-सारग कर रखा है Facebook ने तो इस तरीके से दोस्तों Roberts.txt इतना important rule play करते हैं और यह जरूरी भी है एक SEO के person को इसे बारे पता होना चाहिए What is internal linking and what is external linking? For example, यह एक website है तो उस website के अंदर हम एक particular blog section में हैं तो उस blog section में हमने यहाँ पर एक blog है ethical hacking का उस ethical hacking के blog में जब हम उसको study कर रहा होता है तो उसको study करने के दोरान अगर वहाँ पर हमने कोई चीज पर internal link दे रखा और वहाँ पर click करता है link पर तो वहाँ पर website के redirect हो जाता है उस particular information पे क्योंकि यह internal linking जो है आपको एक limit में करनी होती है कि for example किसी particular चीज के बारे में आपने कोई जानकारी दी है और उससे specific आपने internal page का link दे दिए कि उसमें और detail information के लिए वह जा सके ठीक है plus उसके अलावा आपने website के homepage पे एक दो वह sections दे रखे है इंजहा जहां पर आप customer को लेकर जाना चाहते हो जहां पर उसको सही information या product मिले जो इसके बारे मां बताना चाहते हो तो इस तरीके से आप विजिन अपनी website और blog में जो content में जो आप links अपूट करते हो या अपनी website में pages में अपने website के ही दूसरे pages के जो link फूट करते हो उसको internal link के कह तो positive या सही interlinking कहते हैं जिससे आपको और आपके customer को दोनों को benefit मिलता है बट एक होती है external linking एक्सटरनल linking से पहले आपको internal linking के बारे में एक बात और पताऊंगा कि अगर आप हर page पे अपने other pages की links दे रहे हो ठीक है आप अपने blog में बहुत ज़्यादा internal links का use कर रहे हो चाया उसका use है नहीं है तो आपके अगर within website for example 100 pages की है और आपने हर page में वागी के 40-50 pages के इंटर links दे रखे हैं तो वो एक तरीके से spam है ठीक है और जो की एक सही practice नहीं होती तो internal linking जहां जबत हो जहां आपको customer को सही जगा पर पहुंचाना हो या जिस particular चीज़ को आपको specifically show करना हो उसी page का interlink link आपको other pages पे या blogs मेगरा में देना है unnecessary आपको interlinking नहीं करने तो कोई भी ची external link क्या होता है कि for example कोई website है और किसी website में हमने किसी दूसरी website का link दे दिया है वो हमें वहाँ पर को information के लिए भेजना है किसी को या वहाँ पर से हम चाहते हैं अब बहुत सारी चीज़ों में आप देखिए affiliate websites के अंदर क्या होता है वहाँ पर जो links होते हैं वह external links होते हैं कि इसने blog पड़ा, hosting के बारे में उसने click करा उस लिए वो गोडड़ी की website पर चला गया तो वह एक external link है ठीक है तो दोस्तों external link अपनी website से किसी और की website पर भेजने के लिए होते हैं internal link within हमारी website के pages के अंदर के लिए होते हैं तो यह बहुत simple पंडा है इस वहाँ हमेशा धान अधिने marketing और एक होता है backlink creation तो सबी चीजे चाहे वह article submission है आपका blog submission है चाहे वह forum posting है चाहे वह business listing है चाहे वह bookmarking है चाहे वह आपका social bookmarking है image submissions है कुछ भी होगा उन सब का मकसद एक ही होता है हमें अच्छे से अच्छा backlink create करना ठीक है हमारी website के अच्छे से अच्छा backlink provide क करना मैं आपको बताना चाहूंगा जैसे यह do follow जो backlink है यह इस तरीके के नॉर्मल आपकी website का backlink होगा जो कि किसी भी website में अगर आपने backlink बनाया तो वहाँ पर होगा और अगर कोई website है हमें backlink तो हमारा भापर है बढ़ो no follow backlink है तो यहां पर इस तरीके से URL के पीच में य return देख सकते हैं तो होता है अगर no follow backlink है तो वह crawl नहीं होगा उसका हमारे को कोई benefit नहीं होगा मैनत करने के पावजूद भी और do follow जो link है वह crawl होगा और इसका backlink हमारे में count होगा और इसके हमारी ranking में हमें फायदा मिलता है और हमारी ranking increase होती है तो इसलिए do follow backlinks भी बनाए ज सब्सक्राइब होती है तो इन बातों होगा आपको हमेशे ध्यान रखना है और दोस्तों इसके अलावा मैं आपको एक दो चीज़ा और दिखाना चाहता हूं अब जैसे के यहाँ पर आप देख सकते हैं Wikipedia एक मैं आपको एजामपल दे रहा हूँ Wikipedia का आप यह Wikipedia में Flipkart का पेज है ठीक है तो अब यहाँ पर हम हमने जो Ctrl-U करके इसका पेज का Source Code निकाला और यहाँ पर हमने डाला Follow ठीक है तो Follow जब हमने डाला तो आप यहाँ पर देख सकते हैं No Follow का Backlink है तो Wikipedia ने भी जो Flipkart है उसको No Follow का Backlink दे रखा है ठीक है तो ऐसा आप ज़रूरी नहीं है कि अब यहाँ पर अगर नहीं का Backlink No Follow का है तो वहाँ से Traffic नहीं आएगा But क्या जहते हैं कुछ Websites हैं वह Allow नहीं करती है Do Follow Backlink देने का तो उनकी Policies में होता है ठीक है तो दोस्तों यह हो गया Do Follow Link और हम जैसे Amazon का भी इसी तरीके से है Amazon को भी देखिए Wikipedia ने No Follow Link ही दे रखा है ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरली दोस्तों होता क्या है एक जो Backlink होता है वो एक Hyperlink ही होता है ठीक है अब वो Hyperlink में अगर No Follow लिख दिया जाता है तो उसको हम No Follow Link कहते हैं अब जब हमारी Website पे हमें किसी Website का Link या Hyperlink देना है क्योंकि हमें कोई Example या कोई Information देनी है बट हमें चाहते हैं कि उसको Backlink हमारी तरफ से ना मिले सिर्फ उसका Link हमारे हम पर दिस्पले हो Information के तौर पे तो हमें Source Code में जाके उसका जो Hyperlink है भाहाँ पर No Follow का यूज करना होगा जिससे कि उसको हमारी तरफ से Backlink ना मिले तो इस तरीके से आप Do Follow और No Follow लिंक के बारे में अच्छी तरह समझ गए होंगे और इसको किस तरीके से यूज करना है नहीं करना है कैसे चेक करना है नहीं करना है इसका इस्तेमाल आपको आ गया होगा SEO friendly URL कैसे बनाएं और हमेशा अगर आपको SEO में अपनी website की ranking इंप्रूव करनी है और आप चाहते हैं कि आपकी ranking strong रहे तो हमेशा ध्यान रखेगा अगर आपका URL SEO friendly है तो हमेशा वो दूसरी website से ज्यादा जल्दी rank करेगा ज्यादा जल्दी optimized होगा तो कुछ में ऐसे points हैं जो सबसे important हैं जब भी आप website बनाएं तो अपनी URLs को उन parameters पे जरूर चेक करें और उनी parameters पे बनाएं जिससे कि आप easily SEO में अपनी ranking तेजी से बढ़ा सकते हैं और top पे rank कर सकते हैं तो दोस्तों जैसे कि यह हमारी website है media.bhai.com तो आप देखिए जो हमारा URL है वो बिल्कुल short में है ना यहां पर कुछ आगे indexing ना कुछ ऐसा कुछ नहीं आना चाहिए तो पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ जहां हमने points बनाए हैं और यह के point करके आपको समझाता हूँ जिससे कि आप relate कर सको तो दोस्तों देखिए हमने आपके लिए points बनाएं यह points तो mandatory है यह आप हमेशा ध्यान रखेगा SEO friendly URLs points to follow and not to follow तो सबसे पहला point है दोस्तों use hyphens to separate words जो आपका URL होता है जैसे कि आपका URL media.com slash blog का आपका page है तो blog के page के बाद जो भी आपको लिखना है महाँ पर उसके बीच में hyphens होनी चाहिए यह होने चाहिए तो इससे आपका जो page है more readable बनता है easily वो क्रॉल हो पाता है और ranking में आता है तो और आपका अगर आपके URL में इस तरीके से media.com slash blog slash अगर underscore आ रहा है ठीक है आप hyphens नहीं यूज करें यूज कर रहे हैं तो यह बिल्कुल भी SEO friendly URL नहीं है और आपकी website rank नहीं करेगी अच्छे से ठीक है तो इस चीज का पहला point है जिसका आपको हमेशा ध्यान रखना है हर page में हर URL में आपको इस चीज का ध्यान रखना है second हम आते है use lower case letters in URLs इसका मतलब यह है optimized तरीका यह है कि आपका जो भी URL होता है page का उस page के URL के पीछे जो भी आप यह words लिख रहे हैं characters लिख रहे हैं उनके alphabet small letters में होने चाहिए ना कि capital letters में जैसे कि यहाँ small है तो it is a sign of optimized URL ठीक है SEO friendly URL और not optimized में कोई capital में है कोई small में फिर कोई capital में यह बिल्कुल भी optimized तरीका नहीं है it is non SEO friendly URL तो दोनों में आप देख सकते हैं third point जो है वो है be careful with sub domains जब भी आपको इस sub domain बनाते हैं अपनी website में इस बात का हमेशा ध्याम रखेंगे optimize तरीका है पहले website का नाम आना चाहिए www.media.com slash topics इस तरीके से आप sub domain बना सकते हैं मगर कुछ लोग इस तरीके से sub domain बनाते हैं https slash topic.media.com तो यह बिल्कुल गलत तरीका है इससे आपकी ranking को effect हो सकता है आपकी website बिल्कुल optimize नहीं होगी तो इस चीज अगर आपने कर रखिये बिल्कुल इसको आप हटाई अपनी website से तो यह बिल्कुल ही नॉन SEO friendly नॉन optimized तरीका है यह सही तरीका है sub domain create करने का जो आप उपर देख रहे हैं और अब हम बात करते हैं keep urls short मतलब जितना short आपका url रहेगा readable रहेगा तो यह users के लिए अच्छा है यह आपकी website के लिए अच्छा है यह आपके page के लिए अच्छा यह crawling के लिए अच्छा है तो इस तरीके से इसमें कोई unnecessary numbering नहीं आ रही है कोई unnecessary stress नहीं हो रहा है तो इस तरीके से अपने हर page का url है बहुत short and simple रखें जिसको की easily crawl और track और read करा जा सके तो दोस्तों यह 4-5 points तो term आपकी website sustain करें आपका ranking जल्दी आए आप तेजी से rank करो तो इन points का SEO website बनाते वक्त अपना URL बनाते वक्त जरूर जहन रखिए अब दोस्तों जैसे हम यहाँ पर आए आप अपने account में login करेंगे यह जो आप section देखे हो tools and settings का यहाँ पर आप click करोगे यहाँ पर click करने के बाद देखिए keyword planner आ गया है यहाँ पर keyword planner यह Google keyword planner को option है click करेंगे हम यहाँ पर अब यहाँ पर click कर दें दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास अभी option आएगा यह देखें discover new keywords get search volume and forecast तो दोस्तों इसमें होता है कि अगर कोई keyword हम ढूंड रहे हैं तो उससे related और उस keyword के ऊपर हम research कर सकते हैं हमें पता लगेगा अब जैसे कि मैंने यहाँ क्लिक करा और यहाँ पर मैंने डाला like computer institute in Delhi ठीके दोस्तों अब मैं इसको आप हम multiple keywords भी डाल सकते हैं अब एके करके search करेंगे तो आपको जाधा असानी होगी ठीक है अब हम यहाँ पर result search कर सकते हैं इससे related अब दोस्तों जैसे यह हमने डाला तो आप देखें यहाँ पर हमारे पास कुछ data निकल के आया कि इस keyword के ऊपर अक्टूबर 2018 में total कितने searches थे ठीक है mobile पर कितने थे तो यह यहाँ पर यह data भी आप देख सकते हो कि किस तरीके से किस महिने में कितने searches रहते हैं तो इस सारा data आप यहाँ पर देख पा रहे हो इससे एक idea लगता है कि इस keyword का potential कितना है आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पर देखें कंप्यूटर इंस्टूट डेली में ने डाला यह यहाँ पर दिखा रहा है कि monthly जो इसकी searches हैं वो यह हैं competition low है और यहाँ पर इसकी bidding दिखा अब यहाँ पर इससे related keywords भी आने लगे computer courses in Delhi ठीक है best computer institute in Delhi government institute computer courses तो इस तरीके से आप अगर SEO करते हैं तो एक list आप बना सकते हो related keywords की ठीक है अभी तो आपने computer institute in Delhi डाला है फिर अगर आप डालते हो computer coaching center तो उससे related keywords आ जाएंगे जैसे कि मैं आपको वो भी डाल के दिखा देत जाओं मैं यहाँ पर एक और keyword डाल के हम देखते हैं हमने डाला computer अब हमने यहाँ पर इसको सर्च करा अब जैसे हमने दूसरा keyword सर्च करा देखें यहाँ पर भी इससे related searches आ गए और यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे पास वो keywords निकल कर आ रहे हैं जिसमें बहुत ज़्यादा monthly searches हैं इनकी bidding भी आप देख सकते हो कितनी high bidding भी है इनकी यहाँ पर low, medium आप अलग अलग तरीके से आप सारा का सारा analyze कर सकते हो तो जब आप multiple keywords SEO के लिए हाँ पर search करोगे तो उसमें से आप थोड़े से SEO के अंदर long tail keywords use करना क्योंकि अगर आप सिर्फ computer courses करोगे तो traffic जरूर लाएगा SEO में एक तो उसकी ranking आने में time उसके अलाबा उसके अंदर आपके पास traffic भी आएगा और long tail जो keyword होते हैं like computer courses center in Delhi इन प्रीच विहार तो उसमें क्या होगा कि बंदा वहाँ पर ज्यादा relevant keyword है वहां search करेगा अपने area में और आपको inquiry करेगा वहां से inquiry आने की chances जादा है अगर कोई सिर्फ computer courses जाल रहा है तो ह traffic जरूर आ सकता है वो भी ranking SEO में इतनी असानी से आएगी नहीं competitive keywords पे छोटे keywords पे तो इसलिए जो भी keywords आप SEO की list में बनाएं उनको अच्छी तरह उससे related keywords पे आप ज्यान दें उनके searches कितने हैं मंतली उनमें competition low है high है उसके हिसाब से एक keyword की list proper बनाएए उसमें एक balance होना चाह सब्सक्राइब नहीं है और बिल्कुली वह नहीं तो एक balance रखिएगा keywords में यह SEO के लिए मैंने आपको बताया ठीक है आप क्या हम बात करते हैं अगर आपको keyword planner कर यूज करना है तो इसके अंदर जब आप एक PPC आपको run करना है वह lead generation के लिए run करना है आपकी कहीं भी ranking नही सब्सक्राइब नहीं करा रहे हो और instantly आपको करना है तो आपको कैसे पता लगेगा कि एक और से keywords आपके लिए फायदे मन्द है तो वह भी आप नहीं से सर्च करोगे यहां पर आप देख सकते हो कि इस keyword के ऊपर कितने रुपे से लेके कितने रुपे तक एक average bid आती है अब bid नहीं बता रखा है तो आप इन keyword planner का यूज करके PPC के लिए एक list बना सकते हो जो आपको लगे कि जिन keywords पे traffic भी है जिन keywords पे bidding भी थोड़ी economical है तो एक आप mix keywords के list बनाएए और उसको आप यूज कर सकते हो PPC के campaigns में तो दोस्तों इसी तरीके से Google keyword planner का यूज कीजिए और आप single keywords डाल के फिर उनसे related keywords पे सर्च कीजिए जिससे कि आपको ज्यादा भैतर तरीके से idea हो तो इस तरीके से आप Google keyword planner का यूज कर सकते हो SEO में भी और आपके paid ads में भी PPC के अंदर भी गूगल ट्रेंट के इस topic को बिल्गुल मत मिसकरिए ना इसको अंक तक देखेगा क्योंकि Google जो trends है जैसे Google planner है वैसी एक free tool है एक website है जो Google ने हमारी help ले दी है यह सिर्फ Google के campaigns में हमारी help नहीं वरता है हमारे business में भी help परता है यह हर तरीके से हमें help परता है business को plan करने में हमारी keywords को plan करने में और बहुत सारी चीज़ों में तो गूगल ट्रेंट्स एक website है जो की सं 2006 में मई 11 को बनाई गई थी गूगल के द्वारा नोच करी गई थी और इसके बाद पांच अगस्त 2008 के अंदर गूगल इंसाइट्स करके एक और website आई थी गूगल ने गूगल इंसाइट्स को और गूगल ट्रेंट्स को मर्ज कर दिया था 27 सितंबर 2012 को जो गूगल ट्रेंट्स है वो एक सर्च ट्रेंट्स फीचर है जो गूगल ने दिया है जिससे की हम हमें गूगल बताता है कि आप इस पर्टिकुलर जो कीवड को सर्च कर रहे हो या इस पर्टिकुलर फ्रेज को तो इसका इसमें कि वॉल्यूम प्लस जोग्राफिकली हमें पता लगता है कि यह पर्टिकुलर कीवर्ट को इन टॉंस को किस एरिया में किस सेटी में किस कंट्री में सबसे ज्यादा सेक्ष कर आगया है तो हमें टाइम कितना सब्सक्राइब होता लगता है साथ की साथ किस जगा पर उसको जादा सर्च करा जा रहे हैं क्या सही हम सोफते हैं कि यह लोग सर्च कर रहे होंगे इस तरीके से सोच रहे हैं तो राइट इंफॉर्मेशन राइट सर्च हमें पता लगती है जिसका हमें बहुत जादा बेनिफिट मिलता है उसके साथ साथ कौन सी चीज आज की डेट में बहुत ट्रेंडिंग है तो यह सब चीज अगर हमें पता लगे कि क्या है क्या चीज कर रही है तो इन सब चीजों का बहुत जादा वेनिफिट होता है है सबसे जाथ होता है क्या फ़ाइदी है यह पाशन चला उसके अलाबा हम जो पैड़ दे बनाते हैं चाहे बना रहे हैं बना रहे हैं तो उससे हम आइडिया लगता है कि क्या चल रहा है हम उसका कैसे फाइदा उखा सकते हैं कैसे उसे में benefit मिलेगा तो paid campaigns में भी हम उन trends का use कर सकते हैं दूसरा जब हम SEO करते हैं तो SEO में भी अगर हमें सही towns पता हो सही locations पता हो तो हम उसके हिसाब से keywords प्लैन कर सकते हैं और अपनी future planning SEO के हिसाब से कर सकते हैं content marketing अगर हमें पता है प्रेंडिंग ejercys का अगर हमें पता है कौन से Twitter यह कों से phrases का ज्यादय स्कूल होता है तो उसको का। इसको उसको हम भूँव marketing में यूद्ध मार्केटिंग में यूद्ध मार्केटिंग में यूद्धश कर सकते हैं तो उससे हम अपने content को धंदर सकते हैं लोगों का इंट्रेस्ट है कि अगर में पता होगा किसे थीड़ीज़एंटकरس लोग उसकी तरफ हो ठीक है तो दोस्तों इसी तरीके से अगर आपको जोग्राफिकल भी देखें इन सब चीदों को यह अगर हमें यह पता है कि किस चीज को सब्चादर सर्च करा जा रहा है तो हम अपनी बिजनस प्लैनिंग हम अपनी आफ्लैन मार्केटिंग भी उस हिसाब सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि जिस एरिये के अंदर हमें आइडिया लग कि इसी सब्सक्राइब मार्केटिंग हो चाहें आपकी पेड़ मार्केटिंग हो उसको महां पर लौंज करेंगे तो इस तरीके से दोस्तों हम गूगल ट्रेंट्स का कई माइनों में खाइदा बढ़ा सकते हैं और सबसे बड़ा फाइदा कि हम अपने बिजनस को दिशा दे सकते हैं उसके फ्यूचर प्लैनिंग कर सकते हैं और इस पे हम सिर्फ यह नहीं कि पास्ट दस पंदरा दिन का या पास्ट एक साल का हम पांच साल सन 2004 से लेके तिल डेट तक का हम सारा सनथ वर्लीज बना सकते हैं तो और मैं आपको कैसे यूज करें गूगल ड्रेंड्स को और सीखते हैं तो सबसे पहले हम एक नया टैब ओपन करेंगे वहां लिखेंगे गूगल ट्रेंड्स अब गूगल ट्रेंड्स लिखते ही हम सो सर्च करेंगे यहां पर गूगल ट्रेंड्स की वेबसाइट है तो सबसे पहले आप जिस वी कंट्री का आप देखना चाहते हो उस कंट्री को सलेक्प कर लो मैं इंडिया को चूष करता हूँ विगॉज हम जादर रिलेट कर पाएंगे विगॉज हम इंडिया में हैं तो यहां पर सबसे पहले मैं आपको एक ओवर्विव दे रहा हूं इस होम पेज का इसमें आप देखें यहां पर सर्ष टम बॉक्स है जहां पर आप कोई भी टॉप्टिक या कीवर डालके सर्च कर सक सर्च हुआ था लोगों ने सर्च कर रहा था यहां पर दिखा रहा है कि लास्ट साथ दिनों में वर्ल्ड वाइड किस टॉपिक योपर सर्च हो रहे है तो आप वर्ड कप के बारे में देख सकते हो और इसी तरीके से सन 2004 से प्रेजेंटेट तक किन टॉपिक के ऊपर या कि के लगसी के ने था सुपिट Aff sniff है अंदर उस से तरीके से रिजन हो गए तो कितने अलग अलग तरीके से देखे गूगल ट्रेंड पर और जानकारी पा सकते हैं उसके बाद नीचे आते हैँ यहां पर हर year के हिसाब से हमें जो भी मतलब जो सर्च सबसे ज़ए सन 2018 में क्या सबसे ज़ए सर्च करा गया सन 2019 में 17 में 16 में इस तरीक से आप year wise भी यह सारी सारी चीजें देख सकते हो सन 2018 का यहां पर आपको दिखा रहा है यह देखिए आपर सारा सा ओवराल इसमें दिखाया न्यूज में क्या सर्च करा गया और मुवीज में क्या सब्सेदर सर्च करा गया इंडिया के अंदर देखो रोबर्ट टू आए थी बागी आई जी सब आए थे यह सब चीजे थी और और हाउ टू मतलब लोग जो जानना चाहते हैं ठीक है यह बहुत जादा है तो इस तरीके की चीजे हैं जो बहुत जादा इंडिया में सर्च करेंगे थी 2018 में यहां पर आप देख सकते हैं नियर में देख सकते हैं मोबाइल स्टोर्स देखे गए सूपर मार्केट देखे इसे जो पिछले साल ट्रेंड रहा और उसमें से हम इस साल के ट्रेंड से उसको मैच कर सकते हैं क्या वो सब चीजे इस साल में हैं क्योंकि हम पास्ट प्रेजेंट करन्ट सब चीजे यहां से देख सकते हैं ठीक है उसके बाद रीसेंटली ट्रेंडिंग आगे इंडिया के अभी हाल फिलाल रानु मंदल जो एक गरीब तबके से आई और उन्होंने अपनी आबाद से जादू बिखेरा उनके बारे में बहुत ज्यादा सर्च करा जा रहा है ठीक है और यहां पर आप देखें बिल गेट्स के बारे में काफी सर्च करा गया मिर्जापूर के बारे में इस तरीके से अभी इंडिया बंगलादेश का है तो उसके ओपर सर्चिज हो रही है तो इस तरीके से यहां पर आप देख सकते हूँ यह जो डेली सर्च ट्रेंड्स हैं वो यहां पर आ रहे हैं और उस पर कितने सर्च चीज़ें सब भी आप देख सकते हो पिछले एग घंटे में दो घंटे में यह डेली सर्च ट्रेंड्स के बारे में हैं ठीक है तो अब यहां पर आप हम गए यहां पर हम यह देखा और यहां पर आप एयर के हिसाब से जैसे में आपको बताएं 2018-17-16 हर चीज आप देख सकते हो सन 2004 से लेके अब तक किस चीज के ओपर किस इंडरस्टरी किस टॉपिक किस सेक्टर किस चीज के ओपर कितने सर्चिज हैं लोग कितना इंटरस्ट रखते हैं सब चीज आप देख सकते हो और एरिये के हिसाब से भी देख सकते हो तो दोस्तों अब एक एक जामपल लेते हैं कि किस तरीके से हम अपने काम के लिए यूज कर सकते हैं वैसे पर एक्जामपल मेरा काम डिजिटल मार्केटिंग एजनसी है देखते हैं क्या है तो अब यहां पर आप देखें इंडिया के अंदर डिजिटल मार्केटिंग का पिछले 12 महिने का यह आप सर्चिस देख सकते हो दो दिसंबर को दिजिटल मार्केटिंग 68 लोगों ने सर्श्टम को यूज करा इस तरीक साब पर डेका सारग सारा 12 महिनो तो यहां पर डिजिटल के मार्केटिंग को सबसे ज़्यादा कहां पर सर्च करा जा रहा है तो डेली इससे हमें टॉप में है तिके फिर महरास्त्रा है इस तरीके से इससे हमें यह आइडिया लगता है कि डिजिटल मार्केटिंग के अगर मैं कोई केंपेइन चला रहा हू या digital marketing को inquiries चाहिए तो मैं कहां पर उसके ads चलाओं के इरिया को ज्यादा focus करूँ या फिर जो digital marketing का अगर मैं SEO भी करता हूँ तो मैं उनमें किन-किन states या cities के keywords रखूँ की जहां पर ज्यादा potential है ठीक है यह सब चीजिए हमको फायदा होता है तो सब रिजन के हिसाब से चीज़ को सरे के हिसाप से आप कैसे कर सकते हो वे तो उसके अंदर City के हिसाब से जब हम कर रहे हैं तो नौइडा में गुडगाओं में नभी मुंबई में गाजियाबाद में यह सारा आप सिटी के हिसाब से भी जा सकते हो कि अगर आपको स्पैसिफिकली सिटीज ही टार्गेट करने स्टेट के वज़ा है तो यहां से आप चीज़ों कर सकते हो डाटा सेस्पी फार्मेट में शे अगरेटिंग मेंजमेंट भी बहुत जादा सर्च कर रहे हैं लोग डिपलोमा डिग्री वेगरा भी इसके अंदर पोस्ट ग्रिजेशन डिपलोमा डिग्री भी सर्च कर रहे हैं तो यहां से यह राइजिंग टॉपिक्स हैं जो लोग मतलब जिनमें लोगों का चाहिए अब डिजिटल मार्किटंग के साथ साथ लोग डिजिटल मार्किटंग प्लैन भी हुँआफ सर्च कर रहे हैं इसमें ऋमें यूट्यूबमें अपने न कॉंटेंट के अंदर यूज कर सकते हो जिससे कि उन जो लोग इन इंट्रस्टिड हैं और आप relevant आपके business से ये product services से relate हो रहा है तो कैसे यूज करो कि इस audience को भी attract कर पाओ आप फिर दोस्तों यहाँ पर आता है related queries अब related queries जो आज के लिए जा रही है like best digital marketing फर्म सागे digital marketing trends आ गए fundamentals of digital marketing आ गए ठीक है digital marketing course नियर मी आ गया इतने सारे यह देखे marketing with google free digital marketing course by google तो कितना ज्यादा और कितना प्लस में जा रहा है मतलब इसमें लोगों का interest और कितने गुना इनकी queries बढ़ रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हो तो तो इस तरीके से हमने जाना ठीक है तो digital marketing में और इसमें एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि past 12 months है अब किसी भी business को हम एक साल यह छे महीने के बजाए हम उसके long run भी देख सकते हैं कि last long run में पांच साल के अंदर digital marketing का क्या trend रहा है कितने लोगों यह बढ़ता हूँ ट्रेंड है घड़ता हूँ ट्रेंड है तो long term में हमें पता लगा पांच साल से continuously digital marketing का trend और interest बढ़ता जा रहा है तो यह बहुत अच्छा sign है कि इस इंडस्टी में हम job करें चाहें इंडस्टी के लिए हम business करें चाहें हम इस इंडस्टी को as a customer हम target कर रहे हैं तो यह long term trends बहुत जादा beneficial होते हैं आपके future business planning के लिए future career planning के लिए ठीक है इसके संग अब digital पर आते Google और YouTube सच अब YouTube सच में यहां पर क्लिक करता हूं तो डिजिटल मार्केटिंग के उपर जो YouTube सच है पास्ट मतलब आप जो देख रहे हो बहुत जादा पिसे जो इंट्रेस्ट जो ओवर टाइम का इंट्रेस्ट है यह जो आप इंट्रेस्ट देखे हो सन 2014 पांक साल स कि सन 2017 में बहुत जादा अपने पीक पे था फिर यह डिप हुआ फिर यह अब फिर थोड़ा लोग पे चला फिर इसने थोड़ा सा सन 2019 के अंदर दुबाराइस इसने यूट्यूब का ट्रेंड पकड़ा ठीक है तो यूट्यूब के ओपर डिजिटल मार्केटिंग में बढ़ी राया ठीक है लास्ट फाइफ यह में अब हम बारा मेरे में वापस आता है अब दोस्तों इसके साथ साथ कैटेगरीज भी है अब कैटेगरी मतलब डिजिटल मार्केटिंग में जब आभी हमने सर्च करा था तो हमने कोई पड़ और कैटेग्रीज पर करा था आब जैसे for example में जाता हूँ beauty and fitness में मैं सर्च करता हूँ digital marketing अगर कोई search term है अब यहाँ पर इस अगर आफ बिल्कुल change हो गया अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि beauty और उससे related जो digital marketing term है इन दो states के अंदर सबसे जादा सर्च हुआ है पहले जब सिर्फ digital marketing all category इस पर करा गया तो डे idea मिलता है कि मेरे product services का scope और जाधा कहां पर है मैं कहां पर जाधा बहतर target रिसकता हूँ कहां से मेरे को मेरा ROI बड़ेगा मेरे को response मिलेगा आप को हमें चीजे अब मेरे business तो digital marketing का है बट digital marketing में like SEO हो गया digital marketing के अंदर आपका PPC हो गया Facebook marketing हो गई ऐसे बहुत सारी चीजे जो की digital marketing से related है लोग उसको अलग terms पर बोलते हैं तो उनको भी आप compare कर सकते हो जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक करा और मैंने डाला SEO ठीक है SEO भी एक हो गया term अब मैं इसको भी select कर लेता हूँ अब मैं यहाँ पर जाता हूँ एक और comparison करता हूँ यहाँ पर मैं डालता हूँ like मैंने डाला Facebook marketing ठीक है Facebook marketing मैंने डाला और इसको भी मैंने सर्च करा आप मेरे पास मैं ऐसे कई सारे comparisons कर सकता हूँ अब बढ़ हमारे पास अब यह comparisons आ गए ठीक है तो क्योंकि मेरा काम digital marketing से related है तो अगर मैं यह देख पाऊं कि देखे कि किस तीज का बहुत नीचे graph चल रहा है तो का है वह आप graph देख सकते हो अब ऐसे हम नीचे आते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि किन regions के अंदर तो यहां पर आईए सब रिजंस में और यहां पर cities के हिसाब से देखते हैं तो cities में अभी यहां पर यह शोर नहीं कर रहा है तो अब हम सब रिजंस के अंदर आ जाते हैं और सब रिजंस के अंदर हमने बारा महिने का त्रेंड देखा 12 महिने के अंदर हैं थोड़ा कम दिखा रहा है मैं आपको और जादा ब्रोड वीव के लिए पास्ट पांच साल के अंदर देखिए अब हमारे पास थोड़ा और क्लियर ग्राफ आया कि हमारे पास जो ओवर ओल हम देख रहे हैं इस यो और डिजिटल मार्केटिंग का जो ग्राफ है उसकी क्यूरिज हैं वह बहुत जादा हैं एस कंपेर टू जो हम बात कर रहे हैं अ कि फेस्बुक मार्केटिंग की और एस्यों की तो अब हम यहां पर नीचे आते हैं यहां पर अब हम देख सकते हैं उड़ीशा के अं अंदर सबसे जादा सर्च करा गया एस्यों के बारे में करा गया ठीक है अब यहां पर तमिल नाडू के अंदर 50% एस्यों 50% डिटल मार्केटिंग है फेस्बुक मार्केटिंग इतना नहीं है तो यह चीज़े हमें बहुत जादा एक ब्रॉड व्यू दे रही हैं कि हम किन उसको अपनी वेबसाइट में ब्लॉग में यूट्यूब चैनल में कॉंटेंट के अंदर यूज करें जो ओवर ऑल जो जनसंख्या है इंडिया की वह ज्यादा बड़ा इंपक्ट डाले उस पे ऑल ओवर ज्यादा बड़ा इंपक्ट या जादा ओर इस कैसे आएगी क्यों उनका इंट्रेस्ट बढ़ रहा है तो आप हाँ पर वो पर्टिकुलर चीजे सेलेक्ट कर सकते हो ठीक है इससे आपके बिजनस को आपकी मार्गेटिंग प्लैनिंग को इसके अंदर आपके कैंपेंट प्लैनिंग को बहुत हेल्प मिलती है एक बहुत ब्रॉडर व्यू मिल अब यहां पर हम नीचे आते हैं यहां पर इंट्रेस्ट वाय सब रिजनस नहीं आ रहा है अब इसके अंदर जैसे कि मैं आपको अब एक और चीज दिखाता हूं इसके अंदर हम वापस होम पेज पर चलते हैं ठीक है दुबारा से हम अपनी कंट्री सेलेक्ट करते हैं उस पास्ट फाइफियर्स का जो ट्रैण्ड है वह हम Neden उसके अंदर हम आदर रियाव फ्रेजट से तह alluded संप्से और लिसे से उसका रहा है और इसके अंदर से घूंडिया थे इकोबार आइलेंड है वहाँ पर बहुत अच्छा मतलब रियल एस्टेट का सर्स्टम्स हैं लोग इंट्रस्ट ले रहे हैं इसके बाद फिर आंदर प्रदेश आता है अब हम आगे बढ़ते हैं डैली का कम हो गया है हर्याना का कम हो गया जैसे कि हमें पता इस समय डैली एंस कर रहे हैं ठीक है इंडिया बोल्च win वेंसर लिमिटीड कर्व हैं इंडिया बोल्च उससे बहुत अच्छी सच टोपिक्स हैं च задач ही ठीक है पार बहुत सारे टॉपिक्स एं सो यह और ब्रॉपर आप दिख सकते हैं तो यह और फ्रॉकर। 3 चलाते हो या कोई वेड़नेस केंपेंच चलाते हो तो इन में से कौन से ऐसे जैसे जीस्ट है अब अगर सर्च करके आ है तो इसको में डाल देता हूं कि अननेसेसरी मेरा अगर प्रॉपर्टी से रिलेटेड है तो यह सारी चीज हम देख सकते हैं प्लस हम टॉप क्यूरीस देख सकते हैं कि यहां पर हमें बहुत ज्याद़ ब्रॉड restoration हमें हाँ पर मिला चीजों को हमें विष्ट कितना कि刚 कि तरीम अ कितने उपर के त्रेंट पर रहे हैं मॉजए कि कि ladder कर रहे हैं कि य सानकर पैसे घ्रैण गाया है कितने ओपर की ट्रेंट पर पर दो खैसे । गया पिछे साथ दिन में क्या करा गया दोस्तों कोई भी बिजनस करो चाहे ऑफ-लाइन एक्टिविटी करो मार्केटिंग की चाहे ऑन-लाइन करो चाहे चाहे बहुत रियलिस्टिक आपको प्रैक्टिकल आपको इससे डाटा मिलता है और इसके बेसिस पर अगर आप सही प्लैनिंग करो प्लस आपके पास जो डाटा है जो आप अधर टूल्स यूज़ करते हो आपके पास एक्सपीरियंस है बिना सही रिसर्च आरेंडी के अगर आज आप कुछ भी करोगे उसका कोई फायदा नहीं है वह आपके मनी को खराब भी कर सकता है वह उतने अच्छे से रिजल्ट्स ना दे जितने आपको मिल सकते हैं एक समझदार इंसान पूरा अच्छे से अपने बिजनेस से अपने क्लाइंट के बिजनेस को बढ़ाने के लिए रिसर्च करके ही फर्दर केंपेंस या बिजनेस डिसीजन्स लेते हैं देखे जब हम वेबशाइट की बात हम यह राएक मेप में 2 तरीकसी पेजिद境 साइट में अगवेच होते ह改is यह होते हैं दोस्तों सब्सक्राइब ह् में हैं वह उनके लिए यहर्ट को देख रहे हैं तो हमारे लिए.अज का को आप जो Google है या उस तरीके के और जो सर्चिन्नस है उनके लिए जो हमें जो लेंग्वेज चाहिए जो हमें चाहिए उते एक्स्टेंशन वह है Xamal तो वह आपको कैसे करना है वह इसमें आपको बताँगों अनपेज में आपको कैसे उसको और अप्टिमाईज करना है तो सबसे पहले आपको मैं शो करता हूं क्योंकि और इस वेबसाइट का site map xml हमने submit कर रखा है इसके pages scroll करा रखे हैं तो वो कैसे दिखते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ यहां हमने डाला site map .xml अब दोस्तों यहां पर आप देखिए यहां पर यह सारे के सारे pages आ गए जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे तक a to z सारे सारे हां पर pages आ रहें तो यह data कैसे आया यह सारा हमारा crawl हो चुका है कैसे crawl हुआ ठीक है यह मैं आपको समझाओंगा तो अब हमने अपना जो website का domain name है आपकी अगर website है और अभी तक आपने इसका site map जो उसका xml files है अभी तक आपने नहीं generate करी नहीं उसको crawl करवाया नहीं उसको अपनी website के back end में submit करा ठीक है database में तो कैसे होगा तो अपनी website की domain name को copy कीजिए copy करने के बाद सीधा यहां पर आए website में xml-sitemax.com यहां पर जाके अपना domain paste कीजिए पेस्ट करने के बाद यहां देखिए more options आ रहा है आप देखिए include page last modification attribute ठीक है इसका है कि that is the time the URL was last modified ठीक है तो last time तक जितनी modifications है उससाब include की जाए automatically calculate page for entry attributes प्लस उसके अलाबा page change frequency attribute यहां पर आप देखिए इसका मतलब होता है कि page में अब सर website के अंदर देखिए pages में changes आते रहते हैं तो अब यह आप से पूछ रहा है कि आप क्या चाहते हैं किस कब कब crawl करा जाए आपकी website को तो generally always early या daily तो news की websites में होता है या बहुत बड़ी website या पोर्टल में होता है जा regular data update होता रहता है अब आपकी website के लिए नॉर्मल website के लिए weekly, monthly is good option तो आप weekly भी कर सकते हो तो इस तरीके से आप करो यहाँ पर URL अपने डालो और अगर आपने आज तक अपना site map जनरेट नहीं करा है तो start पे click करो अब आपकी जो process है site map generation की वो start हो चुगी है तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह view site map details पे click करेंगे अब यहाँ click करने का देखिए file आ गई है इस file को यहाँ पर click कीजिए यहाँ पर file को हमने click करें देखिए file यहाँ पर download हो चुगी है प्लस यहाँ पर भी आप देख सकते हो इस तरीके से हमारा HTML सारे सारे URL pages आ गए है और यह जो file आप आई है इसको जब आप folder में जाओगे वहाँ से copy कीजिए इस file को सीधा copy करके आप अपनी website के hosting admin panel में जाईए वहाँ पर जो file manager होता है वहाँ पर जाकर upload कर दीजिए आप नहीं कर सकते हो तो अपनी developer website designer है उनको बोल दीजिए वो कर देंगे क्योंकि जब आप यह data आप यहाँ से download करोगे और उसको upload करोगे अपनी website के backend hosting panel में तो वहाँ पर यह database exist करेगा यह आपको process करना ही पड़ेगा अगर आपकी website नहीं है और आपको issue करना है तो अब जब आप upload कर दोगे website में इसको तो आपको क्या करना है सीधा यहाँ आए आप अपना webmaster या google search console open कर लिजेगा ठीक है वो open करने के बास site maps का left hand side के option है वहाँ पर click कीजिए यहाँ पर आप आजाओगे यह हमारी इसलिए दिखा रहा है क्योंकि अल्रेडी हमारा यहाँ पर submit है अब हम यहाँ पर क्यों आए Google search console में क्योंकि अब हम चाहते हैं कि यहाँ पर हमने media.com के आगे लिखेंगे site map.xml अब यह हमने आप लिखा अब इसको जैसे हम सब्मिट करेंगे अब सब्मिट करने के बाद आप देख सकते हो कि आप आप सब्मिट करोगे तो यहाँ पर आपके पास आजाएगा कि इस date को सब्मिट करा गया ठीक है और स्टेटस सक्सेस है कितने यूर्स डाउनलोड़ी आपके सामने आ जाएगा अब दोस्तों इससे क्या होगा कि अब गूगल जो है वह आपकी वेबसाइट के जो सारे पेजिज हैं डाटा है उसको क्रॉल कर लेगा तो किस तरीके से आप ने अपनी साइट में एक्जेमेल फाइल्स क्रियेट करी बनाई उनको डाउनलोड करा कैसे वेबसाइट में अपलोड कर और फिर गूगल कंसोल को गूगल को जाब बता दिया कि यह हमारा डाटा है पेजिस को क्रॉल कर लीजिए और जाकर सम्मिट कर दिया अब आपका यह भी आपने समझा कि किस तरीके से वेबसाइट को साइड मेप के चरू करा सकते हैं तो SEO के अंदर आपने बहुत बार सुना होगा यह inbound links है या outbound links है तो आईए समझते हैं inbound और और निक्स क्या होते हैं बहुत ही simple है, बहुत ही small topic है, inbound links को incoming link भी कहते हैं और outbound link को outgoing links भी कहते हैं, तो inbound link वो होते हैं, जिसमें हम जो भी back links, book marketing या directive submission, article submission या कोई भी तरीके का submission करते हैं, उससे जो हमें back link मिलता है किसी दूसरी की website में, जो की do follow back link होता है, और उस back link से हमारे पास जो traffic आता है, लिंक से जो click करके हमारे पास जो traffic आता है, तो उस particular link को जो दूसरी website में लिंक है, वो एक inbound link है हमारे लिए कि वहां से traffic हमारे पास आ रहा है, तो वो incoming link भी हो गया, ठीक है, और दोस्तों, outbound link क्या होता है, हमारी website में, अगर हमने कोई back link दे रखा है, या कोई link दे रखा है, या कोई hyperlink दे रखा है, वहां से कोई भी traffic उठके सीधा का सीधा जाता है, उस पर दूसरी website के ओपर उसको outbound link है, outgoing link भी कहते हैं, जैसे कि for example मेरा एक blog है, उसमें मैंने particular mobile के बारे में पूरा blog लिखा हुआ है, और वहां पर मैंने hyperlink या link दे रखा है, एक particular website का, जिसका mobile के बारे में बता रहा हूँ, तो जब मैं कोई मेरे उस website के, उस link पे click करेगा, मेरी website पे या blog पे, और वो दूसरी की website पे चला जाएगा, उसको एक outbound link और outgoing link कहते हैं, दोस्तों, ठीक है, तो कितना easy है, कितना simple है, इस चीज़ को समझना है, जिसको incoming link भी कहते हैं, और outbound link क्या है, जिसको outgoing link भी कहते हैं, तो इसका difference समझना बहुत असान था, तो आप इसको easily जान गए होंगे, और याद रखेंगे, search engine submission है, वो क्यों जरूरी है, क्योंकि जब भी हमारी कोई नई website बनती है, तो उसके अंदर, जो Google या other बहुत सारे search engines हैं, Google, Bing, Yahoo, MSN, छोटे मोटे और बहुत सारे हैं, जिसको उनको नहीं बता लगता कि ये website नहीं आई है, तो उदर हमें समझन करना पड़ता है, तो उसका क बहुत सारे list आ गई, बहुत सारे search engines आ गए, तो यहां पर हमें कुछ ऐसी sites भी हैं, जहां पर हम जाते हैं, और बहुत सारे search engines पर एक साथ submit कर देता है, और कुछ ऐसा भी होता है, कि आपको individually जाके, उनके process से जाके, submission करना पड़ता है, तो इसके लिए आप, मैं एक website आपक को हमने देखा, इसके देखे, domain, page authority और domain authority भी अच्छी है, और spam score भी बहुत कम है, तो इसलिए ये बहुत ही अच्छी website है, जहां पर जाके हम अपनी website का submission कर सकते हैं, तो देखो, top 50 search engines या directories का, अगर हम यहां पर जाकर अपनी website list करेंगे, तो इसमें automatically हमारा listing in sub में हो जाए तो इससे time saving और कितना फायर मन्द है, तो इस तरीके से हम यह वाला तरीका यूज करते हैं, तो हम जैसे यहां पर आए, और अब हम नीचे scroll करेंगे, अब देखें, यहां पर free web submission का आगया, तो सबसे पहले हम अपना URL डालेंगे, यहां पर हम गए, अपना URL हमने copy करा, website का, यहां पर हम गए, और यहां हमने paste कर रहा है, ठीक है, दोस्तों आब यहां पर हम नाम डालेंगे, ISAS India, यहां पर हम email address जालेंगे, उनका, और यहां पर हम term and conditions पे yes कर देंगे, यहां पर भी हम yes करेंगे, और नीचे scroll करेंगे, तो यह देखें, यहां पर हमें टिक करना है, ज हम submit कराना चाहते हैं, जैसे हम submit your site करेंगे, क्लिक, अब यहां पर हम इस box को close करेंगे, यहां पर अभी process में चल रहा है, contact कर रहा है, सारे search engines से, और हमारी website का submission कर रहा है, तो जैसे यह process complete हो गया, अब हम यहां पर देख सकते हैं, कि यह सारी website, search engines या directories हैं, जहां पर हमारा success हो चुका है, submission हो चुका है, बट बिंग हो गया, हमारा Google हो गया, यह भी पहले हो जाता था, बट अब यहां पर इस वर ऐसे नहीं होता है, क्योंकि इनके अगर आपको करना है, तो इनके webmaster पर जाके ही, आपको submission करना पड़ेगा, अलग से, इनके process से, तो process वही रहता है, कि website का link submit करना, URL अपने detail डालना और उसको submit कर देना, उसके बाद हमें फिर बाग में पता लगता है, किस पर success हो गया, नहीं हुआ, तो यहां पर आप देख सकते हैं, ठीक है, तो कुछ पर success है, कुछ पर failed है, तो यहां पर अगर जैसे आपको Google पर यहां पर नहीं हुआ, आप हम करते हैं, तो यहां पर लिखा है click to complete, हमने click करा, यहां पर जैसे के हम देखे, यहां पर हम आ गए है, redirect हो गए है, तो यहां पर आप यह जो link देख रहे हैं, Google Webmaster का बहां पर आप जाएंगे, click करेंगे, तो Google Webmaster का आपको account बनाना पड़ेगा, अगर आपका account नहीं है, तो वो tutorial भी हमने अपने उसमें दे रखा है, तो देखे हमारा account बना हुआ है, तो इस तरीके से आप जाके हमने पहले सारे submissions कर रखे हैं, हम आपको demo के लिए दिखा रहे थे, तो इस तरीके से आप फिर Google Webmaster पर जाएंगे, account create करेंगे, और अपनी website का submission करेंगे, ठीक है दोस्तो अब हम यहाँ पर वापस आते हैं, तो इस तरीके से हमने किया, आप इंडिविजली भी साइट्स पर कर सकते हैं, ऐसी साइट्स भी देख सकते हैं, तो आपको बहुत सारी directives submissions एक साथ ही करवा दे, और Google वगारा पे अब आपको individually ही करना पड़ेगा, उनका process चेंज हो चु तो हमार बास जो को बहुत सारी sites आवे ही, यह भी sites हैं, यह भी sites हैं, इसके अलावा यहाँ पर 400 plus sites हैं, ऐसे करके बहुत सारी sites, portals, directives हैं, जहां पर की हम profile creation कर सकते हैं, बर profile creation आप हमें उनी sites और पे करना है, जिसकी moze ने जो domain authority और page authority है, वो अच्छी दे रखी हो, मतलब for example, अगर आपकी DA, PA for example 15 है, तो आपको 15 अबब website पर ही DA अपनी profile creation करना ही होगी, क्योंकि अपने से कम या अपने जितनी pay profile creation करके कोई फायदा नहीं है, तो अच्छे से अच्छी sites तूड़िए और उसके profile create कीजिए, तो इससे बहुत मदद मिलते हैं, तो अभी हमने 2 sites निक सखाएंगे, और बहुत easy है ये, तो सबसे पहले हम आपको WordPress पर सिखाएंगे किस तरह की सा profile create कर सकते हैं, तो आप ये देखे, WordPress की page authority, domain authority तो वैसे website spam score भी बहुत कम है इसका, तो यहाँ पर आप अपने WordPress पर पहले अपने account create करेंगे, हमारा already created है, account create करने के बाद आप यहाँ यहाँ पर जाएंगे, क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, profile creation के लिए एक page आ गया, तो यहाँ पर जब आपने click करा, register करने के बाद, login करने के बाद WordPress की site में, तो profile creation को हम start करते हैं, तो यहाँ पर हम नाम डाले, नाम put करेंगे, noida farmhouse हमने डाला, first name noida, last name में हमने farmhouse डाल दिया, अब हम यहाँ पर जो photo है, जो कोई click का आप इससे related लगाना चाहते हैं, वो यहाँ से ब्राउस करेंगे, तो हम यहाँ पर logo या कोई click लगा सकते हैं, तो हम अभी logo लगा लगा लेते हैं, और हमने इसको ब्राउस करा, और यहाँ पर हमने change my photo पर click करा, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर अब हमारा जो logo है, वो upload हो गया है, ठीक है, अब यहाँ पर हम आएंगे public display name पर, तो यहाँ पर public को कौन सा नाम दिखना चाहिए, front end पर, तो वो यही दिखेगा, अब हम आएंगे about us में, तो यहाँ पर हमने थोड़े से description, copy कर बना के रखी हुई है, dummy, तो आपको अच्छे से अपनी description बनानी है, जिससे कि लोगों को सही message और relevant content मिले, और उसको proper put करना है यहाँ पर, और यहाँ पर आपको save कर देना, इसके बाद, तो जैसे हमने यह save करा, यह देखे हमारा successful हुआ, अब हम नीचे आएंगे और profile links हम add करेंगे, profile links में हम URL add करते हैं हमेशा, तो हम add URL पर जाएंगे, और देखे हम अपनी website पर गए, और हमने URL copy करा, वापस आए, और URL हमने paste करा, ठीक है, और इस URL को, अब URL के बाद हम description डालेंगे, तो description दो तो अच्छी सी बनाईएगा, related, relevant description बनाईएगा, like noida, palm house, ठीक है, is the best place for healthy living, तो यह हमने बनाया, और add site हमने click करा, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा, हमने जो भी link create करा, वो हो गया, अब यहाँ पर आपको, हमें, this information will be displayed publicly on your profile, तो हम जाकर देखते हैं, public को कैसा दिखेगा, click करेंगे हम, और यह हमारा URL है, और यहाँ पर देखें, इस तरहीं से जो भी हमने information डाली थी, नाम, description, logo, सब कुछ आ गया, ठीक है, अब यहाँ पर main एक चीज है, क्योंकि हमने पहले यह account create कर रखा था, तो यहाँ पर media भाई, LLP के नाम से आ रहा था, तो इसको भी user name को हम change करेंगे, व हमारी सीधा site पर आगए, तो यह हमारा एक profile जो page था, वहाँ से सीधा हम अपने click करेंगे, हमारी website पर लेकर आएगा, तो हमारी website पर traffic आएगा, अब यहाँ पर हम आए, अब यहाँ पर देखे, account setting में जाएंगे, account setting में जाने के यह username जो आप देख रहे हैं, जो यहाँ पर आ रहा था है, उसको मैं change करके आपको दिखाता हूँ, अब यहाँ पर भी हम, noida farms, अब इस username को दुबारा से confirm करेंगे, noida farms, तो यह confirm करा हमने, और यहाँ पर हम save करेंगे, username को, यह हमने save किया, और यह, now you can see, हमारा जो नाम है, यह भी username है, यह भी change हो गया, अब हम अपनी profile पर जाएंगे, और अब दुबारा से अपनी profile को देखेंगे, तो now you can see, देखिए, जो पहले हमारा username था, वो हमने change कर दिया, अब हमारा इस तरीके से हमारा URL create हो गया, तो हमने profile create करी थी, तो यह हमारी detail, हमारा heading, हमारी detail, हमारा logo, और प्लस हमारी website का link, जहां पर traffic हमारी website पर आएगा, तो इस तरीके से हम profile create करते हैं, अब हम एक और में आपको करके दिखाते हैं, क्योंकि आप multiple sites पर अपनी profile पर गरेंगे, अब इसकी आप जो है, देख सकते हैं, मोस के थुरू हम domain authority देख सकते हैं, इसकी, क्लिक करेंगे, तो यह देखिए, मोस के इस website की भी जो कितने 3 page authority और domain authority है, और इसका score जो span score है, वो भी बहुत कम है, तो इस तरीकी की websites या इसे थोड़ी कम या इसे थोड़ी जादा इस तरीकी की websites पर ही आप करें, तो यह research का जादा काम है, जितना अच्छा research होगा, जितना अच्छा है आपके बास website चोंगी होतरी है, अच्छा आपकी profile creation होगी, और आपके links create होगे, तो इस website पे हम पहले register क करनना दिखा रहे हैं, वहाँ तो हम अल्रेडी WordPress में रेजिस्टर थे, और आपके बारी पूरा process दिखा रहे हैं, तो हम जो mail id है हमारी हम पूट करेंगे, mail id के बाद हम first name डालेंगे, noida farms, पास्वर्ट डालेंगे, रेजिस्टर करेंगे, अब देख सकते हैं, यहाँ पर हम login हो चुके हैं, और यहाँ पर अब हम click करेंगे profile की जवाब पे, और यहाँ पर हम account settings में जाएंगे, account settings में जाने के बाद, हम public profile में click करेंगे, public profile में click करने के बाद यह देखिए, profile बनाने का हमें मिला option, यहाँ हम पहले image चूज करेंगे, image को select करेंगे, अब यहाँ पर हम, prefer to not to say, यह हमें अपने हाँ पर बताने की ज़रुवत नहीं है, city हम डालेंगे, यह आप जो भी है, आप डालेंगे अपने हिसाब से, यहाँ पर हम थोड़ा सा profile हमने dummy बना रखा है, तो यह हमने copy किया, और यहाँ पर हम paste करेंगे, बट आपको सही से pure description बनानी है, तो relevant होनी चाहिए, profile अच्छी दिखनी चाहिए, सही logo, सही image, सही content, सही description, सही title, सही tag, अब यहाँ पर URL कॉपी करेंगे, कॉपी करने का URL भी पेस्ट करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि लोग हमारी website पर traffic आए, SEO का मकसद ही है कि जालसादा traffic website पर है, अब हम इसको save करेंगे, जो हमने काम किया है, यहाँ पर इस image में हमें कोई problem बता रहा है, तो हम तूसरे image चूज कर लेंगे, और हम save करेंगे हमारे changes, अब देखिए, बिल्कुल सही तरीके से हमारे changes सेव हो गए है, अब हम अपनी profile view करेंगे कि public को कैसे दिखेंगे, now you can see, यह हमारा जो profile है, हमारा logo, नाम, हमारा बारे में, और भी आप details जाल सकते हैं, जितने डालना चाहें, यहाँ पर लोग आएंगे, सब तो देख सकते हैं, तो इस तरीके से हमने आपको एक और website पे profile creation करने सिखाई, तो इस तरीके से आप multiple websites, वोटल्स और अपनी other blogs बगर आपनी profile create कीजिए, SEO आप अच्छे से कीजिए, जिसे कि आपकी ranking आए, और आपको अपके career में या आपके business में growth मिले, आप एक blogger हैं, तो free of cost आप अपनी blogging कर सकते हैं, इस platform के अंदर, और public को अपनी blog तक ला सकते हैं, और आप income generate कर सकते हैं, दूसरा के SEO में, अगर आप ये जो WordPress का जो free blog का tool है, ये सबसे important और बहुत अपना महत्व रखता है, तो आईए, इसको सीखें अच्छे से, और इसको implement करें, तो सबसे पहले हम जो put करेंगे, हम wordpress.com डालेंगे, और उसको open करेंगे साइट को, तो यहाँ पर हम get started पे click करेंगे, get started पे click करने के बाद, यहाँ पर हमें register करना होगा, अपनी mail id से, .com, username जो भी हम रखना चाहें, password, put करेंगे, और create करेंगे, हम account अपना यहाँ पर, यह username ले रखा है, तो हमें change करना होगा, और create करेंगे, हम अपना account, तो दोस्तों, आज हम blog के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम आपको blog बनाना सिखाएंगे, तो हम यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करने के बाद, हम किस industry के लिए कर रहे हैं, वो industry हमें, चूज करनी है, तो हम real estate developer पर जाएंगे, और हम आगे क्लिक करेंगे, अब हम यहाँ पर blog name put करेंगे, क्योंकि हमें blog का नाम तो देना होगा ना दोस्तों, तो हम blog का नाम देंगे, अब हम आगे चलेंगे, अब यहाँ पर दोस्तों हम जो blog का हमारा जो url है, जो हम रखना चाहते हैं, उसको हम बनाएंगे, अब यहाँ पर हम देखेंगे, कि हमें inoida farm.home blog एविलेबल है, फ्री ओफ कॉस्त, तो हम क्योंकि भी फ्री ही बना रहे हैं, हमें कुछ पेड़ खर्चा नहीं करना है, तो अब हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, यहाँ सेलेक्ट करने के वाद आप यहाँ देख सकते हैं, हमारे पास बहुत सारे options हैं, paid के और इनके अलग-अलग features हैं, तो यह हम नहीं, हम आज सिर्फ free blog की बात कर रहे हैं, तो हम start for free में click करेंगे, अब यहाँ पर हमें अपनी email address जिससे हमने account create करा है, वो confirm करना होगा, तो हम अपनी mail में वापस जाएंगे, देखेंगे, यहाँ पर हमारे उस mail आ रखी है, हम यहाँ गए और हमने confirm करेंगे अपनी mail ID, यहाँ से हमने confirm करा, तो आप देख सकते हैं, यह हमारे पास page open हो गया, तो यहीं से हम शुरू करेंगे, इस tab को हम बंद कर देते हैं, ओपन है तो ओपन है नहीं देते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम create a tagline, अपनी tagline create करेंगे, do it पर click करेंगे, यह हमने कुछ description taglines बना रखी हैं, तो इसको हम copy करेंगे, और यहाँ पर paste करेंगे, यहाँ पर हम save करेंगे अपनी setting में, अब यहाँ पर दोस्तों हम अपना icon या logo पुट करेंगे, choose करा हमने, add new पर गए, और यह हमने पर फोल्डर में save करके रखा है हमारा logo, click करा हमने और upload करा, अब देखेंगे upload हो गया, अब हम यह continue करेंगे, यह देखिया अब, ठीक है है, इसको done करेंगे, यहाँ click करेंगे return to checklist, अब यहाँ पर यह सब चीज़े हमने देखें कर दिये, अब हम यहाँ पर, जो contact का जो page है, उस पर काम करेंगे, तो do it करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं, contactors का backend हमारे पास आ गया है, जिसको के हम अपने हिसाब से कर सकते हैं, तो अब इसको हम, यह fields हम यह रखेंगे, बढ़ाना चाहेंगे तो आप अपने काम के साब से बढ़ा सकते हैं, अब हम यहाँ पर पीछे वापस आएंगे, अब हम, क्लिक करेंगे, यह जो हमारा जो नाम है, उपर देखेंगे अब टैब में, noida farm.home.blog इसको कॉपी करेंगे, और दूसरे टैब में पेस्ट करेंगे, और उपन करके देखेंगे, तो आप देख सकते हैं, यह हमें front-end शो करने लगा है, उस ब्लॉग का, जो हमने ब्लॉग क्रियेट करा है, तो यहाँ पर हम, माई साइट पे जो आप आइकन देख रहे हैं, वहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद, हम theme चूज कर सकते हैं, अब यहाँ themes पर क्लिक करने के बाद, क्स्टमाइज पर गए हम, ठेंक्स करेंगे, और एडिट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमें select logo, logo सेलेक्ट करना है, तो वही logo हम दुबारा select करेंगे, अपलोड करेंगे, और इसको हम एक नाम देंगे, विकास लोगो को भी हमें, एक image क्रॉल नहीं होती है, तो all text हमें एक title या tag नाम देना पड़ता है, तो यहाँ पर हम caption में भी वई put करेंगे, और इसको select करेंगे, तो अब हम skip करेंगे, तो now you can see, कि हमारा logo डिस्प्ले होना शुरू हो चुका है, अब यहाँ पर हम आएंगे, एड़िट के बटन पर हमने क्लिक करा, अब यहाँ पर हम एड़िट करेंगे इसको, तो यहाँ पर हम सबसे पहले एक tag लाइए, जो हमारा blog है, जो आप देख रहे हैं, इस blog में जो हमें title देना है, या heading देनी है, इसको copy करेंगे, और यहाँ पर जाके paste करेंगे, क्योंकि सबसे important part है, इसी से यही आपके लिए keyword का, tag का, इस सब चीजों का role play करता है, तो इसको आप हो सई से बनाएए, यह देखके ही लोग फिर फर्दर आपके blog पर आते हैं, तो यहाँ पर हम, अब यह जो सारा format हमें दे रखा है, इसको हमने delete करा, अब यहाँ पर हम अपने हिसाब से डालेंगे, यह सारट जो blog हमने लिखा है, इस blog का हम copy करेंगे, और जाके हम यहाँ पर paste करेंगे, तो देख सकते हैं, आप यहाँ पर हमारा blog आगे, और पूरा formatting का यह pattern है, यहाँ पर हम कुछ भी format कर सकते हैं, बोल्ड, color, alignments, अगर हर चीज़ हम यहाँ से कर सकते हैं, अब यहाँ पर हम दोस्तों, हम image का जो है, put करेंगे, because image ही एक मतलब look देती है, feel देती है, और relevant image होनी चाहिए, जो भी आपके blog से define करे, blog के content से related होनी चाहिए, तो हम इस image को select करा और upload करा, हमने image को, इसको हमने center align कर दिया, image को, तो देखे, एक synchronized तरीके से आ गया, delete करेंगे इसको हम, तो यह देख सकते हैं आप दोस्तों, अब यहाँ पर हमें एक block के अंदर, दो link हम दे सकते हैं, hyperlink, और दो से जादा नहीं देने हैं, आपको बिल्कुल भी, तो यहाँ फिर वो गलत practice मानी जाती है, तो हम उस particular keyword या phrase को select करेंगे, जहाँ पर हमें वो link देने हैं, तो हमने अब वो link कर दिया, अब यहाँ पर हमें URL डाला, और उसको ok कर दिया, तो यहाँ पर हमारा, हमने नीचे एक hyperlink दे दिया है, अब यहाँ पर भी हम एक और hyperlink देंगे, वो हम देखेंगे किस page का या किस का हमें देना है, इस वाले URL को हमने copy करा page के, और हम यहाँ गए हैं, अब हमने वो link paste कर दिया, अब हम documents पर जाएंगे, categories पर जाएंगे, add new category हम add करेंगे, तो हम यहाँ लिखेंगे farmhouse के नाम से हमने category बना दी, जो कि एक parent category है, जो कि एक new category है, sorry, ठीक है, और हमने अब category में farmhouse category सेलेक्ट कर ली, अब उसके हंदर हम नए tags डालेंगे, farmhouse for sale, farmhouse for rent, इस तरीके से आप tags add कर सकते हैं, तो यह हमने आपको दो चार एड करके दिखा दिये, in order, in Delhi, जो भी हमें करना है, इस तरीके से आप अपने tags add करेंगे, tags add करने के बाद, हम अपडेट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर view post पे जाएंगे, और अब हम देख सकते हैं, यह जो हमारा, आप देख सकते हों उपर url था, यहाँ पर अब यहाँ पर वापस हम back end में जाके edit करेंगे, और यहाँ पर हम अपना url है, उसमें change करेंगे, url भी हमारा जो होना चाहिए, ब्लॉक का वो relevant होना चाहिए, और जो कि हम बताना चाहरे हैं, के अंदर service product वेगर उससे related ही होना चाहिए, लुकिंग फॉर फार्म हाउस इन नॉडा टू बाइ, शेव करेंगे हम, अपडेट करेंगे, अब हमने जैसे इसको refresh करा, ठीक हैं, तो यहां पर आप देख सकते हैं, नीचे जो इमेज के उपर हमने एडिट कर रहा था, लुकिंग फार्म हाउस इन नॉडा टू बाइ, उस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते आप देखिए, उपर जो हमारा, जो URL आया है, वो से related ही आया है, यह जो छोटी-छोटी चीज़े हैं, दोस्तों, यह आपके ब्लॉग को, वेबसाइट को बहुत SEO फ्रेंडली बनाती है, क्योंकि URL ही connect करता है, और URL जो होता है, वो relevant होना चाहिए, आपका जो भी text content होता है, उस particular page में, यह important के, SEO के सबसे important points में से एक है, अब यहाँ पर target, tagged जो है, यह सब हमने देखे, जो tag कर रखा था, यह भी हाँ पर आगए, अब हम इसमें क्लिक करेंगे, और यह हम जो जो नहीं, published by media भाई, तो यह तो हमारा वो आगया, जो भी blog publish कर रहा है, जो भी आपको detail डालनी है, वो आएगे, और जब इसमें कोई भी आएगा, यहाँ पर हमें दो को reply कर सकता है, तो इस तरीके से blog काम करता है, आप multiple अपने blogs बना सकते हो, उनकी detail डाल सकते हो, उनके क्या करते हैं, logo, उनकी various वेगरे set कर सकते हो, और यह सब चीजें करने के बाद, अगर जब आपका blog लोग पसंद करते हैं, लोग पहुंचता है, तो वहाँ से traffic आपकी website पे भी जाता है, क्योंकि हमने hyperlink लगा रखा है, ठीक है, तो दोस्तों, जैसे कि हमारा blog almost final हो गया है, अब यहाँ पर आपको एक चीज है कि हमने वहाँ पर logo एड़ करा था, जो भी यहाँ पर show नहीं हो रहा, तो उसको हम देखते हैं कैसे हम कर सकते हैं, तो हम my site पे यहाँ पर गए tap पे हमने क्लिक करा, और यहाँ पर customize themes के option पे क्लिक करा, और आप यहाँ पर हमारा यह open हुआ, अब आप देखिए site identity पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, select logo का option है, वापर select करेंगे, और logo को हम attach करेंगे, और यहाँ पर हम दुबारा से all tag डालेंगे logo का, because हमेशा कोई भी आप image upload करो, उसका all tag यह सब चीजे डालनी ज़रूरी है, क्योंकि image crawl नहीं होती है, उसका जो tag होता है, all tag वेगर यही crawl होता है, तो यह issue के purpose से सब चीजों को हमेशा धान रखना है, इसको हमने put करा, image को attach करो, select करा, सेलेक करने के बाद स्किप करा, और लेकि यहां पर हमारा logo आ गया, अब हम publish करेंगे इसको, publish करने के बाद जैसे यह publish हो जाता है, हम आप पर जाएंगे, और, इसको website को put करके दुबारा से चेक करेंगे, तो refresh करने के बाद आप दोस्तों देख रहे हैं, हमारा जो domain name है, noida farm.home.blog करके, जो हमने blog के अपनी website बनाई है, इस website में हमारा logo भी आ गया, हमारा description टाइटल है वो भी आ गया, यहां पर आप टैप्स बना सकते हो, multiple home, blog, category, जो भी आपको टैप्स बनाने हैं, team, कुछ भी आप टैप्स बना सकते हो, gallery, media, जो भी आ बनाना चाहते हो, फिर हमने यह image के ऊपर, हमने यहां पर एक headline और यह title डाला है, image related, ठीक है, और उसके बाद देखिए, हम अगर continue reading करना चाहते हैं, इस blog को, तो हम यहां click करेंगे, यहां click करने के बाद देखिए, यह पूरा का पूरा content हमारा blog आगए, जिसको की लोग पढ़ सकते हैं, अगर उनको पसंद आता है, तो लोग क्या रहते हैं, हमारे जो views हैं, और जो हमारा value है blog की, और यह सब चीजे increase होती हैं, और SEO में बहुत help करती हैं, SEO purpose से हमने यहां पर देखिए, सकते हैं, लोग हमें reply कर सकते हैं, ठीक हैं, और यहां पर हमारे द्वारा पब्लिशिस्क ने भी blog डाला है, जो भी नाम आपका होगा, यहां पब्लिश होगा है, वो होगा, यहां से आप reply कर सकता है, कोई भी person हमें reply करना चाहिए, तो यह किस तरीके से free में आप wordpress पर अपना blog की website बना सकते हैं, और अपने blog को popular कर सकते हैं, अगर आप अच्छा blog लिखते हैं, तो इससे अच्छा कोई platform ने, free of course business true कीजिए, और आप अच्छी income generate कर सकते हैं, अच्छी date में जो on page optimization है, उसमें guest blogging का सबसे important role है, guest blogging एक तो limited आपको websites हैं, जो available हैं, और guest blogging free भी, sites आपको free भी मिलेंगी और आपको paid भी मिलेंगी, तो सबसे पहले तो यह बताऊँगा कि guest blogging की sites धूंडें गैसे, तो जैसे आप google पर type करोगे guest blogging sites, तो आपके पास बहुत सारे options आने शुरू हो जाएंगे, अब जैसे यह एक site है, जहाँ पर अगर हम जाते हैं, तो यहाँ पर हमें guest blogging से related जो sites हैं, यहाँ पर हमें यह देखनी शुरू हो गए, तो इसी तरीके से google पर जाके भी आप website search कर सकते हो, तो फिर उन website में जाके देखो कि वह quality website है, नहीं है, उसका DA क्या है, domain authority क्या है, इस सब चीज़ें आप पर देखो, जैसे कि मैं आपको हर चीज़ें में बताता हूं कि off page optimization में आप जिस भी website के संग चाहिए सब्सक्राइब करना चाहते हैं, फ्री करना चाहते हैं, पेट करना चाहते हैं, सब कुछ आपको देखना होगा, दूसरा तरीका होता है दोस्तों, Facebook पर जाईए, वहाँ पर guest blogging sites सर्च कीजिए, उससे related बहुत सारे groups आएंगे, ठीक है, groups को join कीजिए, जो आपको सही groups लगते हैं, बड़िया groups लगते हैं, तो उनको आप भीजिए कि मैं join करना चाहता हूं, तो उसमें से आपको, आपको जो लोग approved करेंगे, तो आप member बन जाएंगे, तो वहाँ पर आपको बहुत सारी sites paid और free मिलेंगी, जहां पर आप guest blogging कर सकते हैं, तो इस तरीके से आपको guest blogging की sites मिलेंगी, और अब हाँ पर उसके थूरू benefit पा सकते हो, SEO में, मगर दो चार बाते हैं, जिनका ध्यान ज़रूर रखेगा guest blogging के दोरान, कि guest blogging की sites में अब 200-300 words का content अब नहीं चलता है, महाँ पर कम से कम 700-800 से लेके, 1500 जादा, तो कितना भी content हो, वो आप डालेंगे, तो कम से कम 700-800, 1200 से लेके, जितना जादा अच्छा content डाल सकते हो, और जो content है, उसकी quality सबसे जादा matter करती है, अगर quality content नहीं होगा, informative content नहीं होगा, तो आपको इतनी जल्दी approval नहीं मिलेंगे, तो ध्यान रखेगा, promotional content नहीं होना चाह चाहिए, और कम से कम 1200 लेके, जितने जादा आप content लिख सकते हो, quality content, informative content लिख सकते हो, तो वो होना चाहिए, तभी आपके articles, blogs approved होंगे, visible होंगे, free sites भी आप डाल सकते हो, paid पे भी डाल सकते हो, और आपको बहुत अच्छे results दिखेंगे, आपके SEO की ranking में, तो दोस्तों, इस तरीके से, आप, मैं आपको एक sample site भी दिखाता हूँ, guest blogging की, अब for example, ये website हमने open कर ली, और यहाँ पर आप देखते हैं, देखिए, कितने सारे articles हैं, blogs हैं, categories हैं, ठीक है, जो लोग post कर रहे हैं, अब एक guest blogging की side में, आप जाके direct आप सीधा अपना article है, post डाल नहीं सकते, बहाँ पर या तो कोई form होगा, जहाँ पर आपको जाके request करनी होगी, या कोई mail id होगी, उस mail id को copy कीजिए, proper अपनी, फिर mail में जाईए, उस mail पर आपको एक proper proposal बना के देना होगा, मतलब एक mail करनी होगी, subject में लिखना होगा, that I want to do, submit my article on your website, या मैं guest blogging करना चाहता हूँ, ठीक है, तो फिर उसमें आप अपना attachment कीजिए, article ब्लॉग को attach कीजिए, फिर subject में कुछ लिख दीजिए, वो फिर mail जाएगा, इस mail id पर आपने for example mail करा, फिर वहाँ से आप revert का wait कीजिए, कुछ आपको within a day भी response कर देती हैं, कुछ दो चार दिन भी ले ले लेती हैं, response करने अपने content के लिए apply करें, जहाँ जहाँ आपको approval मिलेंगे, वहाँ आपका content इस पर उनश्रो हो जाएगा, और अगर content में दम है, quality है, तो आपने आपी traffic आएगा, और आपकी SEO और आपकी website को बहुत जादा benefit होगा, तो article submission करने का मैं आपको process समझाऊँगा, तो सबसे पहले त article submission sites 2019, तो यह हमने search करा, तो देखे, बहुत सारी यहाँ पर sites सारी है, और super articles हो गया, यहाँ पर और sites देख सकते हो, तो आप बहुत सारी sites, unlimited sites हैं, जो कि आप देख सकते हो, but ऐसे choose नहीं करना किसी भी site को, कि हम sites हैं, कि किसी भी article ये block submission करने, तो article submission करने के लिए आपको हैं, जो भी site आप choose करो, जैसे कि हम एक website पर आज एक दो website पर करते दिखाएंगे, तो उस website का most.com पर आप हमेशा domain authority और page authority चेक करेंगे, spam score चेक करेंगे, जिसका भी आपकी site या block से बहतर होगा, आपको उससे ऊपर होगा, तब ही आपको करने, क्योंकि आपके बराबरी चेक करेंगे, उसके बाद हम किस तरी किस आर्टिकल सब्मिट करेंगे, तो आपको एक आर्टिकल बनवाकर रखना है, unique content होना चाहिए, और अच्छा उसमें जितना healthy और green content होगा, अपने evergreen content होगा, तो नहीं बहुत आपका जल्दी रहन करेंगा, और approved भी होगा, तो क्यों होता है, कई sites पर इंस्टेंट approval मिल जाता है, कई sites पर इंस्टेंट approval नहीं मिलता हो, दोसर दिन पर इप्रूबल या डिस अप्रूबल पकल लगता है, तो हम यहाँबर submit content पर क्लिक करेंगे, क्योंगी हमने इसमें login कर रखा है, तो इस वरा से हम, अगर आपने account नहीं बना रखा, तो पहले इसमें आपको account बनाना पड़ेगा नया, और उसको बनाने के बाद फिर आप login करेंगे, login करने के बाद यहाँपर submit करेंगे, submit content पर आए, अब यहाँपर सबसे बहले हमें category चूज करने, कि जो हमारा content है, article है, वो किस topic के उपर है, तो वो depend होगा जो website है, य हम यहाँ पर आते हैं, हम आएंगे technology में, technology का जो, यह technology में हम आएंगे, softwares में, क्योंकि हमारी software से related content है और website है, तो अब हम यहाँ पर आएंगे, और हमारा content है, इस dragged है, है heading है, heading को copy करने के बाद, हम वापस site में जाएंगे, और हम title यह heading उसको paste कर देंगे, paste करने के बाद, हम article यहाँ पर have put करेंगे, तो यहाँ पर को यूरम, आपको नहीं put करना, article की system siri 라e जो पूरी summary है, वो आपको put करना है, तो यहां से हम कॉपी करेंगे और यहां पर हम जाएंगे और यहां पर हम समझाता हूं कि देखे हमारा जो आर्टिकल है उसकी ब्रीफ समरी होती है तो ब्रीफ समरी हमें डांनी होती है कि आर्टिकल के लिए पर आर्टिकल की है तो यही केस्टमर तो जादा से आपके आर्टिकल पर लेकर आएंगे आप महाँ पर हमें keywords और tags घडर डालने होते हैं जिससे कि हम जो हमें SEO में ranking में help परते हैं तो वह कोने चाहिए जिसके लिए हमने topic लिखा है आर्टिकल लिखा है तो वह उसी से related होने चाहिए जो हमारे tags हैं जो हमारे keywords हैं जिससे की वह relate कर सके जो हमारा article है relevant लगे तो यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको बता रहो है कि हर आपको अर्टिकल समिशन में बहुत ध्यान रखना है यहां पर हम अपना पूरा जो आर्टिकल है वो जाके पेस्ट करेंगे कोई किया और यह पेस्ट कर दिया है अब जैसे कि आप देख सकते हैं यह हमारा 500 वर्ट का है तो 500 से 5000 क्यां आतिकल कर सकते हो तो 500 minimum है तो ने 500 वर्स का किया है और हम आगे बढ़ेंगे अब हम ऑथर सिंगे के अंदर हम जाएंगे हमने इसके अंदर अपना content बनाया हुआ है जाके यह हम copy करेंगे और यहां पर जाके हम paste कर देंगे तो यह क्या गयता है important है और यहां पर देखिए software development company इंडिया इसको हम bold करेंगे क्यों क्यों क्योंकि यह keyword काम करेगा हमारे लिए तो इसमें अभी एक से जाधा आप मत किजिए जाधा स्यादा आप एक article या blog के अंदर एक या दो keyword से जाधा नहीं use करें क्योंकि वो practice सही नहीं होती अब यहां पर हम URL यहां पर हम डालेंगे उस website का और लिंक देंगे इसके ओपर देखिए hyperlink क्रियेट हो जाएगा insert करेंगे अब देखिए यहां पर हमारा hyperlink क्रियेट होगा कोई software development company इंडिया पर क्लिक करते हैं तो हमारी site के ओपर चीधा जाएगा तो इस तरीके से हम लिंक यहां पर आप देख सकते नोट भी लिखा हुआ है links in article body are not do follow you can add do follow links in your author signature तो क्योंकि यह हमारा जो आप पूरा पूरा आर्टिकल देख रहे हो यह भी उसी के अंदर आता है बट इन्होंने special बोला हुआ है कि जो आप यहां पर content डालोगे उसमें आपको do follow link अपना URL हैपन लिंक डाल सकते हुआ बट आपको ऊपर नहीं पूट करना है तो इन इंस्ट्रक्शन का हमेशा ध्रान रखेगा थोड़ा बहुत हर article submission website का अलग-अलग rules और parameter होता है तो यह आपको पढ़ना भी है साथ की साथ यह तो process है जो हम आपको बता रहे है तो यहां पर हम आए और यहां पर हमने verification के लिए click करा और verification करने के बाद यहां पर हम verification करेंगे verify करेंगे और confirm करेंगे अब यहां पर हम अपना article submit करेंगे अब article submit करने कवाद यह process में आप देखिए thank you for submission article 2 super article our editor will review अब यह review करेंगे हमारा article और हमें एक email भेजेंगे हमारी mail id जिससे हमने account बनाया था तो उसके ओपर हमें पता लगेगा कि हमारा article अप्रूवड हुआ है तो वह शोना शुरू जाएगा अगर वह अप्रूवड हो गया तो इस तरीके से हम एक article submission हमने आपको करना बताया आपको classified submission करने तो सबसे बेर आपको यह देखना पड़ेगा कि मैं कहां classified submission कर सकता हूं दो sites portals और आपको सब धूनना पड़ेगा तो google पर हम जाएंगे और search करेंगे classified submission list ठीक है और उसको search करेंगे सर्च करते हैं देखिए हमार पास यह कुछ website जो टॉप है वो तो आई गई है उसके अलाबा भी आप देखिए 350 प्लस 3 sites है ठीक है 300 प्लस इस तरीके से बहुत सारी sites portals और blogs है तो आप करना क्या होता है इसके अंदर दोस्तों सबसे important हमेशा के लिए आप एक बात धान रख जाएटिया उससे जादा भैतर होना चाहिए और जादा ऊपर होनी चाहिए क्योंकि उससे नीचे और कम में कोई फायदा नहीं आपको इसब करने का तो अब classified submission करने के लिए मैं एक दो तरीकी की websites हैं जिस पर मैं करके दिखा रहा हूं आपको as a sample इसी तरीकी साब हर website पे कर कर रखा है अल्रेडी ठीक है तो आपको पहले अपने account create करने अगर आपको पहले account नहीं है simple 3-4 step में account create हो जाता है उसको login करना login करने के बाद इस तरीके साब पेश पर आ जाओगे और पेश पर आने के बाद यह देखे आप अपनी location सेलेक्ट करोगी कि आप कहां से हो ठीक है तो हम हमारी location गाजियाबाद है ठीक है क्योंकि हमारा जो एक project है जिसके लिए करने हूँ गाजियाबाद में है post pre add यहाँ प कोई title दो देंगे तो हमने residential projects इन गाजियाबाद करके title दिया पेस्ट करा और प्रोसीड करा अपनी description वगरा सब बनाके रखेगा ठीक है और यहाँ पर आपको जो category चुननी है क्योंकि हम किस particular category लिए कर रहे हैं तो हम real estate के अंदर flat for sale के लिए कर रहे हैं तो हम यह select करें हैं प्राइज डालना है तो हम प्राइज भी डाल सकते हैं for example हमने डाल दिया 55 55 लैक ठीक है और यह देखिए 10 लैक 55 लैक अब यहाँ पर हमने title डाल रखा है अब हम description हमने dummy description बना रखिए उस पूरी description को हम यहाँ से copy करेंगे copy करने के बाद paste करेंगे इसको सई से format करेंगे नीचे आएंगे image upload करेंगे हमने पहले से image desktop के पूट कर रखी है upload करेंगे image जो भी हमें show करनी है और इसके बाद फिर नीचे आएंगे हम optional info है number of bedrooms अगर आपको बताने है तो हम बता सकते हैं living space कितना square foot है अगर हम बताना चाहते हैं तो यहां हम डाल सकते हैं living space जो है पूरा 800 square foot का है website का URL है यहां हम जाएंगे URL हम copy करेंगे पूरा और यहां पर आके हम paste करेंगे ठीके दोस्तों phone number हमें देना है तो हम दे सकते हैं ठीक है address पर आएंगे address के लिए हम यहां जाएंगे address copy करेंगे हम और address जाके हम फिर paste करेंगे तो city है हमारी गाजियाबाद है जाएंगे paste करेंगे पोस्तल कोड हमारा करेंगे पोस्तल कोड पेस्ट करेंगे और हम पोस्त कर देंगे तो दोस्तों आप हम नीचे आएंगे प्रोसीड करेंगे देखे वेल डन यूर एड विल बी ओनलाइन फ्यू मिनट्स नीचे आएंगे अब यह देख सकते हैं आप हमें अपना एड वियू करना हो कैसे दिखेगा अब देखे आप हमारा एक प्रॉपर एक पेज क्रियेट हो गया इसके अंदर यहाँ पर हमारी सारी डिटेल है हमारा टाइटल है हमारा कब तक एड एक्टिव रहेगा यहाँ पर जितने भी इस आपना चाहते हैं कॉंट्र कर सकता है प्राइस आ गया लोकेशन आ गई तो इस तरीके से एक बहतरीन तरीके से प्रोफेशनली आपको अपना एड पूट करना है हर सी डेटेल डाल ली है कि आपको कभी न कभी इससे पायदा हो और यह से में बहुत हैल्प करता है जितना प अपना पूट करेंगे उसके बाद फिर फोस्ट एन एड पर फ्री पर जाएंगे हम ठीक है एड फिर रियल एस्टेट हम चुनेंगे सब कैटेग्री चुनेंगे हम सब कैटेग्री हम डाल देंगे अब यहां पर टाइटल प्राइज और यह सब चीजें हम डालेंगे और उसी तरीके से हमारा एड पॉब्रिश हो जाएगा तो मोर और लेस हर वेबशाइट का क्लासिफाइट का फॉर्मेट सेम ही होता है थोड़ा बात अलग होता है तो इस तरीके से आप अच्छी से अच सब्सक्राइब करें और उन वेबशाइट करें फिर अपना एड पोस्ट करें और लाइब करें और इस सारे डाटा को आप एक एक्सल में मैनेज करें अपना URL यूजर नेम पासवर्ड डेटेल सारा कुछ आप करें जिसके आप पर डाटा मैनेज हो और उससे आप सही रिप ट्रेंड है content marketing का ट्रेंड है तो blog submissions और blog writing ये content marketing के सबसे एहम पार्ट है तो सबसे पहले हम पहला step होता है कि हमें देखना होता है कहां से हमें blog posting की sites मिलें different different जिसमें regular basis पर काम करते हैं तो हम अगर Google में search करते हैं blog posting sites 2019 तो हमारे पास बहुत सारी sites आ जाती है और बहुत सारी इसी websites हैं जो हमें provide करती हैं अलग-अलग websites, portals, directories जहां पर जाके हम blog posting कर सकते हैं तो size बहुत सारी होने से मतलब नहीं होता है ये मतलब होता है कि हमें किस quality की website पे blog post करना चाहिए तो उसकी quality measure करने के लिए इस तरीके से हम moz.com जो होता है moz.com का extension हम install कर लेकर ब्राउजर में और वहाँ पर जाकर हम किसी भी website को copy करके open करके वहाँ पर उसकी page authority और domain authority चेक कर सकते हैं और spam score अगर ये सब अच्छा है तो उसके अंदर हम अपना blog submission करेंगे तो उसके लिए आप हमिशद हम रखेंगे कि आपकी website या आपके blog वेगरे से जादा बहतर और अच्छा होना चाहिए domain authority जिसकी website पर आप करेंगे तो आज हम आपको करके दिखाते हैं किस तरीके से हम कर सकते हैं तो हम नहीं यहाँ पर एक website हमने ली है webli.com तो webli.com एक आपके पास traffic आता और वो traffic आपकी website पर भी आता है तो इससे होता है कि SEO में हमारी ranking अप होती है अब यहाँ पर हम edit site पे यहाँ पर click करेंगे blog posting करने के लिए यहाँ पर हमने click करा क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यह पर load हो रहा है हम यह जो आप pages का button देख रहे हैं इस pages के button पर click करेंगे पेजिस के button पर click करने के बाद यह ब्लॉग का जो आप section देख रहे हैं यह ब्लॉग पर click करेंगे अब हम इसको scroll down करेंगे और यहाँ पर यह जो आप देख रहे हैं which course you should choose to become an advanced web engineer यह जो लिखा हुआ है तो अब हम यहाँ पर new post पर जाएंगे यह भी एक तरीके का blog है जो हमने पहले post करा था अब हम new post पर जाएंगे तो यह हमारे पास कुछ safe हमने already हमारे पास blog है जो हमने लिखवा के रखा हुआ है अपने content writer से तो उसका हम title copy करेंगे और उस title को हम paste करेंगे तो यह title हमने paste करा अब हम यहाँ पर image पर जाएंगे image को drag करेंगे और यहाँ पर लेकर आएंगे अब यहाँ पर image का हम option tracker के लेकर आएंगे अब यहाँ पर हम image upload करेंगे तो हमने एक image already जो हम upload करनी है रखी हूँ यह desktop में उसको copy करेंगे उसको upload करेंगे वहाँ पर और यह हम title जो है हम change कर देंगे image को जो हम नाम दे रहे हैं यह हमारा जो नाम है यह गलत नाम है तो इदर हम change करेंगे according वह हमारा content है उसके हिसाब से image का नाम देंगे क्योंकि image भी crawl होती है तो image को कोई क्रॉल करता है, तो यहां पर हम अब उस video एक पर akin हम अब उस Limit, अब वह इमिज नहीं अब फिट रहां है देख सकते हैं तो अब हम नहीं करा हमने Mart iços एक सुपूल Kla जाएंगे, के सुक्रिण पर दोusन छफ़न, डिकन एथिकल हैकिंग, इंस्टिट्यूट या कोर्स जो भी आपको लिखना है या हमने लिखा तो यह देखे आप हमारा कैप्शन भी आ गया तो अब यहां पर हम उस इमेज को छोटा कर सकते हैं अपने साइज के अपोडिंगली और इसके बाद हम जो टेक्स्ट है इसको ड्रेग करके लेकर आएंगे दोस्तों बहुत ही एजी है ड्रैग और ड्रॉप का काम है सारा का सारा यहां पर हमारा सारा कॉंटेंट हमने कॉपी किया जाके हमने टेक्स्त वाले area में paste किया यहां पर हम अपने टेक्स्त को कुछ arrange करना चाहते हैं कुछ भी है हर चीज कर सकते हैं यहां पर editor भी है तो देख सकते हैं यह हमने किया तो थोड़ा तो फॉर्मेटिंग जरूर कीजिएगा कि जब यह आपका पब्लिश हो तो यह अच्छा लगना चाहिए तो जितना अच्छे से आप अपना ब्लॉग समिशन करेंगे उसमें इमेजेज और टेक्स्ट वगरा करेंगे उतना ही अट्रेक्टिव होता है अब उसमे से रिलेटेड हमने का URL कॉपी करा और यहां पर हमने ओपर लिंक देख रहे हैं तो यह आपटेक्स ही हम दूसरे भी करेंगे तो इस तरीके से हम एक आर्टिकल या ब्लॉग के अंदर एक या दो हाइपर लिंक्स दे सकते हैं उसे जादा ना दें क्योंकि वह सही प्रेक्टिस नहीं क्यालाती तो इस तरीक से देखे हमने image भी डाली content भी डाला hyperlink भी लगाया अब हम गए यहाँ पर add category के उपर अब यहाँ पर हमने add category में जाके best computer course का हमने डाला अब the best ethical hacking institute हमने यहाँ पर हम बहुत सारी categories बना सकते हैं तो इस तरीके से हम जब डाल रहे हैं तो हम जब search कर रहे हैं तो जो जो हमें options लगता है कि हमारे इस article से और यह ब्लॉक से relate करता है उनको हम choose करते जाएंगे और add करते जाएंगे देखें इतने सारे हमने categories बना ली हैं तो यह हमने सारे categories बना ली अब यहाँ पर हम यह देख सकते हैं आप advance पर जाएंगे और SEO post title यह हमने copy करा और यहाँ पर हमने SEO post title इस title को paste करा यह सब चीजे करनी होती हैं जिससे कि हमारा blog लोग तक पहुंचे उसकी visibility बढ़े और हमारे ranking आये अब यहाँ से हमने कुछ content copy करा और यहाँ पर SEO post description में वह content जाके paste कर दिया तो सही title सही आपका brief description आपके जो categories हैं वह आपको सही सब्सक्राइब करनी है यहाँ publish करेंगे हम यह सब करने के बाद immediately करना है schedule करना के हम schedule भी कर सकते हैं immediately भी कर सकते हैं तो यहाँ पर immediately हमने करा comments में हमने click करा तो यहाँ पर यह आप देख सकते हैं open करेंगे हम click करा अब यहाँ पर हम गए post पर ठीक है और post करा हम है publish हो रहा है हमारा post wait करेंगे अब यह हमारा जो post है publish हो गया यह इसका URL बन गया है अब हमने उस URL को click करा अब देख सकते हैं जो भी हमने काम करेंगे किस तरीके से दिखेगा तो now you can see कि प्रॉपर एक हमारा blog है एक website के feel और look में है आप देख सकते हो तो इस तरीके से हमने प्रॉपर successfully एक blog post करा है जिस पे कि हमारी पूरी information है उस particular category की जो हम देना चाहते हैं किस तरीके से हमें search करना होता है social bookmarking sites जैसे हम यहाँ पर search करेंगे google पे अब चाहे हमने search करा social bookmarking sites list चाहे हम 2019 डाल दें तो इस हिसाब से हमारे पास यह तो top 10 social bookmarking sites हैं जो कि बहुत ज्यादा commonly लोग use करते हैं और उसके अलावा भी यहाँ पर आप देख सकते हैं और बहुत सारे हमारे पास website हैं देखिए आप इतनी सारी social bookmarking sites हैं तो दोस्तों होता गया कि social bookmarking तो आप बहुत सारी जगा पर कर सकते हैं वहाँ आपको यह हमेश्य धान रखना पड़ेगा जो हर website जिसका आप social bookmarking करेंगे उसका अपकी जो website से ब्लॉग है उसके बराबर या उससे लूप करने का कोई फायदा नहीं है तो हमेश्य अपने से भैतर वाले से जो आप networking करेंगे लिंकिंग करेंगे तो उसका आपको benefit मिलता है तो आये हमने कुछ 2-3 website open करके रखी है to save time जिस पर हमने अपने account create कर रखेंगे इसका PA कितना है इसका DA कितना है तो यह सब चीजों को आपको ध्यान रखना है तो एक website है Trumbler यह बहुत मशूर website है तो इसमें हमने अपने account बना रखा है अगर आपका account नहीं है तो अपने email id स अपने account पहले create करेंगे बहुत simple steps होते हैं 2-3 जैसे आप normal account create करते हैं और उसके बाद login करने के बाद आपको इसमें bookmarking submission करना है तो login करने के बाद इस तरीके से आपकी सामने page आएगा अब आप यह जो link का आप देख रहे हैं यहां पर हमें link create करना है तो हम यह आपर click हमारा time save हो तो आपका जो भी blog का आपका website है या आपका normal website है तो उसका जो भी URL होगा link होगा उसको आप copy करेंगे और यहां पर आके आप paste कर देंगे ठीक है तो आप इसके अंदर देखें कुछ हमारे information इसने fax कर ली है already हमारे blog से और हमारे website होती तो हहां से भी कर लेता इस इसको एड करने के पाद कुछ tags होते हैं जो कि आपकी service या आपकी industry से related आपको put करने होते हैं तो इस तरीके से हम ने tag कॉपी करा और यहां पर जाके tag paste कर दिया गये एक और tag हमने copy कर आप और यहां पर आके paste कर दिया टैग पेस्ट करने के बाद हम यहां पर post करेंगे तो दोस्तों यहां पर हम share करेंगे यहां पर देखिए आप click करा हमने now you can see यह देखिए हमारा tumbler पे हमारा url create हो गया है तो इसको आप linking भी कह सकते हैं backlink की बैसल से social book marking भी कह सकते हैं हमारा tumbler में पूरा detail जे सकते हैं जो हमने put करी है तो इस तरीके से कितना easy होता है अपनी website की social book marking करना किसी भी site portal पे और हर website का अपना format होता है सबका बिलकुछ similar नहीं होता तो यह बत easy होता है उसमें सबकुछ guide clear होता है कि आपको ऐसे ऐसे करना है और वह आप 5-7 मिन में कर सकते हैं अब यह एक site है plurk.com यह बहुत ही मशूर website है इसकी भी आप देखिए page authority कितनी है और इसकी domain authority कितनी है और इस website पे यहाँ पर देखिए हम अल्रेडी login है तो हमारा top gurus के नाम सा अल्रेडी है login है यहाँ पर भी हम जाएंगे हम अपना URL copy करेंगे हम URL पेस्ट करेंगे पेस्ट करने के बाद हम वापस यहाँ आएंगे अपने description को हम copy करेंगे और उस description को हम यही पर इसके आगे पेस्ट करेंगे और हम प्लर्क के बटन पर क्लिक कर देंगे और यो मस्ट कंफर्म और इमेल इडी बिफोर यू पोस्ट एनी लिंक्स हमने करा ओके ठीक है तो अब यहाँ पर हम अपनी इमेल आईडी पर जाते हैं और देखते हैं कि क्या वहां से कोई confirmation mail आई है हमारे पास अब यहाँ हमें कोई mail शो नहीं कर रहा है एक बार हम और में चक कर लेते हैं सर्च करके भी देख लेते हैं तो अभी महाँ से हमारे पास कोई confirmation नहीं आई है ठीक है तो कोई issue नहीं दोस्तों कई बार क्या होता है कि जो confirmation mail हो जी थोड़ीशी late हो जाती है तो हम आगे बढ़ते हैं और जैसे मारे पास mail आगे इसको confirm करेंगे तो इसको हम यहाँ पर post कर देंगे तो यहाँ पर भी हमारा social bookmarking का link create हो जाएगा अपना URL कॉपी करेंगे दोस्तों कॉपी करने के बाद हम अपना URL यहाँ पर पेस्ट करेंगे पेस्ट करने के बाद क्लिक करेंगे यहाँ पर यह जो portion है यहाँ पर हम अपना जो description है इसको कॉपी करेंगे यहाँ पर paste करेंगे यहाँ पर हम अपने tags डालेंगे पेस्ट करेंगे अगला tag कॉपी करेंगे फिर पेस्ट करेंगे पब्लेश करेंगे देखिए यॉर स्कूप है अब आप देख सकते हैं ठीक है तो यह हमारा जो स्कूप है क्रियेट हो चुका है और जो हमारा लिंक है वह भी इसमें बन चुका है तो इस तरीके से आप यह जो भी अपनी बुक मार्किंग करेंगे इसकी हमेशा एक रिकॉर्ड अपने बस बनाके रखेगा अपना यूजर नेम पासवर्ड अपना यूरल जो आपका क्रियेट हुआ कि यह देखिए तो यह हमारे शोचल बुक मार्किंग के जो हम जहां पर करते हैं और यह देट के हिसाब से क्योंकि यह इस तरीके की एक रौ जो एक्सल होती है यह स्यों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें हमने हर चीज की हमने बना रखी है चाहे रेंकिंग है डि कितनी मेनत करें विकाज करने के साथ साथ आपको रिपोर्टिंग इंपॉर्टेंट होती है और आपको खुद भी इस डाटा से अपने आपको एनिलाइज कर सकते हो तो देखिए सबसे ईजी है शोचल बुक मार्किंग करना बहुत एफेक्टिव है आपके लिंक बिलिंग ह चीज इससे बढ़ती है प्रेजन्स बढ़ती है विजिबिलिटी बढ़ती है तो दोस्तों इसी तरीके से आप बहुत सारी वेबसाइट पर करिए रेगलर करिए और अपने आपको एस्टिव में टॉप पे लेठर आईए सबसे पहले अगर हमें पता करना है कि हम पहली बा हैम जो बहुत मश्रूर साइट्स है तो उनके आपको दिखने बहुत सारी साइट संकई साल साइट्स है जिन पर हम अपनी बिज्ञोगर कर सकते हैं तो बिज्ञ के लिए के लिए एक बहुत सारी sites, portals और directories हैं जोंको हम नहीं जानते हैं जहां पर हम कर सकते हैं और जिनसे हमें बहुत पाइदा होता है और हमारे पर ट्रैफिक भी आता है वेबसाइट पर हमें business inquiries भी आती हैं तो उन में से हम कोई भी एक site पर आज आपको करके दिखा रहे हैं तो इस तरीके से हमें site पर गए जैसे कि मैंने आपको बताया था moz.com से जाके आप moz बार आप अपने यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं यह वर्ल्ड की सारी sites की domain authority और page authority देता है तो यहाँ पर हमें पता लगता है क्योंकि जो भी website यह site तो हजारों हो सकती हैं बढ़ हर site पर जरूरी नहीं है कि आपको business list करने का link बनाने का फायदा होगा क्यों कि उसकी domain authority और page authority अच्छी होनी चाहिए जो कि आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और आपकी site से कहीं जादा होनी चाहिए तो इस तरीके से इसका भी अच्छा है और इसलिए हम इसमें आपको करके दिखा रहे हैं तो सबसे पहले हमने यहाँ पर account create कर रहा था account create करने पड़ेगा हर उसमें जाके आपको login करना पड़ेगा तब जाकर आप अपना business list कर सकते हैं तो यहाँ पर हम जाएंगे और यहाँ पर create business profile पे click करेंगे हर website का अपना थोड़ा parameter और fields वगरा अलग-अलग होती है तो जब आप करते रहेंगे आपको बहुत idea हो जाएगा और ब चीजें यहाँ पर save करके रख लिए जिससे कि हम आपका time बचा सकें पटपट आपको यह procedure सिखा सकें यहाँ पर आप अपना address पेस्ट करेंगे यहाँ पर हम दुबारा अपनी city select करेंगे जिसे हमारा यहाँ पर हमारा जो है इस डेली है हमारा हम यहाँ पर प्रीच यहाँ चुन लेते हैं ठीक है और यहाँ पर हम अपना पिन कोड चुन लेते हैं यहाँ पर हम next करेंगे नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों हमारा time हमें phone number या mobile क्या करना है तो हम यहाँ पर mobile करेंगे और mobile number हम गए mobile number हमने यहाँ से copy किया पेस्ट किया और यहाँ पर हमने next किया अब यहाँ पर हमें अपनी information सभी से डालनी है बिजनस ने जो आपकी company का बिजनस का नाम है वह आप डालेंगे और का नाम डालेंगे यह हम इसलिए हम क्या कहते हैं आपको अपना content सारा accurate और बिलकुल सही डालना है ठीक है कहीं गलती नहीं होने चीए इसमें आपको से यह हम अपनी वेब्साइट का जो URL है वह हम copy करेंगे और जाके पेस्ट करेंगे उसके बाद हम किस ग्रूप में आता है तो हमारा जो आता है वो education में आता है यह देखी तो हम education select करेंगे और next करेंगे यहां पर हम अपने business के बारे में अच्छे से information देंगे तो यह हमने कुछ dummy information ऐसी temporary बना लिए है तो इसको बस जाएंगे cut copy paste करेंगे और इनगी term and conditions को agree करेंगे यहां पर अ अब your business profile has been created successfully तो दोस्तों इस तरीके से यह देखिए हमारा जो page है वो बन चुका है यह हमें URL मिल गया है और इन सब चीजों को जो आप create करेंगे अलग-अलग सबको याद नहीं रहता तो यह सब कुछ आप एक Excel में maintain करेंगे URL, username, password और URL जो आपको कोई भी directory देगी आपका page बनने के बाद इससे आपके एक report maintain होती है जो कि आप अपने लिए या अपने किसी senior या management के लिए use कर सकते हैं दिखाने के लिए ठीक है दोस्तों तो इस तरीकी से देखिए हमने information डाली है और यह हमारा पूरा business list हो गया पूरा page आ रहा है तो यहां पर देखिए जब लोग आएंगे customers आएंगे और similar business दूसरे business उन्हों भी यह देखिए अपने आपको लिस्ट कर रखा है तो इस तरीके से आप business list करेंगे चाहे जजल में करें सब्सक्राइब करने का प्रोसेस क्या है सबसे पहले तो हम देखना पड़ेगा कि कौन सी डिरेक्टरी की अच्छी हैं जानकि समीशन कर सकते हैं तो तो दिवर पर सर्श चर्क करते हैं कि परसे करेंगे अब सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि कि अगयून करते हैं इस firm करते हैं अगर हमने कोई बी बैस एक Cause यह वेबसाइट है इसको हम कॉपी करते हैं ठीक है और यह हमने ओपन कर रखी है यहाँ पर तो इसमें जब हम पेस्ट करेंगे इसका यूरल तो यहाँ पर क्योंकि हमने मोज.com का जो मोज बार है इंस्टॉल कर रखा है तो यहाँ पर हम डूमेन अथारिटी और पेज अथारिटी चेक करेंगे और स्पैम को चेक करेंगे उसके बाद ही इसमें हम डेक्टी समिशन करेंगे क्योंकि यह हर प्रोसेस के अंदर जरूरी है क्योंकि आपकी की डुमेन और पेज अथारिटी होती है उन्हीं पर ही आपको करना चाहिए अपने से बराबर या अपने से नीचे वाज़े पर आपको समीशन नहीं करने चाहिए तो हम यहां पर यह डिरेक्ट्री में आपको सेंपल करके दिखा रहे है किस तरह के साब अधर डिरेक्टी और डिरेक्ट्री से समीशन करोगे तो दोस्तों जैसे कि मैंने यहां पर यह वेबसाइट पेश ओपन करी है एक सेंपल दिखाने के लिए कि हां पर किस तरह से अंदर पढ़ जाती है तो इस पर्टिकुलर साइट में जरूबत नहीं है तो हमने वेबसाइट ओपन करी उसक पर चेक करें उसके पाद सीधा हम अपनी केटेगरी जूज करेंगे किस केटेगरी क्या काम है जिसके हिसाप करना है तो हम एजुकेशन करेंगे कि इस्टिट्यूट की वेबसाइट है यहां पर क्लिक करने के बाद जैसे कि देखे हमारे पास और बहुत सारे ऑप्शन आग हम सब्मिट लिइंगे और अभी पीड भी होता है अभी हम आपको फ्री वाला करना सिखा रहे हैं यहां क्लिक करेंगे क्लिक करने की प्ले के वाद में एक वेस्ट करेंगे ऑक यूरल हम अपनी वेब्यक्ट का कॉपी करेंगे ऑनिहीं कॉपी किया कितक्पश्त करेंगे डिस्क्रिप्चन की लिमित है धाजार उसके अंदर ही हमें करना तो कि इसक्रिप्षिंद अभी हमने यहां घुली रखना है तो थोड़ा सा हम यहां तक कॉपी कर ले दें और इसको हम पेस्ट करेंगे मैं यहां पर हमने पेस्ट करा अब यहां पर मैटा कीवर्स कीवर्स हमें घरू डालने होते हैं तो हम कुछ यहां पर keywords put करेंगे ऐसे एक keyword तो Graphic Design Institute ही हो गया दूसरा keyword हो गया Graphic Design Course तो इस तरीके से आप अपने business के हिसाब से multiple आप matter keywords डाल सकते हैं matter description डाल सकते हैं तो इसी description को आप जनरली copy करें copy करें और इसको paste कर दो ठीके दोस्तों अब हम आगे बढ़ेंगे यहां पर नाम डालेंगे institute का IACS India email id डालेंगे यहां ने email id copy करी paste करा यहां पर हम जो code यह दे रखा है code को जहां से put करेंगे और agree करेंगे इनकी term and conditions पर और continue करेंगे इस तरीके से आपने देखा कि कितना easy है अब यहां पर देखे link submitted and awaiting approval submit another link अब यहां पर हमने एक क्योंगी submission कर दिया है तो अब ऐसा नहीं होता है कि डेक्री में पता रग जाएगा आप देख सकते हैं reviewed in two to three months by our women editor we will appreciate your patience तो सब डेक्री का अपना है इसमें यह two to three months का है paid बाले में देखो एक से दो दिन में है यह डिपेंड करता है हर जो क्या करते हैं डेक्री उसके ओपर कुछ फ्री में भी जल्दी approval दे देते हैं कुछ पेड में जल्दी approval देते हैं तो यह सब चीजें आपको डेक्री टू डेक्री ही करने पड़ेंगी और पता लगेंगी तो सबसे पहले आप फ्री डॉकुमेंट शेरिंग साइट लिस्ट सर्च करेंगे गूगल पर इससे क्या होता है कि हमारे पास डाटा मिलता है क्योंकि आपको और हमको नहीं पता कितनी सारी साइट करेंगी किस तरीके से आप डिशाइड करेंगी किस पर करना है अब जैसे एक साइट है स्लाइट डॉकुमेंट शेरिंग होती है तो यहां पर क्या है देखिए यह मोस पर मोस बार जो है जैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि मोस बार ही डोमेन अथारिटी और पेज अथारिटी प्रवाइड करता है सारी वेगसाइट और डोमे अब आखो बताता हूं कैसे इस यह साइट में हम डॉकुमेंट सेरद करेंगे तो अब आपको भी प्रेजंटेशन बनाई होगी फेडिया बनानी होगी जिसमें आपकी इसके बारे में प्रॉपर डिटेल, इमेजेज, उसकी यूएसपी, प्रॉपर डिटेल और अच्छे से आपको सारका सारा दिखाना होगा, क्योंकि जितनी अच्छी आपकी प्रेजेंटेशन होगी, उतना ही ज्यादा बैनेफिट और व्यूज और रिस्पॉंस मिलता है, ट् आपको दिखाता, तो अब जैसे ये एक साइट हमने ले लिए है, स्लाइट शेर, जहाँ पर की हम, डॉकुमेंट शेरिंग समिशन कर सकते हैं, तो पहले लोगों ने किस तरीके से कर रखा है, अगर आपको आइडिया नहीं है, तो आप यहाँ पर आके सर्च भी कर सकते हैं तो आप पर आपको एक आइडिया लगेगा, लोगों ने किस तरीके चीज़े बनाई हैं, तो आप भी वैसे बना सकते हो, तो आप देखे, जैसे हम कुछ भी सर्च करते हैं, यहाँ पर डिजिटल मार्केटिंग, हमने सर्च करा, तो डिजिटल मार्केटिंग से सकते हैं, तो देखिए आप, किसी और इंडर्स्ट्री से आपको करना है, तो जो भी आपकी इंडर्स्ट्री है, उससे रिलेटेट देख सकते हैं, अब जैसे कोई भी एक कमपनी आई, यह दिखिए इतनी सारी कमपनी हैं, जिन्होंने अपने डॉकुमेंट सेयर कर देख सकते हैं, कितने बहत्री और बढ़िया तरीके से उन्होंने बना रखा है, पूरी इंफॉर्मेटिव है, इमेजेज है, लोगो है, हर चीज इन्होंने दे रखिए, इसी तरीके से मैंने भी आपको एक पीपीटी दिखाई थी, जिसमें हमारी जो भी इंफॉर्मिशन देने चाहते हैं, मेरी जो बगर की से मम दें कि तो प्रफेशनल लगे, तो इस तरीके से आपको भी जो है, अपना एक पीपीटी या पीडियाफ बनाना है, तो कई साइट पीपीटी लेती हैं, कई साइट पीडियाफ लेती हैं, तो आपको क्या करना होता है, सबसे पहले जिस भी साइट पर बनाएंगे, अगर हाँ पर वो अकाउंट मांगता है, लोग इन मांगता है, तो आपको एक एक अकाउंट करना होगा अपनी मेल आईडि से, और उस अकाउंट को क्रेट करने क्वाद आप लोग इन करेंगे, तो जैसे कि हम लोग इन हैं यापर, तो आप देख सकते हैं यहां पर upload हो रही है अब देखे जो आपको title डालना होगा हमने title डाल रखा है ठीक है description आपको डालने होगी description हमने बना करे हुए dummy तो यह हम description आप हम copy करेंगे यहां से और description यहां पर जागर हम paste करेंगे ठीक है और आप यहां पर हम अपनी category चूफ करेंगे, तो हमारी जो category है वो education है, ठीक है, और यहां पर public ही रहेगा, जो भी हमें यह option आते हैं, हमें public रखना है, क्योंकि हमें logo तक पहुंचाना है, tags हम डालेंगे, आपके industry से related आपको tags जानने है, तो कुछ tags हमने बना के रखे हूं है, तो save time के हमारा आपका time जोड़ा save हो, second tag डालेंगे, इस तरीके से आप multiple tag डाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों हम यह देखे हैं, हमारी पर slide बना हुआ था, ठीक है, अब यह हम publish करेंगे दोस्तों, अब यह हमारी जो document है, publish हो रहा है, यह देखे हमारे पूरा URL बन गया, slideshow.net, slash, जो भी हमें नाम दे रहे हैं, हम यह नाम दे देंगे, इस तरीके से हमारा पूरा URL बन गया, इस URL को हम use कर सकते हैं, और save परके अपनी Excel में रखेंगे, कि हमें पता रहे कि जब भी URL किसी को द attractive, simple है, ऐसे ही आपको बनाना है, अपने लिए भी, आप हम नीचे आएंगे, ठीक है, अब यहां देखे, things that make hardware and networking and exciting career option, ठीक है, तो यहां पर यह title हमने दे रखा है, उसके बाद, आप यहां पर देखे, description हमने दे रखी है, आप देखे, क्लिक करेंगे, देखे, पूरे description जो हमने महां डाली थी, यह वो title है, जो हमने महां डाला हुआ था, यह description है, जो हमने पूट करी थी, तो इस तरीके से पूरा हमारा presentation, पूरा document, उसकी detail, टैक्न, टैक्न, सगरा हर चीज़ आ रही है, तो इतना professionally हमने इस चीज़ को बनाया, और यहां पर कोई भी जब देखेगा तो यहां पर comment, like, downloads होने शुरू हो जाएंगे, तो इस तरीके से आप अलग-अलग sites पे जाके अपनी ppt या pdf format में documents share कर सकतें professionally, so that SEO में हमारी ranking अपको हमारी visibility बड़े, और हमें unique visitors मिलें, सबसे पहले हम Google पे जाएंगे, और हैंपर search करेंगे image submission sites 2019, तो इससे क्या होता है, latest websites जो हैं या आपको हमें सारी websites लिस्ट आजाती है, तो यहां पर आप देख सकते हैं, बहुत सारी sites और हम image submission कर सकते हैं, और image submission भी एक तरीके का link creation होता है, तो इसमें क्या है कि आपको जिस भी website में, portal में, directory में, आप image submission करेंगे, उसका page authority और domain authority ज़रूर देखेगा, वो आप आपकी blog या website से ज्यादा भैतर होना चाहिए, क्योंकि अपने बराबर या उससे नीचे की website में को कोई फायदा नहीं है, तो दोस्तों इस तरहीं से देखें, बहुत सारी websites आपको मिल जाएंगी जहापर आप इकमें submission कर सकते हैं, but after checking their domain authority and page authority, जो कि moz.com से कर रही जाती है, जिसके ओपर हमने आपको अलड़ी वीडियो दे रखा है हमारे चैनल के अंदर, तो हमने कुछ दो websites अभी हमने open कर रखी हैं to save time, या पर हमने login कर रखा है अपना, और आपने अगर इन पर अपना चैनल क्रेट नहीं करा हुआ एकाउंट तो इस पर आप बहुत easy steps से आपना for example, 100 websites और portals और directories पर आपने अपना link बना लिया, but उनकी DA और PA ही अच्छी नहीं है, तो कोई फैदा नहीं है, अगर उसमें आपने 25 से 30 पर बनाये जिनकी DA और PA बहुत अच्छी है, तो वो आपको ज्यादा benefit देंगे as compared to अगर आप low grade sites पर करोगे, तो आईए नहा बताता और हमने login करा, login करने के बाद यह आप option देखने है, upload का, upload पे click करेंगे, upload पे click करने के बाद, यहाँ पर देखे, choose photo या वीडियो जो भी आप upload करना चाहें, हमने click करा, यहाँ हमने save कर रखा है, already और यह image को यह हमने नाम दे रखा है, residential projection गादिवत को, image को नाम देना बहुत ज़रूरी है, तो जो भी आप नाम देंगे, उसी से related image search होगा, इसको click करेंगे, upload करेंगे, यहाँ पर देखे, image का नाम आ गया, विकोज इसी से ही Google और यह सब read करते हैं, क्योंकि image Google read नहीं करता, Google आपका जो नाम है, उसी को read करता है content को, अब यहाँ पर हम description add करेंगे दोस URL भी दे रखा है description पे, कि वहाँ से कोई image से site पे आना चाहिए, blog पे आना चाहिए, तो आ सकता है, upload one photo हम click करेंगे, और यहाँ पर upload पे click करेंगे, तो यह upload हो रहा है, process में आ चुका है, तो अब आप देख सकते हैं, जैसे कि यह देखिए, पूरा का पूरा हमारा celebration residency का एक त दोस्तों, यह देखिए, scroll करा हमने, अभी हमने यह image upload करी थी, यह हमने link और यह सब कुछ put करा था, यह देखिए, सारा का सारा हमारा यहाँ पर show होने लगा है, अब इसको दोस्तों, हम ओके, अगर आप ए content में, text में, कुछ भी problem लग रही है, कुछ spelling यह कुछ आपको gap वग ठीक है, तो इस तरही से देखिए, हमारा एक proper image submission हो गया, और इसको link submission भी कहते हैं, इस link को आप copy करके रखेंगे, तो जो भी websites पे, एक और पे हम आपको दिखाते हैं पहले, अब जैसे यह हमारी website है, आप देख सकते हैं, sta.sh, इसका जो page authority और domain authority है, वो आप देख सकते हैं, तो इस पे जब हम अपना login करेंगे, account बनाने के बाद, तो यहाँ पर हम upload files में जाएंगे, click करेंगे, और यहाँ जाने के बाद हम यहाँ पर image को वैसे ही upload करेंगे, image upload करने के बाद, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि यह detail, यह image का नाम आ गया है, वैसे ही, image आ गई है, उसको फिर से हम copy करेंगे, और description को जाके, sorry, description को जाके हम paste करेंगे, यहाँ पर हमने description को paste करा, और यहाँ पर refresh करा हूँ, अब देखें, हम यहाँ नीचे आए, now you can see, यह हमारा link बन चुका है, तो अब हमें क्या करना है, अब इस तरीके से आप हर मन्त image submissions करेंगे, link building करेंगे, तो आपको उसका data maintain करना होता है, तो मैं आपको दिखाता हूँ, किस तरीके से, यहाँ पर हम गए, और इस तरीके साब देखें, आपको regular basis पर अपना data maintain करना है, उसका कारण है, maintain करने का, कि आप किसी को report करने है, या आप अपने खुद के analysis के लिए data रखने हैं, तो आपको पता हो कि किस website में मैंने कर रखा है अल्रडी, किस में मेरा URL है प्रूब है, किस data अगर आपके पास है, तो आपको बहुत फायदा रहेगा, long term के अंदर, और आपकी reporting भी strong रहेगी, ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप image submission कर सकते हैं, different sites पे quality submission कीजिए, quality website पी कीजिए, जिसे कि आपकी profile को लोग देखें, और आपकी visibility वेगारा बड़े, दोस्तों, हम हमने सब image submission वेगारा करा, तो इसका एक और बहुत बड़ा फायदा होता है, जो कि है, आप अपनी images को rank करवा सकते हो, अब होता है कि जब Google के अंदर इतने सारे tabs आते हैं, तो अगर हमारी images rank करेंगी, तो कोई images पे भी देखता है, सर्च करता है, तो यहाँ पर इस तरीके से हमारे image का नाम और हमारी detailing वेगारा आएगी, तो यह image submission भी बहुत effective तरीका है, SEO का और इसको बहुत अच्छे से करना है, हर चीज़ का ध्यान रखना है, प्रॉपर नाम माम देना है image को, और प्रॉपर अपनी image को rank कराना है, स्वागत करता हूं दोस्तों, मैं इतिरिश गुक्ता, आप सबका आपके marketing फंडास पर, दोस्तों, most awaited video, हमारे हजारों fans ने कई बार हमें request करा, और हम भी बहुत जादा चाहते थे, कि इस risk को हम आप लोगों के लिए ले कर आए, दोस्तों, finally email marketing की हम आप लोगों के लिए series लेकर आ गए हैं, और इस video में हम इसके बारे में बहुत कुछ जानेंगे, और इसके आने वाली videos में भी, दोस्तों, हजारों लोगों को email भेजना, या business promotion के लिए mails भेजना email marketing है, या spamming करना email marketing है, लोग कहते हैं कि email का जो process है, वो बहुत ज़्यादा slow है, तो उससे उनको उतना ज़्यादा fast business नहीं मिल पाता, लोग ये भी कहते हैं कि जो conversions हैं, वो नहीं आते, बहुत कम आते हैं, या फिर जो ROI है, वो उतनी नहीं मिलती, जब हम email marketing के through products या services प्रोमोट करते हैं, तो दोस्तों, ऐसे और ऐसे कई सवाल, आप लोगों को मैं सारे doubts clear करूँगा, और आप जानोगे email marketing के concept को, इसके benefits को और बहुत कुछ इस email marketing के वीडियो में और इसके आने वाली पूरी series के अंदर, तो दोस्तों, समझते हैं इसके बारे में कि email marketing actual में क्या है, तो दोस्तों, email marketing की शुरुवात कैसे होती है, बहुत ही simple terms में मैं आपको बताता हूँ, कि जब कभी भी हम किसी भी website, blog, portal या कोई e-commerce website है, तो दोस्तों, इस तरीके कि कि किसी भी platform के ओपर, जब हम sign up करते हैं, register करते हैं अपनी email ID, तो हम उनको permission देते हैं कि वो हमें offers और बहुत सारी चीज़ें हमारी mail पे भेल सकें, मतलब हम उनके subscriber बन जाते हैं, तो दोस्तों, इस से email marketing की शुरुवात होती है, और email marketing का database और email की list और customers की list create होती है, दोस्तों, email marketing के benefits और बहुत सारी चीज़ें जानने से पहले मैं आपको दो-चार ऐसी चीज़ें बताता हूँ, जो आपको email marketing में कभी भी नहीं करने, बहुत सारी companies या individuals ये गलती करते हैं, कि वो bulk में email list का data buy करते हैं, और उस data को buy करने के बाद वो लोग उस पे bulk emailing स्टार्ट कर देते हैं, तो ये कभी नहीं करना अगर आप असल में email marketing करना चाहते हैं, दूसरा दोस्तों, कभी भी आप लोगों को unknown जो audience होते हैं, जो कभी आपके business के संग, जिन्होंने कभी interact ही नहीं गिया, जो आपको नहीं जानते, आप उन लोगों को bulk में spam करते हैं, spamming करते हैं, बहुत सारे emails भेजते हैं, वो चीज़ आपको कभी भी नहीं करनी, और दोस्तों, बहुत जादा promotional जो words होते हैं, उनका use आपको अपने email के content में नहीं करना है, वरना जो तीन मैंने आपको बाते बताई हैं, इनकी वज़ासे क्या होता है, जो companies होती है, email companies जैसे की, आप जीमेल हो गया, याहू है, रेडिफ है, और बहुत सारी ऐसी companies, ये कभी नहीं चाहेंगी, कि उनके users, जब अपना inbox खोलें, तो उसमें unwanted mails की भरमार हो, ब्लॉक करते हैं, ब्लैक लिस्ट करते हैं, आईपी को ब्लैक लिस्ट करते हैं, ब्लॉक करते हैं, तो उससे क्या होता है, दोस्तों, आप लोगों को कभी भी सही से टैप नहीं कर पाऊगे, कभी आप अपनी साही audience नहीं create कर पाओगे कभी consistency आप काम नहीं कर पाओगे और आपको अगर बार बार ब्लॉक करा जाएगा या आप लोगों का सारे email spam में जाएगे तो आप कभी भी results नहीं पापाओगे तो ये गलतियां तो आपको कभी भी नहीं करनी है इस बात का आपको ध्यान रखना है तो दोस्तों अब हम जानेंगे कि exactly email marketing का use क्यों लोग करते हैं और उसका सही इस्तमाल करने से क्या benefits होते हैं तो दोस्तों सबसे पहला relationship building with your customers second customer nourishing third business growth उसमें lead generation भी होता है conversion sales भी होता है fourth publish करना valuable content to your customers and prospects दोस्तों prospects वो होते हैं जिनमें आपको लगता है कि आपके जो future customers बन सकते हैं उसमें potential है वो आपके target audience होते हैं वो actual prospects होते हैं fifth point है दोस्तों कि email marketing के थूँ आप अपने brand, product, services के संग अपने audience को engage कर सकते हैं six point है दोस्तों आप ensure कर सकते हैं email marketing के थूँ के आप अपने customers के संग connect हो रहे हैं और आप देखें maximum brands चाहे वो MNCs हैं कोई भी अच्छा brand है, companies हैं वो अपने customers के संग चाहे वो banks हैं चाहे वो like Amazon जैसी companies है, Flipkart है या दूसरे sectors के companies हैं वो हमेशा email marketing के थूँ अपने customer के संग connect रहते हैं और एक connection बनाए रखते हैं जो की long lasting है दोस्तों 7th point जो हमारा है उसके अंदर हम लोगों को शैदे जानके बहुत ज़्यादा surprise होगा उन लोगों को जिन्होंने email marketing का कभी use नहीं करा या उन्होंने business growth के लिए पैसे कमाने के लिए returns के लिए email marketing का आज तक use नहीं करा तो दोस्तों सबसे important बात जो पिछली कुछ studies या आप research के कुछ articles पढ़ेंगे blogs पढ़ेंगे और case studies पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि email marketing के through up to 40 times तक revenue generate कर सकते हैं आप तो दोस्तों इसका मतलब हो गया कि मान लीजे अगर आप 1000 रुपे लगाते हैं तो 40,000 रुपे तक का return आपको मिल सकता है तो दोस्तों ये proven है और companies इसको कर रही है 8th point है दोस्तों के email marketing one of the most cost effective ways of marketing 9th point email marketing के जो past service हैं वो इस बात को prove करते हैं कि जो customers हैं वो चाहते हैं कि उनके जो brands जिनके संग वो connected हैं जिनके उन्होंने subscriptions कर रखे हैं, subscribe कर रखा हैं वो उनको अपने promotions के बारे में, updates के बारे में, offers के बारे में, emails के through inform करें 10th point है दोस्तों के जादा तर जो audience होती है वो अपने convenient time के अनुसार, email, check कर सकती है और उसको वो deeply या detail में read कर सकती है और इसके साथ साथ दोस्तों, इसमें ये surveys भी हैं के more than 50 to 60% लोग daily basis पे अपना mail चेक करते हैं वो उनके daily routine का एक हिस्सा है और दोस्तों 11th point और most important ये fact है जो कि आप लोगों को boost देगा कि आप email marketing को use करो अपने business product services को promote करने के लिए और उनके लिए sales convergence लाने के लिए जो कि दोस्तों 60% से जादा जो sales आती है आज के time में भी जो 60% से जादा sales आती है वो email marketing के through आती है इसके ओपर भी आप भहुत सारे surveys और proof internet के ओपर देख सकते हैं पढ़ सकते हैं खुद से और फिर आपको उस पे उन facts के ओपर बहुत अच्छे से believe होगा तो दोस्तों ये और भहुत सारे benefits हैं जो की email marketing करने से आपको आएंगे बट सही तरीके से अगर email marketing करोगे तब आप इन benefits को उठा सकते हो तो उसके लिए बहुत सारे software चाहिए होते हैं सही technique, सही strategy प्लैन करनी पड़ती है वरना आप वो results नहीं हासल कर सकते तो दोस्तों इतना कुछ जानने के बाद अब जो सबसे important factor आता है वो आता है कि email की list मतलब अपने customers की email की list कैसे बढ़ाएं क्योंकि जितनी बड़ी email की आपकी list होगी customer list होगी उतना ही जादा आप revenue कमा सकते हैं तो दोस्तों इसके अंदर मैं आपको कुछ ऐसे points बता रहा हूँ जिनको अगर आप use करोगे तो आपका जो email list base है वो बहुत जादा increase होगा तो उसके अंदर दोस्तों पहला तरीका है कि अगर आप social media platforms का सही से इस्तमाल करते हैं और आप उसके उपर active हैं तो आप अपनी audience तक reach कीजिए अलग-अलग tactics से उनको आप encourage कीजिए कि वो आपकी email list को subscribe करें और आपकी family का part बने दूसरा दोस्तों सबसे important तरीका है कि आप time to time contest launch करें giveaways दें ताकि लोग आपके product services में आपके brand में interest उनका जागे और वो आपके संग connect हो तीसरा दोस्तों बहुत जादा एक बहुत effective तरीका है जो कि है आप valuable content valuable information अपने users और लोगों तक पहुचाएं जैसे कि आप YouTube के through कर सकते हैं आप blogs के through कर सकते हैं और अगर आप consistently लोगों को valuable content information देंगे तो जरूर आपके संग जुडेंगे और आपका subscribe करेंगे और आपका customer base बहुत जादा बड़ा बनेगा चौथा दोस्तों point है आप help ले सकते हो influencers की आप उनके संग association कर सकते हो partnership कर सकते हो because influencers भी अगर आपको help करें या आपके संग किसी भी तरह connect हो तो आपका customer base, email list base बहुत जादा केजी से बड़ सकता है और दोस्तों फिफ्ट point कि आप जो आप offline activities भी कर सकते हो अलग-अलग offline activities कर सकते हो जिसको BTL activities कहते हैं छोटी-छोटी activities आप लोगों से interact हो सकते हो छोटी-छोटी event कर सकते हो ताकि वहाँ से आप active database collect करो लोगों को subscribe करवाओ और अपना database बनाओ तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने email list को बहुत huge बना सकते हो कुछ समय के अंदर 6 महने, साल, 2 साल अगर आप continuously, consistently काम करोगे तो आप उसके amazing results पाऊगे और अगर एक बार आपका loyal customer base बन गया आपका अच्छा database बन गया तो आपको revenue और growth की कभी भी problem नहीं होगी आप दिनों दिन अगर अपनी महनत करोगे तो आप बढ़ोगे और हजारों, लाखों डॉलर दोस्तों आप कमा सकते हो 6 पॉइंट है दोस्तों Lead Magnet दोस्तों हो सकता है आपने Lead Magnet के बारे में सुना होगा और ये बहुत important factor है दोस्तों Lead Magnet क्या है कि मान लिजे आप Facebook, Google Ads और किसी भी paid advertisement या source के थूँ अगर आप campaigns run करते हो और उन campaigns में आप लोगों को कोई ऐसी चीज़ provide करते हो जो valuable है मान लिजे आप e-books provide कर सकते हो आप कोई course provide कर सकते हो कोई आप उनको इस तरीकी की information provide कर सकते हो कोई chart, कोई diet, कोई plans ठीक है कोई भी आप उनको offering ऐसी provide कर सकते हो ताकि लोग जब आपके ads देखें और उनको अगर लगेगी valuable उनको free of cost आप content provide कर रहे हो तो लोग उसके बदले में आपको अपना database दे सकते हैं नाम, number, mail id, specially ठीक है तो दोस्तों इसको lead magnet कहते हैं आप भी बहुत सारे ads देखते हो जहां पर कोई आपको कोई course free में offer कर रहा होता है कोई आपको e-book offer कर रहा होता है और जिसके बदले में webinar कर रहा होता है जिसके बदले में क्या होता है कि आप उनसे अपनी details share करते हो तो दोस्तों ये जो मैंने आपको points बताएं इन points को अगर आप सही से इस्तमाल करोगे सही से आप अगर अपना database अपना email list बढ़ाना चाहते हो तो दोस्तों ये ही email list जितना ज़्यादा grow होगा उतने ही आपकी संभावना है हजारों लाखों dollars कमाने की और लोग कमार रहे हैं दोस्तों सिर्फ आपको dedication से चीजों को सीखना है करना है आगे बढ़ना है तो दोस्तों अब इसके बाद हम आपको बताएंगे कि softwares कौन से हैं जो आपको email marketing के अंदर help करते हैं because उनके बिना आप सही से email marketing नहीं कर सकते हो और आप अपने customers को approach नहीं कर सकते हो तो दोस्तों जानते हैं softwares के बारे में दोस्तों best companies या softwares जो की market में आपको मिल जाएंगे जिनका आप free trial भी use कर सकते हो और फिर अगर आपको वो पसंद आता है तो आप उनके paid versions भी ले सकते हो जैसे कि दोस्तों email marketing के अंदर आता है MailChimp, Drift, Constant Contact, ConvertKit, Aweber इस तरह की की दोस्तों email marketing की बहुत सारी companies हैं जिनका आप trial ले सकते हो, use कर सकते हो और इनकी मदद से आप email marketing की list को explore कर सकते हो अपने customers को सही तरीके से पहुंच सकते हो filter कर सकते हो database को और बहुत सारी features हैं जब आप इनको use करोगे, practice करोगे और इनके उपर हमारे इस series के अंदर वीडियोज आने वाले हैं उससे अगर आप सीखना चाहो किस तरीके से आप emailer बना सकते हो किस तरीके से आप पूरा campaign set कर सकते हो कैसे आप email shoot कर सकते हो किस तरीके से दोस्तों आप अपने audience को target कर सकते हो email design करने की जो बनाने की जो strategy है वो क्या होनी चाहिए इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें आपको हमारे आने वाले वीडियो में series में मिलेंगी और अगर आप advanced level के उपर दोस्तों email marketing और complete digital marketing सीखना चाहते हो तो हमारे channel में आपको digital marketing का complete course है आप उसको avail कर सकते हो बहुत economical है और उसके अंदर complete digital marketing आप सीख सकते हो email marketing भी advanced level पे उस पे हमने सिखाई हुई है और दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि email की जो strategy है फिक है email जब हम marketing करते हैं तो email marketing की strategies के दोरान किस तरीके की emails हम भेज सकते हैं strategies and emails to engage your audience तो दोस्तों पहला है follow up mails जिसको autoresponder या autogenerated mails हम बोलते हैं तो इसका हम use कर सकते हैं इन softwares के थूँ second type की जो दोस्तों email साब भेज सकते हो broadcast emails broadcast emails के अंदर आप blog post भेज सकते हो newsletters भेज सकते हो उसके अलाबा upcoming आपके कोई events आ रहे हैं उनके बारे में बता सकते हो कोई launch बता सकते हो product and services का client testimonials के आप अपने महाँ पर भेज सकते हो क्योंकि वो boost करते हैं लोगों को encourage करते हैं sales के लिए उसके लाबा दोस्तों आप industry की जो news है वो बता सकते हो और इस तरीके से engaging और जिससे की customers को आपके brand पे विश्वाश हो आपके product services और engage जो इस तरीके की mail strategies concepts आपको सोचने हैं और उस हिसाब से आपको अपनी email को draft करना है और अपने लोगों तक भेजना है तीसरा दोस्तों आप अपने audience को welcome mail भेज सकते हो confirmation mail भेज सकते हो ताकि आप उन लोगों को सही से greet करो उन लोगों को confidence मिलो तो दोस्तों इस तरीके से अलग-अलग strategies या आपके जो email के जो लिखने के तरीके हैं types हैं अगर आप इसको follow गर होगे तो मैं आपको guarantee देता हूँ कि आपके customers आपके संग engage होंगे और वो action लेंगे अगर वो action लेंगे तो obviously आप या तो sale आएगी lead आएगी और आपका revenue grow होगा तो दोस्तों ये video था इससे आपने आज जाना कि email marketing क्या है उसके benefits क्या है क्या नहीं करना चाहिए क्या क्या करना चाहिए software कौन से होते हैं किस तरीके से mail की strategies हो या उनको बनाया जाए और बहुत सारी चीजें आपको आने वाली हमारी इस रिसके अंदर मिलेंगी जिससे आप practical चीजों को करना सीखोगे in depth सीखोगे तो दोस्तों उमीद करता हूँ आप लोगों को ये video और इसका जो content है वो पसंद आया होगा तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको 14 ऐसे तरीके बताएंगे जिससे कि आप अपना email का लिस्ट ग्रो कर सकते हो मतलब अपने email subscribers ग्रो कर सकते हो audience ग्रो कर सकते हो विकॉज अगर आप email marketing करना चाहते हो तो आपका जितना बड़ा और मतलब आपके targeted audience से related अगर आपका email लिस्ट होगा आपका audience जुड़ा होगा आपसे तो उतना ही जादा भैतर आप revenue जनरेट कर सकते हो तो दोस्तों इस series के सबसे important वीडियो में से एक है वो तरीके आपको बताएं इस वीडियो में जिन में से जो तरीके अगर आप यूज करोगे तो आप अपने subscribers या email लिस्ट बढ़ा सकते हो तो दोस्तों पहला जो तरीका है वो है use multiple sign up forms अब दोस्तों क्या होता है कि जब audience आपकी website blog या आपके e-commerce portal या फिर आपका कोई और platform है जहां पर वो land करता है आता है तो वहां पर आप sign up forms दे सकते हो क्योंकि क्या होता है अगर आप उसको quality content या offering दे रहे हो या कुछ भी आप उसको provide कर रहे हो या उसको valuable लगता है तो वह sign up कर सकता है अगर वह पसंद कर रहा है आपके platform को content को तो free of cost email देने में client का कुछ नहीं जाता ठीक है तो वह provide कर सकता है तो इसलिए आप sign up forms दीजिए अब दोस्तों second जो तरीका है वह है prepare quiz forms या contest forms अब क्या होता है दोस्तों बहुत सारे चाहे website हो चाहे आपके platform हो social media के वहाँ पर अगर आप अपने audience के लिए quiz forms लाओ contest लाओ तो लोग उस पर participate करते हैं अगर वह उनको general लगता है और वह engaging होता है तो इसलिए आप quiz और contest का इस्तेमाल कर सकते हो ताकि लोगों को अगर interest हो तो वह अपनी detail भरेंगे और उसमें participate करेंगे तो यह बहुत अच्छा source है database email list create करने का तीसरा जो दोस्तों point है वह है lead magnet lead magnet के ओपर मैं आपको एक और detail में अगला tutorial बताऊंगा but lead magnet का जो basic concept है हो यह है कि अगर आप कोई भी valuable product या service अपने customers को viewers को आप provide कर रहे हो तो वह उसके बदले में आपको अपना data दे रहे है वह data email हो सकता है नाम mobile number हो सकता है तो कोई भी अच्छी offering provide करना और उसके बदले में free of cost और उसके बदले में customer अपना data आपको दे रहा है that is lead magnet और इसको हम upcoming video के अंदर आपको detail में explain करेंगे इस concept को और इसमें आप कैसे कैसे आप इसका use कर सकते हो वह यह बताएंगे fourth point दोस्तों use discounts and deals दोस्तों आप चाहे कोई भी business करते हो आप अपने जो new audience होते हैं या जो अभी तक आपके followers नहीं है subscribers नहीं है ठीक है प्लस जो आपके जो interact हो रहे हैं आपके business के संग पहली बार उन लोगों को आप exciting discounts and deals आप दीजिए ताकि वो लोग उन deals और discounts को देखते हुए आपका product है service एक बार वो try करें और अपना detail आपके संग share करें ताकि वो जो detail अगर आपकी उनकी आपके पास आती है तो उसे भी आपको email list grow करने में बहुत help होती है और आज की date में अच्छा offer, discount और deal customer को attract करता है इससे आपके पास business भी आएगा और business के साथ-साथ आपको इसके अंदर database भी आपका बहुत तीजी से grow होगा फिफ्ट दोस्तों गेववे तो गेववे क्या होता है कि मान लिजे कि आपने कोई अच्छा मतलब एक offer निकाला और वो particular offer जो है वो आपने अपने audience तक पहुंचाया अब क्या है कि उसमें से जो लोग उस offer में उसमें participate करेंगे accept करेंगे तो उनमें से जो winner होगा उसको आप कोई free gift या कोई भी चीज जो उनके लिए जो valuable कोई चीज अगर आप उनको provide करते हो तो it is a giveaway तो क्या होता है कि give away अगर आप provide कर रहे हो तो बहुत सारे लोग engage होते हैं और generally आपके product services के संग participate करते हैं और अपनी information details emails आपको provide करते हैं ताकि future में भी वो आपके संग engage रहें और आप उनको inform या फिर उनके emails के थुरू उनके संग connect रहो और उनको updates देते रहो तो दोस्तों contact या inquiry form तो दोस्तों हर website के अंदर आप contact और inquiry form जो है उसको आप जरूर maintain कीजिए ताकि कोई भी customer अगर inquiry करता है या आपसे contact करने की कोशिश करता है तो इसका मतलब है कि वो आपको अपना जो data है वो आपके संग share करेगा तो इससे क्या होता है आपके पास email id का और other data customer का available होता है जिससे कि आप further उसके संग contact कर सकते हो और उनका आपका उनको अपने product services offers के बारे में बता सकते हो through emails तो दोस्तों ये जरूर आप अपनी website में contact inquiry form को रखें और वो active हो इस बात का भी ध्यान रखें इसके बाद दोस्तों seven point है हमारा add sign up button on facebook page दोस्तों आज की डेट में facebook जैसे social media platform पे हर person available होता है और उसमें अगर आपने page बना रखा है अपना business page बना रखा है तो उसमें आप यहां पर जैसे कि आप देख सकते हो sign up का प्लीज वहां पर आपको call to action sign up का यहां पर बटन दीजिए ताकि कोई भी customer अगर आपके page से आ रहा है उस पर information देख रहा है connect हो रहा है और वह आप से connect होना चाहता है तो वह जहां पर sign up पे click करेगा sign up पे click करने के बाद क्या होता है वह जिस भी landing page जहां पर भी land होगा वह आपको देगा अपनी details तो जैसे वह आपको अपनी details देगा तो आपका के पास जो customer का mail id नंबर या name आएगा वह आपका लिए एक valuable database है उससे भी आपकी email के list जो है वह बहुत जादा grow होती है ठीक है दोस्तों अब आते हैं यहाँ पर हम अगले point पे 8th point के उपर जो की है newsletter in your website और blog तो दोस्तों newsletter के बारे में आप भी जानते हैं और जादा तर हर कोई जानता है तो क्या होता है newsletter जैसी जो आप provide करते हैं अगर मालीजे आपका blog है और उस पे regular आप quality content update कर रहे हैं अब क्या होता है कि लोगों को आपका blog पसंद है उनको आपके blog से valuable information regular मिलती है तो वो चाहते हैं कि जब भी आप इस पे कोई blog डालो किसी particular niche से related इसमें को interested है तो उनके पास वो उसका information आए अपडेट आए तो उसके लिए लोग अपनी website या blog के अंदर newsletter इस तरीके से option देते हैं यहां पर आप अपने लोग mail id डालते हैं और वो सब्मिट होगे आपके database में आ जाती है तो newsletter भी एक बहुत अच्छा medium है email list को grow करने का अपने subscribers को बढ़ाने का तो दोस्तों newsletter का अपनी website और blog में जरूर यूज क उसके बाद आता है दोस्तों encourage subscribers to share and forward your emails अब दोस्तों अगर आप एक influencer है और आपका social media platform पे आपके subscribers है already ठीक है तो आप उनको कोई ने जो मैंने ऊपर आपको बहुत सारी चीज़े बताई हैं उन में से बहुत सारी offerings content या freebies कुछ भी आप उनको जो आप offer कर सकते हो quality information या valuable things provide करके आप अपने subscribers को encourage कर सकते हो कि वो आपकी जो चीज़े हैं आगे जादा से जादा लोगों पर share करें आपकी mails आगे forward करें उससे क्या होगा आप नए लोगों तक पहुंचोगे अगर उनको भी अच्छा लगता है और benefit दिखता है तो वो लोग भी आपके subscribers बनेंगे followers बनेंगे और अपना data आपके संग share करेंगे क्योंकि अगर आप अपने audience subscribers को value दे रहे हो तो subscribers जो आपकी audience है वो सबसे important रोड प्ले करते है channel की growth में वेकॉज उन्हें से ही हमारा channel हो या किसी का भी channel हो या अफिर को जो एक limited time के लिए होते हैं और उस limited time के अंदर आप Google ads का use कर सकते हो जैसे कि आप यहां पर यह देख रहे हो Google ads के अंदर देखिए offer का आ रहा है ठीक है और बहुत तरीके के ads होते हैं यहां पर आप देख सकते हो Facebook Instagram आप ads देख सकते हो ठीक है उसके अलावा आप यहां पर द देख सकते हो sign up का ठीक है तो दोस्तों यहां पर क्या है आपको अगर आपको तेजी से बढ़ाना है अपना database और आपको लोगों को सब्सक्राइब करवाना है तो आपको paid ads की भी आप help ले सकते हो paid ads कैसे बनाते हैं तो यह हमारे course में हमने सिखाई रखा है हमारे channel में भी सि आप सीख के आप paid ads का सही यूज़ करके बहुत कम costing के अंदर भी आप लोगों को कुछ अच्छा offer करके उनका database उनकी leads ले सकते हो ताकि future में आप उनको update रख सको और उनको quality information provide कर पाऊं दोस्तों मगर उस database का कभी भी आप spamming या कोई भी other activity के लिए प्लीज मत यूज़ कीज पारे हो उसी से related आप उनको update और information दीजिएगा आगे बढ़ते हैं दोस्तों use pop-up and hello bar in your website and blog तो दोस्तों कई बार आप देखते हो कोई website open होती है ठीक है यह तो यह blog open होता है तो उसके open होते ही यहां पर starting में एक pop-up form आ जाता है ठीक या फिर इस तरीके से एक hello bar आ जाता है तो यह भी बहुत अच्छे indicator sign होते हैं कि customer आपके संग अपनी information share करें अपनी email ID share करें तो यह भी भढ़िया रहता है आप pop-ups के अंदर कुछ बहुत अच्छा उनको कुछ engaging या कुछ attractive या कुछ अच्छी information दीजिए ताकि उससे वह impress होके अपनी email ID आपके संग share करें तो यह आपकी email list है subscribers list है उसको बहुत तीजी से grow करता है तो इसका ध्यान रखिएगा 12th point है दोस्तों use power of social media platforms and encourage followers इसका मतलब है दोस्तों अगर आप अभी तक social media के platforms पे active नहीं है तो आप जैसे मैं YouTube पे active हूँ Facebook पे active हूँ तो ऐसे आप भी चुन सकते हो platform जो आपके interest का है वहाँ पर आप लोगों के संग engage होना शुरू कीजिए लोगों को अपना content deliver करना शुरू कीजिए ताकि आप वहाँ पर अपना खुद का audience subscriber base बनाएं और उन लोगों को आप जैसे माल जैसे for an example आप पढ़ाते हैं अब आप किसी को free test देते हैं ठीक है कि आप यहाँ पर एक test लीजिए चाहे वो free दे रहे हैं आप उनको चाहे आप उनसे कुछ पैसा ले रहे हैं तो वहाँ पर जो आपके subscribers दे trust you जो आपके followers दे trust you तो वह उसके लिए कोई भी guide हो कुछ भी test ह उसके लिए वह register करते हैं तो आपके बस data आता है data आता है तो फिर वह आपका email base को बढ़ाता है तो इसलिए आप social media पे as a influencer काम करके और अपने audience को quality provide करके अपनी email list पढ़ा सकते हो तो इस बाद का ध्यान रखेगा ठीक है आगे बढ़ते हैं 13th point है दोस्तों आप email list के लिए आप इन चीजों का use कर सकते हो landing page create कर सकते हो तेक है जैसे कि landing page आप website use कर सकते हो blog या e-commerce website use कर सकते हो जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं क्या होता है कई बार जो नया audience होता है जब आपकी website blogs या आपकी landing page पे आता है तो उसको ज़्यादा information मिलती है वह आपके बारे में ज चीज मिलती है जिसके बार देले वह सर्च कर रहा है देख रहा है या कोई बहुत ही अच्छा lucrative offer मिलता है तो वहां पर अपना lead या अपना contact share करता है ठीक है तो यह भी बहुत अच्छा source है अगर आप अपने लोग और लेकर आ रहे हो कहीं और वहां पर उनको value दिखरी है तो वह अपनी detail आपके संग share करेंगे तो इसलिए आपके पास landing page या website हो या blog हो या e-commerce website हो जो भी हो तो उसका use जरूर कीजिएगा 14th and last point दोस्तों do webinars दोस्तों अब क्या होता है कि लोग online आर्टिकल बहुत जादा active है connect होना चाहते हैं एक दूसरे के संग तो अगर आप किसी भी topic के उपर या फिर आप कोई मतलब ऐसी information लोगों संग share करना चाहते हैं या फिर आप कोई लोगों के संग कोई life practical लोगों तो इस तरीके के आप अलग-अलग interesting topic लेकर आईए अलग-अलग field के topics लेकर आईए और जिसे कि लोगों को कुछ value add हो उसे वो सीखें तो लोग webinar में बहुत तेजी से connect होते हैं जोगों को पसंद है interact होना online तो अगर आप वाकिन को webinar में कुछ quality provide कर रहे हैं तो यह best तरीका हो होता है अब webinar series जाज से जाता है वहाँ पर लोग अपना email ID share करेंगे to register ताकि आपका webinar join कर सके तो उससे भी आपका subscriber base email base बहुत तेजी से वड़ता है तो दोस्तों मैंने आपको 14 तरीके बताएं हैं आप इन में से जो आपको आपके business के हिसाब से अपनी requirement केसा बेस्ट लगत है और फिर उस email list के थुरू आप अपने लोगों को quality information quality content value provide कीजिए तो उनको भी फायदा होगा और आप भी revenue कमाओगे तो दोस्तों ये सबसे important चीज है because अगर email list आपकी अच्छी होगी तब ही आप सही से email marketing कर पाओगे और सही से email marketing कर पाओगे तो आप revenue कमा जनरेट कर पा स्वागत करता हूं दोस्तों मैं हितेश रुपता आप सबका आपके अपनी marketing fund आस पे दोस्तों आज इस वीडियो में हम बहुत important topic के बारे में बात करेंगे जो कि है lead magnet तो lead magnet क्या है और ये क्या concept है उसके बारे में मैं आप लोगों को clear करूँगा और अच्छे से explain करूँग दोस्तों lead magnet आज की rate में बहुत जादा trending है और already इससे बहुत सारी companies लाखों करोडों डॉलर कमाते हैं दोस्तों lead magnet है क्या इसको बहुत सरल तरीके से समझते हैं lead magnet में क्या होता है दोस्तों कि आप अपनी जो audience होती है target audience उस target audience को कुछ valuable information, product, service, video, audio, e-book कुछ भी जो valuable कोई भी informative चीज़ है वो आप अपनी audience को provide करते हो अब आप जो उसको अलग-अलग medium के थूँ provide करते हो like अगर आप यूट्यूबर हो तो आप उपने subscribers को दे सकते हो आप social media, facebook, instagram पे आपके followers है तो वहाँ पर आप provide कर सकते हो या आप paid campaigns चला के ads के through आप लोगों को अपने offers और जो आप उनको valuable information देरो उसके बारे में आप बता सकते हो तो दोस्तों इसमें होता क्या है कि कोई भी person है, individual है या आपके लिए वो audience है या client है तो वो अपनी information, information चाहिए वो अपना number, नाम, अपना email id और उसके अलावा जो आप उसके information मांग रहे है for your professional use के लिए तो वो information कोई भी अगर आपको देता है तो return में उसको कुछ चाहिए होता है तो lead magnet concept क्या है कि आप अपने target audience को अगर कोई audiobook देते हो, माल लीजे मैं हूँ हितेश गुपता और अगर मैं कोई 50 videos का free, कोई digital marketing course अपनी audience को provide कर रहा हूँ और वो मैं अपनी YouTube channel के through लिगों को बताता हूँ कि आप नीचे दियवे link पे जाएं और यहाँ पर आप अपना register करके या इस landing page पे जाके register करके इस video उसको download कर सकते हो या इस link पे जा सकते हो, या कोई e-book है, या मैं उसका कोई Facebook के through ad चला देता हूँ, Google के through ad चला देता हूँ अब ज़रूरी नहीं कि हमेशा free हो, कई बारी बहुत अच्छा offer होता है, माल लिजे कोई चीज 500 रुपे की है और वो आप without any profit और उसमें आप marketing cost भी अपनी जेब से pay कर गए, माल लिजे आप उसको 300 रुपी सी दे रहे हैं, जो की कहीं available नहीं है तो वहाँ पर आप customer require कर सकते हो, lead require कर सकते हो, ठीक है, और उसके बदले में जो आपको जो data मिलता है, जो लोग आपसे कुछ purchase कर रहे हैं तो ये give and take है, चाहे वो पैसे के form में हो, ठीक है, कोई अच्छा offer, discount आप दे रहे हो, और उसके बदले में आप data ले रहे हो या फिर आप free of cost कोई valuable information किसी को दे रहे हो, चाहे ebook का form हो, videos हो, कुछ भी हो, ठीक है, और उसके बदले में आप उनसे data ले रहे हो तो ये concept को lead magnet कहा जाता है, अब lead magnet के फायदे क्या है, जितनी भी companies हैं, वो जो customers का data होता है, वही उनकी असली, समझे जी, asset है क्योंकि customers का data base अगर आपके पास है, तो आप उनको in future अच्छी offerings दे सकते हो, अपने product services उनको बता सकते हो, कुछ launch हो रहे हैं तो आप उनको बता सकते हो और valuable चीज़ों के थूँ, updates के थूँ, information के थूँ, आप अपने customer संग connect रह सकते हो, उसके लिए आप email marketing यूज कर सकते हो, बिकॉस दोस्तों, जैसे कि आपको पता हमारे channel में email marketing के भी हमने series शुरू कर दी है, और email marketing से almost आज की date में भी अगर आप R&D करो, research करो, कुछ blogs लगेगा, कि आज भी more than 60% जो sale है worldwide वो email marketing से आती है, और email marketing के थूँ क्या होता है, एक बार अगर आपका database बन जाता है, आपका email list होती है, और customer base होता है, तो आप उनको बिना किसी third party platform, like कोई Facebook ads हैं, Google ads हैं, या कोई भी platform है, बिना third party platform के, आप उनको touch कर सकते हो, उनकी संग ब revenue generate कर सकते हो, क्योंकि जो email marketing है, और जो आपका database है, वो आपको, अगर आप सही तरीके से उसको नरिश करोगे, तो आप up to 40 times तक revenue generate कर सकते हो, तो इसलिए आज आज आप चाहिए individual मान लीजे, चाहिए YouTubers हैं, इंस्टाग्राम पे हैं, या फिर companies हैं, वो क्यों अपने audience को database हैं, वो इसलिए ही देते हैं, कि जितना strong उनका database होगा, वो उतना ही strongly उनके संग connect हो सकते हैं, और revenue बढ़ सकता है, विस चीज़ में दोनों को फायदा है, customer को भी फायदा हो रहा है, और company को भी फायदा हो रहा है, तो दोस्तों, अगर आप future में अपना audience, अपना client base बनाना चाहते हो, और direct उनके संग interact रहना चाहते हो, बिना किसी third body platform के, तो lead magnet concept बहुत ज़्यादा effective है, और ये बहुत ज़्यादा benefit देता है, और आपकी sales को एकदम boost करता है, तो इसलिए आप इसको आप try करके देखें, और इस concept के थुरू आपको बहुत ज़्यादा benefit होगा, तो द तो दोस्तों, आपको आज हम इस वीडियो में, क्योंकि email marketing से related हमने ये series हम बना रहे हैं, तो सबसे important parts में से एक है, कि आपको idea होना चाहिए, कि industry के अंदर कौन कौन से email marketing के software हैं, या companies हैं, जो लोग ज़्यादा तर use करते हैं, तो इस particular वीडियो में हम आपको overview दे रहे हैं, कुछ renowned companies का, जिनको लोग बहुत ज़्यादा use करते हैं, और ये overview है, और आगे आने वाली वीडियो में हम इनके ऊपर tutorials भी बनाएंगे, जिसमें हम इन companies के संग, अगर आप email marketing का account setup करना चाहते हो, किस तरीके से आप start कर सकते हो, तो ताकि आप लोगों को practically इनके संग, चीज दोस्तों, ये seven हमने companies के softwares निकाले हैं, तो पहला है MailChimp, तो MailChimp का नाम उमीद करता हूँ, आप लोगों ने सुना होगा email marketing के बारे में अगर आप थोड़ा सा भी जानते हैं, क्योंकि MailChimp एक American company है, और ये एक renowned company है, बहुत सारे लोग इसको use करते हैं, इसमें क्या है कि free email marketing का भी option है, इस site में हम चलते हैं, देखिए मैंने sites भी साथ में open कर ली है, ताकि आप लोगों को, मैं वेबशाइट विखाओ, ये mailchimp.com इसकी website है, और यहाँ पर इनकी website में, इनके बारे में आप detail में जान सकते हो, पढ़ सकते हो, अब लाइक इनके घर हम plan पे जाते हैं, तो यहाँ पर इनके अलग देखे, free plan है, essential, standard, premium, इनमें features का फर्व होता है, तो free plan में भी आप up to 2000 contacts करके, एक audience में include करके, हमको email कर सकते हो, free of course, तो यह बहुत अच्छा काफि लोग use करते हैं, अब दोस्तों, हम next company के उपर आते हैं, जो कि है, get response, तो यह company भी इनके भी worldwide यह लोग अपनी services दे रहे हैं, different languages में दे रहे हैं, तो इनके, यह website है, get response, यह देखिए, इनके website, इस पर जाके, आप इनके features, इनके services, इनके pricing, यह सब चीज़ें आप चेक कर सकते हो, तो जैसे कि मैंने बोला है, इस सब के उपर account बना के, और हम एक बारी, आप लोगों को overview देंगे, चीज़ें दिखाएंगे, ताकि आपको इस series के through practical चीज़ों में भी help मिले future में, और यह सारे features आप देखने हैं, यह पर आपको यह one month का free trial है, ठीक है, आप क्या है कि इनका one month का free trial है, बट, अब mailchimp के अंदर, आपको हमेशा आप 2000 तक का free कर सकते हो, बट दोस्त चीज़ें करोगे और multiple company use करोगे तब ही पता लगेगा, अब दोस्तों second, जो third जो है दोस्तों वो है, अवेबर, अवेबर company भी लोगों में काफी popular है, because इसमें free email marketing software भी है, ठीक है, इसमें starting में कोई आपको credit card, यह कोई limit वेगर ऐसी नहीं दे रखी, तो इसके बारे में भी आप देखिए, पढ़िए, ठीक है, you can easily start with a webinar, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आप sign up करके, तुरंट start कर सकते हो, यहाँ पर आपको किस तरीके से करना है, उसका एक overview दे रखा है, ठीक है, यहाँ पर आपको pricing पर जाकर इसकी pricing के बारे में देखना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, free plan, ठीक है, 500 subscribers का, और यहाँ पर pro में आप अलग-अलग, मतलब यह आपके हिसाब से, आपको जिस सब्सक्राइब करना है, ठीक है, तो यह यहाँ पर और में क्या features आपको मिलेंगे, सब चीज़ आप यहाँ पर अगर देख सकते हो, अलग है, convertkit, तो convertkit भी काफी popular company है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो, convertkit की यह website है, और यहाँ पर आप जाके, इनकी भी pricing features देख सकते हो, क्या pricing अलग-अलग plans है, यह free है, दोस्तों, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर, आप यहाँ पर एक start with 14 day free trial है, बट यह इतनी रुपे पर मंत्का है, ठीक है, और यहाँ पर इसमें क्या features है, फिर इसके बाद एक pro है, इसके इसके अंदरा features, क्योंकि देखो, जैसा आप पैसा दे रहो, subscription ले रहो, उसके हिसाब से आपको features और facilities मिलती है, because email marketing में दोस्तों, बहुत advanced चीज़े होती है, tracking के अंदर, analytics के अंदर, targeting के अ features भी होते है, ठीक है, तो यह convert kit के बारे मैंने आपको बताया, अगला है, दोस्तों, drip, drip, जो है, दोस्तों, e-commerce, अगर आपका business है, e-commerce platform है, ठीक है, तो उसके लिए, यह काफी company है, ज्यादा use करती है, drip को, तो क्योंकि इसमें e-commerce related काफी specialized features है, तो आप जैसे कहां देख सकत तो यह drip का website है, ठीक है, और यहाँ पर आप देखिए, देख रहें, integration, तो WooCommerce, Shopify, Magento, तो यह क्या है, या का कोई custom store है, तो यह e-commerce अगर आपके platform है, तो उन लोगों के लिए drip, मैं recommend करूंगा, कि आप drip को use कीजिए, क्योंकि इसमें वैसे features और customization और facilities है, जिससे के आप अपन e-commerce store को, अपनी sales को boost कर सकते हो, एक next level भी लेकर जा सकते हो, tracking system में अगर भी बहुत अच्छा है इसका, ठीक है, तो अभी try for free करके आप अपका, आपका e-commerce store है, तो इसके लिए आप free of course try करके देखिए इसको, ठीक है, और इसकी pricing features देखने हैं, तो यहाँ पर आप buttons पर क्लि अगर आपका है, तो मैं आपको फिर बोल रहा हूँ कि एक वारे drip को जरूर use करके देखिएगा, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इनका एक starter trial, trial मिल रहा है, ठीक है, अगर डेमो आपको लेना है तो, और यहाँ पर आप सारी के सारे features और pricing यहाँ से आप देख सकते ह Personalization, Engagement, Optimization यह सारा का सारा आप वो features यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है, ठीक है, और यहाँ पर आप इनकी website में जाए, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, Sendium Due, तो यहाँ पर यह इनके solutions है, Small and Medium business के हिसाब से, Enterprise के हिसाब से, Pricing है, अलग-अलग features है, आपर देखिया, email marketing, SMS marketing, chat, तो यह multiple services भी देते है, और आप pricing पर जाके देख सकते हो, जैसे आपर pricing पर जाओगे, तो इनका एक free है, ठीक है, 300 emails per day का, और unlimited contacts, यहाँ पर यह देखिया, light इनका है, यह इतने उर्पे पर मंत का है, अलग-अलग है, और इनके features इसके नीचे दे रखे हैं, तो जो आप select करोगें, आपके requirement के हिसाब से हूँ, ठीक है, और दोस्तों, लास्ट जो है, constant contact, यह भी एक काफी known name है, अगर आप email marketing के बारे में पढ़ोगे, तो constant contact, यह जो company है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर आप अपना start your free month, start कर सकते हो, तो दोस्तों, सबसे plus point क्या है, इन email marketing companies में, सब ज्यादा तर आपको free trial दे रही है, क्या कोई one month का दे रहा है, या कोई कम emails का दे रहा है, कोई ज्यादा emails का दे रहा है, तो उससे क्या है, एक आपको एक idea और overview लग जाएगा, ताकि आप decision making कर सको, कि आपके लिए कौन सा best है, और आप कौन सा buy बनना चाते हो, व आप लोगों के idea लगे, और आप इनके trial यूज़ करके, फिर further future में आप decision ले पाओ, कि आपको किसका use करना है, तो इस तरीके से इनके भी plans है, यहाँ पर आप देख सकते हो, यह अलग-लग plans है, तो इस तरीके से दोस्तों, आप अपना email के यह company's जो मैं आपको बताई है, इ फड़ा और पढ़ लिजेगा, R&D कर लिजेगा, और बाकी हमारे आगे आने वाले वीडियोज देखिएगा, ताकि आपको basic setup और overview इन सब के बारहे में detail में थोड़ा पता लगे, थैंक्यू दोस्तों स्वागत करता हूँ दोस्तों, मैं हितेश गुपता, आप सब का आपके अपने marketing फंडास पर, दोस्तों, आज हम इस email marketing के वीडियो में आपको बताएंगे, वो 9 बहतरीन tips या strategies जो आप लोगों को follow करनी चाहिए, अगर आप email marketing में आगे बढ़ना चाहते हैं, growth करना चाहते ह तो दोस्तों, यह हमारे experience और जो हमारे research के through जो हमने data इखटा करा है, जो इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, यह बहुत important है, और इसको आप अच्छे से समझे, पूरा देखिए, और इसमें से जो चीज़ आप apply कर सकते हो practically उसको apply कीज़े, because यह आपके results को कई गुना जादा भैतर बढ़ा देगा, तो दोस्तों, चलते हैं और समझते हैं, तो दोस्तों, पहला point है हमारा, कि जब भी आप emails अपने audience को भेजें, तो आप कोशिश करें कि आप plain text का ही इस्तमाल करें, text-based email बनाएं, दोस्तों, कई बार आप देखते हैं कि आप जब email यू दिख रहा होता है, तो वो generally क्या होते हैं, उनमें ज़्यादा chance होता है कि वो promotion के folder में चले जाएं, या spam folder में चले जाएं, या customer उसको ignore कर दें कि ये कोई commercial है इस तरीके से, तो जो plain text होता है कि आपने proper जैसे email आप बनाते हो, एक formal mail जनरली आप लोग बनाते हो, वैसे proper आप एक former mail बनाओ, और उस mail के अंदर important points लिखें, कुछ इस तरीके USP और offers लिखें कि सामने वाला attract हो, तो उसके अंदर आप subject line के अंदर इस तरीके चीज़े लिखें, ताकि वो उसको open करें, और दोस्तों इसके अलाबा आप अपनी email के अंदर इस चीज़ का जरूर धान रखे जब आप text mail दें, तो कुछ call to action, like कोई button सा, या कोई भी ऐसा icon आप दें, जिस पे वो client action ले सके, तो इस तरीके से personalized mail टाइप बना के आप format में भेजें, ताकि लोग उसको एक promotional mail ना समझे, उनको लगे कि उनके बर्क की या उनके लिए especially mail भेजी गई है, ताकि उसका open ratio बढ तो दोस्तों, ये बहुत important point है, और इसको ज़रूर follow कीजेगा, दूसरा point दोस्तों, कि आप लोग जब mail का format बनाएं, तो उसमें आप video को ज़रूर incorporate करें, because आज का जो trend है, जो आप समझते हैं, लोग video देखने में, या video के तो information लेने में, इसमें बहुत ज़्यादा interested है, औ तो आपको क्या करना है, कि जो subject, जो उपर, जो subject line होती है, उच subject line में भी आप mention करें, वीडियो का, उदर लिखें, वीडियो के सामने बाले को पता लगे कि इस content में, इस mail के अंदर कोई video कर लिंक है, तो उसको mention करने के साथ-साथ, जब कोई person उस mail को open करेगा, तो उसमें ज thumbnail या image या image यूज़ कर सकते हैं, तो जो की relevant होनी चाहिए, जो आप customer को बताना चाहते हैं, या जिस चीज़ के लिए आपने mail भेजी है, तो जब कोई उस image पे या thumbnail पे click करेगा, तो वो link उसको उस video तक लेकर जाना चाहिए, तो इस तरीके से अगर आप video का इस्तमाल करेंग अपने mail में, तो उसका opening ratio भी बढ़ता है, और साथ के साथ वो ज़्यादा engaging होता है, as compared to normal आपको image भेज देते हैं, ठीक है, या कोई commercial सा बना कर भेजते हैं, thank you. थर्ड दोस्तों हमारा point है, कि जब आपका जो audience है, जो customer base है, उनके संग आप continuous interaction में रहें, उनके संग connect रहें, उसके लिए आप एक series of mail भी आप कर सकते हो, like automation के through कर सकते हो, ताकि आप अपने customer को minimum weekly basis पे आप कम से कम एक valuable information या content या कुछ ऐसा provide करें, ताकि वो उससे engage हो, उनको कुछ information मिले और उनको अगर उससे value लगेगी, तो वो आपके संग connect रहेंगे, और connect हैने के साथ-साथ वो actions लेंगे, तो अगर वो action लेंगे, तो या तो आपके उस lead आएगी, या आप लोगों का sale बढ़ेगा, तो हर तरीके से क्या होता है दोस्त तो आपको एक series या एक इस तरीके से strategy बनानी होती है, ताकि customer को वो promotional भी ना लगे, informative लगे, valuable लगे, और वो आपके संग कम से कम weekly basis पे engage रहें, तो दोस्तों इस तरीके को जरूर use कीजेगा, इस से आपकी brand का और आपके customer का interaction भी बना रहता है, और आप दोनों को एक दूसरे से benefit होता है, fourth point है दोस्तों हमारा, कि आपको अगर आपका audience है, customer base है, email list है, आपका huge customer base है, तो उसमें आप segmentation जरूर करें, segmentation से मेरे कहने का मतलब है, कि मान लिजे कि मेरा digital marketing सारा business है, और मेरे से जो audience जुड़ा है, वो इस से related जुड़ा है, मगर digital marketing में भी कई सारे अलग-अ होते हैं, like SEO का field है, paid marketing का है, blogging का है, अलग-अलग है, तो क्या है कि उसमें हम segmentation कर सकते हैं, कि जो लोग SEO में ज़्यादा interested हैं, तो obviously उनको अगर उस से related हम content और उनको valuable information भेजेंगे, तो वो ज़्यादा उसके उपर action लेंगे, अगर हम e-commerce वालों को e-commerce से related भेजेंगे, तो अगर हम अपने audience में भी segmentation कर लें, तो उससे open ratio बढ़ता है, और customers आपके संग ज़्यादा engage होते, because they are getting what they want और जिसमें वो interested हैं, तो इसके लिए जो software होती हैं, लग-लग email का marketing companies होती हैं, इनके paid plans के अंदर ये कई सारे ऐसी facilities देती हैं, जो आपको segmentation में help करते हैं, ये बार क्या होता है, हमारा जो audience है, या email list है, उसमें हम क्या करते हैं, कि हम उनसे interact कर रहे हैं, उनको mails भेज रहे हैं, बट हम generally ये चीज़ पर ध्यान नहीं देते हैं, कि हमारा open ratio बढ़ रहा है, या घट रहा है, या कितने सारा audience जो है, जो inactive है, जो काफी time से हमारी mail पे respond नहीं कर रहा है, तो उससे क्या होता है दोस्तों, अगर आपका मालीजे 10,000 का customer base है, या 2000 का है, जो भी आप email list है, उसमें से 10,000 में से 5-6,000 लोग ऐसे हैं, जो हमें या तो respond नहीं कर रहे हैं, या action नहीं ले रहे, या फिर उसमें से कुछ लोग हैं, हमें unsubscribe कर रहे हैं, त या उसके अंदर से inactive लोगों को आप अलग कीजिए, क्योंकि इससे ये नुकसान होता है, कि जब आप email marketing करते हैं, और ज्यादा तर लोग या तो action नहीं ले रहे, तो उससे आपका जो open ratio है, वो time to time कम होगा, या फिर लोग क्या कर रहे हैं, ज्यादा तर लोग unsubscribe कर रहे है विकाद वो interested नहीं है उस चीज़ के अंदर, तो अगर ज्यादा लोग unsubscribe करेंगे, तो आपकी जो mails हैं, या तो spam folder में, या promotion में जानी शुरू हो जाएंगी, तो इसलिए आप लोगों को active users के संग बने रहना है, या अपने users को active रखना है, तो उसके लिए या तो इन जो software companies है, email marketing companies है, ये paid versions के अंदर ये facility देते हैं, कि ये आपको matrix देते हैं, कि कौन से active users हैं, कौन से inactive users हैं, तो आप उसके हिसाब से action ले सकते हो, या फिर जब आपको पता लग रहा है कि लोग जादा action नहीं ले रहे हैं, तो आप ऐसी उनको retain करने के लिए इस तरीकी के activities, offers, या बहुत सारी चीजें आप कर सकते हो, जो कि आपको पता है, जिसमें आपके audience interested होंगे, तो उनको उस नई तरीके से approach करो, ताकि वो actions लेना शुरू करें, और आपके opening ratio बढ़ें, तो दोस्तों यही दो तरीके हैं, या तो आप उनको दुबारा से re-engage करो, या फिर दोस्तों आप उनको filter करो, फिकास अगर जात से अधा audience unsubscribe करेगा, या action नहीं लेगा, तो वो आपके लिए खत्रे की घंटी हो सकता है, six point है दोस्तों हमारा, कि आप लोग अपने email marketing campaigns या उनकी reports के ओपर regular tracking रखें, analyze करें उनको, ताकि आप लोगों को पता रहे कि किस तरीके के campaign क्या response दे रहे हैं, आपके regular basis पे कितने subscribers बढ़ रहे हैं, या फिर कितने कम हो रहे हैं, या आपका CTR click through rate क्या आ रहा है, ठीक है, त बहुत सारे metrics होते हैं, जो कि आप लोगों को exact idea देते हैं, कि इस समय आप लोगों के लिए success का मंत्रा है, और इस चीज़ को जातर लोग नहीं करते, क्या जदो time की shortage होती है, या वो उसमें interest नहीं लेना चाहते हैं, दोस्तों, initiate करने के बाद, अगर उनके results को आप monitor नहीं करोगे, track नहीं करोगे, तो आप कभी भी corrective measures लेके, चीज़ों को बहतर नहीं कर सकते, तो इस बात का please ध्यान रखिएगा, दोस्तों, इस 7th point है, और one of the most important point है, दोस्तों, आगर आप email marketing करते हो, तो split testing या A-B testing, आप लोगों ने digital marketing में बहुत इसको simple terms में बताता हूँ कि कोई भी चीज़ अगर हम अपने audience तक लेकर जा रहे हैं, तो उसको अलग-अलग तरीके से लेकर जाएं, because public अलग-अलग तरीके से react करती है, और हमें exact idea नहीं होता कि क्या चीज़ उनको पसंद आएगी, तो जब आप email भेजते हैं, तो आप किस इसी particular campaign के लिए multiple subject lines बनाएं, because अगर आप अलग-अलग subject lines ट्राइ नहीं करेंगे, तो आपको कैसे पता लगेगा कि किस subject line या किस तरीके के content पे opening ratio जादा हो रहा है, लोग जादा react कर रहे हैं, और किस पे बिलकुल ही response नहीं आ रहा, तो split testing, A-B testing या चीज़ों पर अच्छे और अलग तरीके से try करेंगे, तो आपको पता exact लगेगा कि क्या सी work कर रही है, क्या सी work नहीं कर रही है, तो ये चीज़ email marketing में बहुत जादा important है, तो इसलिए अलग-अलग आप अपने subject lines बनाएं, एक single campaign के लिए, और उसमें से जादा भैतर work करें, उस तरीके के आप चीज़ें करने के लिए और इसमें आपको advanced level पे जाने के लिए जरूरत है एक best email marketing software की या company की, तो दोस्तों आप कोई भी company चुनिए email marketing की, तो उसमें आप सिर्फ monitoring terms की वो किस cost में आपको क्या दे रहा है, सिर्फ उसका ध्यान मत दीजिए, आप उनके reviews पढ़िए, उनके ज उसके बारे में जितनी जादा जानकारी ले सकते हैं वो कीजिए, because एक पार अगर आप सही company चुन लें, तो आपको future में वो बहुत जादा help करती है, और उससे आपको जो benefits होते हैं, उससे आपका business grow होता है, आपके customers को दिक्कत नहीं आती है, आपको चीज़े manage करने में असा जातर spam में जाती हैं, ठीक है, तो इसलिए repeated company का और source समझ के email marketing software company का चुनाफ करें, 9th point और final point है दोस्तों, कि आप जब भी अपने email marketing की शुरुआत करें, और अपने campaigns की शुरुआत करें, तो हमेशा prepare करें एक promotion calendar, दोस्तों, इससे मेरा मतलब है, कि आप लोग कोई भी, आप जब भी strategy apply करने जाएं, तो उसको पहले pen down कीजिए, उसमें लिखिए कि आपको कौन सी activity कब करनी है, कौन सा campaign कब भेजना है, उसमें क्या material होगा, क्या offer होगा, क्या valuable content आप देने वाले हो, कब कब दोगे, कैसे कैसे target करना है, यह सारी जो planning है, यह जो आपका promotional calendar है, यह आपक करना के रखना है, ताकि आप उसके हिसाब से execute करो, और उसके हिसाब से जो results आएं, तो आप अपने इस planning के अंदर, आप modifications कर पाओ, चीजों को बदल बदल के देख पाओ, दोस्तों, अगर सबसे जादा जो digital marketers गलती करते हैं, वो बिना planning के, बिना strategy के चीजों को initiate कर देते है जिससे या तो उनके results सही नहीं आते हैं, या जितने आ सकते हैं, वो नहीं आ पाते हैं, तो दोस्तों, हमेशा planning से prepare करके, एक strategy आपको email marketing के शुरुवात करनी है, ताकि आप desired results ले पाओ, तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, types of email templates, अब दोस्तों, अगर आप email marketing करने जा रहे हैं, और आगे चलके आप जब beginners advanced level की तरफ आओगे, तो आपको इन सब चीजों के बारे में idea होना चाहिए, ठीक है, तो text email template क्या होता है, HTML email template क्या होता है, custom email template क्या होता है, तीन तरीके के templates, email templates companies, या organizations, या आप लोग डिजाइन कर सकते हो, अपने अपने use के हिसाब से, business type के हिसाब से, अपने objective के हिसाब से, तो इस वीडियो में आपको मैं example के संग दिखा रहा हूँ, कि इन तीनों में फरक क्या होता है, ठीक है, तो जिससे की आपको clear idea है, तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि पहला है, text email template, जो सबसे ज़्यादा use करा जाता है, ठीक है, जब हम email marketing की बात करते हैं, तो इसके example देखते हैं, दोस्तों, यहाँ पर देखिए, एक email जो template है, ठीक है, तो यहाँ पर जो text का, आप यहाँ पर देख रहे हैं, इस तरीके से, text का template होता है, कि जिसमें आप ज़्याद उसके लिए specialized, या personally email उसके लिए आई है, उसको target करते हो, specifically, ताकि उनको चाहे अच्छा feel हो, चाहे उनको promotional mail ना लगे, ठीक है, उनको लगे कि हाँ, किसी कोई काम की mail है, तो इसलिए text mails का ज़्यादा use करा जाता है, वो personal test देते हैं, one to one, और वो बहुत कम chance होता है, उसमें कि वो promotional tabs के अंदर जाएं, ठीक है, तो इसलिए email, आप text emails का बहुत use करा जाता है, और भी आप यहाँ पर examples देख सकते हो, यह देखिए, ठीक है, तो इस तरीके से आप देखते होंगे, mails आती हैं आपके पास, ठीक है, तो इस तरीके से mails, आप भील सकते हो, text mails, ठीक है, इस तरीके से आप देखिए, text mails भील सकते हैं, ठीक है, अगर आपको event, anniversary, किसी भी चीज़ के बारें बताना है, तो अलग-अलग यह examples है, text mails के जो मैं आपको show कर रहा हूँ, अब दोस्तों, HTML email template क्या होता है, वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि text email के बाद, जो सबसे ज जाता है, वो HTML templates ही करे जाते हैं, तो HTML templates दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यह HTML template में आपको या तो अपने website designer की help लेनी चाहिए, या फिर आप जो भी email marketing company का software यूज कर रहे हैं, तो अगर उन्होंने आपको HTML templates provide कर रखे हैं, तो आप उनका use कर सकते हो, तो HTML templates म मतलब होता है कि desktop पर जाएगा, तो proper desktop view पर खुलेगा, mobile पर जाएगा, तो इस तरह की mobile भी पर खुलेगा, तो वो HTML template का benefit यह होता है, और यह बहुत attractive होते हैं, जैसे एक website होती है, इसमें आप बहुत सारा content, text और बहुत सारी यूज कर सकते हो, तो लोगों को एक तरीके से ल हिसाब से अपने आपको adjust कर लेता है, तो companies, branded companies, banks, आप बहुत सारे organization देखते होगे, जो HTML template यूज करते हैं, तो इसको आप अगर आपको HTML आता है तो आप खुद भी design कर सकते हो, नहीं तो आप किसी email software company की services अगर ले रहे हो, तो वहां का उनका paid version में यूज कर सकते हो, या फ देखे, इस तरीके से यहां पर भी आप देख सकते हो, ठीक है, यह है, एक HTML template है, ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं, थर्ड template के बारे में, जो कि custom email template, अब custom email template क्या होता है दोस्तों, देखे दोस्तों, अब custom email template इस तरीके से यह look and feel आपको ऐसे ही देगा, जैसे कि एक HTML email template है, ठीक है, बड़ custom email template में क्या features होते हैं, जैसे आपको mail champ या कोई भी है, आप जब यूज करते हो, तो इस तरीके से आपको columns और अलग-अलग designs और layout दिये जाते हैं, actual में यह layout होते हैं, ठीक है, जिनको आप अपने हिसाब से, जैसे कि आप आने वाले इस series में, आप मेर होते हैं, जो भी email software company हम यूज कर रहे हैं, वो हमें बहुत सारे options देते हैं, accounting according to our plan, फ्री है, paid है, उसमें बहुत सारे अलग-अलग columns होते हैं, वो depend करता है nature of business क्या है, हमारा template का objective क्या है, कि हम वो template welcome mail के लिए भेज रहे हैं, e-commerce के लिए भेज रहे हैं, या appointment के लिए भेज recommendation के लिए भीज रहे हैं, ऐसे करके बहुत सारे options होते हैं, तो उसमें क्या plug and play होता है, जैसे कि image हमें अपनी लगाने हैं, तो हम यहां लगा सकते हैं, टेक्स लगाना है, हम यहां लगा सकते हैं, social media links लगाने हैं, तो आप अपने हिसाब के चीज़ों को उस layout में डाल के customize कर सकते हो, और सबसे ज़्यादा emailing software के अंदर या तो text या custom templates ही use होते हैं, तो मैं उमीद करता हूँ, आपको clear हो गया होगा कि कितने तरीके email templates होते हैं, और उनका क्या use होता है, thank you, दोस्तों तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपसे discuss करेंगे, कि अगर आप email marketing campaigns करते हो, email marketing करते हो अपने subscribers को, तो कितने प्रकार की, या types की mail आप बना सकते हो, और अपने customers को भेज सकते हो, उनको engage कर सकते हो, और उनके अलग-अलग benefits, तो दोस्तों, क्योंकि email marketing की शुरुआत करने से पहले, यह जो जरूरी वीडियो हैं, मैं इसलिए आपको इस course में दे रहा हूँ, ताकि आपके अगर logic basics clear होंगे, तो आप आगे चलके effective तरीके से email marketing कर पाएंगे, तो दोस्तों, 11 तरीके हमने इसके अंदर mention करें, वो हम आपको दिखाते हैं, तो पहला जो तरीका है दोस्तों, वो है welcome email, तो दोस्तों, कभी भी कोई नया subscriber आपके संग जॉइन होता है, आपकी email list के अंदर आता है, तो उसको greet करना, उसको greeting mail भेजना, या welcome mail भेजना, ठीक है, तो या उनके तरह अपना thanks, उनको thanking mail भेजना, तो ये बहुत ज़ादा जरूरी होता है, customer परी बहुत अच्छे impression जाता है, professionalism लगता है, एक personal touch लगता है, और subscriber जब आपके संग connect होता है email list में, तो 24 hours के अंदर आप ये mail भेजिए, ये आप manually भी भेज सकते हो, नई तो जो email marketing software से हो, उसमें automated automation का भी system होता है, वैसे भी भेज सकते हो, तो दोस्तों, ये था हमारा पहला, second है दोस्तों, offer mail, तो आपके संग कोई audience जड़ता है, subscriber बड़ता है, तो obviously वो इसलिए आपके संग join हो रहे हैं, कि आप कुछ ना कुछ उनको valuable या बहुत बढ़िया offers वगरा उनको time to time update करें, तो offer email अच्छा सा, offer बना के, create करके, आप अपने audience को भेज सकते हो, ताकि वो update रहें, और अगर वो उस सकती है, और customer को भी benefit हो सकता, तो दोस्तों यह है offer email, थर्ड दोस्तों है survey email, कई बार क्या होता है दोस्तों, आपके पास माल लीजे 500, 1000, 2000, 5000, 10,000, जो भी आपका email list है, subscriber list है, audience है, उनको क्योंकि audience जो होता है, वो बिलकुल आपको real feedback देता है, वो आपके संग loyal होता है, और क् वो आपके संग connect है, तो मतलब वो आपके product services या brand में interest रखता है, ठीक है, तो अगर आप कोई नई चीज launch करने जा रहे हो, या कुछ नया आप लेकर आना चाहते हो, उसकी planning कर रहे हो, तो आप अपने audience से survey ले सकते हो, उनकी राय जान सकते हो, जो की सबसे genuine और valuable input है, अगर आप कोई भी चीज launch करे हो, लेकर आ रहे हो, या किसी भी चीज में अगर आप उनको provide करी है, उसके feedback के लिए आप survey ले रहे हो, या कुछ लाने के लिए launch करने के ले ले रहे हो, तो feedback या आप अपने किसी भी चीज के लिए survey अपने audience से करवा सकते हो, तो यह है third, fourth है दोस्त request mail, तो request mail क्या होता है दोस्तों, कि आप मालनीचे किसी चीज का review लेना चाहते हैं, ठीक है, तो आप एक request email बना के polite way में, ठीक है, और उसके अंदर लोगों को, मतब genuinely लगने चाहिए, कि वाके genuinely आप उनसे कुछ चीज का request कर रहे हो, तो आप अपने customer से reviews या और भी चीजें जो आप देना चाहते हो, ले सकते हो, एक request mail के थूँ, यह depend करता है, आपको किस particular चीज के लिए उनका request mail भील रहे हो, तो दोस्तों, अगर आप अपना समय देते हो, time देते हो, quality देते हो, तो ज़रूर वो आपके help करेंगे, और वो आपके संग आगे associate रहेंगे, तो दोस्तों, यह fourth है request email, fifth है दोस्तों, newsletter email, तो obviously अगर subscriber आपके संग जुड़ा है, तो आप उनको updates देना, तीक है, आप उनको email marketing के थूँ, newsletters के थूँ, आप उनको quality information देना, तीक है, valuable input देना, तो यह सब दो चीजे हैं, ताकि वो लोग अगर आपके संग connected है, तो उनकी जो journey है, आपके संग, वो कभी भी boring ना हूँ, उनको time to time valuable content और information मिले, जिस चीजे के लिए वो आपके संग जुड़े हैं, तीक है, तो newsletter email, आप अपने audience या subscribers को भेज सकते हैं, 6 है दोस्तों, free gift email, दोस्तों, हर customer को इस तरीके के offer mails अच्छे लगते हैं, अब ये आपके business के ओपर depend है, कि आप free gift, कुछ अपने चुनिंदा customers को भेज रहे हो, ठेक है, जिन्होंने कुछ achieve कराया है, या कि benchmark कर पहुंचे हैं, तो उनको भीज सकते हो, या अपने audience को अपने brand के संग बनाए रखने के लिए, या उनको कुछ extra discounts देने के लिए, या उनको कुछ continuous shopping करी है, या आपके संग बने रहे हैं, कोई भी मतलब वो आपके ओपर depend है, क्या मकसद है, सब को आप दे रहे हो, या कुछ selected लोगों को दे रहे हो, जिन्होंने कु giveaways के mail के through दे सकते हो, लोग इसको बहुत पसंद करते हैं, लोग engage होते हैं, और उनको लगता है कि company जो है, वो अपने customers के बारे में सोचती है, और उनके टाइम तो टाइम कुछ चीज करती है, तो आप इस तरीके की email जरूर कीजीगा, तो दोस्तों, हमारा जो है value email, दोस्त प्रोवाइड करते हो, अब वो आप किसी e-book के form में करते हो, या किसी audio के form में करते हो, या video tutorials के form में करते हो, या आप entertainment से related कोई चीज उनको दे रहे हो, तो जो भी आप value अपने subscribers को दे रहे हो, वो आप value, valuable चीजें, mail के थूरू अपने customers को provide करो, ताकि उनको अपडेट भी रहे हैं, और उनको time to time valuable content मिले, ताकि वो आपके संग बने रहे हैं, और अपने customers को retain करने का बनाय रखने का बहुत अच्छा तरीका है, तो दोस्तों, यह हो गया है, 7th point अब आते है, 8th point के उपर, अब दोस्तों, जब आपके पास बहुत बड़ा customer base होता है, ठीक है, email base है, audience base है, तो आप कई बार अपनी organization के hiring करते हैं, तो आप यह अपने audience को जरूर बताएं, because आपके audience में कोई हो सकता है, जो deserving हो, या उनके network में कोई हो सकता है, जो deserving हो, तो इस तरीके की mail से क्या होता है, कि यह भी बदर्शाता है कि आप अपने audience के संग कितने जादा active हैं, और क अपने customer से, तो कभी भी hiring है कुछ है, तो जरूर आप अपने audience को mail भेजें, और उनसे अगर आपको को reference मिलता है, तो आप दोनों के लिए win-win situation है, ठीक है, दोस्तों, अब आते है ninth point के उपर, जो की है the new product email, तो दोस्तों, obviously, के जो आपका customer base है, ठीक है, उसको कुछ भी आप नया launch करने जा रहे हो, कोई कुछ product service आप लेकर आ रहे हो, या कुछ आने वाला है, तो इस तरीके की launch, pre-launch, product mail, service mail, इस तरीके की, आप time to time, अपने email create करके, अपने customers, अपने subscriber list को, email list में, जो आपके audience है, उनको भेज सकते हो, ताकि आपकी sales improve हो, और आपके customers को भी benefit हो, तो तो यह है, दोस्तों, re-order email, अब दोस्तों, होता क्या है, कि कई बार आपको अपने customers का track पता होता है, यह e-commerce में जादा होता है, तो इसमें क्या होता है, कि हमें पता है, कि हमारा customer क्या चीज़ बाय कर रहा है, ठीक है, ओ कि तरीके की चीज़ में interest रखता है, तो उससे related, relevant with best offers, अच्छे prizes, time to time, आप अपने subscribers को, अपने followers को, अपने audience को, अगर आप provide करते हो, तो उनको एक extra value मिलती है, और यह customer को retain करने का, बनाए रखने का, orders लेने का, और अपने customer को benefits provide करने का एक बहुत अच्छा medium है, तो re-order email, और इस तरीके के benefits, आप अपने customer को email के थूँ दीजिए, ताकि वो भी retain रहें, और आप और customer दोनों का benefit हो, तो दोस्तों आते हैं हमारे 11th point के ओपर, जो कि है anniversary email, तो दोस्तों, obviously, जो customers अपने data आप कितना शेयर करते हैं, like birthday हो गया, marriage anniversary हो गई, या इस तरी कि कोई भी special जो days है, उनके लिए, तो उसमें आप उनके anniversaries और special occasions पे wish करें, ताकि उनको भी लगे कि आपके जो customers हैं, वो आपके लिए कितने important हैं, और ये सब चीज़ें आप हमेशा brands में देखोगे, brands हमेशा अपने customer को wish करते हैं, connect रहते हैं, सिर्फ sale product के बात नहीं करते हैं, उनका involvement, उनकी personal happiness के अंदर भी होता है, प्लीज आप मेल के थूँ अपने audience के सब्सक्राइब हो, और उनके सब्सक्राइब जुड़े रहें, ताकि उनको भी खुशी मिले और आपको भी, तो दोस्तों इस तरीके से आप इतनी जो emails हैं, आप अलग-अलग occasions पे अलग-अलग objective के हिसाब से बना के कर सकते हो, ताकि आप connect रहें और आपका audience रिटेन रहें और आपका business बढ़े, उमेद करता हूँ दोस्तों, सान में आया होगा, thank you दोस्तों स्वागत करता हूँ दोस्तों, मैं हिजरे शुप्ता आप सबका आपके अपने marketing funders पर, दोस्तों आज इस वीडियो में हम कुछ important tips के बारे में बात करेंगे, कि जब आप अपने email marketing के, जो mail से उनको prepare कर रहे हो, तो किन बातों का आपको ध्यान रखना है, किस तरीके से वो marketing emails या business emails आपको create करनी है, ताकि आप लोगों का spamming कम हो, आपकी जो mails हैं, वो inbox या primary folder में ज़्यादा जाएं, open version का बड़े, तो ये जो बहुत important tips हैं, आपको help करेंगी, आगे आपके email marketing के career में, और email marketing में, और अच्छा response या ROI लाने में, तो दोस्तों, ये 7 amazing tips में आपको बताने जा रहा हूं, और इनको पूरा अंतक देखेगा, और apply जरूर कीजेगा, तो चलते हैं और सीथते हैं, पहला point है दोस्तों, कि आप अपने subject line को बिलकुल simple रखेंगे, and effective बनाएंगे, कभी जो subject line आपका होता है, email का, उसको mislead मत कीजिए, ताकि आपको ज़्यादा CTR मिले, या ज़्यादा open ratio हो, उससे आपको कोई benefit नहीं होगा, आप उसको थोड़ा curiosity से भरिये, कि लोगों को उसमें curiosity हो कि हाँ अंदर, इसमें क्या हमें मिलेगा, तो इस तरीके से आप उपने content क को बनाईए, कि वो curiosity create करें, बढ़ mislead बिलकुल ना करें, क्योंकि अगर लोग open करेंगे, और फिर actions नहीं लगें, तो वो भी आपके लिए आगे चलके एक समस्या हो सकती है, तो keep it simple, don't mislead, and curiosity, या वो effective होनी चाहिए, second point दोस्तों, avoid spam words, दोस्तों, time के साथ साथ, जो spam words होत करता है, कि जब आप multiple campaigns चलाते हो, तो किस तरीके के आपको results आते हैं, उसमें क्या आपने शब्द यूज़ करें, किस तरीके से आप चीज़ों को बना रहे हैं, कौन सा जादा spam में जा रहा है, कौन सा inbox में डिलिवरी जादा हो रहा है, किसका open ratio जादा बेतर हो रहा है, तो आप जब करते रहोगे चीज़ों को, तो आपको idea लगेगा किन शब्दों का आपको use करना चाहिए, mail लिखने के वक्त और किन का नहीं करना चाहिए, तो दोस्तों कुछ ऐसे शब्द हैं, जो मैं आपके संग डिसकस करना चाहता हूँ, जैसे lucky winner, या prizes, cash money, make money, ठीक है, उसक तरीके के कई सारे words होते हैं, जिनको spam trigger words बोलते हैं, spam trigger मतलब कि इस तरीके के words को, जो software होते हैं, email companies के, ये इनको generally, क्योंगी बहुत जादा पहले use हुआ करते थे, company use करते थे, तो इनमें generally promotional चीज़े होती हैं, और बहुत जादा ऐसा stuff होता है, जो लोगों को mislead ways guide करता है, तो इसलिए इस तरीके के जो words को spam trigger words कहते हैं, तो इस तरीके के शब्त का use करना आप कम कर सकते हैं, या बिलकुल ना करें, और इससे मिलते जुलते words जो की spam trigger words नहीं हैं, उनका use करें, और आप जितने study करोगे, और बहुत सरे blogs ये videos देखोगे online, तो आपको और जादा detailing में जादे मिलेगी, बाकि जब आप चीजों को करोगे तो असली experience आपको तभी मिलेगा और आप अपनी खुद की judgment से चीजों को भैतर बना सकते हो, third point दोस्तों, spam formats को avoid करें, दोस्तों, spam format से मेरा मतलब है कि कुछ जो emails होती हैं, जैसे कि हम देखते हैं, जिसके अंदर बहुत सारे symbols यूज होते हैं, बहुत सारी emojis होती हैं, या फिर उसके अंदर अलग-अलग तरीके के fonts होते हैं, जो बहुत ही ऐसा लगता है कि कुछ commercial आ गया है, या कुछ जादा expose करा जा रहा है, दिखाया जा रहा है, तो उसको लोग generally promotional समझते हैं, like नहीं करते देखना, या फिर इस तरीके के भरे हुए, multiple चीजों का use करे हुए, generally spam folder में चले जाते हैं, या promotional folder में चले जाते हैं, तो इस वरहा से दोस्तों, आप लोगों को इध्यान रखना है, कि जैसे मैं आपको पहले बताया था, mail को simple रखें, तो अंदर का जो आपका, जो आप text format यूज कर रहे हैं, उसके अंदर limited आप icons या action के box रखें, उसके अंदर आप limited colors का, professional colors का use करें, थोड़ा उसको personal touch देना की, उसको आप ए commercial touch दे, तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है, कि आप लोगों को ये जो formats होते हैं, उनमें किन्स चीजों का ज़्यादा यूज करना है, किसका कम formats कैसे होते हैं, वो दिख जाएंगे, और किस तरीके से आप सही से उन चीजों को लिख सकते हो, डिजाइन करते हो, वो formats भी मिल जाएंगे, तो सही steps को follow करें, चीजों को simple personalized रखें, फोर्थ पॉइंट दोस्तों, keep your email relevant, इससे मेरा दोस्तों मतलब है, कि जब आप email marketing या emails design करते हैं, या भेजते हैं आप अपने subscribers को, तो आपको पता है कि जो आपके subscribers हैं, वो क्यों आपके संग जुड़े हैं, आप क्या उनको ऐसा provide करते हो, जो उनको पसंद आया और वो social media platform को, जहां से वो आए हैं, जो source है, तो आप जैसे कि जानते हो कि उनका reason क्या आप से जुड़ने का, तो वो और उसी से related relevant content से related emails आप अपने subscribers को भेजें, क्योंकि अगर आप irrelevant या जिस चीज़ के लिए वो आप से जुड़े ही नहीं है, उससे related emails या बहुत जादा frequent emails अग तो उसका response ना करें, या unsubscribe करना शुरू कर दें, जो की बहुत बड़ा reason है, आप लोगों के mails को spam में जाने का, या promotional box में जाने का, open ratio कम होने का, तो keep it relevant, informative ताकि आपके subscribers को quality और value मिले, और कोई भी email भेजने से पहले आपको खुद सोचना है, why you are sending that email, उससे क्या फाइदा ह होगा आपके subscribers को, fifth point है दोस्तो, keep your emails friendly, not commercialize them, दोस्तो इससे मेरा मतलब है, कि आप जब कोई email भेजते हो, या आपके पास कोई email आता है, तो वो अगर जादा marketing, commercial तरीके से लिखा गया होगा, या उसमें उस तरीके से बात करी गई होगी, तो बहुत सारी लोग उसको avoid करते ह आप generally देखें, कि अगर आप किसी email को personal touch दे रहे हैं, उसमें एक आप normal human की तरह बात कर रहे हैं, कोई उसके अंदर आप जब marketer या कुछ बहुत आदा explain करने की कोशिश कर रहे हो, तो वो लोग avoid कर सकते हैं, तो आप कोशिश करें, mail का format, mail को लिखने का तरीका बहुत personalized होना हैं, और उसमें आप उस तरीके से उनसे बात कर रहे हो, ताकि उनको लगे कि आप उनके benefit के बात कर रहे हो, या आप उनके hit के बारे में बात कर रहे हो, तो दोस्तों, इन चीजों का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, because लोग commercial या marketing से related जादा चीजों का avoid करते हैं, वो personalized च और जादा तर जो promotional बहुत commercialized mails होती हैं, वो कभी open नहीं होती हैं, प्रमोशनल में चली जाती हैं, तो लोग पसंद करते हैं, personalized touch, जो कि उनके लिए आप कर सकते हो, तो दोस्तों, आप इसको friendly रखें ना कि commercial रखें, six point है दोस्तों, meet your subscribers expectations, दोस्तों, जब कोई subscriber या audience आपको subscribe करता है, आपकी email list में जुड़ता है, तो उसकी कुछ expectations होती हैं आपके channel से, तो सबसे पहले तो आप अपने subscriber, जब भी कोई नया subscriber आपको join करता है, तो आप उसको एक welcome mail भेज़ें, उनको greet करें अच्छे से, और उन को बताएं कि उनको इस channel के अंदर क्या क्या value मिलेगी, ताकि उन लोगों को लगे कि उन्होंने जो decision लिया, आपके संग जुड़ने का, आपकी family में आने का, वो सही है, और जो subscribers और जो आपकी customers का, जो family बन चुकी है, टीम बन चुकी है, आपके संग जुड़ चुकी है, उ ऐसा आप उन लोगों को value दे, कि वो कभी भी आप से disconnect ना हो, या उनको ऐसा ना लगे कि उनको value नहीं मिल रही बहाँ पर, तो meet your audience expectations, तो इसका बहुत ध्यान रखना, 7th point है दोस्तों, engage your audience, तो दोस्तों, आप लोगों को हमेशा इस बात का ध्यान रखना है, जो इससे पहले हुआ और उनको use करते हुए, उन tricks को, tips को आपको हमेशा अपने audience को engage रखना है, तो दोस्तों, engage रखने हैं कि अपने audience को बहुत सारे तरीके हैं, पहला जिस चीज़ के लिए वो जुड़े हैं, तो वो तो आप उनको provide करी रहे हो, जैसे कि हम बात कर चुके हैं, और दोस्तो आप उनको कुछ giveaways, कुछ discounts, offers, contest और बहुत सारी opportunities आप अपने subscribers को दें, ताकि लोग उसमें interest लें, लोगों का हमेशा engagement आपके product services, brand के संग बना रहे हैं, तो दोस्तों, engage your audience, तो कि audience लाना, मगर उसको maintain करना और अपने brand, product services के संग हमेशा engage करके रखना, ये सबसे ज़्याद रखें, हमेशा कुछ ना कुछ engaging अपने customers के लिए करें, ताकि लिस्ट भी बढ़े, customers भी बढ़े, उनको भी फायदा हो, आपका भी revenue बढ़े, तो email marketing की mail लिखने से पहले, एक business email बनाने से पहले, इन बातों को ज़रूर ध्यान रखें, thank you दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को मैं email account आप कैसे setup कर सकते हो, कैसे आप email marketing की शुरवात कर सकते हो, इस tutorial में मैं आपको practically बताऊंगा, और आपको बहुत सारी चीज़ों का overview दूँगा, ताकि आप लोग का email template हो, landing page हो, और बहुत सारी features है, audience create करना, तो detailed tutorial है, आप अपनी email marketing की journey शुरू कर पाएं, और इसके अंदर हम mailchimp का use कर रहे है, mailchimp एक बहुत known और renowned name है, अगर हम email marketing industry या company's की बात करते हैं, तो बहुत सारे users हैं इसके, तो इसलिए मैं इसका example लेकर चल रहा हूँ, अब बिल्कुल scratch से सिखाँगा, zero से आपको सिखा रहा देखे, यहाँ पर आप mailchimp.com open कर लिजिए, और यहाँ पर आप sign up for free पर click कीजिए, जैसे आप यहाँ पर click करेंगे, तो यहाँ पर आप अपना mail id डालिए, तो वो mail id डालने के बार, आपको हमें यहाँ पर user name, जो भी आपको अपना user name रखना है, वो रखिएगा, तो आप यहाँ पर हम user name रख देते हैं, ठीक है? तो MF Coaching Institute का हमने user name रख दिया, यहाँ पर हम अपना password बनाएंगे, इन यह जो आप यहाँ पर recommendation देखेंगे, पासफ़ट बनाने के दौरान इस सबाब का ध्यान रखिएगा, प्लीज, पासफ़ट बनाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे आप यहाँ पर sign up करोगे, तो आपका account की शुर्बात हो जाएगे बनने की, और दोस्तों यहाँ पर यह जो लिखा है don't want to receive, अगर आप नहीं चाहते कि आपको promotional, mail, software या कुछ updates आए, तो आप यहाँ पर क्लिक कर देजिए, अगर आप चाहते हो आएं तो आप यहाँ क्लिक मत कीजिएगा, इसका मतलब यह है कि sign up करते हैं, डाटा mail चिम के पास चला गया, और mail चिम के email list में आप आ गए, ठीक है, तो यह वही चीज हो रही है, जो हम करना चाहते हैं, अपने email list और इमेल डाटा बढ़ाना चाहते हैं, तो दोस्तों sign up पे click करेंगे, और कई बार क्या होता है, user name मिलता है, और कई बार username नहीं मिल रहा है, तो अब username चेंज करके देख सकते हो, अब हमें username मिल गया है, तो इसलिए हम आगे बढ़ गए, अ यहाँ पर click करेंगे, activate account के उपर, ताकि हम अपनी journey की शुरुबात कर पाएं, और यहाँ पर पूछ रहा है, I am not a robot, इसका मतलिव चाहते हैं, कि हाँ, human ही कोई इसको operate कर रहा है, ना कि को इस man software बगारा, तो जैसे मैंने यहाँ पर click करा, that I am not a robot पे, आगे का process शुरू हो ज चुके हैं, अब मैं आपको दोस्तों में बताना चाहता हूँ, कि यहाँ पर mailchimp जो है, free plans और आपके paid plans देता है, तो इसमें भी 2000 contacts है, अब तो हम कर सकते हैं, इसमें 2000 contacts, इसमें 2000, इसमें 10,000, but इसमें 10,000, but इसमें फरक है दोस्तों, फरक है features का, free plan के अंदर हम 2000 लोगों को mail भीज सकते हैं, और उसके अंदर हमीं क्या facilities मिल रही हो, यहाँ पर आप देख सकते हो, और इसके ओपर essential plan के अंदर हमीं क्या facilities मिल रही है, आप वो देख सकते हैं, फिर standard plan के अंदर क्या facilities मिल रही हैं, जैसे कि journey automations हो गया, ठीक है, तो journey automations एक भाहत advanced चीज है, इसके बारे मैं आपको टुटोरियल में बताऊंगा ठीक है और कस्टम कोड़िट इमेल हो गया री टार्टिटिंग एड्स हो गया उसके अलावा जो इनका हाइस प्लैन इसमें आपको यह सारे प्लैंस के फीचर तो मिलेंगे उसके अलावा एडिशन सब्सक्राइब करेंगे यहां पर क्लिक करने के बाद अब यहां पर हम अपना एकाउंट सेट अप करेंगे अपनी डिटेल्स इनको देंगे ठीक है तो यहां पर मैं अपने डिटेल्स जालता हूं कि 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 यहां पर अपने डिटेल्स कि बिजनेस नेम हम यहां पर दे देंगे कि अधिक है तो आपका जो भी कंपनी का नाम है यहां पर दे देना और अगर आपकी कोई वेबसाइट है तो प्लीज उसका यूरल दे दीजिएगा यहां पर हमने अपनी वेबसाइट का यूरल दे दिया है यह ऑप्शनल है मेंडिटरी नहीं है और इसके अलावा अभी हम इधर काम करते हैं दोस्तों फोन नंबर ऑप्शनल है जो भी हमें देना है वह फोन नंबर दे सकते हैं और यह अभी आपर पूछ रहें कि कैन वी कॉल यू और कि आपको इसके लिए कॉल कर सकते हैं आपको इसकर दीजिए नहीं चाहिए तो नो कर दीजिए ठीक है तो मैं अभी यह कर देता हूं आप यहां पर रखले बिल्कुछ सही होनी चाहिए ताकि आपको फ्यूचर में आपके अकाउंट में कोई दिक्कत ना आए ठीक है तो अभी हम यहां पर एड्रेस डाल देते हैं एड्रेस भीकरा आपर हमने वाकी अपने सारी डिटेज़ डाल दीगैगे दोस्तों और हम कॉंटीनियू करते हैं तो कॉंटीनियू करने के बाद यू यू है एनी कॉंटेक्ट यह पूच रहा है कि आपके बाद कोई कॉंटेक्ट list है कोई audience list है तो आपके बर्स है तो यस कर दीजेगा बट सही तरीका है एक बड़ी account setup कर लीजे फिर अंदर यह सारी चीज़े में आपको सिखाऊंगा कैसे करते हैं तो अभी हम यहाँ पर no करते हैं और आगे बढ़ते हैं thank you continue करते हैं what do you offer हम क्या offer कर रहे हैं ठीक है तो हम digital marketing services या coaching हम जो भी education services दे रहे हैं तो मैं services पर क्लिक कर देता हूं और मैं continue करता हूं continue करने के बाद where can people access your offerings तो आपकी कोई website है e-commerce physical store है क्या है ठीक है तो मैं यहाँ पर अपनी website है हमारी इसलिए मैंने यह कर दिया अगर आपका कोई store है या कुछ और है तो है यहां कर सकते आप continue करेंगे आगे बढ़ेंगे अगर आप मेल्चीम के सब्सक्राइबर सक्सेस टोरी और उनसे रिलेटेड अपडेट चाहते तो आप चेक बॉक्स पे क्लिक कर सकते हो नहीं चाहते तो लेट्स गो आगे बढ़िए क्योंकि यह और आप्शनल है अब दोस्तों जैसे ही हम देख सकते हैं कि हम मेल्चीम के फाइनल एकाउंट हमने सेट अप कर लिया और हम मेल्चीम के डैस्कोड में आ गए ठीक है तो अब दोस्तों हमें क्या करना है अब एक एक करके मैं चीज़ें आपको सिखाता हूं तो दोस्तों यहां पर एक एक करके मैं आपको सब कुछ बताऊंगा बड़ सब से पहले मैं आपको ऑडियंस के बारे में बता दीता हूं क्योंकि ओडियंस ही नहीं है तो वाकि सारे一adra है उसका कोई फायदा कि अब ऑडियंस क्या होता है वह मैं आपको सब्सक्ते हो गया अपको जयाता है आपका डाटा हैआपका हूं आपके बहुत सारे कस्टमर्स थे उनका डाटा पर नाम नंबर डेट ऑफ बर्थ मेल आईडी है तो वह आपके वह आपकी ओडियन्स है वह कॉंटेक्ट्स है ठीक है उसके अलावा सब्सक्राइबर्स भी बोला जाता है इमेल की दुनिया में कॉंटेक्ट्स को इन सबको सब् करते हैं तो जो भी आपने कोई केंपेंच चलाया वहाँ पर लोगों ने अपने डाटा आपके संग शेयर करा और वहाँ पर लोगों ने अलाव करा किया आप उनकी मेल आईडी को आउपरेस ब्यारा चीज़ें भेज सकते हो तो यह सब ओडियन्स है ठीक है तो ओडियन्स क कैसे क्रियेट करना अल्रेडी क्या कहते हैं मैंने इससे पहली वाले वीडियो में जिसके अंदर मैंने आपको कई तरीके बताए हैं तो उसमें बता रखा है कि आप अपने कौन से तरीके से अपना ओडियन्स और सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हो क्योंकि दोस्तों एक बात चीज भेज सको और वह आपको नहीं जानते हैं वह डाटा मत यूज किजिएगा वह स्पैमिंग कहलाता है और आपका अपने सब्सक्राइबर यूजर्स और जो आपको यूज करना है और लिस्ट आपकी धीरे-धीरे बढ़ी होगी जैसे इसे आपकी सब्सक्राइबर बढ क्या है तो अब यहाँ पर आप जैसे की देख सकते हो कहीं तरीके होते हैं ओडियम्स के तो हब सब्सक्राइबर की मैंघ। सक्क्राइबर एट कर सकते हैं इंपोर्ट कान्टस की पूरी के पूरी हम पूर्ट कर सकते हैं साइन आप फॉर्म जैसे हैं अभी हमनी मेल चीम का बोर्ट नन्यकिटियर करें तो अगर कोई करता है तो सेन систем ऐगर आप को सब अच्छे सम्झाऊंगा बताऊंगा अभी ऑडियेंस के अंदर क्या है मैं आपको यह चार चीज़े बता रहा हूं कि इंपोर्ट यूर कॉंटेक्स तो यहां पर दोस्तों देखिए दो तरीके से आप कर सकते हो पहला CSV या आप जो टेक्स्ट फाइल है इसको आप यहां पर कर सकते हो अप्लोड डिरेक्ट तो इसमें आप सी फॉर्मेट का ध्यान रखेगा यह तो CSV फाइल यह टीक्स्ट फाइल इसमें आप डिरेक्ट अप्लोड कर सकते हो बल्क में डाटा से आपके पात 50000-2000 जितने भी हैं आप यहां से कर सकते हो या फिर आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो इक स्प्रेट सीट में आप कॉपी पेस्ट करके उसको अप्लोड कर सकते हो जो भी आपको जैसे डाटा बल्क मे अप्लोडिंग करने का दूसरा तरीका है दोस्तों connect our website अब connect our website के अंदर क्या होता है दोस्तों कि आपकी मालनीची e-commerce store है ठीक है या फिर आपका e-commerce store के अलावा website builder है ठीक है या आपके social media में आपके followers हैं ठीक है तो इसलिए बहुत सारे integration के यहां पर options आ रहे हैं तो जिनसे क कि आप इनके इसमें manual भी दे रखे होते हैं कि जो भी आपका है आप उसको किस तरीके से integrate करके तो direct database बनता जाए हर बारा को manually ना करना पड़े ठीक है क्या कोई website है तो उसमें कोई submit inquiry कर रहा है कुछ कर रहा है तो हो जाए custom website है तो उसके लिए आ जाए तो इस सब चीजें यहां पर दे रखी है ठीक है तो यह आप लोग कर सकते हो इंटीग्रेशन के तुरू तो एक तो uploading है data की और एक integration है अब आपस चलते हैं अब यहां पर दोस्तों हम देखते हैं add a contact तो यहां पर क्या होता है manually आप एक एक contact add कर सकते हो यहां पर हमने क्लिक करा manually add करने के लिए अब यहां पर क्या है दोस्तों यहां पर आप देखिए कि अब एक एक अब आपके पास आप बन बाई वन करके आप पूरा data इसके इंदर upload कर सकते हो तो यह specific को अगर data है आपके पास तो आप इस तरीके से कर सकते हो मैं एक बड़ी करके आपको दिखा लेत हूं लाइक मैंने डाला यहां पर एक इंगे लेज दाल देते हैं नया क्या इंडिया इंटरेट जीमेल डॉट कॉम ठीक है यहां पर मैं परस्ट नेम डाल देता हूं मोभी लास्ट नेम मुक्ता एड्रेस यहां पर हम डाल देते हैं वन टू फाइफ जीजे नगर तो इस तरीके से हम यहां पर डाटा डाल देते हैं डेली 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 एक देमो के लिए मैंने यहां पर ड्रेस जाल दिया है आप अपने सही प्रेज़ नेटेश हैं भरिएगा अपने सब्सक्राइबर की ताकि आपको फ्यूचर में उनको ट्रायक या किसी तरीके कि आपको परिशानी ना हो सही डिटेल्स भरिएगा जिप कोड यहां पर आप कंट्री अपना बता सकते हैं कि वह किस कंट्री का है तो यहां पर हमने करा यहां पर फोन नंबर आप डालना चाहिए तो फोन नंबर डाल सकते हैं आप ठीक है और यहां पर अगर आपके पास अपने कस्तमर का यूज अगर डाटर डेट ऑफ बर्थ है तो बहुत अच्छी बात है वो डेट ऑफ बर्थ इसलिए बेस्ट रहता है ताकि आपको फ्यूचर में उनके स्पेशली बर्डे के ओपर आपको ग्रीटिंग भेजनी है विश करन यहां पर आपको टैग देना है माल लीजी आप इस कस्तमर को टैग देना चाहते हो लाइक या आपके किसी इवेंट से आया है कि स्पेशिफिक आपके उपास रिकॉर्ड रहा है कि यह जो आप डाटा अपलोड कर रहे हूं किसी इवेंट के लिए है ठीक है तो आपके इसे डाटा ही खटा हुआ था ठीक है तो यह मैंने अभी यह कर दिया तो यह मैंने टैग लगा दिया अब यहां पर आपको स्पेश्ली मेंशन करना पड़ेगा इस परसंगे परमीशन टू इमेल देम ठीक है तो अब क्योंकि आप तभी किसी को सब्सक्राइबर बना सकते की दब उसनोंको परमीशन दि है कि ऊपको कर सको तो आप यहाँ पर क्लिक किजिए यहां जिस आपने सब करा कुन अब यहां पर ऑडिएंस के अंदर आप यहां पर देख सकते हो कि हमारा एक ओडिएंस क्रेट हो गया अब ऐसे आप मैनुएली और भी अपना ओडिएंस क्रीएट कर सकते हो जितना चाहओ बाए यह वन बाई ठेक है वाखी अधर ऑप्शन भी आ रहे हैं कि उनको आप कैसे कर सकते हैं हमारे दो सब्सक्राइबर्स हो गए हमारी ओडियंस के अब बैक तू आप यहां पर हम आपस चलते हैं गवारी कि मैं देश्वोड के ओपर कि दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो कि अब देखे वन न्यू कॉंटेक्ट आया है अब यहां पर अप्र करते हैं अब दोस्तों अब हम बात करेंगे यहां पर क्रिएट का यह जॉ ऑप्षन है तो आप यहां से बहुत सारे features हैं जो आप समझेंगे सीखेंगे तो आप create पर click करते हैं create पर click करने के बाद देखिए email कैसे design करें कैसे automate करें customer journey क्या है email template landing page survey ads यह सारी सीज़े मैं आपको बताऊंगा तो पहले हम सुर्बात करते हैं email से email पर click करता हूं email में क्या है जो अब हम email campaign क्रेट कर रहे हैं वह रेगुलर है automated plain text है ठीक है तो अब automated अभी हम regular से आपको करना बताएंगे बट automated का एक बारी मैं आपको तरीका बता देता हूं automated इसलिए होता है कि जब आप माली माली कि आपको सब्सक्राइबर एड हुआ ठीक है वापी लिस्ट में है तो automatically आपने लगा रखा है कि वह अपने आप ही वहाँ पर उसको mail चली जाए जो आपने schedule कर रखी है कि आपने data विसमें data बढ़त है तो सबके data बढ़ती हो पर automatically greeting mail चली जाए विश्ट की यह चीज़े manually ना करने ही पड़ें तो इस वज़या से यह यहां पर यह सिस्टम दे रखा और यह सब कस्टम सिस्टम जो होते हैं generally आपको इसमें जो advanced चीज़े होती हैं सब चीज़ें आपको paid versions के अंदर मिलती हैं जो आप ज्यादा custom यह ज्यादा advanced में अगर आप जाते हो हम campaign का नाम दे देते हैं जैसे अभी हमने हाँ पर एक campaign का नाम देते हैं कि में अधिजिटल कि मार्केटिंग कि अधिजिटल कि ट्रेनिंग कोर्स ठीक है तो यह हो गया MF Digital Training कोर्स हमने campaign का नाम दे दिया अब यहाँ पर हम begin पर क्लिक करेंगे जैसे हम यहाँ पर begin पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आप देख सकते हो अब हम अपने उस सेक्षन में आ जाएंगे जहां पर हम प्रॉपर यह email बनाएंगे सेट करेंगे सब चीज़ें तो यहाँ पर दोस्तों आपके रेसिपेंट्स आ गए जो मतलब सब्सक्राइबर कॉंटेक्स आपके हैं तो अभी दो हैं तो यहाँ पर दो शो कर रहा है ठीक है आपको अगर एडिट करना है कुछ हैंसा आप एडिट कर सकते हो उसको बढ़ाना घटन जो भी आपको चीज़े करनी है अब फ्रॉम का मतलब होता है दोस्तों कि जब किसी को mail मिलती है तो वह mail आपके पास भी mail आती तो आप देखते हैं कहां से mail आई तो यहाँ पर आप क्या नाम डालना चाहते हो तो यहाँ पर जैसे हम नाम डाल देते हैं MF तो यह हमारा फ्रॉम वाला भी हो गया complete अब subject पर आते हैं दोस्तों सबसे important होता है subject क्योंकि यह ही decide करता है कि आपका जो audience सब्सक्राइबर है कितना आपका mail open करेगा क्योंकि अगर वह interesting है काम का है valuable उनको लग रहा कुछ है तो वह जरूँ क्लिक करके open करते हैं और यह सबस try to use no more than nine words ठीक है तुसमें चोटा चोटा रखिए try to use no more than one emoji avoid using more than 60 characters ठीक है तो इस तरीके से इन सब more than three punctuation यह आप चीजों को follow कीजिए best practice है जो mailchimp आपको बता रहा है ठीक है अब subject में हम यहां पर लिख देते हैं best कि लाइक कि बिजिटल कि ट्रेनिंग कोर्स अभी मैंने डमी के लिए लिए ताकि आपको पता रहे कि subject मतलब कि इसमें लिमिट तो ज्यादा दे रखिए बढ़ आप ज्यादा मत कीजिए गर जैसे हमें गाइड कर रहे है ठीक है उसका preview text क्या होता है में लिख देता हूं कि लर्न कि विद कि प्रैक्टिकल कि टूटोरियल ठीक है यह दोस्तों मैंने यहाँ पर लिख दिया अब यह होता कि है जैसे कि देखिए कि मेल्चिम से में पास मेल आई ठीक है तो यह जो है एक्टिवेटिव मेल्चिम एकाउट जैसे सब्जेक्ट और यह अब इसको करने के बाद आप सेफ कीजिए जैसे आप इसको सेफ करेंगे तो अब हमारा यह प्रोसेस भी कंप्यूट हुआ अब आते हैं दोस्तों कॉंटेंट के उपर डिजाइन अब हम अपनी मेल डिजाइन करेंगे जो लोगों पहुंचेगी तो वो हम आपको डिजाइन करना बता रहे हैं यहां पर आप देख सकते हो इधन यहां पर बहुत सारे टेम्पलेटस हैं यहां पर एक दो कई सारे हैं अब यहां पर आपको फीचरड में तो टेम्पलेटस फ्री मिलें विकॉज फ्री वर्जन है वाकि इस सब के लिए आपको अपग्रेट करना पड़ेगा पैसे देने पड़ेंगे यहाँ पर भी कुछ फ्री है वाकि की सब पेड है ठीक है तो यह चीज आपको देखना है और यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको एक पेड होंगे जो कि आप यूज नहीं कर सकते हाँ पर देखे सारी पेड है और जो उपर आ रही है थीम फ्री है यहाँ पर आप सेफ टेंप्लेट सेफ टेंप्लेट दोस्तों तब होता है जब आपने पहले केमपेंज बनाए हैं और उसमें इमेल वेगारा आपने यह दो साहिएंगे क्या होता है कंपेंज ठीक है तो हमें कोड तो करना नहीं है तो अब हम यहाँ पर थीम या ले आउट जो हमें तो यहां पर ना पर इतीम ही करके दिखा लेता हूं आपको ज़्यादा यूजर फ्रेंडिली लगेगा चीज कैसे करने है तो मैं एक थीम यहां पर आजाएगी और यहां पर पूरा का पूरा सॉफ्ट्वेर है जहां पर हम चीजों को एडिट कर सकते हैं अपने इसाफ से मैनेज कर सकते हैं ठीक है तो अब यहां पर अलग-अलग ब्लॉक्स हैं अब माल लीजिए यहां पर मेरे को यह जो इमेज है इसको अगर बदलना है तो मैं यहां रिप्लेश पर क्लिक करूंगा अब क्योंकि मेरे पास मेल्चिम का नए अकाउंट है तो फाइल नहीं यहां पर आप अपने प्रोडेक्ट सेर्विस पोटो जे जी आएफ रख सकते हो इंस्टाग्राम अपना इस अप्लोड करने के लिए यहां पर क्लिक करूंगा अप्लोड करने के लिए मैं अपने लोगो अप्लोड करा क्लिक करा अब मेरा लोगों यहां पर अप्लोड होगा तो अब इसको अगर मेरे को लाइक यहां पर आप देख सकते बहुत बढ़ा आ रहा है अब अगर इसको मेर करके रख सकता हूं अभी मैं इसको क्लोज करता हूं अभी के लिए मैं इसको अब यहां से रेजलुशन को छोटा कर लेता हूं तो यहां पर मैंने अपना लोगो लगा दिया है आप अपना लोगो लगा सकते हैं फिर आपको अगर इसके अंदर यह करने के बाद आपको यहां पर आते हैं नीचे यहां पर आगए हम हेडिंग पर अब यहां पर हेडिंग अगर हमें डालनी है तो यहां पर देखिए यहां पर हम गए अब इसको हमें कोई कलरदेना है तो हम इसको लाइक कोई कलर देना चाहिए तो हम कलरदे सकते हैं जैसे हम बाड की फाइल पर करते हैं कि कुछ भी बोर्ड इटैलिक फॉंट कुछ भी हमें करना है उसे आप अपने हिसाब से कर सकते हो बहुत यूजर फ्रेंडली है कोई भी कर सकता है नॉन टेक्निकल भी इसको कर सकता है ठीक है स्टाइल्स देने हैं तो इस तरीके से आप अपना पूरा पूरा टेंप्लेट बनाएंगे यहां पर ट्यक्सचेशंज करना तो वह आप कर सकते हो तो आप उसके अलावा यहां पर देखे श , पर हम निख देते हैं लाइक Sign Sign up Free ठीक है यहां पर देखिए Sign up कोई कख सकता है Free sign up मैंने लिख दिया ठीक है और उसके बार में कोई link देना जाओ अपनी website का link देना है क्या देना है तो मैंने web link दे धिया अब web link के अंजर मैं हे lieu अपर अपनी site डाल सकता हूं यहां पर देखें marketing फंडार्ज डॉट कॉम ठीक है यह मैंने अपने हाँ पर लिंक देदिया marketing फंडार्ज वाट्ट का तो कोई क्लिक करके में पर जाके free of को sign up कर सकता है यह लेंडिंग पेज है तो वह आप कर सकते हो ठीक है तो यह हमने कर दिया और इसको हम नीचे आते हैं अब यहां पर ऐसी headings, images आप अपनी बट यह जो जैसे मैं यहां पर क्लिक करता हूं ठीक है यहां पर ध्यान रखेगा इसी image की size की image बनवानी है आपको तभी perfect तरीके से आएगा इन्होंने बता भी रखा है तो size आप अपने design कर आ लीजिए design कर लीजिए खोज इन्टूस के थुरू और यहां पर upload कर दीजिए replace कर दीजिए text वैसे change होगा जो मैंने आपको बतायाता है कोई hyperlinks लगाने link लगाने तो आप दे सकते हो ठीक है तो इस तरीके से social media icons अगर आपको करने है ठीक है तो like अगर आप हमें social media icon लगाने है तो मेरे facebook.com slash marketing 15 global ठीक है यह मेरे social media का page का link है यह मैंने यहां पर लगा दिया ठीक है यह मेरे URL है ठीक है तो कॉपी करा ठीक है link text अगर आपको देना है तो वह हम क्या कहता है ठीक है तो अब यह मैंने डमी के लिए अप लगाते ऐसे इन सब चगाओं के हम अपने links दे सकते हैं URL दे सकते हैं और यह हमारा सारा का सारा हो गया अब यहां पर नीचे फोटर में आप प्लीज कुछ मत यहां पर चेड़ेगा यह यहां पर आपको कुछ भी करने की जरुवत नहीं है यहां तक आप अपने सारा सारा complete कीजिए और यह करने के बाद जब आपका है तो हम प्रिव्यू देख सकते हैं ठीक है प्रिव्यू पर क्लिक करेंगे तो यह देखे पूरा प्रिव्यू आगया कि किसी को जब सकते हैं आप यहां पर हम अगये अब यहां पर आप देख सकते हो हमने अपने सब कुछ ready कर लिया सेंड्र टेक्ट मिल अखर आपको давm range कि हाए की से जाएगी तो यहां पर आप एक mail id डाल सकते हो मैं मैं अपनी mail id डाल देता हूँ mail.com ठीक है तो और अगर और भी mail id डाल ली है तो आप comma लगा सकते हूँ अगली mail id डाल सकते हूँ तो आप इस तरी किसे test mail कर सकते हो ठीक है और यह मैंने enter कर दिया ठीक है यह देखे ओके ठीक है आप दोस्तों यहाँ पर हम आते हैं रिफ्रेस्ट करके देखते हैं कि थोड़ा सा कभी तो भी टाइम लग जाता है mail आने में रिफ्रेस्ट कर लेते हैं गवारे कम्प्रीटली और चेक करते हैं फिर हम आपस mail id कि नहीं आया दोस्तों यह mail अभी यहाँ पर आया है ठीक है तो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर mail आ गया तो इस तरीके से mail आएगा यहाँ पर आप टेस्ट लिखा है आप इस तरीके से आप यहाँ पर आप यहाँ पर लिंक्स आ जाएंगा अब यह देखें थम्स अप कर दिया तो अब हम mail चीम की अगर हम एप भी डाउनलूड करना चाहते हैं ट्रैकिंग कर सकते हैं हरबर लैप्टॉप यह डेक्शॉप सामने नहीं होता तो आप उससे भी कर सकते हो तो दोस्तों इस तरीके से आप campaign बनाएंगे अब हम वाकी के features के बारे में ठीक है यहां पर लिंक भी आ रखा है इस तरीके से हमारा specific link है यहां पर देख सकते हो ठीक है आप क्या है अब मैं वाकी के features के बारे में आपको एक बड़ी overview देता हूं ताकि आपको हर्ची क्लैरिटी हो अब यहां पर दोस्तों customer journey क्या है कि यह पहली बात तो वह feature है जो कि आपको standard package के अंदर मिलता है जो मैंने आपको starting में भी बताया था यह free नहीं है अब इसके अंदर यह journey के अंदर क्या होता है एक बड़ी मैं आपको अच्छे से explain करता हूं तो यहां पर आप देखिए कि जब यह आपका कोई customer मालीजे आपकी e-commerce site है या फिर आपका कोई blog है तो इसका मतलब है trail of mails जो की आपके customer के actions पर depend करता है वो कैसे रहेगा अब customer journey के अंदर क्या होगा कि माल लिजिए कि हमने आप मेरी website पे कोई नया एक बड़ी user आया ठीक है तो मैंने क्या करा उस user को उस user को जब वो जैसी आये तो मैंने यहाँ पर already set कर रखा है automate कर रखा है customer journey में इसको यह वाली mail जाने चाहिए अब user जब मेरा यहाँ पर email लिस्ट में आ गया तो एक हफते तक अगर उसने कोई action ने लिया तो उसके अब automatically यह वाली mail जाने चाहिए या अगर वो मेरी website पर जाके कोई course देखता है course देखके कार्ट तक जाके वापस आ जाता है तो उसको यह particular mail जाने चाहिए तो उसके लिए आपकी चीज़ें में code लगाना चाहिए ट्रैकिंग होनी चाहिए तो यह सारे फीचर से सारी चीज़ें यह paid version के अंदर आती है जो कि आप paid खरीद होगे तो आप और चीज़ें को practice करोगे अपने आप आप आजाएगा बहुत instructions दी होती है बहुत easy to use होता है कैसे करना है ठीक है सारी instructions के अंदर है जब आप paid version खरीद होगे तो उसके लाब मान लिजे e-commerce का अगर मेरा store होता तो e-commerce के store के अंदर मान लिजे कोई specific बहुत सारे लोग मेरे add to cart पे करें बड़ महां से वापस आ गए तो महां पर उनको दुबारा से offer चल रहा है इस तरह की कोई चीज हमने बता दी या जो लोगों ने खरीद लिया उनको नए offer मेल जाना तो यह सब चीज एक जर्नी है तो automated तरीके से customer के actions के उपर depend है कि customer क्या कैसे कर रहा है और उसो कप कप क्या क्या जाना चाहिए तो यह customer journey के अंदर आता है जब आप paid version ल nurture your context के अपने context के संग हमें उनको interact करना है उनके संग हमें अपना relationship brand के brand visibility बढ़ानी है उनको यह नहीं किसे promotional mails होती है उनको greeting की mail होती है ठीक है subject unique रखो ताकि उनका मन करेगी उस पर click करें और आगे बड़ें actions लें तो यह सब चीजें आप तभी कर सकते हो दोस्तों जब आप इसमें paid version लोगे और इस तरीके से आप automation जो मैंने देख रहे हैं आपको मैंने starting में दिखाता आप कैसे automation कर सकते हो paid version में यह सब उसी क का ही हिस्सा है तो इस तरीके साब यह कर सकते हो दोस्तों अब दोस्तों इसके अंदर हम अगले step के उपर आते हैं जो कि है हमारा email template दोस्तों email template वही है जो इससे पहले मैंने आपको चीज़ बताई ठीक है यह layout वगरा है और सारा का सारा हम email template create कर सकते हैं तो जो मैंने आपक आपको और मैं बताना चाहता हूं ठीक है यह code your own ठीक है तो यह code और यह own में आप अपना code लगा सकते हो यह मैंने आपको बताया था कि इसमें अगर मान लीजिए यह आपकी कोई खुद का HTML website है ठीक है तो आप अपना code वगरा उसमें इस्टॉर कर सकते हैं सारे options हैं इंटी तो अब यहां पर हम landing page पर आगे जैसे मैं यहां पर landing page के उपर click करूँगा तो अब हम landing page किस तरीके से आप create कर सकते हो वह मैं आपको सिखाऊंगा क्योंकि कई बार क्या होता है कि email template की जगा आप landing page create करते हो ताकि आप नए sign up ले सको और उसको अपने ads वगरा में भी उस landing page का यूज़ कर सको तो यह उसके लिए है तो landing page का हम यहां पर नाम दे देते हैं MF कि नाम यही दे देते हैं अभी ऐसा है MF डिजिटल ठ्रेनिंग यह हमने नाम देते हैं अपने landing page का और MF कोचिंग इंस्टिट्यूट यह हमारा audience है तो यह audience हम सेलेक्ट करके रखेंगे multiple audience आपके होते तो आप उसमें से choose कर सकते हो किसके audience को आपको भीजना है और यहां पर begin करेंगे तो begin करने के बाद अब हम landing page के हम उस पर आएंगे अब यहां पर कुछ इंस्ट्रक्शन होती है और इसको आप accept कीजिए ठीक है क्योंकि वह accept करने अपने लेंडिंग पेज बनाते हो ठीक है तो यहां पर आप जैसे हम माली जी यह लेंडिंग पे लीड जनरेशन आपको करना है ठीक है नई लेकर आना है तो यहां पर हम आप वो पर्टिकुलर लेंडिंग पेज का टेम्पेट चूज कर सकते हो और यह अगर आपके पास पेड वर्जन होगा तो दोस्तों बहुत सरे ऑप्शन्स होते हैं अलग लग तरीकी के ऑप्शन्स होते हैं फ्री वर्जन है तो इसले इसमें लिमेटेड तो यहां पर हम लेंडिंग पेज के ओपर आगए अब लेंडिंग पेज में दोस्तों वही सेम तरीका है यहां पर हम अपना जो लोगो है लोगो लगा सकते हैं जो मैंना भी आपको बताया था ठीक है यहां पर जो हमको लिखना है ठीक है तो यहां पर हम अपने हिसाब से बेस्ट डिजिटल ट्रेनिंग तो यह हमने लिख दिया और इसको कलर जो भी आपको कलर गॉमिनेशन देने सब कर सकते हो इँमेल अब यहाँ पर FIR जission click करते हैं लीट है अब बढ़ाना चाहते हो ऐसका नाम लेना चाहते हूं प्लस उसका हम इसके बढ़ा सकते हो प्लस इसको आगर आप आप required कर दोगे जैसे आपर क्लिक करोगे required तो इसका मतलब जो तो तीनों फील्ड भरेगा नहीं तब तक वो आगे नहीं बढ़ सकता है तो तो इसका मतलब है कि उसके पास option है कि वो इस फील्ड को भरे या नहां बहरे ठीक है तो वह चीज़ आप कर सकते हो तो आप अपने सा लगाना है तो वो सब तरीके वही है जो मैंने आपको बताया था इमेज का साइज ब्यारा है उसके अब इमेज बनवाओ और यहां पर लगवाओ ठीक है तो ऐसे ही आप पूरा का पूरा एक लेंडिंग पेज प्रॉपर तैयार कर सकते हो जैसे कि मैंने आपको इमेल प्रॉपर कर सकते से हो और उस लंडिंग पेज का यूज आप कई तरीके से कर सकते हैं तो यहां पर यहां पर यह क्लिक करता हूँ यहां पर देखी मेरा लेंडिंग पेज आ गया ठीक है यह url आप की कर सकेओ और विस्वेश मेल्चिंप के ॡो मेन पर चलेगा ठीक है दोस्तों तो यह हमारा लेंडिंग पेज हो गया अब यहां पर वापस आते हैं तो अपने लेंडिंग पेज भी समझ लिया है आप है यह और आप उनसे इंपुट लेके चीज़ों को बहतर बना सकते हो तो बड़ी-बड़ी कंप्यां भी सर्वे करती है तो यहां पर और मेरे पास अभी एक ही है तो उसी और इसको सेलेक्ट करूंगा बेगिन करूंगा तो यहां पर सर्वे के लिए मैं add questions करूंगा तो यहां पर मै मैं पहला question यहां पर कर लेता हूं उसमें मेरे को radio button करना, check box करना, क्या करना है मैं इसे check box कर दिया और यहां पर मैंने लिखा विच कोर्स यू वां तू लर्न ठीक है आभी दोस्तों यह मैं dummy के लिए लिख देता हूं दमी के लिए लिखने के बार, यहां पर मैंने लिख दिया, complete, digital, marketing, next के लिए एंटर करना पड़ेगा, फिर only, Google Ads, एक और option, जो जितने भी आप option आप देना चाहो, यहां लिख दो इस तरीके से आप option दे सकते हो, और यह आपकी मर्जी आपको required करना है, या आपको नहीं करना है, required करने के बार ठीक है, तो इसमें से बंदा चूस करेगा, उसको कौन सा चाहिए, और वो आपके पास आजाएगा, ऐसे आपके survey में एक question होगा, या दो होगे, दूसरा radio button के संग होगा, ठीक है, या range आप पूछोगे, कि आप course का budget कितना चाहते हो, बिलोग 1,000, अब आप 2,000, इस तरीके सा आप अपने question बनाके, आप पूरा survey create कर सकते हो, और उसको save and close कर सकते हो, ठीक है, तो देखो survey बनाने का option भी है, edit करना है, तो edit कर लो, ठीक है, अब hosted survey, इसको turn on करना है, turn on कर देना, तो यह जब on करोगे, तब सब चीज़ें आगे आपकी चलीगी, अब अगले step के ओपर दोस्तों आते है, वो step है, add का ठीक है, अब add, अब सबसे बड़ी बात है कि add बनाने की facility, ठीक है, आप facebook, instagram account को अपने हाँ पर page को आप यहां से connect करो, page को connect जब आप अपने कर लोगे, तो आप facebook और instagram ads चला सकते हो, google remarketing का है, तो google remarketing का, अगर आपको campaign चलाने तो retargeting remarketing के लिए, आपके पास paid versions होंगे, त ठीक है, तो अब ही मैं आपको करके दिखा देता हूं, facebook, instagram, अगर add बनाने है, तो यहां पर campaign का नाम वही ले लेते है, digital skill booster course, एक campaign का नाम ले लिया, special, अगर आपकी special add category है, ठीक है, जैसे कि अगर इन में से कोई category है, कि आप vehicle, loan, वेगर एक लिए कर रोगे, job offers, internship है, या कु तो जैसे आप यहां पर आओगे, ठीक है, यहां पर आने के बाद, by clicking accept, agreeing, determine conditions, तो ओविस accept करने हैं पड़ेगा, तब आगे बढ़ेंगे हम, तो जैसे हमने यहां पर accept कर लिया, तो अब दोस्तों यहां पर, आपको अपना facebook और instagram connect करना पड़ेगा, तब ही आप यहां पर add तो इसके लिए आप प्लीज अपना पेज और अपना facebook को facebook पेज को अपने instagram अकाउंट से connect कर लेना, ठीक है, और यहां पर आप अपने facebook को connect कर देना, तो सब कुछ connect हो जाएगा, ठीक है, और कैसे connect करते हैं, facebook के page को instagram के अकाउंट से मेरे tutorial में है, महाँ आप सीख सकते हो, ठ content आप add के लिए कैसे बनाओगे, तो add content पे जाओगे, यहां पर जो आप image design करोगे, अब image देख लेना, दोस्तों, देखो, 1200 into 628 और 180 by 180, यह facebook के ही dimensions दे रखे हैं, जो कि हमने facebook आपको सिखा रखा है, ठीक है, तो उस तरीगा वही है, जो facebook में होता है, उस सारी चीज़े आप आपको यहां पर डालनी पढ़ेंगे, अगर आप facebook ads चलाना चाहते हो, mail चिम से, वरना requirement नहीं है, आप सबसे best तरीका तो वही होता है, कि आप facebook का business manager से ही account ads चलाओ, वो सबसे best तरीका है, बड़ यहां पर option है, इसलिए मैं आपको बताया, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं द मान लिजिए, यहां पर हम अभी dummy के लिए नाम ले लेते हैं, begin करते हैं, बहुत अच्छा feature है, mail चिम का, अगर यहां पर multiple platforms, मान लिजिए, आपने कोई post design करी, उसको caption वगरा दिया, तो आप अपने facebook connect कर लो, आप अपना यहां पर instagram और twitter connect कर लो, और वो connect करने के बाद, मतल अपनी post का caption वगरा लिखो, ठीक है, और उसको आप आगे बड़ो, अब जब आप एक ही जगा से, आप सब को कैसे, आप schedule कर सकते हो, तो यहां पर क्या होता है, तो आप जब connect कर लोगे facebook को, तो जो आपने post design करा होगा, उनके sizes भी यहां पर दे रखे हैं, उसको आप schedule कर सकत हो, तो आपका 3-3 जगाओं पर जाने की बजाए, एक ही जगा से आपका सारगा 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 हो जाएगा, ठीक है, तो यह आपका social media platforms के लिए भी दे रखा है, sizes दे रखे हैं, इन sizes में ही post बनवाना करना, और यहां से आप एक साथ ही कर सकते हो, जो बहुत अच्छा feature है, multi platforms आप एक जगा से manage कर सकते हो, ठीक है, आप दोस्तों इहां पर हम आते हैं, आगे sign up form, sign up form का मैंने आपको दोस्तों पहले भी बताया था, कि like embedded form, pop up form, sign up, तो यह lending page को कौन सा हो, तो मैंने आपको बताया था, कि वो lending page का link को है, website का link को, या आप कोई embedded form, अपनी website में इसका code लेके अपनी website में code डाल देते हो, तो वो सब चीज़ें आप जब campaign बनाते हो, चलाते हो, जब कोई lead आती है, तो आप अपने sign up form भरवाते हो, तो उसके अंदर अब आपका चाहे लेंडिंग page है, चाहे आप यह वाला code लेके अपनी website designer को देके, अपनी website में code लगवाते हो, उना पर यह form यूज़ करना चाहते हो, ठीक है, तो यह सब चीज़ें आप कर सकते हो, ताकि लोग sign up करें, आपके पास और data आए, और आपकी email list बड़े subscribers की list बड़े, ठीक है, अब इसके अलावा दोस्तों, यहाँ पर हम आते हैं, context, तो context तो दोस्तों वही है, जो मिने बत मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर यह जो section में आपको बताया था, यहाँ पर आप अपने product services की images रख सकते हो, अपने ads की images रख सकते हो, gif रख सकते हो, instagram को connect कर लोगे, तो वहां की सारे post आजाएंगी, video आजाएंगी, logo आ जाएगा, ताकि इस data आपको बनता हैं, दोस्तों, last postcard, तो postcard is a kind of paid service, तो इसके अंदर क्या होता है, कि आप यहाँ पर चार्जेबल है, तो आप एक अच्छा postcard design करके deliver कराना चाहते हो, तो यह service अगर आप लेना चाहते हो, तो ले सकते हो, और यह 27 countries में available है, यह आपकी मर्जी है, ठीक है, तो यह option दे रखा है, MailChimp ने, तो दोस्तों, यहाँ पर हम dashboard में आते हैं, एक बारी, और यहाँ पर आप देख सकते हो, dashboard के अंदर, यह हमने audience बनाया था, यह हमने देखिए, यहाँ पर campaign बनाया था, यहाँ पर हमने, हमारा email का, जो हमने campaign बनाया था, वो बनाया था, तो यहाँ पर आप campaigns में कर जाओगे, तो सिर्फ campaign देखोगे, जो हमने campaign, ठीक है, यहाँ पर देखिए, जो भी हमने campaigns बनाया था, यहाँ आप सारा details, ठीक है, all ongoing कौन से है, completed कौन से है, ठीक है, तो इस तरीके से आप अपना data यहाँ पर campaigns का देख सकते हो, जितने भी आपने campaigns बनाया है, उनकी report नहीं है, तो reports जाके देख सकते हो, तो दोस्तों, यह सब चीजें को आपको जितना practice करोगे, चीजों को execute करोगे, तो यहाँ पर data अपने फिल होना शुरू हो जाएगा, कितने subscribers चाहिए, कितने click साहिए, कितने unique visits होए, तो यह जब आप करोगे, तभी सारा data analyze कर पाऊगे, उसके अलावा दोस्तों, यहाँ पर automations का मैं आपको बताई दिया है पहले, और यहाँ पर website का content studio, जिसके नदर को सारा content है, और यह integration, जो मैंने starting में आपको बताया था, कि अगर आपकी e-commerce site है, या social media followers है, तो यह website है, तो कैसे आप integrate करो, ताकि subscribers के लिस्ट आपकी बढ़ती चीज़ा है, वो connector है, ठीक है, तो दोस्तों, उमीद करता हूँ, आपको mailcham का account create करना हो, और उसका कैसे use करना है, चीज़े समझ में आई होंगी, और आप अब देखो, इसको सीखने का जितनी practice करोगे, और चीज़ें करोगे, तब आपको जादा इसके अंदर expertise हासिल होगी तो दोस्तों, मीद करता हूँ, तो दोस्तों में आई होगा, थैंक्यू दोस्तों